आज हम पढ़ रहे हैं पृथ्वी की गतियां। क्या पढ़ रहे हैं? पृथ्वी गतियां। और ये पढ़ रहे हैं हम एनसीईआरटी चैप्टर नंबर तीन से। एनसीईआरटी क्लास सिक्स ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर तीन हम डिस्कस करेंगे और इस पे बहुत बेहतर तरीके से आप तक डाटा पहुंचाऊंगा। और आप बिल्कुल अंत में कमेंट करके बताना, कल थोड़ा जोश कम था, आज जोश के साथ और बेहतरीन तैयारी के साथ आए हैं। और अगर आप परिवार के सदस्य नहीं बने हैं अब तक तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके परिवार के सदस्य बन जाएं, ताकि आप जो है निरंतर हमारे साथ बढ़ते रहे। और ये हमारे टेलीग्राम चैनल है जहां से आप इन सारे सेशन की PDF फाइल डाउनलोड कर पाएंगे। मंगलाराम जी कैसे हैं आप? बाड़मेर से बहुत बहुत स्वागत आपका। और मनोज saini जी कैसे हैं आप? बहुत बहुत दीपावली की शुभकामनाएं आपको भी। अब देखिए आज का जो सेशन है इस पे बहुत मेहनत की है, पूरा का पूरा दिन ही लगा दिया है। बाकी ऐसा है कि पूरा का पूरा दिन तो नहीं लगाया, लेकिन दीपावली थी तो बहुत सारे काम थे, तो आज दिन में सेशन नहीं हो पाए। तो इस सेशन को करते हैं, बहुत ही प्यारे तरीके से करते हैं। चैप्टर नंबर पढ़ेंगे तीन, पृथ्वी की गतियां। देखिए पृथ्वी की गतियां क्या है। हमने कल पढ़ा कि पृथ्वी की गति दो प्रकार की होती है, घूर्णन और परिक्रमण। समझ लेते हैं। देखिए हमारी जो पृथ्वी है, हमारी जो पृथ्वी है ये दो तरीके से जो है वो गति करती है। पृथ्वी जो है इसकी गति जो होती है वो दो तरीके की होती है। ठीक है, मान लीजिए कि ये हमारी पृथ्वी है और इस पृथ्वी का एक अक्ष मानते हैं हम इस तरीके से, है ना, कि ये जो है वो क्या है, पृथ्वी का अक्ष है। और ये जो पृथ्वी है ये दो तरीके से क्या करती है, अपनी गति करती है। और वो दो तरीके पहले समझते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। थोड़ा सा समय लगेगा, है ना, आप समझते जाइएगा, चाहे समय लग जाए कोई दिक्कत नहीं है।
कोई बात नहीं है, थोड़ा सा समय लगेगा भैया। देखो, पृथ्वी दो तरीके से जो है वो गति करती है। पहली जो गति होती है उसे तो हम क्या कहते हैं, आप सब जानते हैं, उसे कहते हैं रोटेशन। पहली जो गति है उसको तो हम क्या कहते हैं, रोटेशन कहते हैं। ये रोटेशन का अर्थ क्या हो गया, घूर्णन। घूर्णन। पहली जो गति है जो पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, जो पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है इस, इस दिशा में, यहां से पश्चिम से पूर्व की ओर, पश्चिम से पूर्व की ओर जो पृथ्वी घूमती है इसे हम क्या कहते हैं, रोटेशन कहते हैं, जिसमें पृथ्वी जो है इस तरीके से अपने अक्ष पर गोल गोल घूमते जाती है, गोल गोल घूमते जाती है। ठीक है, बेसिक बात है। दूसरा जो होता है वो होता है कि पृथ्वी जो है वो सूर्य के चारों ओर भी क्या करती है, चक्कर लगाती है। सूर्य के चारों ओर जो है वो चक्कर लगाती है, जिसे हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, जिसे हम परिक्रमण कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, हम परिक्रमण कहते हैं। और परिक्रमण को इंग्लिश में क्या कहते हैं, रिवोल्यूशन कहते हैं। क्या कहते हैं, रिवोल्यूशन कहते हैं। रिवोल्यूशन, रिवोल्यूशन, रिवोल्यूशन अर्थात परिक्रमण। परिक्रमण। हमने अब तक समझा कि पृथ्वी की जो गति है वो दो तरीके से पृथ्वी जो है वो गति करती है। पहली वो करती है घूर्णन और दूसरा करती है वो परिक्रमण। और परिक्रमण जो है वो, वो भी ये इसी दिशा में करती है। ठीक है, सूर्य के चारों ओर जो चक्कर लगता है वो भी इसी दिशा में लगता है। कहां से कहां की ओर, ये पृथ्वी है हमारी, ये पृथ्वी की क्या है, चार स्थिति है। मुख्य रूप से ये चार स्थितियां हम आज चर्चा करेंगे और ये चारों स्थिति ही सारे के सारे मामले को समझने में सहायता करेगी। ये अपना पश्चिम है और पश्चिम से ये पूर्व की ओर जो है वो क्या करती है, चक्कर निकालती है। किसके, सूर्य के। सूर्य के क्या करती है ये? चक्कर निकालती है। तो पृथ्वी जो है वो दो तरीके की गति गति करती है। एक वो रोटेशन करती है, जिसमें वो अपने ही अक्ष पर जो है वो घूमती रहती है, इस तरीके से। अपने ही अक्ष पर जो है वो घूमती रहेगी। दूसरा वो करती है परिक्रमण। परिक्रमण के अंदर वो क्या करती है? रिवोल्यूशन, अर्थात वो सूर्य के चारों तरफ़ जो है वो चक्कर लगाती है। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। जैसे एक एक छात्र जो होता है, एक विद्यार्थी जो होता है, एक लर्नर जो होता है, उसके जीवन में भी दो तरीके के चक्कर होते हैं। कितने तरीके के चक्कर होते हैं? एक तो वो अपनी बेरोजगारी के कारण खुद ही चक्कर काटता रहता है। दूसरा, उसके जीवन में जो है, चाहे लड़का हो या लड़की हो, एक प्यार नामक चीज़ आ जाती है, जिसमें उसकी कोई महिला मित्र या पुरुष, अगर मान लो कोई महिला है, लड़की है तो उसका कोई पुरुष मित्र बन जाता है। अगर कोई लड़का है तो उसकी महिला मित्र बन जाती है। यानी कहने का अर्थ है कि उसे प्रेम हो जाता है, स्नेह, है ना, प्यार हो जाता है। तो एक तो ऐसी स्थिति में वो क्या करेगा, एक तो वो अपनी बेरोजगारी में खुद घूमता रहेगा, बेरोजगारी के कारण तो वो खुद घूमता रहेगा, और दूसरा हो गया कि वो प्यार के लिए अपने जो सर्किल है दोस्त का, उसके चारों ओर चक्कर काटता रहेगा। तो कभी तो वो पढ़ाई की तरफ़ घूमेगा और कभी वो अपने दोस्त से मिलने के लिए चक्कर काटेगा उसके। तो हो गया ना, हम खुद जो है उलझे हुए हैं बेरोजगारी में, तो हम खुद घूम ही रहे हैं एक तरीके से। तो ये पृथ्वी भी जो है वो घूम रही है, ये पृथ्वी भी पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है। और दूसरा, हम प्यार के चक्कर में अगर पड़ गए तो मान लीजिए कि सूर्य की जगह आपकी क्या होगी, गर्लफ्रेंड होगी, आपकी महिला मित्र होगी, और आप जो है वो इसके चारों ओर पृथ्वी की भांति जो है वो चक्कर काटते रहेंगे। और अगर आप लड़की हैं तो सूर्य के लड़के से प्यार होगा तो सूर्य लड़का हो जाएगा और आप पृथ्वी की तरह जो है उसके ओर चक्कर काटते रहेंगे। तो हमारे जीवन में भी ये मुख्य मुख्य दो चक्कर है, लेकिन इस दीपावली हम प्रण कर लेते हैं कि इस दीपावली के बाद हम जो है इन चक्करों से मुक्त हो जाएँगे। और सबसे बड़ा जो चक्कर हमारे जीवन का है वो है बेरोजगारी का चक्कर। उस चक्रव्यूह से हमें बाहर निकलना है और उस चक्रव्यूह से बाहर निकलने का सबसे बेहतरीन हथियार क्या है? ज्ञान। और अगर आपने अपने ज्ञान को बढ़ाया तो आप इस बेरोजगारी रूपी चक्कर से बाहर निकल के जो है वो सफलता में प्रवेश करेंगे और फिर पृथ्वी सूर्य से मिल सकती है, यानी आपका जो प्यार है वो आपको मिल सकता है। आगे बढ़ते हैं। तो पहली बात समझ में आ गई कि घूर्णन होता। अब यहीं से तीन चार क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे, यहीं से तीन चार क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे और उन क्वेश्चनों को आपको करना है ध्यान। अब की बार पूरा एनसीईआरटी को हमने इस चैप्टर को बहुत बेहतर तरीके से तैयार करने का प्रयत्न किया। आप बताना जरूर, अंत में बताना, लेकिन देखिए हमने क्या पढ़ा समझ लेते हैं एक बार फिर से।
हमने पढ़ा पृथ्वी की गति, हमने पढ़ा पृथ्वी की जो है वो क्या पढ़ा, पृथ्वी की गति पढ़ा, या पृथ्वी की गतियां कह लीजिए आप। हमने पृथ्वी की गतियां देखी, पृथ्वी की, क्योंकि दो गति हो गई तो बहुवचन बना दिया गति का। हमने देखा कि दो तरीके से गति करती है, दो तरीके से क्या करती है पृथ्वी, गति करती है। पहली गति को हमने क्या कह दिया जी, हमने कह दिया कि पहली गति के अंदर जो है ये घूर्णन करती है। क्या करती है, घूर्णन, अर्थात रोटेशन करती है पृथ्वी। पृथ्वी क्या करती है, रोटेशन जो है वो करती है अपने अक्ष पर ही जो है पृथ्वी क्या करती है। ये मान लीजिए पृथ्वी है, ये इसका अक्ष है। अक्ष, अक्ष क्या होता है कमेंट में आप बताएंगे, अक्ष क्या होता है, अक्ष क्या होता है कमेंट करके बताएंगे। ये हो गया आपका एन, ये हो गया आपका एस, और ये जो पृथ्वी है वो इस दिशा में जो है वो क्या करती है, घूमती रहती है, पश्चिम से पूर्व की ओर। पहली बात हमने ये पढ़ ली कि भाई पृथ्वी की पहली गति क्या है, अपने अक्ष पर घूमना। अब यहां से क्वेश्चन जो बनेंगे वो क्या बनेंगे, आपसे एग्जामिनर क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, आपसे एग्जामिनर पूछ सकता है कि पृथ्वी के घूर्णन, पृथ्वी के घूर्णन में कितना समय लगता है, अर्थात पृथ्वी एक रोटेशन पूरा करने में कितना समय लगाती है। तो आपसे पूछा जा सकता है समय, समय कह लीजिए या अवधि कह लीजिए कि भाई कितना अवधि लगता है पृथ्वी को अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में, पृथ्वी को अपने अक्ष पर एक रोटेशन पूरा करने में कितना समय लगता है, कितना समय लगता है आप सबको पता है। कमेंट में आप बताते जाएंगे, आप कहेंगे जी 24 घंटे लगते हैं, बिल्कुल सही कहेंगे आप, 24 घंटे ही लगते हैं। यहीं से दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि बताएं आप पृथ्वी जो घूर्णन करती है, रोटेशन करती है, उसकी दिशा क्या है, किस दिशा में यह रोटेशन करती है। दूसरा क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे रोटेशन की दिशा, तो आप कहेंगे जी ये जो पृथ्वी है ये पश्चिम से, पश्चिम से पूर्व की ओर जो है वो घूमती है, पश्चिम से जो है वो पूर्व की ओर क्या करती है, रोटेशन करती है। दूसरा क्वेश्चन क्लियर हो गया। एक क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि ठीक है जी पृथ्वी तो घूमती है, लेकिन मान लीजिए हमने पढ़ा कि भाई पृथ्वी घूमती है।
तो घूमने से होता क्या है, एक प्रेमी अपनी प्रेमिका के इर्द गिर्द घूमता रहता है और जब तक वो उसको देख ना लेना तब तक उसको क्या नहीं मिलता है, सुकून नहीं मिलता है। और मान लीजिए कि आप कोचिंग में पढ़ते हैं और आपको किसी से प्रेम है, लेकिन आपको बिना बताए आपकी जो प्रेमिका है वो कोचिंग की क्लास लेने नहीं आई, घर पर रह गई, छुट्टी मना ली और आपको पता नहीं था, आप आ गए कोचिंग में। अब देखो आपकी हालत क्या होगी, क्या हालत होगी बताओ आपकी। अगर आपने प्रेम किया है तो बताओ क्या हालत होती है। ऐसी हालत होती है कि एक प्यासा व्यक्ति कहीं रेगिस्तान में खो गया है, है ना, ऐसी हालत हो जाती है। यानी आप जल्दी से जल्दी, क्या होता है कि आपने देख, पहले तो देखा नहीं और बाद में पता चला आपको क्लास में चारों जाते ही देखा, अरे ये तो है नहीं, और इतने में क्लास में सर घुस गए, तो आप बाहर नहीं जा पा रहे हो, आप जा नहीं पा रहे हो क्योंकि सर आ गए क्लास में, और क्लास में बीच के उठ, बीच में उठ के जाना आपके लिए बड़ा कठिन हो रहा है, और आपकी प्रेमिका के बिना आपका मन जो है वो लग नहीं रहा है, तो बड़ी खराब स्थिति सी हो जाती है। हे भगवान, आज मैंने फोन क्यों कौन करियोगे, मैंने फोन कर देती, मैं ही कौन आया तो मैं ही घरे रह जाता, अब मैं पूरा दिन क्या निकालूंगा। तो जी सर जाओगा थे भी रफुल चक्कर हो जाए, और सर पूछा बारह बारह मिलेगा अपन, अरे के, के, के बात हुई जा रही क्या आज? तो गुरुजी आज तो बड़ो पेट दुख रही होगा, आज आज कौन पढ़ी जाएगा और आप भी चले जाओगे। तो यानी प्रेमी जब प्रेमिका से नहीं मिलता है तो वो बेचैन हो जाता है, लेकिन प्रेमिका प्रेमिका के चारों ओर इर्द गिर्द चक्कर काटने का क्या प्रभाव होता है, उसको मन में शांति मिलती है। मिलती है कि नहीं मिलती? भाई एक प्रेमी अपनी प्रेमिका को या प्रेमिका अपने प्रेमी को अगर देख लेती है ना, चाहे दूर से ही, तो थोड़ा मन में सुकून आ जाता है। तो ठीक इसी प्रकार से जो है वो, इसी प्रकार से अगर ये पृथ्वी अपने अक्ष पर रोटेशन कर रही है तो इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? भाई अपने पर के प्रभाव पड़ेगा, पृथ्वी घूमेगी तो अपने पर प्रभाव वो पड़ेगा कि जी ऐसे दिन रात बनेगा, दिन रात का बनना, दिन रात का बनना। अगर पृथ्वी अपने अक्ष पे नहीं घूमेगी तो भैया जठ दिन है बठ दिन रहे, जठ रात है बड़े रात रहेगी। जहां पर दिन होगा वहां पर दिन ही दिन रहेगा, और जहां पर रात है वहीं रात रात रहेगी। तो दिन रात के बनने के लिए क्या आवश्यकता होती है? दिन रात के बनने के लिए पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना अति आवश्यक होता है। ये तीन क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं यहां घूर्णन से। इसके बाद दूसरा जो आता है वो आता है आपका परिक्रमण। क्या आता है? परिक्रमण आता है। परिक्रमण को जो है आप इंग्लिश में क्या कहेंगे? इंग्लिश में आप क्या कहेंगे इसको? रेवोल्यूशन।
रिवोल्यूशन, रिवोल्यूशन का वैसे क्रांति भी अर्थ होता है, है ना, लेकिन यहां परिक्रमण के लिए भी इसी शब्द का जो है वो प्रयोग किया गया है। इसमें क्या होता है, इसमें पृथ्वी जो होती है वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। ये अपना सूर्य है और इस सूर्य के चारों ओर जो है पृथ्वी क्या करती है, इसी दिशा में, जिस दिशा में कौन घूम रही है, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूम रही है, उसी दिशा में वो क्या करती है, चक्कर लगाती है पृथ्वी। ठीक है, ये पृथ्वी है और ये किस दिशा में घूम रही है, पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है। तो पहला हो गया घूर्णन, दूसरा हो गया परिक्रमण, दूसरा हो गया क्या, परिक्रमण हो गया। अब देखिए यहां से भी इसी तरीके के तीन क्वेश्चन ही बनेंगे मोस्टली। कौन कौन से क्वेश्चन यहां से बन गए? पहला क्वेश्चन बन गया यहां से आपसे कि भाई बताओ पृथ्वी को सूर्य के चारों ओर एक चक्कर पूरा करने में कितना समय लगता है। पृथ्वी को सूर्य के चारों ओर चक्कर पूरा करने में कितना समय लगता है, समय या अवधि कितनी लगती है। तो परिक्रमण में जो समय लगता है आप सबको पता है तीन सौ पैंसठ सही एक बटे चार दिन का समय लगता है, यानी तीन सौ पैंसठ दिन पूरा और एक दिन पाइयो, यानी दिन का चौथा भाग, दिन का चौथा भाग। दूसरा क्वेश्चन यहां से बनेगा कि बताओ कि ये जो पृथ्वी है वो अपने अक्ष पर तो ये पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, लेकिन ये जब सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है तो ये किस दिशा में घूमती है। तो यहां पर भी ये जो है वो दिशा इसकी क्या होगी, घूमने की, घूमने की जो इसकी दिशा होगी वो क्या होगी, परिक्रमण की, की दिशा, परिक्रमण की जो दिशा होगी वो फिर से क्या होगी, पश्चिम से, पश्चिम से पूर्व की ओर ही होगी। तीसरा जो यहां से क्वेश्चन बनता है, देखो वो बनता है कि इसका प्रभाव क्या होगा। आप साथ साथ में कमेंट में बताते भी जा सकते हैं कि भाई जब पृथ्वी रोटेशन करती है तो दिन रात बनते हैं, तो पृथ्वी जब परिक्रमण करती है तो इससे क्या होता है, क्या होता है।
दो के बीच आता है ना दूसरा, दो के बीच में, दो प्रेमियों के बीच में, एक प्रेमी एक प्रेमा प्रेमिका के बीच में एक हड्डी आ जाती है, आती है या, या हड्डा कह लीजिए, हड्डी या हड्डा कुछ भी आ सकता है। तो फिर क्या होता है, ग्रहण लग जाता है। या तो वो प्रेमिका पर ग्रहण लगेगा या वो प्रेमी के ग्रहण लगेगा, एक के ग्रहण लगेगा। और यहां पर भी ऐसी कंडीशन बनती है, सूर्य अपना काम अपने स्थान पर है, पृथ्वी बेचारी इसको प्यार करती है तो इसके चारों ओर चक्कर लगा रही है, लेकिन ऐसी कंडीशन बन जाती है कि चंद्रमा आ जाता है बीच में कि रुक जा, खाना बहुत दिन हो गया, मैं आऊंगा बीच में। और ऐसी कंडीशन में क्या हो जाता है, ग्रहण लग जाता है। लगता है कि नहीं लगता? तो बताओ प्रभाव क्या पड़ता है, इसकी चर्चा करेंगे आगे। परिक्रमण से बनता है क्या, मौसम बदलता है, ऋतु परिवर्तन होता है। क्या होता है? ऋतु परिवर्तन, यानी सर्दी गर्मी, ये जो मौसम बदलते हैं वो किससे बदलते हैं? वो बदलते हैं इसी रिवॉल्यूशन के कारण, इसी परिक्रमण के कारण। तो ये यहां से जो है वो तीन और तीन छह क्वेश्चन है जो आपको याद रखने हैं, जो इस टॉपिक से बनते हैं पृथ्वी की गति से। यहां तक किसी को कोई समस्या है, कोई विपता, कोई बाधा? हालांकि बेसिक बात है, समझने वाली बात है। अब ये मत कहना गुरुजी मैं भी प्यार करता हूं और मेरे प्यार को मायने ग्रहण लाग गयो तो थे कोई सोल्यूशन बताओ। ऐसे सोल्यूशन तो क्या बताऊं भैया, ये तो जीवन के लगने ही है। लेकिन इस टॉपिक में यहां तक आपको कोई दिक्कत है तो बताओ। और एक बार आप जॉब लग जाओगे, सरकारी नौकरी आपके पास होगी, खजाने में आपका हाथ होगा, तो आपके सारे ग्रहण हट जाएंगे। ना आपको शनि परेशान करेगा, ना आपको राहु परेशान करेगा, ना आपको कोई और परेशान करेगा। नौकरी लगने के बाद सारी आपकी जो कुंडली दोष है वो स्वतः ही जो है वो मिट जाएंगे। जब तक नौकरी नहीं लगोगे तब तक कुंडली दोष भी रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और बढ़ते हैं आगे। काल जी एक बच्चों क्वेश्चन आप आगे पढ़े भी हो और एक बच्चा क्वेश्चन भी पूछो कि गुरुजी आ बात बताओ कि कट्ठी कट्ठी आपने पृथ्वी पर हिस्सा जगह भी है, हिस्सा गांव भी है, जी हमें गांव वाले लोग यही बात करा कोई और पृथ्वी पर नहीं धरती पर एक हिस्सो गांव है छोटो छह महीना की रात और छह महीना का दिन हुआ है, और कई कई जगह इसी है जड़े चौबीस घंटा को दिन और चौबीस घंटा की रात हुआ है। तो ओ मामलो के है गुरुजी, ए तरीका को कोई मामलो और समझाओ। तो ए तरीका का मामला ने समझने खातर थोड़ा अपन आगे बढ़ना पड़सी। अब तक आप क्या पढ़ो कि पृथ्वी की गति दो प्रकार की होती है, घूर्णन एवं परिक्रमण। पृथ्वी को अपने अक्ष पर घूमना, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना घूर्णन कहलाता है, और सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्ष में, कक्ष में पृथ्वी की गति को परिक्रमण कहते हैं। ये तीन लाइनें ही अभी हमने चैप्टर नंबर तीन में पढ़ी है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, एक बार लाइक बटन दबा दीजिए और एक बार अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।
ये जो हमने रेखा देखी, पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है। हमने आपसे ये कहा कि जी ये क्या है, अक्ष है। तो आप ने कहा ना गुरुजी हाँ ये अक्ष है और पृथ्वी अपने अक्ष पर घूम रही है, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूम रही है। तो एक क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, यहां पर एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, मैं क्वेश्चन लिखता हूं पहले, फिर इसको समझना आप, कि 90 डिग्री नॉर्थ एंड और, और 90 डिग्री साउथ, यानी 90 डिग्री उत्तर और 90 डिग्री दक्षिण, 90 डिग्री उत्तर और 90 डिग्री दक्षिण, इन दोनों बिंदुओं को, इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली काल्पनिक, काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? जल्दी से कमेंट में उत्तर दो कि 90 डिग्री उत्तर और 90 डिग्री साउथ, यानी 90 डिग्री एन और 90 डिग्री एस को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? बताएं। कमलेश जी कैसे हैं आप? बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आपका, और दीपावली की भी बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। और अभी अभी जुड़े हुए हमारे परिवार के सभी बच्चों को भी दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाइयां। जल्दी से कमेंट में उत्तर देके बताओ। प्यार मोहब्बत की बात तो करते ही रहेंगे हम, और आप रोज कमेंट में यही तो करते रहते हो। आप क्या हो? आप में से कुछ तो पृथ्वी है और आप में से कुछ है सूर्य, जिनका मिलना निश्चित नहीं है। पृथ्वी और सूर्य कभी मिलेंगे नहीं, कभी नहीं मिलेंगे, लेकिन फिर भी पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर निकालती रहती है। तो आप भी इसी तरीके का व्यवहार कर रहे हैं कि मिलना आपका तय नहीं है, लेकिन फिर भी चक्कर निकाल रहे हैं कि प्रयत्न कर रहे हैं कि कभी ना कभी ऐसी सिचुएशन आएगी जब हम मिलेंगे। लेकिन थोड़ा सा समय निकाल के आप एक उत्तर दीजिए कि ये जो 90 डिग्री उत्तरी, 90 डिग्री जो उत्तर और 90 डिग्री साउथ जो है यानी दक्षिण है, इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा जो है वो क्या कहलाती है? एक बार इसको यहां समझ लीजिए। ये हमारी पृथ्वी है, है ना, पृथ्वी थोड़ी बावली होगी, ये हमारी पृथ्वी है और इस पृथ्वी का ऊपर क्या होता है, हमेशा एन होता है और नीचे हमेशा एस होता है। और ये एन है और इस एन को एस से मिला दे तो ये एक रेखा बन गई। इस रेखा को क्या कहोगे आप? ये मैं पूछ रहा हूं, ये काल्पनिक रेखा है, यही तो लिखा है कि पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है। उत्तर तो लिखा हुआ है यार आपके पास, आप भी ध्यान नहीं दे रहे हो, प्यार में ज्यादा ध्यान दे रहे हो, है ना। देख लो, इसे क्या कहते हैं? अक्ष कहते हैं। यह है अक्ष। पृथ्वी का, पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है, इसकी, इसके कक्षीय सतह से साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाती है और है वह समतल को कक्ष के द्वारा बना, वह समतल जो कक्ष के द्वारा बनाया जाता है उसे कक्षीय समतल कहते हैं और पृथ्वी सूर्य से प्रकाश प्राप्त करती है। आगे की छोड़ दो, इतना समझो कि पृथ्वी का अक्ष काल्पनिक रेखा है, तो अक्ष किसे कहेंगे? अक्ष किसे कहेंगे? अक्ष कहेंगे, आपसे पूछ लिया जाए अक्ष की परिभाषा बताओ। जैसे मान लो आप क्लास में पढ़ा रहे हैं, स्कूल में जाके गवर्नमेंट जॉब लग गए और थे को टाबरो पृथ्वी आपके अक्ष पर घूमे बेन कवा आपा घूर्णन, पृथ्वी आपके अक्ष पर घूमे बेन आपा घूर्णन कवा। तो कोई जिया कई टाबर जनरली तो निन्यानवे परसेंट टाबर तो थाना कौन पूछे, लेकिन एक टाबर कुछ मादी होगो वो पूछ ले सी गुरुजी वो अक्ष के हुए, अक्ष के हुए गुरुजी मारे तो कौन समझ में आयो। तो अक्ष क्या होता है? यह 90 डिग्री ऊपर क्या है आपका, ये 90 डिग्री है ना, ये 90 डिग्री एन और ये 90 डिग्री साउथ, इन दोनों रेखाओं को, इन दोनों बिंदुओं को ये जो रेखा मिलाती है उसको हम क्या कहते हैं? अक्ष कहते हैं। तो परिभाषा लिख लो आप, ये परिभाषा लिख लीजिएगा, रेखा अक्ष कहलाती है। 90 डिग्री एन और 90 डिग्री एस, इन दोनों बिंदुओं को, दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा अक्ष कहलाती है। ठीक है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत नहीं है। लेकिन हम मानते हैं कि ये अक्ष है, लेकिन ऐसा नहीं है। हमने क्या पढ़ा आगे, इस रेखा के आगे क्या पढ़ा कि पृथ्वी का अक्ष, पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है जो इसके कक्षीय सतह से साढ़े छियासठ डिग्री कोण बनाता है। देखो कोण कैसे बनेगा, अब देखो कोण तो यहां एक आधार मानना पड़ेगा। ये क्या है? जीरो डिग्री, और ये क्या हो गया, इसको क्या कहते हैं हम? भूमध्य रेखा कहते हैं या विषुवत रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं? विषुवत वृत्त या विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा भी कहते हैं इसको, कहते हैं ना भूमध्य रेखा। अब मान लो कि ये अपना कोण कितना है, ये जो कोण है ये तो 90 डिग्री है, ये कोण 90 डिग्री है। हमें यह कहा गया कि साढ़े छियासठ डिग्री जो है वो पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकती है। कितना डिग्री झुकती है पृथ्वी अपने अक्ष पर? साढ़े छियासठ डिग्री झुकती है। तो हमने क्या करा, यहां साढ़े छियासठ डिग्री इसको झुका दिया।
झुकाया ना, यही तो है साढ़े छियासठ डिग्री। ये लो जी, हमने यहां पर जो है एक कोण बना दिया, कितने डिग्री का? साढ़े छियासठ डिग्री का। ये लो, कह दिया ना साढ़े, अब इसको कोई जरूरी नहीं है कि साढ़े छियासठ डिग्री है तो साढ़े छियासठ डिग्री ही। क्वेश्चन में ऐसा भी पूछा जा सकता है, ऑप्शन आ जाएंगे, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना डिग्री झुकी हुई है। पहला ऑप्शन साढ़े तेईस डिग्री, दूसरा ऑप्शन साढ़े पच्चीस डिग्री, तीसरा ऑप्शन नब्बे डिग्री और चौथा ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपको यह ध्यान रखना है कि यहां पर जो है वो पृथ्वी अगर साढ़े छियासठ ऑप्शन में तो साढ़े छियासठ कर सकते हो। अब इस कोण में ये कितना बच गया ये बताओ भाई, ये टोटल जो कोण है वो नब्बे डिग्री का है, इसमें से साढ़े छियासठ डिग्री तो इतना हो गया, बाकी कितना बच गया? साढ़े तेईस डिग्री बच गया कि नहीं बच गया बताओ। तो साढ़े तेईस डिग्री अगर लिखा आ जाए ऑप्शन में साढ़े तेईस डिग्री तो भी सही होगा वो, क्या होगा वो? सही होगा वो। पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री भी झुकी हुई है, ऐसे भी कह सकते हैं हम, क्योंकि दोनों को मिला देंगे तो कितना हो जाएगा, ये दोनों को मिला देंगे अपन तो ये पूरा नब्बे डिग्री हो जाएगा। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां से एक बात निकल के आई है, उसको समझने का प्रयत्न करना है हमें। हमें एक बात पता चली है कि भाई पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है, वो भी साढ़े छियासठ डिग्री के कोण पर। यानी अब तक जो हम अक्ष मान रहे थे वो हम तो अक्ष ये मान रहे थे। इसको आगे समझो, इसको ऐसे समझो, देखो मैं एक नई स्लाइड लेता हूं। अब तक हम क्या मान रहे थे, हम मान रहे थे ये, इसका रंग कर देते हैं चेंज ताकि आपको अच्छे से दिखे। अब देखना जरा थोड़ा सा, इसका भी रंग कर देते हैं चेंज ताकि आपको थोड़ा अच्छे से। भाई अब तक तो हम ये मान रहे थे कि ये जो पृथ्वी है इसका ये हो गया नब्बे डिग्री एन, ये हो गया नब्बे डिग्री एस, और ये हमारा क्या हो गया, अक्ष हो गया। सही बात है ये, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है गुरुजी, मैं तो सदा यही मानता हूं यार, यही पढ़ रही हूं, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। ये अक्ष है, बट ये वास्तव में ऐसा है नहीं। हमें एनसीईआरटी कहती है कि ये अक्ष जो है ये तो है तो काल्पनिक ही और ये भी काल्पनिक ही होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। पृथ्वी जो है ना वो सीधी नहीं है, ऐसे नहीं है पृथ्वी। मान लो एक बॉल है और उस बॉल को आप, जैसे आज आप भारत पाकिस्तान का मैच देख रहे थे, बॉल ऐसे बॉलर फेंकता है सीधी, थोड़ा सा हाथ टेढ़ा कर देता है वो, और हाथ टेढ़ा करते ही बॉल कैसे जाती है, टेढ़ी घूमती हुई जाती है और जैसे ही टप्पा खाती है स्विम होके आगे जाती है और बॉलर की बॉल आ, उसकी जो स्टंप है वो उड़ जाते हैं ना, वो थोड़ी सी टेढ़ी हो जाती। तो इसी प्रकार जो है वो ऐसा नहीं है, जनरली है कैसा कि ये थोड़ी सी जो ना ये रेखा तो हम मानते ही थे पहले काल्पनिक, लेकिन वास्तविकता क्या है कि ये साढ़े छियासठ डिग्री जो है ना, यहां पर इसने कोण बना दिया। क्या बना दिया इसने यहां पर? एक साढ़े छियासठ डिग्री का जो है वो कोण बनाती हुई ये ऐसे है। जैसे आप ग्लोब देखोगे तो ग्लोब पर तो पृथ्वी ऐसे ही है, ऐसे ना, यहां पर ग्लोब में दो किलियां निकली होती है, है ना, थोड़ी सी लाइन टेढ़ी मेढ़ी हो सकती है। तो ग्लोब के अकॉर्डिंग और वास्तविकता यह है कि पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर जो है वो कितना डिग्री झुकी हुई है, ये साढ़े छियासठ डिग्री झुकी हुई है। तो हम कहेंगे कि जी इसका अक्ष जो है ये हुआ है। वास्तव में पृथ्वी का जो अक्ष है वो क्या है, ये है। अब ये पृथ्वी यहां से घूम रही है, ना कि यहां से घूम रही है। अब कहोगे गुरुजी एवं के फर्क पड़ गयो, के फर्क पड़ गयो भाई? पृथ्वी के झुक झुकने से क्या फर्क पड़ता है? क्वेश्चन पूछा जा सकता है ना आपसे, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कंफ्यूजन कहां है आप पूछो हमसे, कंफ्यूजन का तो कोई मैटर है ही नहीं। आज अगर आप कंफ्यूज हो गए, मैं यहां रहा, आप मुझसे पूछो कहां कंफ्यूजन है, मैं आपकी कंफ्यूजन दूर करूंगा, ये आपसे वादा करता हूं। पूछो, अगर आपको पूछना है तो, जाना है तो आप जा सकते हो। कंफ्यूज होना कोई बड़ी बात नहीं, कंफ्यूजन है तो पूछो, अगर जाना है तो चले चले जाओ, कंफ्यूजन दूर करने की जिम्मेदारी मेरी। अब क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पृथ्वी पृथ्वी अपने अक्ष पर, पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े छियासठ डिग्री झुकी हुई है, इसका प्रभाव क्या है बताओ, झुकने से क्या हो गया? भाई पहले हमसे क्वेश्चन पूछे कि घूर्णन से क्या होता है, घूर्णन का क्या प्रभाव पड़ता है। दूसरा हमने पूछा, क्वेश्चन पूछा ना हमसे कि पृथ्वी जो परिक्रमण करती है सूर्य के चारों ओर, उसका क्या प्रभाव पड़ता है। और तीसरा क्वेश्चन यह भी तो पूछा जाएगा आपसे कि भाई पृथ्वी अपने, अगर पृथ्वी साढ़े छियासठ डिग्री अपने अक्ष पर झुकी हुई है तो इस झुकाव का क्या प्रभाव पड़ता है, क्या प्रभाव पड़ता है बताओ, कमेंट करके बताओ। पृथ्वी अंडाकार है या कैसी है, अभी हम उस पर चर्चा नहीं करें। अभी चर्चा यह है कि पृथ्वी की गति क्या है। तीन तरीके की चीजें हमने समझ ली अब तक कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है।
दूसरा हमने देखा कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, जिसको परिक्रमण का। और तीसरी बात निकल के आई कि पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर साढ़े छियासठ डिग्री जो है वो झुकी हुई है। अपने अक्ष पर जो है पृथ्वी क्या है, साढ़े छियासठ डिग्री जो है वो क्या हुई है, झुकी हुई है। तो आप इस बात को बताओ कि इस झुकाव का क्या इफेक्ट होगा, इस पृथ्वी के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा इस झुकाव का, हमारे ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या होगा इस झुकाव के कारण, बताओ जल्दी से बताओ। नब्बे डिग्री एन। नगेंद्र जी कैसे हैं आप? बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आपका, और दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई। बहुत ही सीधी सीधी बात है कि देखो, अगर पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है तो इसके दो प्रभाव पड़ेंगे। पहला जो प्रभाव पड़ेगा इससे दिन रात की अवधि में परिवर्तन, दिन रात की अवधि में परिवर्तन पहला प्रभाव, दिन रात की अवधि में परिवर्तन। जब रात को हम ये सेशन कर रहे थे ना तो मुझे बड़ा ऐसे अच्छा नहीं लग रहा था, और अच्छा क्यों नहीं लगा मुझे कि एक बच्चे ने ये कह दिया कि सिर्फ बोर हो रहे हैं, और इसको लेकर हमने बड़ी मेहनत की है आपके लिए। देखो सीधा पढ़ाना तो मैं चैप्टर पढ़ाता ही था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि यार ऐसे बच्चे बोर हो जाएं और उनको समझ में नहीं आए, और ज्योग्राफी का टॉपिक है, अपना सब्जेक्ट भी रहा है ग्रेजुएशन में, तो समझाना ही पड़ेगा। तो थोड़ा सा डीप है, इसको समझने में थोड़ी दिक्कत आएगी आपको, है ना, तो थोड़ा सा समय दो, और नहीं समझ में आए तो पांच बार नहीं, दस बार, बीस बार, पचास बार, सौ बार मुझसे ये क्वेश्चन पूछ लेना, मैं आपको बताऊंगा और आपकी सारी चीजें जो है वो कंफ्यूजन को दूर करूंगा। तो पहला तो क्या होगा, दिन रात की अवधि में परिवर्तन आएगा। अब जी सर्दी शुरू होगी तो रात तो लंबी हो जाएगी और दिन छोटा हो जाएगा, और जी गर्मी आवे आपने तो दिन तो बड़ा हो जाए और रात छोटी हो जाए। ये किस कारण हो रहा है? रातों का बड़ा होना, दिन का छोटा होना। कहीं कहीं पर ऐसी सिचुएशन है कि 24 घंटे के दिन 24 घंटे की रात, कहीं पर ऐसी भी सिचुएशन है कि 6 महीने का दिन 6 महीने की रात। ये किस कारण हो रहा है? ये इस पृथ्वी के अपने अक्ष पर झुके हुए होने के कारण ही हो रहा है। दूसरा प्रभाव लिखो इसका। दूसरा प्रभाव होगा आपका, पहला दिन रात की अवधि में परिवर्तन, दूसरा प्रभाव इसका क्या होगा, ऋतुएं बनना, ऋतुएं बनना, ऋतुएं यानी वो दोनों प्रभाव इसमें मिक्स आ जाएंगे। जैसे पृथ्वी के घूमने के कारण, अपने अक्ष पे घूमने के कारण दिन रात बने, ठीक है, और पृथ्वी के सूर्य के चारों ओर घूमने के कारण ऋतुएं बनी। लेकिन पृथ्वी अगर झुक गई है, झुकी हुई है और ये यहां से घूम रही है, अब देखो झुकने का कितना फर्क पड़ेगा। एक मैं समझाने के लिए बता रहा हूं, अगर ये पृथ्वी झुक गई है तो इसका कितना प्रभाव पड़ेगा, इसको समझना थोड़ा सा, देखना, इसको समझना। अगर मान लो पृथ्वी झुकी नहीं होती तो आप भूमध्य रेखा खींचते तो कैसे खींचते? ऐसे ही खींचते ना भूमध्य रेखा, यही होती ना आपकी भूमध्य रेखा, यही होती ना आपकी जीरो डिग्री, जीरो डिग्री यही तो है आपकी, होती कि नहीं होती? यही तो है भूमध्य रेखा जीरो डिग्री, है कि नहीं है? बताओ जल्दी से कमेंट करके। आपके अगर पृथ्वी झुकी नहीं होती तो आप ऐसे क्या खींच देते? जीरो डिग्री भूमध्य रेखा, विषुवत रेखा खींच देते। दूसरी, अब अगर ये पृथ्वी झुक गई है तो आपको क्या करना पड़ेगा? यहां से इसको खींचना पड़ेगा। ये हो गई आपकी जीरो डिग्री, ये हो गई आपकी जीरो डिग्री, यानी जीरो डिग्री भूमध्य रेखा ये है। एक क्वेश्चन और बनता है, किस स्थान पर, किस स्थान या किस, कहां पर, कहां पर दिन रात हमेशा हमेशा बराबर ही रहते हैं? इसमें से देख के बताओ, जैसे हम इसको थोड़ा सा और आगे देखते हैं तो आप सबको पता ही है कि इसके बाद ये तो जीरो डिग्री हो ही गई, यहां पर आपकी साढ़े तेईस डिग्री है, यहां पर आपकी साढ़े तेईस डिग्री एन है, यहां पर आपकी साढ़े छियासठ डिग्री है, यहां पर आपकी साढ़े छियासठ डिग्री है। यही तो है ना, यही तो है साढ़े तेईस डिग्री साउथ, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ और साढ़े छियासठ डिग्री साउथ। यही तो सिचुएशन है ना। अब देखो कि क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इसमें से बताओ कि भाई दिन रात किस स्थान पर हमेशा बराबर रहते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए, पृथ्वी चाहे झुकी रहे, चाहे कुछ भी कंडीशन हो, यानी साल के 24 के 24, बारह के 12 महीना ऐसा कोई दिन नहीं होगा जिस दिन यहां पर समय में अंतर आ जाए, हमेशा ही बराबर होते हैं। ये तो 21 मार्च हो गया, 23 सितंबर नहीं पूछ रहा हूं, क्वेश्चन क्या पूछा है, हमेशा भाई 21 मार्च और तेईस सितंबर तो, तो दो ही दिन हुए ना, दो दिन हुए, वो भी मैं बताऊँगा आगे कि कैसे उस दिन जो है वो पृथ्वी पर जो है वो दिन रात बराबर होते हैं, लेकिन हमेशा ही बराबर रहते हैं। तो जीरो डिग्री जो होता है ना, अगर सूर्य यहां पर है तो जीरो डिग्री यहां पर जो हमेशा दिन रात होगा वो क्या होगा, जीरो डिग्री पर। जीरो डिग्री पर यानी ये जो जीरो डिग्री भूमध्य रेखा है, इस यहां पर जो भी देश आएंगे वहां पर दिन रात हमेशा क्या होते हैं, बराबर होते हैं, हमेशा ही बराबर हो गए। बारह घंटे की रात, बारह घंटे का दिन, बस कभी कोई परिवर्तन नहीं होता यहां पर। यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताएं आप, यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताएं। अब हम चर्चा करेंगे, इस सेशन को आगे लेके चलेंगे और हम यहां पर चर्चा ये करेंगे। देखो आगे बढ़ते हैं तो हमारे सामने ये बातें तो हमने समझ ली है कि पृथ्वी जो है वो इस तरीके से जो है वो साढ़े तेईस साढ़े तेईस डिग्री कह लीजिए या साढ़े छियासठ डिग्री कह लीजिए, अपने अक्ष पर ये साढ़े छियासठ डिग्री क्या हुआ है, झुकी हुई है, झुकी हुई है ना। तो हमने यहां पर क्या कर दिया, पृथ्वी को झुका दिया। देखो ये देखो यहां पर पृथ्वी को झुका दिया है। अब पृथ्वी तो झुक गई है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप देखो ये जो सूर्य है, इस सूर्य से जो किरणें आ रही है, है ना, ये किरणें आ रही है ना सूर्य से, ये किरणें तो कहां आ रही है, ये ऐसे ही तो आ रही है किरणें, ऐसे ही तो गिर रही है ना पृथ्वी के ऊपर। अब देखो यहां से एक और कॉन्सेप्ट निकलता है आपका, उसको समझना है हमें कि भाई ये तो पृथ्वी का क्या हो गया, अक्ष हो गया, ये हो गया उत्तरी ध्रुव, ये हो गया दक्षिणी ध्रुव, ये हो गया नब्बे डिग्री एन, और ये हो गया आपका, ये हो गया आपका नब्बे डिग्री एन, और ये हो गया आपका नब्बे डिग्री एन। अब यहां पर आप ये देखो भैया कि यहां पर जो है एक और कंडीशन बन रही है। क्या बन रही है देखो जरा, आप देखो, थोड़ा सा समझने में जोर आएगा, आप क्लास छोड़ के जा भी सकते हैं, ठीक है। आप अगर इस क्लास में रहते हैं तो पृथ्वी की गति टॉपिक चाहे आपका REET में हो, चाहे आपका ग्रेड सेकंड में हो, चाहे आपका ग्रेड फर्स्ट में हो, तीनों ही exam में गलत नहीं होगा। पर फर्स्ट ग्रेड का तो आधे exam हो भी गए। यहां पर आपको एक और रेखा दिखाई दे रही है, ये वाली देखो गुरुजी, आ के मामलो है, ये एक रेखा और दिखाई दे रही है ना।
और इसके इस ओर थोड़ा अंधेरा दिखाई दे रहा है, तो इसका अर्थ क्या है? रात है। अंधेरे का अर्थ क्या होता है? शक्तिमान में अंधेरा कौन होता है? ऐसे वो आता था ना, अंधेरा कायम रहे, है ना, अंधेरा कायम रहे, अंधेरा कायम रहे। तो रात, इस रेखा के इधर रात है क्योंकि सूर्य का प्रकाश इधर नहीं पहुंच पा रहा है, और इस रेखा के इधर क्या है? दिन है। यानी इधर तो शक्तिमान है और इधर क्या है? रात किल्विश है, किल्विश है ना, अंधेरा कायम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो इस रेखा को क्या कहा जाएगा? ये जो रेखा है, इस रेखा का क्या नाम है? तो इसे कहा जाता है क्या? इसे कहा जाता है लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन। हिंदी में इसको कहते हैं प्रदीप्ति रेखा। क्या कहते हैं इसको? प्रदीप्ति रेखा। क्या कहते हैं इसको? प्रदीप्ति रेखा कहते हैं इसको, ठीक है। लाइन, लाइन इसको क्या कहते हैं? यहां लिख रहा हूं नीचे, इसको क्या कहते हैं? Line of, line of illumination, line of illumination, ठीक है। इसको शॉर्ट में क्या लिखेंगे आगे हम? एल ओ आई, ठीक है, याद रखना, लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन, प्रदीप्ति रेखा। प्रदीप्ति रेखा वह होती है पृथ्वी पर एक ऐसी काल्पनिक रेखा जिसके एक ओर क्या होता है? रात होती है और दूसरी ओर क्या होता है? दिन होता है। यानी इस सूर्य की जो किरण है पृथ्वी के जिस भाग पर पड़ रही है, इस पृथ्वी को दो भागों में बांट रही है, और जहां दिन और रात का अंतर है वहीं पर यह रेखा क्या है? बनी हुई है। कहीं पर लिखी होगी इसकी परिभाषा कहां है? देखो ये लिखी हुई, ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन और रात को विभाजित करता है उसे प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं। ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन और रात को विभाजित करता है क्या कहलाता है? प्रदीप्ति वृत्त कहलाता है। और ग्लोब पर यह जो वृत्त है या ये जो रेखा है, इस रेखा को क्या कहेंगे हम? इस रेखा को कहेंगे प्रदीप्ति वृत्त, line of illumination, L I O. यहीं से खेल शुरू होता है।
जी एस शर्मा कैसे हैं आप? बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। थोड़ा सा धैर्य रखो, जहां पर समझ में नहीं आए पूछ लो, दस बार, पांच बार, पचास बार, सौ बार, जितनी बार पूछोगे पूछ लेना, कोई दिक्कत नहीं है। अंधेरे को मिटाना है तो क्या करना पड़ेगा? दिया जलाना पड़ेगा, दीपक जलाना पड़ेगा। जब दीपक जलेगा तो दीपक खुद तो जलता है, दीपक दीपक खुद जलता है, लेकिन वो अंधेरे को मिटा देता है, अंधेरे को वो मिटा देता है। ये बात हमेशा अपने दिमाग में रखना। तो अंधेरे को मिटाना, अब यहां से क्वेश्चन बनेंगे बहुत सारे प्यारे प्यारे। पहले तो ये लिख लो, शॉर्ट में इसकी परिभाषा लिख लेना, दिन रात को विभाजित करने वाली रेखा, दिन रात को विभाजित करने वाली रेखा। देखो एनसीईआरटी से पेपर तो बनना ही है, ये तो निश्चित है। क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि ग्लोब पर दिन रात को विभाजित करने वाला वृत्त क्या कहलाता है? ग्लोब पर दिन रात को विभाजित करने वाली रेखा या फिर दिन रात को विभाजित करने वाला वृत्त क्या कहलाता है? ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है प्रदीप्ति वृत्त कहलाता है, प्रदीप्ति वृत्त कहलाता है। देखो इस सेशन को मैं कल की तरह भी पढ़ा सकता था, लेकिन कल मुझे संतुष्टि नहीं मिली, इसीलिए इस तरीके से मैंने थोड़ी और मेहनत की है, वरना तो मैं सीधे ही कल पढ़ा ही रहा था ना कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमी हुई है, बस पढ़ देता मैं, है ना। पृथ्वी का आकार गोले के समान, इसलिए ये एक समय में सिर्फ इसके आधे भाग पर ही सूर्य की रोशनी प्राप्त करती है। भाई गोला है, एक तरफ प्रकाश होगा तो आधा भाग अंधेरा में होगा, आधा भाग उजाले में होगा, आधे भाग पर शक्तिमान का राज होगा, गंगाधर वही होगा, शक्तिमान भी वही होगा। लेकिन शक्तिमान भी किसी से प्यार करता था, याद है आपको? शक्तिमान अगर आपने देखा है तो याद करो एक बार। अब शक्तिमान की चर्चा शुरू हो गई है कि शक्तिमान प्यार करता था एक लड़की से जो गंगाधर के ऑफिस में ही काम करती थी। उसका नाम आप बताओ, देखते हैं आपकी याददाश्त कितनी तेज है। लेकिन चक्कर क्या पड़ता था कि गंगाधर बन के भी वो उससे प्यार नहीं कर पाता था और शक्तिमान बन के भी प्यार नहीं कर पा कर पाता था, क्योंकि उस जब भी वो ऐसे उसके मन में कुछ कुछ होता ना, ऊपर से गुरुदेव आ जाते। गुरुदेव कहते बेटा शक्तिमान प्यार के चक्कर में पड़ रहा है तू, बेटा शक्तिमान प्यार के चक्कर में पड़ रहा है और प्यार के चक्कर में तुम्हें पड़ना नहीं है, वरना तुम्हारी शक्तियां छिन जाएगी तुमसे। और इस चक्कर में, गीता के चक्कर में, गीता थी वो, बिल्कुल सही कहा आपने, गीता के चक्कर में शक्तिमान ने एक दो बार अपनी शक्तियां खो भी दी, फिर माफी मांगी है गुरुजी मेरो दिल नहीं, वो मान्य को नहीं, दिल तो पागल है, तो मैं तो गीता के चक्कर में पड़ गया, लेकिन अब मैं माफी मांगू, मैंने मेरी शक्तियां वापस दो। फिर शक्तियां वापस दी ना।
ठीक है, इस तरीके से यहां इस बात को समझना। अब यहां से कौन कौन से आपके कंफ्यूजन दूर होंगे, यहां से हम आगे चलेंगे तो आपको यह पता चलेगा कि दिन रात बड़े छोटे क्यों होते हैं, और 24-24 घंटे की रातें, 24-24 घंटे का दिन, तो 6-6 महीने की रातें, 6-6 महीने का दिन क्यों होता है। चलिए यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ। दो बातें हमारे दिमाग में आई कि पृथ्वी तो अपने अक्ष पर झुकी हुई है, लेकिन सूर्य का प्रकाश तो सीधा ही आएगा ना। पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है मान लिया, और यहीं से हुआ खेल शुरू शक्तिमान और तमरास किल्विस का कि भैया पृथ्वी झुकी है तो क्या है, मैं तो अपना जो प्रकाश है ना वो सीधे ही करूंगा, तो ये प्रकाश यही तो आके पड़ेगा ना भैया। तो इससे हुआ क्या, देखो ये क्या है आपका, ये विषुवत वृत्त है। अब मान लीजिए यहां से हम रात करते हैं, तो आपने क्या पढ़ा है, आपने यही तो पढ़ा है ना अब तक कि इस, ये क्या है, प्रदीप्ति रेखा ही है, और ये प्रदीप्ति रेखा के इधर वाला भाग क्या होगा, रात होगा। प्रदीप्ति रेखा के इधर वाला जो भाग है वो रात है और इधर वाला दिन है। तो देखो ये विषुवत वृत्त है बीच का, जीरो डिग्री है, ये कितना है, ये जीरो डिग्री, और ये है आपका साढ़े तेईस डिग्री, और ये है यहां पर साढ़े छियासठ डिग्री एन एन, और ये है यहां पर साढ़े तेईस डिग्री एस, और ये है यहां पर साढ़े छियासठ डिग्री एस। इनको तो आप जानते ही हो, ये हो गई आपकी कर्क रेखा, ये हो गई मकर रेखा, ठीक है। अब देखो अगर मान लो यहां पर हम दिन देखें तो दिन कहां तक होगा, रात कहां तक होगी, यहां से यहां तक रात है, रात को, और यहां इधर वाले को रात कर, ये यहां से यहां तक क्या है, रात है, और यहां से यहां तक क्या है, दिन है। तो हम ये देख रहे हैं कि जीरो डिग्री पर तो दिन रात क्या है, बराबर है। इससे थोड़ा नीचे चलना, साढ़े तेईस डिग्री पर आना जरा, साढ़े तेईस डिग्री पर आके देखो कि साढ़े तेईस डिग्री पर जो है वो रात देखो कहां है, यहां से लेकर यहां तक रात है, ये रात है ना, साढ़े तेईस डिग्री पर दिख रही है आपको, रात क्या है यहां पर साढ़े तेईस डिग्री पर ये है, और साढ़े छियासठ डिग्री पर जो रात है वो ये है, है कि नहीं है। और ये देखो यहां पर, यहां पर क्या है, नब्बे डिग्री है, यहां पर नब्बे डिग्री है, और इस नब्बे डिग्री पर तो रात ही रात है, है कि नहीं है, रात ही रात है ना। अब देखो जरा दिन को और देखना, फिर मैं आपको समझाता हूं कि दिन रात का खेल क्या है। यहां पर देखो, यहां पर दिन देखो, ये दिन है, दिन छोटा है कि जात बड़ा है बताओ जरा। और ये साढ़े छियासठ डिग्री है, यहां पर तो दिन बिल्कुल छोटा सा है, और नब्बे डिग्री पर तो सूर्य का प्रकाश पहुंच ही नहीं रहा है नीचे वाले भाग में। अब यहां पर तो हमने ये देख लिया दक्षिणी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में चलो। अब उत्तरी गोलार्ध में देखो, यहां पर उत्तरी गोलार्ध में दिन साढ़े तेईस डिग्री पर देखो कितना है, इतना बड़ा दिन है।
है ना, ये भारत की तरफ की स्थिति हो रही है, उत्तर में है भारत, तो देखो दिन बड़ा है। अगर आप चलोगे साढ़े छियासठ डिग्री पर तो दिन और बड़ा हो गया जी, और बड़ा दिन हो गया। और अगर आप चलेंगे नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश पर तो यहां पर तो दिन ही दिन है, यहां पर तो सूर्य रहेगा ही रहेगा। और रात की बात करोगे यहां आप तो रात कहां है, देखो अगर साढ़े तेईस डिग्री पर देखोगे तो रात छोटी सी रात है, ओहो बेचारी बहुत छोटी रात है, नींद ही पूरी नहीं टाबर और यहां पर तो और छोटी रात है, ये देखो छोटी रात बड़ा दिन, छोटी रात बड़ा दिन। और यहां उत्तरी ध्रुव पर तो सूर्य का प्रकाश पहुंच ही नहीं पा रहा है। इसको मैं आगे और थोड़ा सा विस्तार से समझाता हूं, थोड़ा बेसिक समझो आप, फिर आगे चलते हैं और इसको और ज्यादा गहराई से समझने का प्रयत्न करते हैं। यहां से दो तीन बातें निकल के आ रही है कि पृथ्वी के झुकाव के कारण जो है वो मौसम बदल रहा है। और उत्तरी ध्रुव के अंदर देखो यहां से ऊपर का भाग उत्तरी है और यहां से नीचे का भाग क्या है, दक्षिणी है। तो उत्तरी ध्रुव की तरफ जो है वो दिन बड़े हैं, उत्तरी ध्रुव की ओर दिन बड़े हैं और दक्षिणी ध्रुव की ओर उसके उल्टा रातें बड़ी हैं। रातें क्या हैं, बड़ी हैं। समझ में आ रहा है? उत्तरी ध्रुव की ओर दिन बड़े हैं और दक्षिणी ध्रुव की ओर रातें बड़ी हैं। किसके कारण? पृथ्वी के अक्ष पर झुके होने के कारण। नहीं समझ में आया होगा, चलो कोई बात नहीं जी, इसको बाहर निकाल के समझते हैं। इतना याद रखना, प्रदीप्ति रेखा दिन और रात को विभाजित करने वाली रेखा होती है, इसे लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन कहते हैं। आगे मैं लिखूंगा इसको एल ओ आई, ठीक है। आगे चलते हैं। पृथ्वी की दूसरी गति जो सूर्य के चारों ओर अक्ष में होती है उसे परिक्रमण कहते हैं। और पृथ्वी एक वर्ष में साढ़े तीन सौ पैंसठ, और ये तो हम देख ही लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, साढ़े छियासठ डिग्री हो जाएगा। यहां से आगे चलो थोड़ा सा, इसको थोड़ा और गहराई से समझते हैं। इस सेशन को आज और बेहतर बनाने का प्रयत्न करते हैं। अभी हमने समझी दो स्थिति, दो स्थिति समझो आप पहले। ये जो पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है, इसका थोड़ा और विस्तार से वर्णन मैं आपके सामने करने का प्रयत्न करता हूं। थोड़ा सा आप धैर्य रखिएगा, मजा आएगा आपको, लेकिन समझना आपको बहुत अच्छे से आ जाएगा। कंडीशन क्या बन रही है कि ये हमारी जो है वो, मैं आपको क्या समझा रहा हूं यहां पर, मैं आपको पहले तो समझाऊंगा क्या प्रदीप्ति रेखा, इसको शॉर्ट में हमने क्या कहा, L O I, line of illumination. क्या है ये? देखो जी, आ अपनी पृथ्वी है, वो आपनो भगवान सूरज है। पृथ्वी के ऊपर जो है वो सूरज आपकी किरणा छोड़े है, है ना।
किरणा क्या कर रही है, छोड़ रही है, और ए जी की किरणा है वो आगे पृथ्वी के ऊपर पड़ रही है, और जिखे भाग में पृथ्वी पर किरणा पड़ रही है, सीधी सीधी बात है कि भाई आधे भाग पर किरणा पड़ेगी, है ना, आधे भाग पर ही किरणा पड़ेगी, पूरा पर तो पड़ कौन इसका, तो आधे भाग पर जो किरणा पड़ेगी तो मान लियो आप इनली जगह भाग पर किरणा आ रही है बट तो की हो जाएगो दिन हो जाएगो, और जठे किरणा नहीं आ रही है बठे की हो जैसी रात हो जैसी। तो आज की रेखा बन गई अपनी, इस रेखा को हम क्या कहेंगे जी, प्रदीप्ति रेखा कहेंगे। ठीक है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है, अभी हमने समझ लिया है। इस रेखा को हमने क्या कह दिया, इस रेखा को हमने क्या कह दिया, इस रेखा को हमने क्या कह दिया, प्रदीप्ति रेखा कह दिया, लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन। ठीक है, अब यहां से क्या स्थिति बनी, देखो यहां से स्थिति ये बनेगी कि अगर ये आपको यही ध्यान रखना पड़ेगा कि ये जो झुकाव है इसके कारण क्या-क्या परिवर्तन आते हैं। इसके कारण चार स्थिति बनती है। ठीक है, कितनी स्थिति बनती है, चार जो है वो स्थिति बनती है। क्या-क्या स्थिति बनती है देखो, ऐसा सूर्य तो हमारा बीच में ही रहता है हमेशा, कोई दिक्कत ही नहीं है जी, सूरज तो बीच में ही रहना है। अब देखो ये है सूर्य, और एक तो स्थिति यहां पर तो बन नहीं पाएगा, लेकिन पूरा पूरा नहीं बन पाएगा ना, थोड़ा आगे चल के बनाएंगे इसको, पूरा नहीं बन पा रहा है यहां पर। देखो पहले इसके एक और थोड़ा सा गहर, इसको और थोड़ा जानने का प्रयास करो कि अगर ये सिचुएशन होती कि हम मान लेते कि पृथ्वी तो ऐसे सीधी है, पृथ्वी तो जो है वो ऐसी क्या है, गोल है, और इसके बीचों बीच जो है वो ये रेखा है, ये क्या हो गई आपकी 90 डिग्री एन और ये हो गई आपकी 90 डिग्री एस। ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में क्या होता, ऐसी कंडीशन में क्या होता, देखो ये हमारा 0 डिग्री हो गया, जो मैंने वहां पर आपको समझाई थी पीछे वाले में, जहां आपको समझ में नहीं आई थी फिर से समझना। ये हो गया आपका साढ़े तेईस डिग्री और ये हो गया आपका साढ़े छियासठ डिग्री। ये सारे ही जो है वो साउथ के हैं, और ये हो गया आपका साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ का, और ये हो गया आपका साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ का। ठीक है, यहां पर क्या है, सूरज है, और यहां से सूरज की जो है वो रोशनी इसके ऊपर गिर रही है। ठीक है, सूरज जो है अपनी रोशनी इस तरीके से गिरा रहा है। यहां पर एक सिचुएशन देखना, जो बात मैंने आपको समझाई उसको प्रैक्टिकल समझने का प्रयत्न करते हैं, प्रैक्टिकल समझने का प्रयत्न करते हैं। ये सिचुएशन है पहली, ये क्या है? सूर्य है। इस सिचुएशन में क्या है? इस सिचुएशन में आप ये बताओ मुझे कि यहां पर अक्ष कौन सा है। दो बात बताओ, पहला तो बताओ अक्ष कौन सा है, दूसरा बताओ यहां पर आपकी जो प्रदीप्ति रेखा है, प्रदीप्ति रेखा यानी एल ओ आई, ये कौन सी है? बताओ जल्दी से बताओ। 90 डिग्री एन 90 डिग्री एस, गुरुजी मैं तो हमेशा आई पढ़ी गई, 90 डिग्री एन है 90 डिग्री एस है, मिलाने वाली जो रेखा है वो क्या कहलाती है? अक्ष कहलाती है। यही पढ़ा है हमने। तो गुरुजी थे खेच रहा क्यों नहीं? आ रही 90 डिग्री एन रही और आ 90 डिग्री रही एस, तो आ होगी जी मारे तो अक्ष ओ ही है। अल्लो गुरुजी मैं तो अक्ष लिख दी बड़े। ठीक है भैया, आपने जो कहा है वो सही है, क्योंकि हमने यही तो परिभाषा पढ़ी थी कि 90 डिग्री नॉर्थ को 90 डिग्री साउथ से मिलाने वाली काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? अक्ष कहलाती है। क्या कहलाती है? अक्ष कहलाती है। ठीक है, लेकिन यहां पर देखो कि ये सूर्य की किरणें यहां पर पड़ रही है और यहां जिस ओर सूर्य की किरणें हैं वो क्या है? दिन है, और जिस ओर सूर्य की किरणें नहीं है रात है। तो यहां पर एक सिचुएशन क्या बन रही है कि हम अगर यहां पर प्रदीप्ति रेखा खींचे, हम यहां पर क्या खींचे, अगर हम प्रदीप्ति रेखा खींचते हैं तो यह भी हमारी क्या होगी? यही होगी ना। तो जो हमारा अक्ष है वही हमारी क्या बन गई है? प्रदीप्ति रेखा बन गई है। बन गई ना? बन गई कि नहीं बन गई? प्रदीप्ति रेखा को आप शॉर्ट में क्या कहोगे? शॉर्ट में इसको क्या कहोगे आप? एल आई ओ। तो हम ये कह सकते हैं यहां पर एक सिचुएशन बन गई है हमारे पास कि हमारा जो एल ओ आई है यानी जो हमारी प्रदीप्ति रेखा है वो बराबर है किसके? अक्ष के। हमारी जो प्रदीप्ति रेखा है और जो अक्ष है ये दोनों क्या है? अक्ष और प्रदीप्ति रेखा दोनों क्या है? बराबर हैं। अमन जी थोड़ा सा समझने का प्रयास प्रयत्न करो एक बार। अक्ष और प्रदीप्ति रेखा दोनों यहां पर बराबर आ रही है। अब इस बराबर आने से क्या हो गया कि भाई जहां पर प्रदीप्ति, अब देखो यहां पर दिन बनाते हैं, ये जो भाग है वो आपका दिन का है और इतना ही भाग यहां पर रात का आ गया। यहां पर भी दिन का बराबर भाग है और रात का बराबर भाग है, यहां पर भी दिन बराबर और रात दोनों बराबर है। यहां इधर जाओगे तब भी दिन और रात बराबर ही आ रहे हैं, देख लो आप। क्योंकि अगर प्रदीप्ति रेखा और अक्ष, अगर प्रदीप्ति रेखा और अक्ष हमने बराबर कर दिया तो क्या होगा? दिन रात हमेशा के लिए बराबर हो जाएगा। अभी समझ में आ जाएगा। अमन चौधरी जी, अभी एक सेकंड और रुक जाओ, एक सेकंड और रुक जाओ, अभी समझ में आ जाएगा। कहने का अर्थ समझ लो मेरे, मैं आपको यह समझाने का ही तो प्रयत्न कर रहा हूं कि अक्ष और प्रदीप्ति रेखा कभी भी एक नहीं हो सकते हैं। अगर एक हो गए अक्ष और प्रदीप्ति रेखा तो कंडीशन क्या बन जाएगी? कंडीशन ये बन जाएगी, कंडीशन ये बन जाएगी कि दिन और रात हमेशा हमेशा के लिए बराबर हो जाएंगे। अगर प्रदीप्ति रेखा और अक्ष एक ही हो गए तो दिन रात, दिन और रात क्या हो जाएंगे? बराबर हो जाएंगे। मौसम हमेशा समान रहेगा, मौसम हमेशा समान रहेगा, रहेगा कि नहीं रहेगा, है ना? मौसम हमेशा समान रहेगा और क्या रहेगा? दिन रात हमेशा हमेशा के लिए बराबर हो जाएंगे। अगर देखो यहां पर जो है आपका एन है, यहां पर एस है, जो भाग सूर्य की ओर होगा वहां पर जो है आधे भाग में सर्दी, यानी यहां पर अगर गर्मी होगी तो यहां पर सर्दी हो जाएगी, यहां पर अगर सर्दी होगी तो यहां पर गर्मी हो जाएगी। तो ऐसा हो नहीं सकता। ये बात जो है वो इतनी बात क्या है, गलत है। ये बात गलत क्यों बताई गुरुजी थे माने गलत ए खातर बताई थाने समझाना खातर कि कभी भी याद रखना प्रदीप्ति रेखा और अक्ष जो है वो बराबर नहीं हो सकता है। तो फिर क्या होगा? ये तो पहली स्थिति है, दूसरी स्थिति समझो। अब ये दूसरी स्थिति बनी है आपके सामने, इसको थोड़ा और सही करते हैं, इसको वैसे गोले से बनाते हैं। वास्तविक स्थिति तो यही है ना, ये तो ऐसा तो हो नहीं सकता है। ये आपको समझाया है कि ऐसा अगर हम कर देंगे, अगर हमने ऐसा कर दिया चीजों को समझने के लिए, तो ये मामला गड़बड़ हो जाएगा। और ये हमारा जो हो गया यहां पर, ये, ये हमारा हो गया सूर्य देवता। वास्तविक स्थिति बनेगी ये, देखो यहां पर हमने क्या पढ़ा है, यहां पर लिख दो आप नोट लगा के, नोट लगा के लिख दो, नोट लगा के लिख दो कि अक्ष और अक्ष और एल ओ आई कभी भी, कभी भी बराबर नहीं होंगे, कभी भी बराबर जो है वो नहीं होंगे। आज थोड़ा सा REET के लेवल से ऊपर है, ठीक है ना, इसलिए कुछ बच्चे यहां से थोड़े जो है वो ऐसे लगा गुरुजी यार के पढ़ाओ लगा और तो के मानो मारो इतना सिलेबस में क्या वो REET को गए। आज हम आपको REET के लेवल से नहीं, फर्स्ट ग्रेड के लेवल से, आरएस के लेवल के पढ़ा रहे हैं, इसीलिए कुछ बच्चों को थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। हाँ भाई अमन, अब बताओ ये बात सही है? यह बात अब मान लो मैं सीधे कह देता आपसे, सीधे कह देता, मान लो मैं ऐसे कह देता, ऐसे सीधे पढ़ा देता कि अक्ष और प्रदीप्ति रेखा कभी भी बराबर नहीं होती, तो आपके दिमाग में कंफ्यूजन हो जाता ना, आपके दिमाग में ये तो हो जाता कि चलो ठीक है अक्ष और प्रदीप्ति रेखा बराबर नहीं होती, लेकिन क्यों नहीं होती? क्योंकि अगर ये बराबर हो जाएगा तो मौसम नहीं बदलेगा, दिन रात जो है बराबर हो जाएंगे, एक जैसा ही माहौल रहेगा, दिन रात बारह बारह घंटे के रहेंगे, सारा सिस्टम एक जैसा हो जाएगा, मौसम हमेशा बराबर ही रहेगा। तो ये बहुत सारी चीजें जो है वो क्या हो जाएगी, ये एक समस्या क्रिएट कर देगी। तो इसीलिए इस बात को प्रैक्टिकल करके हमने समझा है कि कभी भी अक्ष और प्रदीप्ति रेखा बराबर नहीं हो सकते हैं। तो क्या होगा, अब समझो आप, अक्ष आपका हमेशा जो है वो क्या होगा, साढ़े छियासठ डिग्री पर जो है वो झुका हुआ होता है। ये आपका क्या है, अक्ष है, ये आपका क्या है, अक्ष है ये, ठीक है। अब ये अक्ष है, कोई दिक्कत नहीं है। ये क्या हो गया, अक्ष का 90 डिग्री एन हो गया, ये हो गया आपका 90 डिग्री साउथ। हमने इसको साढ़े छियासठ डिग्री झुका दिया। अब देखो यहां से अगर हम निकालेंगे तो आपका ये हो गई जीरो डिग्री, क्या हो गई ये, जीरो डिग्री हो गई है, ठीक है। इसके बाद देखो आपका ये हो गया आपका साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री हो गया जी। ये हो गया आपका, ये हो गई आपकी साढ़े छियासठ डिग्री। इधर चले नॉर्थ साउथ में चले तो साउथ में देखो ये हो गई आपकी साढ़े तेईस डिग्री। फिर इसके बाद चलेंगे, ये हो गई आपकी साढ़े छियासठ डिग्री। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको हम क्या कहेंगे, साढ़े तेईस इसको तो कहेंगे हम जीरो डिग्री या भूमध्य रेखा कह देंगे, इसको कहेंगे साढ़े तेईस डिग्री एन या कर्क रेखा कहेंगे इसको, इसको कहेंगे साढ़े छियासठ डिग्री एन, इसको कहेंगे मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री साउथ हो गई और ये हो गई साढ़े छियासठ डिग्री साउथ। अब यहां से जो सूर्य का प्रकाश आएगा, यहां से जो सूर्य का प्रकाश आएगा, ये ऐसे ही तो आएगा ना, आएगा कि नहीं आएगा? ऐसे ही तो आएगा। तो यहां पर भी तो एक प्रदीप्ति रेखा बननी चाहिए ना। ये तो क्या हो गया अपना अक्ष हो गया, ये तो क्या हो गया अपना अक्ष हो गया। अब इसकी प्रदीप्ति रेखा ज्ञात करनी है हमें, इसकी क्या ज्ञात करनी है हमें? प्रदीप्ति रेखा ज्ञात करनी है, ठीक है। तो इसकी प्रदीप्ति रेखा क्या होगी? ये होगी, क्योंकि सूर्य देखो यहां पर किरणें आ रही है, यहां पर किरणें आ रही है, तो ये इसकी जो हो गई वो क्या हो गई? प्रदीप्ति रेखा हो गई। ये देखो, ये इसकी क्या हो गई है भैया? ये इसकी हो गई है प्रदीप्ति रेखा। आया समझ में? ये इसकी प्रदीप्ति रेखा हो गया। इस प्रदीप्ति रेखा के इस दिशा में क्या है? रात है, और इसके इस दिशा में क्या है? दिन है। तो हमने क्या समझ लिया यहां पर? हमने ये समझ लिया कि प्रदीप्ति रेखा कभी भी बराबर नहीं होगी अक्ष के, कभी भी बराबर नहीं होगी। ये बराबर नहीं होने वाला चिन्ह लगाना था, क्या लगा दिया मैंने? कभी भी ये बराबर नहीं होगी, बराबर को काट रहा हूं ऐसे, अक्ष के बराबर नहीं होगी ये। ऐसे लिख दो इसको, फिर इसको ऐसे लिख दो, यहां लिख दो नोट लगा के, नोट लगा के लिख दो एल ओ आई या अक्ष, अक्ष लिख दो, अक्ष कभी भी प्रदीप्ति रेखा के बराबर नहीं होता है। अब ये बात सिद्ध हो गई ना कि बराबर नहीं होता है। ये बात अगर हमने बराबर कर दी तो गलत हो जाती, और यहां पर हमने सीधे सीधे लिख दिया है। उत्तरी गोलार्ध में गर्मी होगी तो दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगी? देखो यहां पर देखो सूरज ज्यादा आ रहा है ना, यहां तक आ रहा है सूरज, आ रहा है ना सूरज, लेकिन यहां तो सूरज यहीं तक आ रहा है। तो उत्तरी गोलार्ध में क्या है बताओ? अब गर्मी है ना, और दक्षिणी गोलार्ध में यहां पर क्या है, यहां पर तो सूरज की किरण पहुंच ही नहीं रही है, यहां तक ही पहुंच रही है सूरज की किरणें तो, तो ये है आपका दक्षिणी गोलार्ध। तो यहां पर क्या होगी, अभी सर्दी होगी। ये पृथ्वी घूम के जाएगी तो ऐसी सिचुएशन आ जाएगी कि इधर तो क्या आ जाएगा, सूर्य का प्रकाश आ जाएगा, और इधर क्या हो जाएगी, सूर्य का प्रकाश पहुंचेगा नहीं। तो जब इधर होगी गर्मी तो इधर सर्दी, और इधर जब सर्दी होगी तो इधर गर्मी। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं, यहां तक दो बातें आपको समझनी है, बस दो ही बातें समझनी है। कोट तो ले लो, कोई बात नहीं है भाई, ले लो कोट, ये लो, वैसे भी मैं कम ही पहनता हूं, और ये लो आप कोट ले लो। और आज थोड़ा लेवल अप है, है ना। कुछ बच्चों को ऐसे लगेगा कि यार गुरुजी आज के पढ़ा रहे हैं, के आप प्रदीप्ति रेखा है, है ना, के ओ एल आई ओ है, के मामलो है, के एक गोला काला पीला कर रखा है। ये लो मेरे भाई कोट तो ले जाओ, लो लो आ जाना आप जब भी आपके पास समय हो, मेरे पास आ जा। रुक जा, तार तो तू तो तार थोड़ी देना सागे भैया, तार निकल तू, ये लो, चौड़ा चौड़ा तो पैर रखूं मैं। ये लो, ये मैं यहां रख देता हूं, और अब जब भी तुम आओ तो ले जाना, ठीक है। अब तो खुश राजी। आज थोड़ा सा फिर से समझ लेना, आज हम थोड़ा सा अपर लेवल का पढ़ रहे हैं। मैं आज आपको यह भी समझाने का प्रयत्न कर रहा हूं, आज मैं आपको यह भी समझाने का प्रयत्न कर रहा हूं, क्योंकि हमारी बहुत सारी कोचिंग ऐसी भी है rajasthan में, बहुत सारे मैंने ऐसे ऑनलाइन बैच भी देखे हैं कि REET वालों को फर्स्ट ग्रेड के साथ सेकंड ग्रेड के साथ बिठा दिया जाता है, और ऐसे में ऐसे मामले क्रिएट हो जाते हैं। आज हम जो है वो थोड़ा सा और डीप से पढ़ रहे हैं। आज हम फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड और इन तीनों की एक क्लास कर रहे हैं। तो आपको अगर फर्स्ट ग्रेड की क्लास लेनी है तो इतना डीप पढ़ना पड़ेगा आपको, और REET के लेनी है तो फिर इतना डीप पढ़ने की जरूरत नहीं है। लेकिन आज मैं आपको बता रहा हूं, दीपावली का दिन है तो पढ़ो आप, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखो यहां दो बातें ही आपके समझ में आने वाली है, आपको ज्यादा दिमाग पे जोर नहीं देना। लास्ट में मैं बताऊंगा कि REET वाले बच्चों को कितना याद रखना है। यहां पर दो बातें याद रखी है हमने कि कभी भी जो है वो आपका एल आई ओ और अक्ष बराबर नहीं होगा, ये बात हमने सिद्ध करी है। अब आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा एक बेसिक सी बात है कि भैया हमारे 365 से एक बटा चार दिन होते हैं, तो तीन सही एक बटा चार दिन को कवर करने के लिए, क्योंकि हम एक बटा चार दिन तो गिनते नहीं है, और इस तीन सौ पैंसठ से ही एक बटा चार दिन को कवर करने के लिए हम क्या कर देते हैं भाई, यहां पर तो हमने नहीं गिना है ना, नहीं गिना, नहीं गिना, नहीं गिना, लेकिन है तो सूर्य ना, दिन तो तीन सौ पैंसठ ही गिनते हैं हम महीने के, साल के तीन सौ पैंसठ ही गिनते हैं ना। तो इस तीन सौ पैंसठ की गिनती को पूरा करने के लिए भाई आधा दिन, आधा दिन और आधा दिन और आधा दिन, आधा और आधा, सॉरी पाव दिन, पाव दिन, पाव दिन, पाव दिन, तो कितने हो गए, एक दिन हो गयो नहीं। और एक दिन हर चौथे साल, पहलो साल, दूसरो साल, तीसरो साल और चौथा साल, हर चौथे साल के करा आपा एक दिन बढ़ा दिया। और जे महीने साल में आपा बढ़ावा हाँ, बे में आपा फरवरी जो है वो फरवरी की तो कर दिया हाँ, फरवरी आपा उनतीस दिन को कर दिया हाँ। और ए वर्ष ने, ए वर्ष ने आपा के कहूंगा फिर लीप वर्ष कहते हैं। क्या कहते हैं इस वर्ष को? लीप वर्ष कहते हैं। ये बेसिक बात है जो लिखी हुई है, आपको बता दी है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, इसको क्या कहते हैं? गुणतीस करते ही इसको हम क्या कहेंगे? लीप वर्ष कहेंगे। आगे बढ़ते हैं, ये है मेन मुद्दा। कल यहां पर आपको समझ में नहीं आया था, आज आपको इतना डीप बताएंगे, इतना डीप समझाएंगे कि आप कहोगे कि हाँ गुरुजी, जो बच्चे पढ़ने वाले हैं ना वो तो ये कहेंगे कि हाँ यार मजा आ गया आज तो। और जो केवल ऐसे पृथ्वी सूर्य प्रेमी प्रेमिका बन के चक्कर काटते हैं उनको थोड़ी सी गड़बड़ हो जाएगी आज, है ना। आज उनको गड़बड़ हो जाएगी जो केवल बातें करने आते हैं। आज बातें नहीं हो पाएगी भैया, आज बातें नहीं हो पाएगी, आज पढ़ाई हो पाएगी, क्योंकि आज जो बातें कर रहा है ना उसका फिर पढ़ाई में मन नहीं है। दीपावली का मौका है इसलिए आज लंबी क्लास कर रहे हैं और इस टॉपिक को आज ही पूरा कर देंगे। बस लास्ट चीज को समझना है आपको और फिर ये टॉपिक पूरा हो जाएगा। ये जो चित्र है, अब इसको समझाने वाली बात अगर मैं मान लो ये कह दूं, जनरली ये कह भी देते हैं कि यार इसमें कुछ नहीं है, ये हमारी जो सूर्य है, हमारी पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर काटती है पश्चिम से पूर्व की ओर, और इससे क्या होता है, चार सिचुएशन बनती है। यानी तीन तीन महीने के बाद, देखो तीन तीन छह तीन नौ और तीन बारह, हर तीन माह के बाद, तीन माह, तीन माह, तीन माह और तीन माह, तीन तीन माह के गैप में एक चार सिचुएशन बनती है, जो बनती है आपकी एक तो 21 जून को, एक बनती है आपकी 22 दिसंबर को, एक बनती है आपकी 21 मार्च को और एक बनती है 23 सितंबर को। तो देखो होता क्या है, ऐसे मान लो ना समझाना हो तो हम ऐसे भी कह सकते हैं कि देखो 21 मार्च ने और 23 सितंबर ने तो क्या हुआ है, दिन रात बराबर हुआ है। 21 मार्च और 23 सितंबर, सितंबर अब आने वाला है, अब तो गया सितंबर, नवंबर, अब तो 23 सितंबर तो आज ही है, 23 सितंबर तो।
है ना? आज ही है तेईस सितंबर, आज ये बात कर रहे हैं इसीलिए लंबा सेशन हो गया कि 21 मार्च और 23 सितंबर को दिन रात क्या होते हैं, बराबर होते हैं। आज दिन और रात दोनों बराबर हैं, ठीक है, ठीक है कि नहीं ठीक है बताओ यहां तक। मान लो न, अब आपके क्वेश्चन भाई अगर थोड़ा पढ़ाना है ना, REET के लिए पढ़ाना है, तो ये याद क्या रखना है बच्चों, 21 मार्च और 23 सितंबर इन दिन जो है वो क्या होता है, दिन और रात क्या होती है, बराबर होती है। क्या होती है, दिन रात बराबर होते हैं। ठीक, ठीक है गुरुजी, कोई बात नहीं। 21 जून और 22 दिसंबर, 22 दिसंबर को रात बड़ी होती है, रात बड़ी सबसे और दिन छोटा, सबसे छोटा। दिन इस दिन सबसे छोटा होता है, रात इस दिन सबसे बड़ी होती है। और 21 जून को जो है वो दिन जो होता है, दिन जो होता है वो सबसे बड़ा होता है, दिन बड़ा होता है और रात जो होती है वो सबसे छोटी होती है। ये लो जी, आप इतनी बात याद कर लेना, ठीक है, इतनी बात याद कर लेना आप। बात खत्म हो गई, हो गई बात खत्म। इसको हम क्या कहते हैं, अब आपके दिमाग में कुछ ऐसे क्वेश्चन बनेंगे, अगर आप ये कहते हो कि क्यों, क्यों गुरुजी क्यों, आखिर इसो क्यों है 22 दिसंबर ने जो रात बड़ी हो जाए दिन छोटो हो जाए, और एन आपा के कमा, के कमा बताओ एन आपा, दक्षिण अयनात में होता है ये, है ना, दक्षिणी गोलार्ध में कह लीजिए आप। और क्यों होता है रात बड़ी दिन छोटा, है ना, वो सीआईडी में कहता है ना, आ, क्या नाम है उसका, एसीपी, कि क्यों दया, क्यों, क्यों होता है ऐसा। तो अगर आपको क्यों का उत्तर जानना है तब तो हम आगे बढ़े, वरना तो इतना बहुत है। क्यों का उत्तर जानना है कमेंट करके बताओ, जिन जिन बच्चों को क्यों का उत्तर जानना है कि क्यों यहां पर दिन बड़ा रात छोटी, रात बड़ी दिन छोटा होता है, क्या कारण है, क्यों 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 क्यों, जल्दी से कमेंट करके यस लिख दो। खाने हर प्रेमी प्रेमिका की शौकीन जल्दी से लिख के बताओ, फिर आप क्लास आगे चलावा कौन चलावा बेंगो डिसीजन लिया। हाँ क्यों लिख दोगे, क्यों, के बात है, यहाँ किया हो सके है, यहाँ किया हो सके है, आ हुई ना बात। चलो अब पता चल गया कि कितना बच्चा जानना चाहे। अब एक बात देखियो कि चाहे पृथ्वी के कोई, कोई भी कंडीशन हो, लेकिन सूरज को प्रकाश तो हमेशा के पड़ेगो, सीधो ही पड़ेगो।
भाई पृथ्वी जो है वो सूर्य के चारों ओर घूम रही है, साथ में ये अपने अक्ष पर भी घूम रही है, लेकिन सूर्य के ऊपर इसका कोई प्रभाव पड़ता है क्या? सूर्य का इसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। सूरज तो अपना प्रकाश क्या डालेगा, एक सीध में ही डालेगा। ये अपना सूर्य भगवान तो सीधो प्रकाश डालेगा, क्या डालेगा? सीधो प्रकाश डालेगा। और एक बात बताओ, जख स्थान पर मान लो पृथ्वी है और पृथ्वी के ऊपर वो सूर्य को प्रकाश पड़ रही है, ठीक है, वो पड़ रही है सूर्य को प्रकाश, तो जठे सूर्य को प्रकाश लंबवत पड़ेगो, ये पड़ेगो लंबवत। लंबवत को मीन है कि जठे नब्बे डिग्री को कोण बना। यहां पर क्या पड़ रहा है देखो, यहां पर आप देखना कि सूर्य का प्रकाश क्या पड़ रहा है, यहां पर लंबवत पड़ रहा है ना, ये देखो लंबवत, जहां पर सूर्य का प्रकाश सीधा पड़ता है, जहां पर सूर्य का प्रकाश क्या पड़ता है, सीधा पड़ता है, angle of incidence, angle of incidence, वह अक्षांश जहां सूर्य का प्रकाश सीधा पड़ता है, वह अक्षांश जहां पर सूर्य का प्रकाश सीधा पड़ता है। ये देखो यहां पर जो सूर्य का प्रकाश पड़ रहा है वो यहां पड़ रहा है, और यहां पर कौन सी रेखा है, जीरो डिग्री है, है ना। और यहां पर देखो सूर्य का प्रकाश जो पड़ रहा है वो सीधा यहां पड़ रहा है, और यहां पर भी कौन सी है, जीरो डिग्री है। तो एक लाइन और आती है, इस चित्र को आगे समझेंगे हम कि जिस स्थान पर पृथ्वी के जिस स्थान पर सूर्य का प्रकाश सीधा पड़ता है उसको हम क्या कहते हैं, लंब। जहां पर सूर्य का प्रकाश सीधा या लंबवत पड़ता है उसे हम कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्या कहते हैं? एंगल ऑफ इंसिडेंस कहते हैं। लिखो एक बात, लिखो यहां पर, लिखो यहीं पर लिख लो, चलो फिर आगे इसको समझ लेंगे। लिखो A O I, A O I, ठीक है, नोट लगा के लिखना, यहां पर नोट लगा के लिखना, A O I, angle of incidence. इसका अर्थ क्या हो गया? एंगल ऑफ इंसिडेंस, अर्थात अर्थात इसको ऐसे लिख दो, पृथ्वी के ऐसे लिख दो, वह अक्षांश, वह अक्षांश जहां सूर्य का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश सीधा गिरता है या पड़ता है। जहां इस पृथ्वी के जिस अक्षांश पर, इस पृथ्वी के जिस अक्षांश पर पृथ्वी सूर्य का प्रकाश सीधा पड़ेगा वह भाग क्या कहलाएगा? एंगल ऑफ इंसिडेंस कहलाएगा। इसको शॉर्ट में हम A L A O I लिखेंगे, ठीक है। क्या लिखेंगे? ए ओ आई, ठीक है। अब आगे चलो, क्या सिचुएशन है, इस सिचुएशन को मैं फिर से क्रिएट करता हूं आपके सामने, इस चित्र को बनाते हैं फिर से। देखो ये हमारे क्या है, सूर्य देवता है। थोड़ा सा समय लगेगा, थोड़ा सा आपको धैर्य रखना पड़ेगा। आप धैर्य रख सकते हो क्या? धैर्य रख सकते हो आप? बताओ मुझे जल्दी से कमेंट करके। ये हमारी पृथ्वी का पहला रूप है यहां पर, ठीक है। थोड़ा सा इसका कलर चेंज कर देते हैं, ये लो जी। ये हमारी पृथ्वी का जो है वो, ये हमारी पृथ्वी की दूसरी कंडीशन है। इसका भी कलर चेंज कर देते हैं, तो थोड़ा इधर कर देते हैं, इसको भी थोड़ा आगे पीछे करके देखेंगे। हाँ हो गया, नहीं मामला सेट हो गया। एक और बना देते हैं यहाँ पर। एक सिचुएशन ये होती है अपनी पृथ्वी की, इसका भी कलर चेंज कर लेते हैं। और ये ये छोटा रह गया थोड़ा सा, है ना, सूरज भगवान छोटा रह गया, कोई बात नहीं, बीच में से कर दिया ना। और एक सिचुएशन होती है अपनी अठती, थोड़ा सा और सरका दिया। अब देखो इसको थोड़ा सा सूर्य भगवान के पीला पीला हुआ थोड़ा, अब पीला कर देते हैं। देखो भैया, ये हमारे हैं सूर्य देवता और ये हमारी पृथ्वी धरती माता। ये लो जी, धरती माता पृथ्वी की दूसरी स्थिति। नाम नहीं लिखते हैं इसमें, नाम लिखेंगे तो फिर मामला गड़बड़ हो जाएगा। इसमें हमें बहुत सारे काम करने हैं। देखो ये एक सिचुएशन बनी है यहां पर, इसको थोड़ा सा समझना।
इसको थोड़ा सा समझना, बच्चे तो थोड़े कम ही हैं सेशन में आज, लेकिन जितने भी बच्चे हैं थोड़ा सा समझने का प्रयत्न करेंगे, आपको निश्चित तौर पर जो है वो मजा आएगा। और कल आप में से किसी बच्चे ने ये कह दिया कि गुरुजी मजो को नहीं आवा, और मेरे बच्चे बे बात की रात ने फिर नींद को नहीं आई, यार टाबर यहाँ कह देगा अगर मजो को नहीं आवे तो फिर के मजे की बात है, मजो तो आनो ही चाहिए। क्या हो गया तेरे, मजो तो आनो चाहिए को नहीं आनो चाहिए बताओ, आनो चाहिए को नहीं आनो चाहिए बताओ भैया, बताओ बताओ बताओ। जब आप पढ़ाएंगा और फिर मजो नहीं आवे तो फिर के पढ़ाई कर दी इसे, तो फिर बा बात खातर यार थोड़ा सेशन लंबो हो गयो और ज्यादा मजो आ गयो फिर आज। आ खातर कई टाबर तो के चल गया बड़न और छोड़ो, और दिवाली के दिन आज क्यों पढ़ांगे है, भूल गए होगे। अब देखो भैया, अब जिसको लेना है मजा वो तो बैठे रहे और बाकी चले जाए। यहां पर देखो ये हमारी पृथ्वी है। पृथ्वी हमेशा चाहे वो किसी भी सिचुएशन में हो, हमेशा जो है वो अपने अक्ष से वो अपने अक्ष पर जो है वो झुकी हुई रहेगी ही रहेगी। ठीक है ना, थोड़ी आप ज्यादा दूर कर दी, कोई बात नहीं, दूर कर दी तो कर दी, ये तो बहुत सियाणो है, लो थोड़ी पास बुला लिया। देखो ये इसका क्या है, अक्ष है, है ना, अक्ष है। ये इसकी जो है वो, ये तो इसका क्या हो गया, अक्ष हो गया, एन और एस। ये हो गई इसकी जीरो डिग्री, ये इसकी हो गई साढ़े तेईस डिग्री, ये इसकी हो गई साढ़े तेईस डिग्री, ये हो गया इसका एस और ये हो गया इसका एन, ये हो गई इसकी साढ़े छियासठ डिग्री एन और ये इसकी हो गई साढ़े छियासठ degree N, S, sorry S, S करो यहां पर। इसी प्रकार इसका भी यही मामला होगा कि नहीं होगा, ये इसकी हो गई अक्ष हो गई, हो गया इसका अक्ष, ये इसका हो गया आपका जीरो डिग्री। भाई थोड़ा सा देख लो चित्र में ऊपर नीचे हो सकता है, और जीरो डिग्री थोड़ी ज्यादा ऊंची होगी, ये हो गई इसकी जीरो, ये हो गई इसकी जीरो डिग्री, जीरो डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री एन, साढ़े छियासठ डिग्री एन, साढ़े तेईस डिग्री एन और साढ़े छियासठ डिग्री एस एस। इसी प्रकार इसका भी कर लेते हैं। ये इसका अक्ष हो गया। हम थोड़ा ज्यादा टेढ़ो को नहीं हो गया, इसको उसी चित्र पे लेके चलते हैं, रुकना एक बार। हाँ, इस पे ज्यादा ठीक है, इसी पे समझ लेते हैं। देखो पहली सिचुएशन को समझना आप थोड़ा सा, इसको मैं मिटा देता हूं एक बार क्योंकि इसमें चित्र थोड़ा सही नहीं बन रहा है। यहाँ पर थोड़ा सा आपका टाइम खराब कर दिया भैया, इसके लिए खेद प्रकट करेंगे, समझ लेते हैं, कोई बात नहीं है। इतना टाइम लग गया, दो मिनट और लग जैसी आपनों की है। ये यहाँ पाँच एक की क्लास तो कर रहे हैं। हाँ देखो एक एक को ले लेते हैं, ऐसा करते हैं चारों एक साथ नहीं समझते हैं। सबसे पहले अपन ले लेते हैं 21 मार्च को। इसको ले लेते हैं 21 मार्च वाली सिचुएशन को ले लो। देखो 21 मार्च में देखो क्या हो रहा है। 21 मार्च वाली सिचुएशन को लेते हैं, इसमें क्या है देखना जरा। 21 मार्च की जो सिचुएशन है वो ऐसी है। 21 मार्च की जो सिचुएशन है वो ऐसी है कि सूर्य का जो प्रकाश है वो सीधा जाके कहां पड़ रहा है, इस जीरो डिग्री पर पड़ रहा है। कहां पड़ रहा है? जीरो डिग्री पर। ठीक है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत? जीरो डिग्री यानी भूमध्य रेखा पर सूर्य का प्रकाश लंबवत पड़ रहा है। सूर्य का प्रकाश लंबवत कहां पड़ रहा है? जीरो डिग्री पर पड़ रहा है। पहली सिचुएशन लेते हैं हम 21 मार्च की। 21 मार्च को समझने का प्रयास करते हैं कि 21 मार्च की जो घटना घट रही है वो कैसे घट रही है। तो 21 मार्च को जो है यहां पर आप चित्र में ये देखो इसका कि लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन क्या है, यानी प्रदीप्ति रेखा इसकी क्या है। क्या है प्रदीप्ति रेखा इसकी बताओ, प्रदीप्ति रेखा इसकी क्या होगी बताओ। 21 मार्च वाला जो सिचुएशन है इसकी प्रदीप्ति रेखा क्या होगी? देखो यहां पर क्या सिचुएशन बन रही है कि ये क्या है इसका, ये यहां पर लंबवत है तो इस रेखा को अपन आगे लेके चल जाएं तो ये क्या हो गई इसकी, ये क्या हो गई इसकी भाई, ये इसकी क्या बन गई देखो, ये इसकी बन गई line of illumination L O I, और यही इसका क्या है, लंबवत कोण भी तो यही है इसका, तो ए ओ आई भी यही है। ए ओ आई क्या होता है अभी देख लो, A O I angle of.
Angle of incidence, angle of incidence अर्थात वह अक्षांश जहां सूर्य का प्रकाश सीधा पड़ता है। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस इसका क्या है, ये है, और इसकी प्रदीप्ति रेखा भी क्या है, यही है, ये सौभाग्य से है। तो हमने क्या देखा कि एल आई ओ और ए ओ I, L O I और ए ओ आई दोनों ही क्या है, इसकी 90 डिग्री है। ठीक है, 21 मार्च की सिचुएशन में क्या बढ़ रहा है, 21 मार्च की सिचुएशन में क्या बढ़ रहा है, 21 मार्च की सिचुएशन में यह बढ़ रहा है कि एल ओ आई बराबर ए ओ आई बराबर 90 डिग्री आ रहे हैं। यानी जो रेखा प्रदीप्ति रेखा है, जो रेखा प्रदीप्ति रेखा है वो बराबर है किसके, आ, आ, angle of, angle of incidence के, यानी वह अक्षांश जहां सूर्य का प्रकाश सीधा पड़ रहा है उसके क्या है, बराबर है। और ये कहां पड़ रहा है, जीरो डिग्री पर पड़ रहा है, यानी विश्व जो वृत्त है उस पर पड़ रहा है, भूमध्य रेखा पर पड़ रहा है। अब देखो यहां पर L O I A O I ये दोनों बराबर हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि एल ए ओ आई कितना है इसका, ये बताओ। यहां पर देखो एक बार फिर से देख लो, हमारा जो प्रकाश है वो कहां पड़ रहा है, जीरो डिग्री पर पड़ रहा है ना। ये ये तो कलर बार बार में समस्या कर रहा है। यहां पर थोड़ा सा ध्यान देना आप कि ये जो सूर्य का प्रकाश है वो कहां पर जाके गिर रहा है, यहां पर ही तो गिर रहा है। ये क्या है, कौन सी रेखा है ये, ये रेखा कौन सी है, जीरो डिग्री तो है। तो हमारा ए ओ आई क्या हो गया, जीरो डिग्री हो गया नहीं, ए ओ आई हमारा क्या हो गया मेरे बच्चों, जीरो डिग्री हो गया कि नहीं हो गया? एक बार बताओ कितने बच्चे हैं। अच्छा बहुत सारे बच्चे चले गए, चलो कोई बात नहीं है। फिर से समझ लो, यहीं पर बात समझने वाली है। जो सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड के बच्चे तैयारी कर रहे हैं, REET वाले के तो इतना डीप क्वेश्चन आएगा नहीं, लेकिन आज जो है वो मैं करवा रहा हूं आपको। बस एक बात समझना कि ये जो सूर्य की लंबवत किरण पड़ रही है, हिंदी में समझ लो, ये जो सूर्य की लंबवत किरण पड़ रही है इसको हम कहते हैं angle of incidence. Angle of incidence अर्थात जहां पर पृथ्वी के जिस अक्ष पर, जिस अक्ष पर सूर्य की किरण सीधी पड़ती है उसे कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। और यहां पर हमारी जो रेखा, आ, हमारी जो सीधी किरण है वो जीरो डिग्री पर पड़ रही है, तो हमारा ए ओ आई क्या हो गया, जीरो डिग्री हो गया। तो यहां पर हम क्या लिख देंगे, हमें एल ओ आई का तो पता नहीं है, लेकिन हमें ए ओ आई का पता है जीरो डिग्री, और बराबर क्या है, नब्बे डिग्री है।
तो यहाँ पर अगर देखो, यहाँ पर अगर अपन एल ओ आई माइन निकालते हैं तो कैसे निकालेंगे? 90 डिग्री माइनस ज़ीरो डिग्री बराबर 90 डिग्री तो आएँगे। आ गए कि नहीं आए? कलर चेंज करना पड़ेगा, रुको पहले। मैं आपसे क्या, मैं आपको क्या सिखा रहा हूँ, एक बार फिर से थोड़ा डीप ज्यादा हो गया REET वाले बच्चों के लिए। भाई हमें एक बात पता चल गई कि हमारा जो लंबवत सूर्य का प्रकाश है वो जीरो डिग्री पर पड़ रहा है, इसीलिए हमारा ए ओ आई जो है एंगल ऑफ इंसिडेंस वो जीरो डिग्री है। लेकिन हमें यह पता नहीं है कि हमारा जो प्रदीप्ति रेखा है वो कितना डिग्री पर है। तो हम प्रदीप्ति रेखा को ढूंढ रहे हैं, निकाल रहे हैं। जैसे आप गणित में नहीं निकालते हो क्या कि आपको क्रय मूल्य दे दिया, लाभ दे दिया और आपसे पूछे कि विक्रय मूल्य ज्ञात करो, तो इसी प्रकार की कंडीशन बन रही है कि हमें यह तो बता दिया कि लंबवत जो आपका लंब है वो कितना है, जीरो डिग्री पर जाके गिर रहा है, अर्थात एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो जीरो डिग्री पर है। तो अब आप जो है वो ज्ञात कर लो किसको, प्रदीप्ति रेखा को ज्ञात कर दो, लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन को ज्ञात कर लो। तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन को ज्ञात करने का प्रयत्न कर रहे हैं कि भाई हमारा जो हमारा जो लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन है वो हमें पता नहीं है, बट हमें यह पता है कि हमारा एंगल ऑफ जो इंसिडेंस है वो जीरो डिग्री है, ठीक है, और बराबर हमारा कितना दे रखा है, नब्बे डिग्री है। तो अब हम जो है वो एल ओ आई ज्ञात कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे, कैसे कर लेंगे कि इसको निकालने के लिए हम क्या कर देंगे, यहाँ पर नब्बे डिग्री से जीरो डिग्री घटाएँगे तो कितना बच जाएगा, नब्बे डिग्री बच गया ना। तो हमारा लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन कितना आ गया, नब्बे डिग्री आ गया। हमारा लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन कितना आ गया, ये देखो। अब हम ये कह सकते हैं कि नहीं कह सकते कि ये जो हमारी क्या है, ये हमारी प्रदीप्ति रेखा है। लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन क्या हो गया, ये हो गया लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन नब्बे डिग्री हो गया। थोड़ा सा कठिन नहीं है समझना, आप समझना चाहोगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। जिनको समझना है वो समझ लो, मुझे पता है कि थोड़ा सा आपके लेवल का ऊपर का है, लेकिन पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं है। हालाँकि लेवल का पढ़ना ज्यादा अच्छा है, लेकिन आज आपको पढ़ा रहे हैं। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। देखो हमारे को क्या पता चल गया कि हमारा लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन जो है नब्बे डिग्री क्या है, नॉर्थ ईस्ट है, नॉर्थ और साउथ है, सॉरी नॉर्थ और साउथ आ गया, आ गया। अब देखो अक्ष क्या होता है, अक्ष क्या होता है, अक्ष तो यही तो अक्ष है भाई, लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन भी यही है और यही हमारा क्या बन गया, अब अक्ष भी बन गया। अक्ष भी तो यही होता है, अक्ष की परिभाषा पढ़ी है ना हमने। लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन कितना है, नब्बे डिग्री है, और अक्ष भी हमारा अब कितना बन गया है, नब्बे डिग्री है। अक्ष तो नब्बे डिग्री होता ही है, ये तो हम पहले से ही जानते हैं। तो यहाँ पर एक कंडीशन क्या बन गई कि लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन बराबर अक्ष बराबर 90 डिग्री आ गई। यानी लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन जहां से दिन रात बनते हैं प्लस जहां पर अक्ष होता है 90 डिग्री एन 90 डिग्री एस को मिलाने वाली रेखा अक्ष कहलाती है। तो ये हमारे क्या है, यहां पर बराबर हो गए हैं। क्या हो गए हैं? एल आई ओ और अक्ष दोनों क्या हो गए, बराबर हो गए। और हमने क्या कंडीशन पढ़ी थी, पीछे चलना थोड़ा सा, हमने कंडीशन पढ़ी थी, यहां पर आओ वापस, देखो यहां पर आओ, यहां पर हमने क्या पढ़ा था कि अगर कंडीशन ऐसी हो जाती है कि एल ओ आई अर्थात लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन बराबर अक्ष हो जाता है, लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन बराबर अक्ष हो जाता है, तो ऐसी कंडीशन में दिन रात क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। और हमारा क्या हो रहा है इस कंडीशन में, देखो हमारा 21 मार्च की रात, 21 मार्च का जो दिन है उस दिन क्या घटना घट रही है समझना। उस दिन जो है वो लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन बराबर हो रहा है अक्ष के, लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन और अक्ष दोनों क्या हो रहे हैं, 90 90 डिग्री हो रहे हैं। तो इससे क्या हो जाएगा, इससे ये हो जाएगा कि 21 मार्च को जो है वो 21 मार्च को 21 मार्च को 21 मार्च को दिन रात, दिन और रात बराबर हो गए। क्या हो गए, बराबर हो गए। ये है साबित करना, जैसे साइंस में साबित करते हैं ना प्रयोग के द्वारा कि भाई दिन रात बराबर क्यों हो गए, भाई एक जगह दिन रात बराबर हो रहे हैं, एक एक जगह दिन रात बड़ी हो रही है, एक जगह दिन बड़े हो रहे हैं, क्यों हो रहे हैं? तो ये क्यों का उत्तर यहां पर निकल के आ गया। दिन और रात 21 मार्च को इसलिए बराबर हो गए, क्यों हो गए? क्योंकि हमारा लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन बराबर हो गया अक्ष के, यानी अक्ष और लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन दोनों क्या हो गए हैं, बराबर हो गए हैं। और बराबर होने के कारण जो है वो क्या हो गया है, बराबर होने के कारण क्या हो गया, दिन और रात जो है वो बराबर हो गई है। दिन और रात क्या हो गई है, बराबर हो गई है। इसे क्या कहते हैं इंग्लिश में, इसे आप हिंदी में इस दिन को क्या कहते हैं, विश्व कहते हैं। विश्व क्या कहते हैं इसको, विश्व कहते हैं। और इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं, इसी विश्व को विषु, विषु, विषु कहते हैं इसको। और इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं, इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं, इक्वी, इक्विनोक्स, इक्विनॉक्स, इक्विनॉक्स इसको जो है वो कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं इसको, इक्विनॉक्स कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, इक्विनॉक्स कहते हैं। यानी इस दिन जो है इक्वी का अर्थ होता है सपाट होना और नोज का अर्थ नोज। इस दिन हमारी नाक जो है वो सपाट हो जाती है। और ऐसा भी माना जाता है हिंदू ग्रंथ में कि इसी दिन जो है वो शूर्पणखा जो है उसकी नाक कटी थी। इसी दिन जो है वो शूर्पणखा, शूर्पणखा रामायण में आपने पढ़ा होगा, देखा भी होगा। शूर्पणखा भगवान श्री राम और लक्ष्मण जी को जो है वो अपने प्यार के माया जाल में फंसाने के लिए आई और भगवान लक्ष्मण जो तो आपको पता ही है बड़े क्रोधी स्वभाव के थे, बोले डट जा तन्ने डोरा डालना पोड़ा आवे, मारसा के प्यार करेगी, मैं दोनों पहले से बैठा, पकड़ के काटी तलवार और नाक काट दिया ना। इक्वी नोश विश्व, विश्व इसको जो है वो कहा जाता है। पहली जो बात है 21 मार्च की आपको समझ में आ गई तो एक बार लाइक बटन दबा दो और यस लिख दो कि हाँ 21 मार्च को दिन और रात बराबर क्यों होते हैं, ये बात हमारे को समझ में आ गई है। देखो लगभग लगभग 2 घंटे होने वाले हैं क्लास को, अभी अगर नहीं समझ में आया तो बता दो। दूसरी कंडीशन कब बनती है ऐसी की ऐसी, 23 सितंबर को भी बनती है। 23 सितंबर कहाँ है, ठीक यही सिचुएशन बनेगी। देखो 23 सितंबर को, को भी क्या है, 23 सितंबर को क्या है, यहां पर समझ लो। 23 सितंबर को क्या हो रहा है, 23 सितंबर को सूर्य की किरण जो है वो यहां पर भी 0 डिग्री पर गिर रही है। ये क्या है, 0 डिग्री। देखो यहां पर समझना थोड़ा, ये तो 0 डिग्री है, ये 23.5 डिग्री है और ये 66.5 डिग्री है। ये जो है वो क्या है, 23.5 डिग्री है और ये जो है वो क्या है, 66.5 डिग्री है। तो 23 सितंबर को भी क्या पड़ रही है, सूर्य की जो किरण है वो सीधी पड़ रही है कहां पर, सीधी पड़ रही है कहां पर, 0 डिग्री पर पड़ रही है। किस पे पड़ रही है, 0 डिग्री पर पड़ रही है। तो ये क्या हो गया, 0 डिग्री, 0 डिग्री पर लंब हो गया, 0 डिग्री पर लंब हो गया, अर्थात हमारा ए ओ आई अर्थात एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या हो गया, 90 डिग्री हो गया ना, ये सॉरी एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या हो गया, 0 डिग्री हो गया ना। यहां पर 23 सितंबर को भी देखो एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो 0 डिग्री है। और अब हमें एक बात तो पता चल गई किस दिन की, 23 सितंबर की। ठीक ऐसा ही है, कोई अंतर नहीं है, थोड़ा सा अंतर है, कोई बाकी अंतर नहीं है, ऐसे ही आप निकाल लेंगे। इसको भी विश्व जो है वो कहते हैं। विश्व क्या है देखना, 23 सितंबर को। दूसरी कंडीशन देखना, 23 सितंबर, 23 सितंबर, 23 सितंबर को भी क्या हो रहा है हमारा, अब की बार अंतर देखो यहां पर आएगा, यहां पर भी हमारा जो है वो देखो ए ओ आई कितना है हमारा, 0 डिग्री है, हमें पता है। ए ओ आई अर्थात एंगल ऑफ, एंगल ऑफ, यहां पर ये मिट गया क्या, angle of incidence, angle of incidence, angle of incidence 0 degree है। तो अब हम इससे क्या ज्ञात कर लेंगे, इससे हम ज्ञात कर लेंगे line of illumination. Line of illumination बराबर क्या हो रहा है, एंगल ऑफ इंसिडेंस और बराबर क्या हो रहा है, 90 डिग्री। अब देखो एल ओ आई बराबर ये कितना है, 0 डिग्री, और ये आगे क्या है, 90 डिग्री। इसको ज्ञात करेंगे तो 90 माइनस जीरो करेंगे, क्या आ जाएगा, 90 माइनस जीरो तो बराबर क्या बच गया, 90 ही बच गया। तो एल ओ आई बराबर क्या आ गया, 90 डिग्री आ गया कि नहीं आ गया, 90 डिग्री आ गया ना। लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन 90 डिग्री आ गया। तो हम ये कह देंगे यहां पर कि ये हमारी क्या है, लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन है, जो क्या है, लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन है, जो दिन और रात को क्या करती है, डिवाइड करती है। अब यहां से देखना, यहां से जो है वो दिन और रात जो है वो आपके क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। अब देखना यहां पर लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन 90 डिग्री आ गया आपका, और आपका अक्ष क्या है, अक्ष भी यही होता है 90 डिग्री वाला। तो लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन बराबर अक्ष हो गया। लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन और अक्ष दोनों एक हो जाते हैं जहां पर लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन और अक्ष जहां पर बराबर हो जाते हैं उस समय क्या होता है, दिन बराबर हो जाता है रात के। दिन बराबर हो जाता है किसके, रात के हो जाता है। और इस दिन को भी हम क्या कहते हैं, इसको भी हम क्या कहते हैं, विषुव कहते हैं। और अंग्रेजी में इसको क्या कहते हैं, इक्विनोक्स कहते हैं, इक्विनोक्स कहते हैं। ये दो बातें कंसेप्ट क्लियर हो गया, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। ये देखो आपका, ये तो आता है आपका सर्द ऋतु में, है ना। सर्द ऋतु, सर्द ऋतु कहां होती है, ये आपके दक्षिणी गोलार्ध में, और उधर जो होता है उत्तरी गोलार्ध में वसंत ऋतु होती है। और यहां पर जो है देखना आप उत्तरी गोलार्ध में देखो, इसके ठीक उल्टा होगा, यहां पर दक्षिणी गोलार्ध में सर्द ऋतु है और यहां पर उत्तरी गोलार्ध में सर्द ऋतु है, यहां पर उत्तरी गोलार्ध में वसंत ऋतु है और यहां पर जो है वो दक्षिणी गोलार्ध में वसंत ऋतु है। ये तो उल्टा होना ही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ आप, यहां तक किसी को कोई दिक्कत। अब दो बातें रही हैं, इनमें से एक को समझ लेंगे तो दूसरा अपने आप अपने को आ जाएगा, इसमें से एक को समझ लेंगे तो दूसरा भी अपने आप को आ जाएगा। हाँ तो ऋतु तो बदलेगी ना। ये हमने रूल पढ़ा है, देखना ये हमने रूल पहले मैंने आपको ये रूल ही पढ़ाया है कि लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन बराबर अगर अक्ष होगा तो दिन रात बराबर होंगे। ये देखो हमने ये रूल पढ़ा है, जो बच्चे अभी अभी जुड़े हैं वो देख लेना, हमने ये रूल पहले पढ़ा है यहां पर कि जहां पर लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन होगा अक्ष के बराबर वहां पर क्या होगा, दिन रात बराबर होगा। ये देखो, ये रूल हमने पहले इसलिए पढ़ा था कि एल ओ आई बराबर अक्ष, तो इसका अर्थ दिन रात बराबर हो जाएंगे। अब तीसरी कंडीशन पे चलते हैं, और तीसरी कंडीशन क्या है हमारे पास, उत्तरी गोलार्ध के अंदर चलते हैं ग्रीष्म ऋतु में 21 जून को। देखिए 21 जून है ये, और इस दिन सूर्य की जो किरण है वो लंबवत कहां पर पड़ रही है, ये देखो, आप देखो, आप देख लो, अपनी आंखों से ही देख लो, ये चित्र आपके सामने है, ठीक है, ये चित्र आपके सामने है। दिन है आपका 21 जून का, और ये है आपकी पृथ्वी। इस पृथ्वी के ऊपर जो है वो चार सिचुएशन आपको दी गई है। ये तो आपका क्या हो गया, जीरो डिग्री हो गया, ये आपका हो गया साढ़े तेईस डिग्री, ये आपका हो गया साढ़े छियासठ डिग्री, ये एन है और ये भी एन है, ये आपका साढ़े तेईस डिग्री एस और ये आपका साढ़े छियासठ डिग्री एस, ठीक है। अब देखो सूर्य की किरण लंबवत कहां पर पड़ रही है, इसको थोड़ा सा घेर के देख लेते हैं भाई, गुरुजी घेर के बता दो मान तो यहाँ को समझ में आने। देखो ये अपना सूरज है और सूरज की सीधी सीधी जो किरण आके गिर रही है वो गिर रही है यहां पर, दिख रही है आपको क्या? आपको दिख रही है सूरज की किरण कहां पर आके गिरी है? सीधे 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 जो सूरज की किरण आके गिर रही है वो कहां पर गिर रही है? यहां पर गिर रही है। देख लो, सूर्य की जो किरण आके गिर रही है आपकी, सीधे सीधे यहां पर गिर रही है। कहां पर गिर रही है? सूर्य की किरण का जो कोण लंब बन रहा है वो कहां पर बन रहा है? बताओ जल्दी से बताओ, कहां पर गिर रही है सूर्य की किरण? कर्क रेखा पर गिर रही है ना। इक्कीस जून को सूर्य की जो सीधी सीधी किरण है वो इस कर्क रेखा पर गिर रही है। गुरुजी दिख लाग रही थे, बताओ क्यों को नहीं आ रही कर्क रेखा, कर्क रेखा पर गिर रही है और कर्क रेखा जो हुआ है वो साढ़े तेईस डिग्री एन हुआ है, ठीक है। तो हमारे सामने सिचुएशन क्या बनी है इसको लिख लेते हैं एक बार हम आगे चल के, ताकि मामला अपने को और अच्छे से समझ में आ जाए कि भैया 21 जो जून है, बस अब तो दो ही मिनट का सेशन रहा है, आप थोड़ा सा और ध्यान, थोड़ा सा और धैर्य रखें। 21 जून की सिचुएशन देखना, जो हमारा एंगल ऑफ एक्सीडेंस है अर्थात सूर्य से लंबवत जो किरण पड़ रही है वो कहां पड़ रही है? साढ़े तेईस डिग्री एन, जिसको हम क्या कहते हैं? कर्क रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं? कर्क रेखा कहते हैं। इसी पर तो गिर रही है ना सूर्य की लंबवत किरण पृथ्वी पर कहां गिर रही है? कर्क रेखा पर गिर रही है।
एनसीईआरटी इस तरीके से पढ़ लोगे ना तो आईएएस फाइट कर जाओगे, ये तो REET है। इसलिए मैं इस तरीके से नहीं पढ़ा रहा हूं, केवल REET के लेवल का पढ़ा रहा हूं। आज आपको मैंने आरएस के लेवल का पढ़ाया है, आज आपको बताया है। मैं आप कई बच्चे एनसीईआरटी का महत्व नहीं जानते, उनको बता रहा हूं कि एनसीईआरटी कितना गहरी है। इस चीज को जनरली एनसीईआरटी में तो हम बच्चों को नहीं समझाते हैं क्योंकि वहां पर बच्चों के लेवल का ही पढ़ाना होता है, लेकिन वास्तव में इस एनसीईआरटी का ये पार्ट है। तो हमारे जो, जो हमारी लंबवत किरण गिर रही है वो कहां पर गिर रही है? सूर्य की लंबवत किरण, किरणें जो है पृथ्वी के किस अक्ष पर गिर रही है? साढ़े तेईस डिग्री एन पर गिर रही है, ठीक है। लेकिन हमें क्या चाहिए भैया? हमें तो चाहिए लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन, क्योंकि दिन रात तो उसी से होंगे ना, लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन से ही होंगे दिन रात, होंगे कि नहीं होंगे? होंगे ना। तो लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन को ज्ञात हम कैसे करें जी, कैसे ज्ञात करें बताओ? हमें पता है लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन, हमें पता है, एक मिनट, यहां पर ये जो है ना प्लस, प्लस का चिन्ह है, प्लस, और यहां पर भी जो है वो क्या है, प्लस का चिन्ह है। तो हमें एक बात पता है कि लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन बराबर एंगल ऑफ एक्सीडेंस बराबर क्या होता है, 90 डिग्री होता है। Angle of incidence, angle of incidence plus line of illumination दोनों मिलके क्या होते हैं, 90 डिग्री होते हैं। होते हैं कि नहीं होते हैं? अब हमारे पास क्या दिया हुआ है, लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन हमें ज्ञात करना है, बट हमें दिया हुआ क्या है, हमें दिया हुआ है लाइन ऑफ इंसिडेंस। कितना दिया हुआ है जी, साढ़े तेईस डिग्री दे रहा है, साढ़े तेईस डिग्री दिया हुआ है ना, और बराबर क्या है, 90 डिग्री है। तो अब हम क्या ज्ञात कर लेंगे, एल ओ आई यानी लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन ज्ञात कर लेंगे। इसको इधर ले आएंगे, 90 माइनस कर देंगे साढ़े तेईस डिग्री, तो बराबर क्या बच गया, साढ़े छियासठ डिग्री बच गया कि नहीं बच गया? तो हमारा क्या निकल गया, आ गया लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन आ गया हमारा साढ़े छियासठ डिग्री। यानी हमारा लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन जो होगा वो क्या होगा, साढ़े छियासठ डिग्री होगा। समझ में आया? हाँ हाँ, एनसीईआरटी बहुत है, बहुत है, एनसीईआरटी बहुत है। लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन का अर्थ क्या हो गया कि यहां पर जो हम लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन की रेखा खींचेंगे वो कहां खींचेंगे, ध्यान से देख लेना। अब समझ में नहीं आया तो फिर नहीं समझ में आएगा। हमें लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन की रेखा साढ़े छियासठ डिग्री पर खींचनी है। ये है साढ़े छियासठ डिग्री है ना, एक दिख रहा है क्या आपको? ये है आपका साढ़े छियासठ डिग्री। एक तो ये है साढ़े छियासठ डिग्री देखो, और एक ये साढ़े छियासठ डिग्री है। तो लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन आपका हो गया ये वाला।
लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन क्या हो गया? ये वाला हो गया। इसका क्या नाम दे दोगे आप? एल ओ आई। ये क्या हो गया? लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन हो गया। इसके इस दिशा में जितना भी मामला है वो सारा रात है, और इस दिशा में जितना भी मामला है वो क्या है? दिन है। यानी साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर से साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण पर हम क्या करेंगे? लाइन खींच देंगे, जो लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन होगी। क्या होगी? लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन होगी। तो अब बताओ हमारा अक्ष, अक्ष क्या है? अब ये बताओ यहां पर हमारा अक्ष क्या है? अक्ष क्या होता है? अक्ष, अक्ष तो वही रहेगा जो पहले। गुरुजी अक्ष में के परिवर्तन आ सके है? कोई अक्ष में परिवर्तन हो सकता है क्या? अक्ष तो पहले भी 90 डिग्री था और अभी भी 90 डिग्री रहेगा, क्योंकि अक्ष हमेशा क्या होता है? एन एस को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा होती है। ठीक है, तो यहां पर एक कंडीशन क्या बन गई देखना जरा, कि लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन और अक्ष, अक्ष बराबर, बराबर नहीं है। देख लो, लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन साढ़े छियासठ डिग्री है, अक्ष जो है वो 90 डिग्री है, तो लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन और अक्ष जो है वो आपस में क्या नहीं है? बराबर नहीं है। अगर ये दोनों बराबर नहीं होंगे तो क्या होगा? दिन रात बराबर नहीं होंगे। लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन और अक्ष अगर बराबर नहीं है तो दिन रात भी बराबर नहीं होंगे। तो दिन और रात बराबर, बराबर नहीं होंगे। समझ में आ रहा है आपको कि दिन और रात क्यों बराबर नहीं होंगे? क्योंकि लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन जो कि दिन और रात को बनाती है और हमारा जो पृथ्वी का अक्ष है, दोनों में साढ़े तेईस डिग्री का अंतर आ गया है। साढ़े तेईस डिग्री का क्या आ गया है? अंतर आ गया है। और यही अंतर क्या कर रहा है? यही जो अंतर है वो दिन और रात को बराबर नहीं करने दे रहा है। हमने ये रूल बनाया है पहले, आप देख लो चाहे, इसीलिए मैंने आपको पहले रूल बताए, क्योंकि रूल पहले नहीं बताता ना तो आज आपको ये मामला कैसे समझ में आ पाता। ये देखो रूल कहां है, ये रहा रूल। एल आई ओ अक्ष कभी प्रदीप्ति रेखा के बराबर नहीं होता। अगर बराबर नहीं होगा तो दिन रात भी बराबर नहीं होंगे। अगर बराबर होगा, देखो एल आई ओ बराबर अक्ष के बराबर तो दिन रात बराबर है, अगर बराबर नहीं होगा तो दिन रात बराबर नहीं होगा। अब देखो एक बार चित्र को फिर से देखो, यहां ये है अपनी लाइन ऑफ इल्यूमिनेशन, देख लो।
कलर का तो बहुत पंगा हो गया, काला कलर लेते हैं पहले। इस रेखा के इधर क्या होगी? रात होगी। इस रेखा के इधर क्या है? रात है। ये देखो रात बड़ी है और दिन कितना है? दिन केवल छोटा सा है। साढ़े छियासठ डिग्री पर देखो आप, साढ़े छियासठ डिग्री पर रात कितनी है और दिन कितना है? देखो दिन छोटा रात बड़ी। और इधर चलोगे आप, ये किसमें है? ये नॉर्थ में है, ये सॉरी साउथ में है। जबकि नॉर्थ में चलोगे आप तो नॉर्थ में जो है वो रात छोटी और दिन बड़ा, रात छोटी और दिन बड़ा। ऐसी सिचुएशन हो रही है ना? ऐसी सिचुएशन हो रही है कि नहीं हो रही है? तो यहां पर क्या किस सिचुएशन बन रही है, लिख लो इस सिचुएशन को, अगर आपके समझ में आ गया है तो, नहीं आया है तो पूछ लो। यहां पर सिचुएशन ये बन रही है भैया, इसके कारण जो है वो, इसके कारण क्या हो रहा है कि एक तो पहली बात तो इसमें यह लिख दो, पहली बात तो इसमें यह लिख दो कि लंबी रात होगी और 21 जून के दिन क्या होगा, 21 जून के दिन जो है वो क्या होगा, कर्क संक्रांति होगी। क्या होगी? कर्क संक्रांति, ठीक है, कर्क संक्रांति हो गई एक तो। दूसरा, दूसरा यहां पर जो है वो दिन जो होगा, दिन सबसे लंबा होगा, दिन जो होगा सबसे लंबा होगा। देख लो आपके सामने है मैप में, मैं नहीं कह रहा हूं, ये बात यहां पर सिद्ध हो रही है। देख लो यहां पर दिन क्या है, सबसे लंबे हैं कि नहीं है, ये देखो दिन और रात यहां पर क्या है, इधर वाली रात है तो रात छोटी है और दिन सबसे लंबा है। और यहां पर देखो साउथ में जाओगे तो साउथ में रात बड़ी है और दिन छोटा है, ठीक है, दोनों कंडीशन उल्टी हो गई, याद रखना। तो दिन तो सबसे लंबा और रात जो है वो सबसे छोटी होती है। और ये किस सिचुएशन में है, ये एन में है, यानी उत्तर दिशा की बात हो रही है, उत्तरी गोलार्ध में है ये, उत्तरी गोलार्ध। दक्षिणी गोलार्ध में ठीक इसका उल्टा होगा। दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगा, रात सबसे बड़ी और दिन सबसे छोटा, रात सबसे बड़ी और दिन सबसे छोटा। अब ठीक ऐसी की ऐसी कंडीशन ही देखो, यहां साढ़े छियासठ डिग्री पर अगर हम जाएंगे तो साढ़े छियासठ डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री पर अगर हम जाएंगे तो साढ़े छियासठ डिग्री एन पर तो क्या होगा, साढ़े छियासठ डिग्री एन पर 24 घंटे, 24 घंटे का दिन होगा। अगर कोई देश जो है यहां पर साढ़े छियासठ डिग्री पर है, अगर कोई देश यहां पर है, इस यहां पर है, तो उसमें दिन कितना होगा? 24 घंटे का दिन होगा। क्या होगा? 24 घंटे का जो होगा वो दिन होगा। अगर कोई देश साढ़े छियासठ डिग्री एन यानी उत्तर में है तो 24 घंटे का दिन, और अगर कोई देश साढ़े छियासठ डिग्री साउथ में है तो वहां पर 24 घंटे की, की रात होती है, रात होती है, है ना। कोई दिक्कत किसी को यहां तक? इसी प्रकार चौथी कंडीशन भी बनेगी, इसी प्रकार चौथी कंडीशन बनेगी। चौथी कंडीशन कौन सी है? 22 दिसंबर वाली। 22 दिसंबर को क्या होगा? 22 दिसंबर को यही कंडीशन बनेगी, है ना, यही जो है वो सारा का सारा सिचुएशन होगा, यही साढ़े छियासठ का होगा, बस वहां पर उल्टा हो जाएगा। 22 दिसंबर को क्या होता है देख लो, मैं यहां पर सीधा लिख रहा हूं, समझा नहीं रहा हूं क्योंकि मैंने सारा समझा दिया आपको। 22 दिसंबर को जो है सिचुएशन क्या बन जाएगी कि 22 दिसंबर को जो है वो मकर संक्रांति होती है। पहली तो ये बात लिख लो, क्योंकि इस बार जो है वो सूर्य की जो लंबवत किरण है वो कहां पड़ेगी? मकर रेखा पर पड़ेगी। सूर्य की जो लंबवत किरण है वो कहां पर पड़ेगी? 22 दिसंबर को मकर रेखा पर पड़ेगी, तो इसीलिए इसे मकर संक्रांति कहते हैं। क्या कहते हैं? मकर संक्रांति कहते हैं। और इस दिन जो है वो दिन जो होगा, दिन होगा सबसे छोटा, दिन तो होगा सबसे छोटा, इसका ठीक उल्टा हो जाएगा यहां पर, दिन तो सबसे छोटा हो जाएगा और रात जो हो जाएगी वो सबसे बड़ी हो जाएगी, सबसे बड़ी हो जाएगी। और साढ़े छियासठ डिग्री पर 24 घंटे का, साढ़े छियासठ डिग्री एन पर 24 घंटे की रात और साढ़े चौबीस डिग्री साउथ में 24 घंटे का दिन हो जाएगा। ये टॉपिक पूरा हो गया, बस यही था इसमें। हमने पृथ्वी की गति पढ़ ली कि पृथ्वी की दो गति होती है, एक घूर्णन और एक परिक्रमण। और परिक्रमण और घूर्णन के कारण जो है वो क्या होता है, घूर्णन के कारण दिन रात होते हैं, परिक्रमण के कारण जो है मौसम बदलते हैं, और दिन रात के समय में अंतर होता है पृथ्वी के अपने अक्ष पर झुके होने के कारण। एनसीईआरटी अगर ढंग से पढ़ लोगे तो आरएस तक, आईएएस तक के exam आप क्रैक कर सकते हो। अभी तो आप किसकी तैयारी कर रहे हो, अभी तो आप REET की तैयारी कर रहे हो। ये सारा चैप्टर हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। अगर इसी प्रकार के प्यारे प्यारे और सेशन देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, ताकि आपको इसी प्रकार के और सेशन जो है मिलते रहे। आशा करता हूं कि टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर टॉपिक समझ में आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें इसको, और, और।
इसी प्रकार हमने पूरा ज्योग्राफी आपको करवाया है। नीचे playlist दी गई है ज्योग्राफी की, मनोविज्ञान की, भूगोल की, हिस्ट्री की, कला संस्कृति की, और REET का सारा सिलेबस हमने ऑलमोस्ट जो है वो 75% जो है वो सिलेबस करवा दिया। और SST के इसके बाद केवल दो ही टॉपिक बचे हैं जिनकी हम चर्चा अगले क्लास में करेंगे। अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, शुभ रात्रि और हैप्पी दीपावली। नमस्कार विद्वान साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक और नए लाइव सेशन में। कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत अच्छे हैं और आपका जो दीपावली है वो भी बहुत अच्छा रहा और आप सब ने बड़े ही धूमधाम से इस दीपावली के पर्व को जो है वो मनाया है और अपने और अपने परिवार वालों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने सगे संबंधी रिश्तेदारों के साथ आपने बहुत ही अच्छे तरीके से दीपावली की खुशियों को जो है वो बांटा है। एक बार फिर से दीपावली के पर्व को मनाने के बाद, खुशियां मनाने के बाद, सूर्य ग्रहण देखने के बाद अब आगे चलते हैं और जिस सपने को हम लेके चल रहे हैं उस सपने की ओर एक और कदम बढ़ाने का प्रयत्न करते हैं। तो आप सभी को दीपावली की ढेरों ढेर बधाइयां और आज रामनवमी भी है तो आज आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत राम राम कहते हुए अपनो ओ सेशन जो है वो शुरू करा अपनी मारवाड़ी भाषा में, है ना, क्योंकि असली मजा अपनी भाषा में ही आता है, आप सब जानते हैं। तो आइए करते हैं शुरुआत आज के सेशन की। कैसे हैं आप महेंद्र सिंह जी, उप जाट कैसे हैं आप, सुनील जैस, सुनील जी कैसे हैं आप, ज्योति जी, प्रमोद जी, सुलोचना, नीतू, प्रमोद और श्रवण जी कैसे हैं आप। आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन और इस परिवार के सारे सदस्य जो इस सेशन को ऑफलाइन, ऑनलाइन, 10 दिन बाद, 15 दिन बाद, महीने बाद या कभी भी आप देखते हैं तो आपका भी हृदय की गहराई से बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है। विद्वान साथियों, SST के अंदर आपके दो टॉपिक बचे हुए हैं SST का सिलेबस पूरा होने में, और उसमें से एक टॉपिक आपका है वायुमंडल, वायुमंडल का संगठन, संरचना, पवनें। आज हम इसी के ऊपर जो है वो विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। आज हम NCERT class 6 chapter number 5 से इस टॉपिक को कवर करने का प्रयत्न करने वाले हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की और चर्चा करते हैं विस्तार से वायुमंडल के बारे में। तो करें शुरुआत। एक बार सारे बच्चे लाइक बटन दबाते हुए और यस लिखते हुए कि हाँ कर दो, मैं तो तैयार बैठा, मैं तो दीपावली की मिठाई खा गए, ऊपर चिप्स खा गए, बड़ा खा गए, पकोड़ा खा गए, बिल्कुल तैयार बैठे हैं और पढ़ना खातर बेकरार बैठे हैं। और अब की बार ऐसा पढ़ेगा कि निश्चित तौर पर सफलता प्राप्त जो है वो करेगा। ठीक है, एक बार जोश के साथ सारा बच्चा तैयार हो जाओ और लिख दो। तो जानगढ़ से अलका जी कैसे हैं आप, बहुत बहुत स्वागत आपका। और श्रवण जी चित्तौड़गढ़ से आपका भी बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। महावीर स्वामी जी और एक मेरे भाई ने आयुष, अच्छा आयुष आपने उर्दू में लिख रखा है यार, ये कोई बात नहीं है, चलो कोई बात नहीं, लिखा है तो ठीक है। एंड वीरेंद्र सिंह भाटी कैसे हैं आप, पूनम जांगीर कैसे हैं आप, बसंती मीना कैसे हैं आप, और केदार मीना जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। विकास थोरी आपका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। चलिए करते हैं शुरुआत आज के सेशन की। विद्वान साथियों चर्चा करेंगे, बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है वायुमंडल संगठन संरचना, पवन और वायुमंडल के संचरण। एनसीईआरटी है, क्लास सिक्स है और चैप्टर नंबर आज आपका है पांच नंबर, और इसी से इस सेशन की जो है वो अपन चर्चा जो है वो करने वाले हैं विस्तार से। अब जितने भी बच्चे आ चुके हैं इस परिवार में और इस सेशन में जुड़ गए हैं, उन सभी को एक साथ दीपावली की ढेरों ढेर राम राम एक बार फिर कहता हूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे राम राम लिख रहे हैं, है ना। तो आप सबको हृदय की गहराई से बहुत बहुत दीपावली की शुभकामनाएं। नगेंद्र जी कैसे हैं आप, लेख राम जी स्वागत आपका, विराज चोपड़ा जी स्वागत आपका, कैसे हैं आप बलदेव जी, exam प्रिपरेशन जी के कैसे हैं आप, खुशबू रानी जैन एंड मुन्ना saini, मुन्ना saini कैसे हैं आप, आप सबका भी बहुत बहुत हृदय की गहराइयों से स्वागत अभिनंदन। लास्ट सेशन हमने पढ़ा, दो घंटे की क्लास हो गई थी। वो जो सेशन था अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देखिएगा, जिसमें हमने पृथ्वी की गति के बारे में पढ़ा था। उस टॉपिक को हमने आपको ये बताने का प्रयास किया था कि इन एनसीईआरटी पुस्तकों में कितना सारा डाटा है। अगर कोई बच्चा यूपीएससी की तैयारी कर रहा है उसको भी एनसीईआरटी पढ़नी होती है, REET की तैयारी कर रहे हो तब भी एनसीईआरटी पढ़नी है, आरएस की तैयारी कर रहे हो तब भी एनसीईआरटी पढ़नी है। आप ये बात सोच के कंफ्यूज हो जाते होंगे ना, होते हैं कि नहीं होते? आप परेशान हो जाते होंगे कि यार ये के मामलो बेटोरा।
सगुड़ा का रीट आर भी रीट आर ने भी करे लोग एनसीईआरटी आरबीएसई पढ़ो, कोई आरएस की तैयारी करे वो भी एनसीईआरटी पढ़ेगो, यूपीएससी की तैयारी करना रहा एनसीईआरटी पढ़ा, एनसीईआरटी में तो इसको कोई ज्यादा मैटर भी को नहीं है। ओके मामलो है। आपके मन में ये क्वेश्चन आना एक स्वाभाविक बात है। क्यों आना स्वाभाविक बात है? इसलिए आना स्वाभाविक बात है क्योंकि आप केवल NCERT Class 6 या Class-7 या Class-8 9 10 ऐसे सोचते हो। इसीलिए इस बात को थोड़ा सा एक्सप्लेन करने के लिए हमने आपको एक सेशन करवाया एनसीईआरटी का ही, इसी क्लास चार का, क्लास 6 का चैप्टर नंबर 4 हमने आपको पढ़ाया था लास्ट सेशन में, जो 2 घंटे की क्लास है जिसका नाम है पृथ्वी की गतियां। उस टॉपिक को आप पढ़ना, 2 घंटे की क्लास है, उससे आपको पता चलेगा कि कितना गहरा जा सकता है, हम एनसीईआरटी में भी कितनी गहराई से तैयारी कर सकते हैं। तो उससे आपको बेसिक पता चल जाएगा कि REET का और आर, देखो चैप्टर वही है, चैप्टर वही है, उसी चैप्टर को अगर हम REET में पढ़ेंगे तो थोड़ा हिसाब से पढ़ेंगे, REET के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। उसी चैप्टर को आरएस के लिए पढ़ेंगे तो थोड़ा गहरा पढ़ेंगे, यूपीएससी के लिए पढ़ेंगे तो थोड़ा और ज्यादा उस टॉपिक से रिलेटेड जो है अपन चर्चा जो है वो करने वाले हैं। तो इसको समझने के लिए कि क्या अंतर है, चैप्टर वही है, डाटा वही है, बट उस डाटा का एनालाइज किया जाता है, उसका विश्लेषण किया जाता है, वो अंतर आता है। तो इस अंतर को दूर करने के लिए आप लास्ट वाला सेशन जरूर देखिएगा। अब मैं आज REET के अकॉर्डिंग आपसे चर्चा करता हूं और पृथ्वी की प्रमुख परिमंडल, ये चैप्टर का नाम है, NCERT class 6 geography chapter number 5 की शुरुआत करता हूं। यहां आपको एक डायग्राम दिख रहा है जिसके अंदर दिखाया गया है कि पृथ्वी जो है, यहां आपको दिख रहा है ना, ये क्या है, ये तो पृथ्वी है, सगड़ाई जाना में। देखो पृथ्वी जो है ये 3 भागों में आप देख सकते हो इसको, ठीक है। आपकी बुक में ये लिखा हुआ है कि पृथ्वी को 3 भागों में जो है वो डिवाइड किया जा सकता है, जिसमें एक भाग आता है आपका स्थल मंडल, जिसे आप क्या कहते हैं, स्थल मंडल कहते हैं, अर्थात लिथोस्फीयर, स्थल मंडल लिथोस्फीयर कहते हैं आप। दूसरा जो आता है आपका वो आता है वायुमंडल, जिसे आप एटमॉस्फेयर कहते हैं। और तीसरा जो पार्ट आता है आपका वो आता है जलमंडल, हाइड्रोस्फीयर। या ये तो बेसिक बात है सर, ये तो हम जानते ही हैं, हम भी तो कक्षा 6 में पढ़ के आए हैं, ये तो सारी कॉमन बातें हैं। यहां से समझने का प्रयत्न हमें करना है क्योंकि इस टॉपिक में हम वायुमंडल के बारे में, हमें तो केवल वायुमंडल के बारे में ही कहा है कि भैया वायुमंडल के बारे में बताओ, लेकिन थोड़ा सा चूंकि हम एनसीईआरटी से पढ़ रहे हैं तो इसलिए इस वायुमंडल को भी हम जो है वो इन तीनों मंडलों के साथ पढ़ेंगे, ठीक है, स्थल मंडल, जल मंडल और वायुमंडल। और यहां से इस चैप्टर से आपके क्वेश्चन निश्चित तौर पर जो है वो कवर होंगे ही होंगे, इसमें कोई जो है वो, आ, शंका की बात नहीं है।
ठीक है, कुलदीप जी कैसे हैं आप? आपको भी दीपावली की बहुत बहुत राम राम। ठीक है, तो पृथ्वी जो है इनको तीन पार्टों में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो जो ऊपर ये स्थलीय भाग है उसको तो हमने कह दिया स्थल मंडल, ये जो जलीय भाग है इसको हमने कह दिया जल मंडल, और इसके चारों ओर एक जो हवा का आवरण है, है ना, गैसों का जो आवरण है ये चारों ओर, इसको हमने क्या कह दिया, वायुमंडल कह दिया। अब यहां पर आप देखोगे तो ए, क्या आप कोई व्यक्ति केवल वायुमंडल में जीवित रह सकता है क्या? एक आदमी ना आपा हवा में लटका के छोड़ दिया आठ सात किलोमीटर ऊंचाई पर, तो क्या वो जीवित रह सकता है? मीनाक्षी यादव जी, क्या वो जीवित रह सकता है क्या? नहीं रह सकता। साधारण सा उत्तर है कि सर केवल हवा में तो कोई व्यक्ति जीवित नहीं रह सकता। चलो कोई बात नहीं, हवा में तो कौन रह सके, लेकिन क्या केवल अपन मैंने पानी में डुबो दिया सागर महासागर के अंदर गहराई में, तो क्या वो जीवित रह सकता है? वहां पर भी नहीं रह सकता। तो इस पृथ्वी के ऊपर देखो, हमारे पृथ्वी के अलावा और भी ग्रह हैं, क्या उन पे जीवन नहीं है? बिल्कुल। मंगल ग्रह पर संभावना है कि वहां पर जीवन हो सकता है, उस पर कार्य चल रहा है मंगल ग्रह पर, चंद्रमा पर, लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर जीवन संभव नहीं है। लेकिन पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है वहां पर जीवन बहुत आसानी से संभव है। क्यों संभव है? क्योंकि इस पृथ्वी के ये जो तीनों भाग हैं, स्थल मंडल, वायुमंडल और जलमंडल, इनका एक कॉमन क्षेत्र बनता है। ये देखिए आप, ये जो क्षेत्र बना है यहां पर, इसमें जलमंडल के भी गुण हैं, है ना, इसमें वायुमंडल के भी गुण हैं और इसमें जो है वो स्थल मंडल के भी गुण हैं। यानी जिसमें स्थल मंडल का भाग भी है, वायुमंडल का भाग भी है और जलमंडल का भाग है, ये तीनों मिलकर एक जो है वो नया क्रिएट करते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, बायोस्फीयर कहते हैं। क्या कहते हैं? बायोस्फीयर, अर्थात जीव मंडल, या जिसे आप क्या कहते हैं, जैव मंडल कहते हैं। ये जो जैव मंडल है, जब ये तीनों चीजें वायु, जल, थल, थल, वायु और जल तीनों मिलते हैं, तो फिर यहां पृथ्वी के ऊपर पेड़ पौधे आपा थे मैं सारा के कर सका, जीवन ले सका। प्यार मोहब्बत कहां से आता है? जब हम परिवार में रहते हैं, जब हम परिवार में रहते हैं ना, आज देखो अभी आपने दीपावली का त्योहार मनाया है, मनाया है सबने, अच्छे से खूब मनाया। सोचो आपको पांच हजार, दस हजार, बीस हजार, पचास हजार, लाख, दो लाख, दस लाख रुपए दे दिए जाए कि ए लो भाई जी दस लाख रुपया और थाने जो है वो उत्तरी ध्रुव या दक्षिण ध्रुव पर छोड़ दिया जाए, जठे कोई भी इंसान नहीं है, कोई इंसान नहीं है जहां पर, और वहां पर आपको छोड़ दिया जाए या अंतरिक्ष में ले जाके छोड़ दिया जाए, या आप वहां पर पैसे से खुशियां ला सकते हैं? नहीं ला सकते। खुशी का अवसर है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा एक मन की बात कहना चाहता हूं। जब कोरोना काल था 2019-20 में, बहुत सारे ऐसे साथी थे, बहुत सारे ऐसे जानकार हैं। कल एक कॉल आया, एक बच्चा है हमारे यहीं का है, तारानगर का ही है, मेरे साथ काफी उसका संपर्क भी था, लेकिन कोरोना काल में माता पिता दोनों को खो दिया उसने। दीपावली के दिन भी खुशी नहीं थी, दीपावली के दिन भी खुशी नहीं थी। यानी मैं कहना यह चाहता हूं कि जिस प्रकार जल मंडल, वायुमंडल और स्थल मंडल ने मिलकर जो है वो इस सृष्टि को क्रिएट किया है ना, और क्रिएट जब ये तीनों चीजें मिली है तभी तो ये सृष्टि मिली है, तभी तभी तो यहां पर तरह तरह के फूल खिले हैं, तरह तरह के पेड़ बने हैं, पौधे बने हैं, हजारों प्रजातियां जीवों की यहां पर जीवन जी पा रही है, और हम सब प्राणी भी इसी के अंदर आते हैं। यानी जब सब मिलते हैं ना तभी असली असली मजा आता है, तभी असली मजा है जीवन में। केवल पैसे से कोई आनंद नहीं लिया जा सकता, केवल किसी एक वस्तु में प्रेम नहीं है। आप नौकरी भी लग गए, आप सब कुछ कर लिए, लेकिन आपकी उस खुशी को आप जाहिर नहीं कर पा रहे हैं। मान लीजिए आपके लिए बहुत बड़ी खुशी का कोई बात हो गई, लेकिन आपका कोई दोस्त ही नहीं है, और एक दोस्त था आपका और उससे आप नाराज हो गए, मुंह फुला के बैठे हैं, उससे आप बात नहीं कर रखे, उसको आपने ब्लॉक कर रखा है फोन में। अब वो खुशी है ना, वो खुशी भी ऐसे फील नहीं हो पाती है। अभी भारत पाकिस्तान का मैच था ना, अब यही मैच मैंने कल घर पे बैठ के देखा। अब बीच में छोटी सी बात बता रहा हूं, फिर आगे इस टॉपिक को पूरा आज ही करेंगे, चिंता मत करना आप, ठीक है। खुशी क्या है इस चीज को थोड़ा सा समझने का प्रयत्न करना। यही भारत पाकिस्तान के मैच होते थे और हम हॉस्टल में रहा करते थे, हमारे बहुत सारे दोस्त होते थे। एक वो डब्बे वाला टीवी होता था और दूरदर्शन पर ये मैच आता था, और हमारा जो हॉस्टल का जो, जो टीवी वाला रूम था ना, उसमें कम से कम मान लो इतने बच्चे हो जाते थे कि बैठने के लिए जगह खत्म हो जाती, डेढ़ सौ दो सौ बच्चे उस रूम में इस तरीके से ठूस जाते थे हम कि पूछो मत। और फिर एक एक बॉल पे जो मजा आता था ना, जो हो हल्ला मचता था, जो सीटियां बजती थी, उससे उस मैच को, यानी उस मैच का जो मजा है, जो उस मैच की खुशी है, वो पचासों गुना ज्यादा बढ़ जाती थी। और कल वो मैच देखा तो घर पे बैठ के देखे, इंडिया जीत गई, लेकिन चीख नहीं पा रहे हैं।
यानी खुशी है, अंदर ही अंदर है, लेकिन वो दब गई। जब यही मैच घर पे बैठ के देखा ना, घर पे टीवी के सामने एलईडी टीवी लगा था, बड़ा क्लियर दिख रहा था, सुंदर सुंदर दिख रहा था, लेकिन भारत जीत गया, लास्ट बॉल में जीत गया चौका लगा के, लेकिन खुशी हुई, लेकिन वो खुशी बाहर नहीं आ पाई। यही जीवन है भैया। इसलिए हमेशा याद रखना, नौकरी लगना या कोई चीज हासिल करना, ये सब चीजें तभी मायने रखेगी जब आप सबके साथ होंगे, जब आप सबके साथ होंगे। अकेले में कोई खुशी खुशी नहीं होती है, अकेले में कोई भी खुशी जो है वो खुशी जैसा फील नहीं करती है। इसी प्रकार जब ये तीनों मंडल आपस में मिलते हैं तो एक खुशियां क्रिएट करते हैं, जिसे हम बायोस्फीयर या जैव मंडल कहते हैं, जहां पर हम सब जो है वो निवास करते हैं। आइए इसको थोड़ा और आगे लेके चलते हैं। जैवमंडल तो आप जान ही गए क्या होता है, आओ इसको थोड़ा और एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग देखते हैं। पृथ्वी का ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उसे भूमंडल कहते हैं, या स्थल मंडल भी कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर आप ये भी लिख सकते हो स्थल मंडल, स्थल मंडल भी कह दो कोई दिक्कत नहीं है, भूमंडल भी कह दो कोई दिक्कत नहीं है, एक ही बात है। वह ठोस भाग जहां पर हम रहते हैं स्थल मंडल कहलाता है। सहनाज जी कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम सहनाज जी, जय हिंद। पृथ्वी का वह ठोस भाग जिस पर हम निवास करते हैं स्थल मंडल कहलाता है, भूमंडल कहलाता है। दूसरी लाइन, गैस की परत जो पृथ्वी को चारों ओर से घेरती है वायुमंडल कहा जाता है। गैस का जो आवरण जिसमें बहुत सारी जो गैसें हैं वो आपस में मिली हुई है, ये सब मिलकर क्या कहलाती है? वायुमंडल जो है वो कहलाती है। क्या कहलाती है? वायुमंडल कहलाती है। ठीक है, इसके बाद तीसरा आता है आपका फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। पृथ्वी के बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है, ऑलमोस्ट इकहत्तर प्रतिशत भाग पर जल पाया जाता है। तो पृथ्वी के बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है जिसे जलमंडल के नाम से जाना जाता है। जलमंडल के नाम से इसको जो है वो जाना जाता है और उनतीस प्रतिशत भाग पर जो स्थल पाया जाता है। पृथ्वी, जल तथा वायुमंडल, पृथ्वी, पृथ्वी का अर्थ क्या हो गया? स्थल मंडल, स्थल मंडल, जल तथा वायुमंडल का वह क्षेत्र जहां जीवों का निवास संभव है उसे क्या कहते हैं? जैवमंडल कहते हैं। पृथ्वी यानी स्थल मंडल, जल मंडल और वायुमंडल, इन तीनों का वह कंबाइंड भाग, तीनों का मिक्स भाग जहां तीनों के गुण पाए जाते हैं, वह मंडल क्या कहलाता है? जैव मंडल कहलाता है। जी जी।
सृष्टि सिंह जी बहुत बहुत स्वागत आपका, बहुत बहुत स्वागत आपका। सर नमस्ते, rajasthan के भरतपुर से आपको बहुत बहुत प्रणाम। आपको, आप खुश रहें सृष्टि जी, और हम अनअकैडमी पर पढ़े हैं आपसे। आप फिर से आप हमारे साथ अनअकैडमी पे पढ़ोगे, अभी 3 तारीख को हमारा कोर्स आ रहा है, तो उसमें आप फिर से पढ़ोगे REET के लिए, चिंता मत करो, फिर से पढ़ोगे आप। तो तीनों चारों बातें आपके बिल्कुल समझ में आ गई है, बेसिक बातें हैं। आगे बढ़ते हैं, भूमंडल किसे कहते हैं देखिएगा। पृथ्वी के ठोस भाग, पृथ्वी के ठोस भाग को भूमंडल कहा जाता है। यहां पर एक पृथ्वी का आपको चित्र दिख रहा है, उसको बीच में से स्लाइस करके हमने आपके लिए ग्राफिक्स है, ये हमने आपके लिए रखा है ताकि देखिए ये जो भाग है पृथ्वी का, ये वाला जो भाग है, ये जो यहां तक का भाग है, है ना, ये दिख रहा है ना, यहां तक का भाग, ये वाला जो भाग है ये क्या है, ठोस भाग है। ये क्या, हालांकि ये भी ठोस ही है, लेकिन ये ऊपरी परत है, इसे हम क्या कहते हैं, भूमि या बाहरी परत कहते हैं, भूमंडल कहते हैं इसी को। इसी परत को हम क्या कहते हैं, भूमंडल कहते हैं। ठीक है, तो पृथ्वी के ठोस भाग को भूमंडल कहा जाता है। यह भूपट्टी की चट्टानें तथा मिट्टी की पतली परतों को बना, बना होता है। ये देखो पतली परत है, ये मिट्टी की है, जो काफी ज्यादा उपजाऊ होती है। इसमें तरह तरह के जीव पाए जाते हैं जो खेतों को जो है हमारे उपजाऊ बनाते हैं, जिसमें अन्न उगता है, पेड़ पौधे उगते हैं। और हम भी, हम भी, आप सब, हम, ये पूरा देश, पूरा सृष्टि, संसार इसी धरती को क्या कहते हैं हम, धरती माता कहते हैं। और इसकी, इसके आंचल में हम अपना जीवन जो है वो व्यतीत करते हैं। छोटा बच्चा मिट्टी में ना, अगर छोटा बच्चा होता ना, आप देखना आपके घर में है, आपके आगे भविष्य में शादी के बाद बच्चे होंगे भी आपके, है ना, तो आपके बच्चों को देखना। हालांकि आजकल जो मॉडर्न सोसाइटी है, जैसे आजकल के टाइम में बात करूं तो बच्चों को मिट्टी में खेलने नहीं दिया जाता है, है ना। आजकल की पढ़ी लिखी माए, पढ़ा लिखा पिता ये कहते अरे बेटा मिट्टी में ना जा बेटा, हाँ नो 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 नो, मिट्टी में नहीं, इसमें बहुत ज्यादा बैक्टीरिया होता है। लेकिन हम बताएं, अब आपका और हमारा जीवन तो लगभग एक जैसा ही है, क्योंकि मैं और आप लगभग लगभग एक ही एज के। अपना जो जीवन था वो तो मिट्टी से ही था, यानी घर पे कच्चा ही होता था, और उस कच्चे पर जो है वो, उस कच्चे में सारे दिन मिट्टी पे खेलना होता था, है ना। वहीं पर सो जाना मिट्टी में, वहीं पर खेलना, और पूरा शरीर मिट्टी से भरा होता था। और हमें याद है हम ऐसे बाहर सोते थे, हम सारे घर वाले बाहर ही सोते थे ऐसे खाट डालकर। और कभी-कभी गर्मियों में रात को आंधी आती थी, और आंधी के बाद जब सुबह उठते थे तो ये बढ़िया मेकअप हुआ मिलता था।
ब्राउन, ऐसे अंग्रेजों जैसे बाल हो जाते थे भूरे भूरे, क्योंकि मिट्टी फंस जाती थी। और चेहरे पर पूरा मेकअप, अगर कोई काली शर्ट पहन के सोया है तो वो ब्राउन हो जाती, व्हाइट पहन के सोया है तो वो काली हो जाती थी। तो मिट्टी से हमारा बड़ा गहरा नाता है और यही वो मिट्टी है। इसके बाद जो सेकंड परत आती है, ये आपकी जो है वो ठोस परत है। ये जो है आपकी क्या है, ठोस, ये भी ये भी ठोस ही परत है, दोनों ही ठोस परत है। ये क्या है, ठोस भाग है, पहली परत है ये। इसके बाद ये भाग आता है आपका, ये जो है वो कैसा है, ये अर्ध ठोस है, अर्ध ठोस यानी थोड़ा ठोस, कम ठोस है। इसके बाद ये भाग आता है, ये किस किस अवस्था में है, ये तरल अवस्था में है। कौन सी अवस्था में है, ये तरल अवस्था में। एक क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, पूछा जा सकता है कि जैसे आपने छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं क्लास में तीन नाम पढ़े हैं, सियाल, सीमा और नीफे। पृथ्वी की तीन परतों में पाए जाने वाले धातु है, सियाल, सीमा और नीफे। तो पूछा जा सकता है कि सियाल किस परत में पाया जाता है। मान लो जैसे एनसीईआरटी से क्वेश्चन बना रहा है और एग्जामिनर ने ये लाइन पढ़ी और इस लाइन को पढ़ के वो अपने दिमाग में बना सकता है ऐसा क्वेश्चन कि यार ये पूछ लेते हैं कि जो नीफे है, नीफे वो पृथ्वी के किस भाग में यानी किस परत में जो है नीफे पाया जाता है, पूछा जा सकता है। तो देखो जो सबसे पहली परत है इसके अंदर जो है पाया जाता है क्या, इसके अंदर पाया जाता है सियाल। ठीक है, सियाल क्या होता है, ये एक परत है। इस सियाल, सियाल बना कैसे, जनरली सियाल कैसे बना, एस इसी इसी तरीके से तो सियाल बना है ना, ये सियाल S I plus A L है ना, यही तो है सियाल, यही तो है ना सियाल। तो इसमें देख लो आप, इसमें जो सिलिका है उसका तो ले लिया एस आई, सिलिका, सिलिका, और ए एल है एल्युमिनियम का, एल्युमिनियम का जो है वो क्या ले लिया, ए एल ले लिया। और इन दोनों धातुओं को, दोनों धातुओं को एक साथ क्या कह दिया गया, सियाल कह दिया गया। तो क्वेश्चन ये बन सकता है, देखो संभावना होती है, हम हर संभावना तक जाने का प्रयास करते हैं। क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, या तो पूछा जा सकता है सियाल कहां पाया जाता है, किस परत में पाया जाता है, तो इस परत में पाया जाता है। दूसरा, सियाल जो है उसमें कौन कौन सी धातु होती है, सिलिका और एल्युमिनियम होता है। बेसिक बता रहा हूं, ऐसे पूछा जा सकता है। इसके बाद जो दूसरी परत आती है हमारी, वो आती है आपकी सी, इसमें पाया जाता है सीमा। इसमें क्या पाया जाता है, सीमा। सीमा का क्या अर्थ है, वो भी वैसे ही बना है सीमा, किस किस से बना है बताओ, एस आई और एम ए।
सीमा S I plus M A, सियाल की सीमा, सियाल की सीमा। तो इसमें क्या था? सिलिका, और सिलिका के साथ क्या आ गया? Magnesium, silica plus magnesium, magnesium, silica plus magnesium आ गया इसमें, ठीक है। कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत नहीं है। तीसरी जो परत आती है वो आती है नीफे की, ये यहां नीफे, और इसमें क्या आता है नीफे में? नीफे में आता है आपका निकिल और फेर, फेरस, निकिल और फेरस आता है। तो आगे चलेंगे ना, अभी अभी आगे वायुमंडल में भी तो चलेंगे ना। अभी हमने क्या पढ़ा यहां पर, हमने इसमें देखो क्या पढ़ा अभी, देखो मेरे भाई अब टॉपिक पढ़ रहे हैं तो उसमें देखो हम स्थल मंडल, जल मंडल और वायुमंडल पढ़ेंगे ना, वायुमंडल की चर्चा करेंगे अपन। अब चैप्टर है आपका तो वो चैप्टर तो पूरा करवाऊं ना। अब मान लो कि आपसे ये कह दिया जाता है कि महाराणा प्रताप पढ़ना है, तो महाराणा प्रताप के बेटे का भी तो नाम पूछा जा सकता है आपसे, है ना। तो इसीलिए आगे बढ़ते हैं। देखो मैं पूरा पूरा करवाऊंगा आपको, टेंशन ना लो बिल्कुल। देखो जो ये पृथ्वी है हमारी, ये जो भूमंडल है, इसको जनरली दो भागों में बांटा गया है। पृथ्वी की सतह को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला होता है आपका महाद्वीप और दूसरा होता है आपका क्या? महासागर। क्या होता है? महासागर। पृथ्वी के ऊपर जो है आप सब जानते हैं कि सात महाद्वीप है, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। इसी प्रकार जो है पांच महासागर भी है, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, दक्षिणी महासागर और आर्कटिक महासागर। अब आप कहोगे सर महासागर तो हमारे है ही नहीं। देखो महासागर इस टॉपिक में नहीं है, इस टॉपिक में तो महासागर के बारे में नहीं कहा, वायुमंडल की संरचना के बारे में कहा, लेकिन एक और टॉपिक है जिसमें महासागर है, तो वो महासागर वाला पार्ट एनसीईआरटी क्या होती है कि मिक्स आपके आपका सिलेबस सारा कवर हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा पार्ट सबका आ जाएगा, तो आप पढ़ लो। ये इसमें से कोई ऐसी चीज नहीं है जो आपके स्वास्थ्य के लिए क्या बन जाए, नुकसानदायक बन जाए। यहां पर आपके लिए फायदेमंद चीजें होगी, हानिकारक चीजें नहीं होगी। कोई हानिकारक चीज होगी तो हम यहां लिख देंगे नीचे, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप आराम से पढ़ो, बिल्कुल टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं है शंकर चौधरी जी।
थोड़ा सा बेसिक पढ़ लेते हैं। महाद्वीपों से क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा तो आपसे देखिए, ये आपके हो गए सारे के सारे। यहाँ पर पहले महाद्वीप की बात करते हैं तो एशिया, यूरोप, अफ्रीका और उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, कितने हो गए देखो, एक, दो, तीन, चार, पांच, ऑस्ट्रेलिया छह और ये रहा आपका अंटार्कटिका सात। ये हो गए सात आपके महाद्वीप। पांच महासागर की बात करते हैं तो अंटार्कटिक महासागर हो गया, हिंद महासागर हो गया, अंटार्कटिका महासागर हो गया और दक्षिण महासागर हो गया, प्रशांत महासागर हो गया। कितने आ गए देखो, एक, दो, तीन, चार और पांच। ठीक है, पांच महासागर आ गए। थोड़ा सा बेसिक पढ़ लेते हैं। अब मान लो क्वेश्चन ये मैप दिया है, ठीक है, एनसीईआरटी का एक टीचर है और उसको ये कहा गया कि भैया तुम एनसीईआरटी से पेपर बना देना, ज्योग्राफी के बीस क्वेश्चन बनाने हैं तुम्हें। अब उस वो चैप्टर ऐसे पलट रहा था, पलट रहा था और उसकी नजर पड़ गई इस मैप पर। उसने कहा कि देखो REET का ही पेपर बनाना है तो थोड़ा हिसाब का बनाना है, ऐसे ज्यादा तुम यूपीएससी वाला मत चेप देना इसमें। अब मान लो एग्जामिनर है और वो सोचता है कि चलो ठीक है फर्स्ट ग्रेड ये REET का पेपर है और फर्स्ट ग्रेड लेक्चरर उस पेपर को बना रहा है। आपसे एक सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ लेगा। सीधा सीधा क्वेश्चन कैसे पूछेगा वो, ये कह देगा कि ये बताओ ये जो हिंद महासागर है इसकी आकृति कैसी है, निम्न में से कौन सा हिंद महासागर की आकृति है, वर्ताकार, आयताकार, त्रिभुजाकार। क्लास सिक्स चैप्टर नंबर पांच, नगेंद्र जी बहुत देर बाद पूछो, इसका अर्थ बीच में क्लास से चले गए होंगे। क्या क्वेश्चन पूछा? बेसिक क्वेश्चन देखो कितना सरल क्वेश्चन और कितना कठिन क्वेश्चन। सरल और कठिन क्वेश्चन का अंतर क्या है? हमारे ज्ञान का अंतर है कि क्या हमने वो पढ़ा है। जो चीज हमने पढ़ी है वो हमारे लिए सरल, जो चीज हमने नहीं पढ़ी हमारे लिए कठिन हो गई। वो क्वेश्चन कितना सरल है कि कौन सा वह महासागर है जिसकी आकृति जो है वो त्रिभुजाकार है। ये लो जी, हिंद महासागर त्रिभुजाकार है। चलो ये क्वेश्चन गुरुजी, वो कोई क्वेश्चन थोड़ी हो, चौक होगा नहीं है। और बताओ कौन सा वह महाद्वीप है जिसकी आकृति त्रिभुजाकार है? कितना सरल क्वेश्चन है, कितना सरल है। ट्रिक ट्रैक का हमें पता नहीं है, देखो हम सीधी बात करते हैं, हम समझने पर ज्यादा चर्चा करते हैं, ट्रिक वाला मैटर नहीं है। ट्रिक की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी जब बेसिक तरीके से समझ लोगे ना। ट्रिक तो उनके लिए है जो रट्टा मार होते हैं और रट्टा ट्रिक पेपर के प्रेशर में ट्रिक भी भूल जाते हैं। तो बेसिक समझ लो, कॉन्सेप्ट को समझ लो, ट्रिक की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये देखो ये भी त्रिभुजाकार है, है ना। ये कैसा है? एशिया किस आकार का है? तो एशिया देखो आपका कैसा है, आयताकार है। ऐसे बेसिक से क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछे जा सकते हैं। थोड़ा सा महासागर की चर्चा कर लेते हैं, थोड़े से कुछ क्वेश्चन और आते हैं। विश्व का सबसे ऊंचा शिखर माउंट एवरेस्ट समुद्र तल से 8,848 मीटर ऊंचा है। विश्व का सबसे गहरा भाग प्रशांत महासागर का है। मेरियाना गर्त जिसकी गहराई कितनी है? एक ग्यारह हजार बाईस, ग्यारह हजार बाईस मीटर है ये, ये है मेरियाना गर्त। अब इससे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, मेरियाना गर्त किस महासागर में है? मेरियाना गर्त किस महासागर में है? मेरियाना गर्त, हाँ हो, हो क्यों नहीं सकता, हो तो सकता है बिल्कुल। ये भी तो उत्तर, देखो उत्तरी अमेरिका भी तो है, ये देखो ये, ये भी तो त्रिभुजाकार है। वो आपको पता होना चाहिए ना भाई। आपने ये बात पढ़ ली, अब आपने ये बात पढ़ ली है कि देखो अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, उत्तरी, आपका दिमाग सोच रहा है ना ये कि यार ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सा महाद्वीप त्रिभुजाकार है। तो आप ये सोचेंगे तभी तो पेपर में हल कर पाएंगे। आपने सोचा ही नहीं है, आपने एनसीईआरटी पढ़ ली है, आपने जो भी गाइड पढ़ ली है पढ़ ली है, और पेपर में आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा तब आपको याद थोड़ी रह जाएगा कि यार अफ्रीका करें कि दक्षिण अमेरिका करें कि उत्तरी अमेरिका करें। मान लो क्वेश्चन ऐसे आ गया कि निम्न में से कौन सा महाद्वीप है जो त्रिभुजाकार है? अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, उपरोक्त में से सभी, उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी। तो आपका अगर पढ़ा होगा तब तो आप तीनों कर दोगे कि यार ये तो तीनों अपना पढ़ेड़ा ही है, बिल्कुल यही है। लेकिन मान लो मेरे जैसा कोई बच्चा उसका नहीं पढ़ा होगा तो वो दिमाग चलाएगा, फिर उल्टा दिमाग चलाएगा कि यार अफ्रीका हो सके गैर, उत्तरी अमेरिका दक्षिण अमेरिका तो कोई नहीं गए। तो दिमाग में जो चीज आ गई ना वो आपके लिए सरल हो गई। जो चीज आपने एक बार ढंग से पढ़ ली वो आपके लिए सरल हो जाती है। तो बस मैं आपको ये बता रहा हूं कि क्वेश्चन कैसे भी पूछा जा सकता है आपसे। तो प्रशांत महासागर के अंदर जो है विश्व का सबसे गहरा गर्त, गर्त का अर्थ क्या होता है? खड्डा। समुद्र में भी खड्डा, ये देखो समुद्री तो है, ये महासागर है, इस महासागर में एक खड्डा बना हुआ। गर्त का अर्थ क्या होता है? खड्डा। जैसे हमने हिस्ट्री में पढ़ा था गर्तवास, गर्तवास का क्या अर्थ था? भूमि में खड्डा खोदकर नीचे रहना, क्या कहलाता है? नीचे आवास बना लेना, गर्तवास। जैसे कुत्ते होते हैं, कुत्ते कुत्ते चूहे क्या करते हैं? घूरी खोद लेते हैं कुत्ते और घूरी के अंदर रहते हैं, वो क्या है? गर्तवासी तो एक तरीके से। तो इसी प्रकार विश्व का सबसे गहरा, ये देखो ये खड्डा है जो बहुत गहरा है, और कितना गहरा है? 11,022 मीटर गहरा है ये। न्यूजीलैंड के एडम हिलेरी तथा भारत के तेंजिंग नोर्गे शेरपा 29 मई उन्नीस सौ तिरपन को पृथ्वी के सबसे ऊंचे शिखर माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति थे। एनसीईआरटी चैप्टर नंबर हम पढ़ रहे हैं फाइव, कक्षा है छठी, छठी क्लास का पांचवा चैप्टर, ठीक है।
इसके बाद देखिए जापान की जुंको तोबे विश्व की पहली महिला है जिसने 16 मई 1975 को माउंट एवरेस्ट पर कदम रखा, ये वो महिला है, ठीक है। और भारत की बछेंद्री पाल है जिन्होंने 23 मई उन्नीस सौ चौरासी के अंदर जो है वो माउंट एवरेस्ट पर कदम रखा है। देखो माउंट एवरेस्ट पे चढ़ना कोई आसान बात नहीं है, माउंट एवरेस्ट पे चढ़ना आसान बात नहीं है। आपको ऐसे लगता है ना कि यार REET को पेपर हल करना कोई आसान बात को नहीं है। आपके लिए जितना कठिन REET का पेपर क्रैक करना या सीएट का, CET का पेपर क्रैक करना या आरएस का पेपर क्रैक करना कठिन है, उतना ही कठिन कितना ये क्या है, माउंट एवरेस्ट पे चढ़ना है। माउंट एवरेस्ट पे चढ़ना और पेपर को क्रैक करना दोनों की कठिनाई एक जैसी है। अब थे कहा गुरुजी आके बात करो थे इया उसके कदी। इसमें एक बात और जोड़ देते हैं कि आप किसी से प्रेम करते हैं और उसे अपने प्यार का इजहार करना चाहते हैं, तो प्यार का इजहार करना, पेपर को क्रैक करना और माउंट एवरेस्ट पे चढ़ना, ये तीनों काम कठिन है। इसमें से कोई भी काम सरल नहीं है। लेकिन जिसके हौसले बुलंद होते हैं, जिसके हौसले बुलंद होते हैं, जिसको अपने आप पर विश्वास होता है, जो खतरों से खेलने का आदी होता है, खिलाड़ी होता है खतरों का, उसके लिए तीनों काम आसान है। देखो एक बात हमेशा मैं कहता रहता हूं आपसे कि मन के हारे हार है और मन के जीते जीते। आप अगर अपने मन में कर लोगे कि यार पेपर ही तो फाइट करना और पेपर किया फाइट होसी, पेपर मापा किया क्रैक कर सका, पेपर मापा किया पास हो सका, पढ़ गया उसका और पढ़नो कितो है ओ अपनो सिलेबस और वो सिलेबस पढ़नो अपन बात खत्म। आप अगर वो सिलेबस ढंग से पढ़ लियो तो सिलेबस से बारे तो भी क्वेश्चन अपना आवे को नहीं, और दो क्वेश्चन आ भी जा तो कोई फर्क कौन पड़े, अपनो पेपर क्रैक हो गयो। बस ऐसी ही बात है माउंट एवरेस्ट पे चढ़ना कि मन में अगर ठान ली कि मुझे चढ़ना है तो चढ़ के रहेगा वो व्यक्ति, फिर उसकी कोई भी बाधाएं नहीं है जो उसको रोक दे। और यही बात प्यार करने वाले पे लागू होती है कि भैया मैं प्यार करता हूं, मैं अपने प्यार का इजहार करना चाहता हूं। अब उसके सामने दो ऑप्शन होते हैं कि यार वो मना भी कर सकती है, वो हाँ भी कह दे और ना भी कह दे। तो कुछ लोग तो डर जाते हैं कि यार ना कह देसी तो के होसी, हाँ कह देसी तो के होसी। और जो बहादुर होते हैं, जिनको अपने आप पर विश्वास है कि मैं इसको ठीक ठाक हूं, मेरी योग्यता है, मैं ना कौन कह सके, जाके करते हैं। तो आपको बस अपने दिमाग में एक पॉजिटिव सोच रखनी है कि मैं पेपर को क्रैक कर सकता हूं, मेरी क्षमता है।
मेरे में वो सारे गुण हैं जो बाकी बच्चों में हैं, मेरे में वो सारे गुण हैं जो बाकी बच्चों में हैं, तो क्यों नहीं पेपर हल कर सकते? तो नेगेटिविटी को दिमाग से निकालो, सब कुछ ठीक है, बाकी कुछ नहीं चाहिए। एशिया, एशिया देखो सबसे पहले केवल समरी लिखी है मैंने। एक तो सबसे बड़ा महाद्वीप है, याद रखना है, पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल का एक तिहाई है, उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, ये याद रखना, उत्तरी गोलार्ध में स्थित है ये। अब गुरुजी उत्तरी गोलार्ध दक्षिण गोलार्ध, अगर आपने लास्ट वाला सेशन देखा है तो उसमें हमने बहुत अच्छे से चर्चा की है कि उत्तरी गोलार्ध कौन सा है, दक्षिणी गोलार्ध कौन सा है। ये देखिए यहां पर कौन सी रेखा है, कौन सी रेखा है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। और इसका उधर वाला जो भाग है, इस रेखा के इधर वाला जो भाग है ये पूर्वी गोलार्ध हो गया, और इसके इधर हो गया आपका पश्चिमी गोलार्ध, और इसके ऊपर जो हो गया वो हो गया आपका उत्तरी गोलार्ध, और इसके नीचे जो हो गया वो हो गया आपका दक्षिणी गोलार्ध। अब मान लो कि ये तो उत्तर में उत्तरी हो गया, लेकिन कोई यहां हो तो उसको क्या कहेंगे फिर? अगर कोई इस दिशा में हो तो हम कहेंगे आधा उत्तर आधा पूर्व, तो उत्तर पूर्वी हो गया। तो गोलार्ध कौन सा है इसका? प्रशांत एशिया महासागर का उत्तरी गोलार्ध है, ठीक है, याद रखना, क्योंकि ये पूर्व में इसका भाग नहीं आता, उत्तर में ही आता है, तो इसीलिए हमने इसको क्या कहा है, उत्तरी गोलार्ध जो है वो कहा है। देख लो आप बिल्कुल, आगे चलते हैं। उत्तरी गोलार्ध में यह स्थित है। कर्क रेखा इस महाद्वीप से होकर गुजरती है। कर्क जो रेखा है, कर, कर्क रेखा, चलो मैप पे देख लो, उसी मैप पे देख लो, ये देखो ये जा रही है आपकी कर्क रेखा, कितनी है ये, साढ़े तेईस डिग्री एन, ठीक है, ये कर्क रेखा जा रही है, कर्क रेखा जा रही है कहां से, एशिया से। अब इसी क्वेश्चन को और कैसे पूछा जा सकता है, कर्क रेखा विश्व के कितने महाद्वीपों से होकर गुजरती है? तो उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका और एशिया। ये देखो इसी क्वेश्चन को और पूछा जा सकता है, निम्न में से किस महाद्वीप से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? निम्न में से किस महाद्वीप से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? ऑप्शन में आ जाएगा उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका, एशिया, यूरोप। तो आपको बेसिक अगर पता होगा तो फिर आप बता सकते हैं। क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है वो सारे संभावनाएं हम यहां पर रख रहे हैं। मकर रेखा जो है ये है मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री साउथ। ये देखो अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका एक और अफ्रीका दो और ऑस्ट्रेलिया तीन, ये भी तीन से गुजरती है। देखो करक तीन से गुजरती है, मकर भी तीन से गुजरती है, तो फिर कौन सी है जो सबसे गुजरती है? ऐसा महाद्वीप जिससे तीनों रेखाएं गुजरती है। देखो सब ये है अफ्रीका, कर्क रेखा, ये भूमध्य रेखा और ये मकर रेखा, तीनों रेखाएं गुजरती है। यही क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं।
एशिया के पश्चिम में यूराल पर्वत है। ये देखो, ये यहाँ पर एशिया है, ये यहाँ पर यूरोप है, और ये जो पीली पीली पर्वत श्रेणी दिख रही है ना, ये आपका कौन सा पर्वत है? यूराल पर्वत है। और जो एशिया और यूरोप को क्या करता है? अलग करता है। और इस कंबाइंड भाग को क्या कहा जाता है? इस कंबाइंड भाग को यूरेशिया कहा जाता है। यूरोप प्लस एशिया यूरेशिया कहलाता है। इसके बाद आता है अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका एशिया के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। विषुवत रेखा इस महाद्वीप के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। यही एक ऐसा महाद्वीप है जिससे कर्क, विषुवत रेखा यानी भूमध्य रेखा और मकर रेखा तीनों रेखाएं जो है वो गुजरती है। और इसके बाद सहारा, सहारा का रेगिस्तान विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है जो यहीं पर है, और विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी भी यहीं पर जो है वो स्थित है। यूरोप की चर्चा करते हैं। यूरोप जो है यह महाद्वीप एशिया के पश्चिम में स्थित है। यूरोप देखो, इधर वाला भाग एशिया था और इधर वाला भाग क्या था? यूरोप था, और बीच में यूराल पर्वत था, याद आ गया। आर्कटिक रेखा इससे होकर गुजरती है या आर्कटिक वृत्त गुजरता है, और ये तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है। तीन तरफ से क्या है? जल से घिरा हुआ है। कौन सा? यूरोप। ये देखो यूरोप ये रहा, ये आपके यूरोप की स्थिति है। इधर जल है, इधर जल है और इधर भी जल है, तो तीन ओर से किससे घिरा है ये? जल से, और एक तरफ आपका आ जाता है एशिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कमेंट लूंगा मैं आपके, एक सेकंड रुक जाओ, ये महाद्वीप पूरा करवा देता हूं फिर आगे चर्चा करते हैं। उत्तरी अमेरिका दक्षिण अमेरिका को एक साथ देख लेते हैं। ठीक है सर जी, सिलेबस में महाद्वीप है क्या? महाद्वीप है नहीं सिलेबस में। देखो सिलेबस में महासागर है, क्या है? महासागर है सिलेबस में, महाद्वीप नहीं है। ठीक है, लेकिन क्योंकि हम चैप्टर सिक्स पढ़ रहे हैं तो वहां पर थोड़ा सा पार्ट दिया हुआ था महाद्वीप का, तो महाद्वीप को हम विस्तार से नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि हमारे सिलेबस में नहीं है महाद्वीप। तो बेसिक जानकारी अगर दिमाग में, जनरली REET का एक रूल है कि उसमें कभी भी आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन नहीं आता है तो नहीं आएगा, आपसे महाद्वीप नहीं पूछा जाएगा। लेकिन चूंकि चैप्टर में है तो बेसिक जानकारी हम अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए ले लेते हैं चंद सेकंडों में। उत्तरी अमेरिका की बात करते हैं तो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप, दक्षिण अमेरिका से एक संकरे स्थल, देखो उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका एक जल संधि से जुड़े हुए हैं। इस जल संधि का क्या नाम है? तो इस जल संधि का नाम जल्दी से बताओ कमेंट करके। पनामा जल संधि कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? पनामा जल संधि कहते हैं। और यह महाद्वीप पूरी तरह से उत्तरी और पश्चिमी गोलार्ध में है। इधर उत्तर तो है ही है और इधर पश्चिम भी है। ठीक है, याद आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। दक्षिणी अमेरिका, इसका अधिकांश भाग दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है।
ये दक्षिण में है, ये उत्तर में है, याद रखना। ये उत्तर में है, ये दक्षिण में है, इसलिए इसका नाम दक्षिणी अमेरिका और इसका नाम उत्तरी अमेरिका, नाम से ही पता चल जाएगा। विश्व का सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज पर्वत। क्वेश्चन, एंडीज पर्वत श्रृंखला, हालांकि पर्वत हमारे हैं नहीं, लेकिन फिर भी हम ऐसा सोचते हैं किसी और exam में काम आ जाएगा। दक्षिण अमेरिका में विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी बहती है। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के लिए सबसे छोटा महाद्वीप है ये, ठीक है, पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, चारों तरफ से महासागरों तथा समुद्र से घिरा हुआ है और इस, इसे द्वीपीय महाद्वीप कहते हैं। अंटार्कटिका दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, दक्षिण ध्रुव इस महाद्वीप के मध्य में स्थित है। ये यहां पर आपने देखा था ना एक अंटार्कटिक ऐसे सा, वही है ये। यह हमेशा मोटी बर्फ की परत से ढका रहता है और कोई यहाँ पर स्थानीय मानव निवास नहीं करते हैं। यहाँ पर केवल शोध संस्थान है। भारत का एक शोध स्थान है, दो है यहाँ पर, मैत्री और दक्षिणी गंगोत्री। कहां पर? अंटार्कटिका पर। अब आता है आपका जलमंडल। जलमंडल में आपका महासागर टॉपिक है। क्या टॉपिक है? महासागर आपका क्या है? सिलेबस का टॉपिक है। तो महासागर पर हम कवर करेंगे, ठीक है, महासागर को हम कवर करेंगे। इसके बाद हम वायुमंडल अपना है ही है, तो वायुमंडल को तो कवर करना ही है। तो चलो महासागर की चर्चा करते हैं। महासागर आप सब जानते हैं कि ये पृथ्वी का भाग है और इस पृथ्वी का जो पृथ्वी का जो इकहत्तर प्रतिशत भाग है वो जल है और उनतीस प्रतिशत भाग जो है वो क्या है? स्थल है। क्या है? स्थल है। अब मान के चलो कि ये जो ये जो इकहत्तर प्रतिशत भाग है, इस इकहत्तर प्रतिशत में भी इस इकहत्तर प्रतिशत जल को दो भागों में बांट सकते हैं। इसका जो 97.5 प्रतिशत भाग है ये क्या है? खारा पानी है, खारा खारा पानी है। और पीने लायक जो जल है, अलवणीय जल है, वो कितना है? 2.5 प्रतिशत ही है जो पीने के योग्य है। और इसमें भी 2.5 में भी बहुत सारा पानी तो ग्लेशियर के रूप में जमा हुआ है, है ना, तो उसकी चर्चा हम नहीं करेंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिएगा, एक क्वेश्चन आ रहा है कि अमेजन वन जो है वो कहां पर है? अमेजन वन कहां पर है? देखिए अमेजन जो वन है ना वो कहां पर है? ये आपके दक्षिणी अमेरिका के अंदर है, ठीक है ना। दक्षिणी अमेरिका जो है नगेंद्र जी, वहां पर ये जो है वो वन पाए जाते हैं। आ, ये नदी और ये अमेजन, ये जो दक्षिणी अमेरिका में यहीं पर आपकी जो है वो क्या है, अमेजन नदी है दक्षिणी अमेरिका में।
देखिए, अभी हमने ये बात पढ़ ली कि भाई इकहत्तर प्रतिशत भाग जो है पृथ्वी का जल है और उनतीस प्रतिशत भाग जो है वो क्या स्थल है। अब इस जल मंडल को हम जो है वो जल यानी महासागरों में तीन प्रकार की गति होती है। महासागर का जो जल है वो तीन प्रकार से गति करता है। पहली होता है तरंग के रूप में। तरंग को आप ऐसे समझ सकते हो, लहर। लहर लहर क्या होती है? जैसे मान लीजिए ये एक सतह है पानी की, पानी की ये सतह है, है ना, पानी। अब देखो ऐसे बनती है ना, छोटी छोटी लहरें होती है, ये लहरें क्या है? ये लहर, लहर भी कह सकते हो इसको, क्या कह सकते हो? लहर कह सकते हो, ठीक है। दूसरा, दूसरी जो इसकी गति है वो होती है ज्वार भाटे के रूप में, है ना। जब सूर्य ग्रहण, आज जैसे सूर्य ग्रहण था, और जब चंद्र ग्रहण होता है, सूर्य ग्रहण होता है, तो ज्वार भाटा होता है, यानी महासागरों के अंदर पानी की लहरें ऊपर बनती है, ऐसे इतनी ऊंची ऊंची लहरें चले जाते हैं जो ज्वार भाटे के रूप में, इसको हम ज्वार भाटा, ज्वार, ज्वार होता है ऊपर का और नीचे आता है तो उसे भाटा, ज्वार भाटा अपन जो है वो कहते हैं। और तीसरा आता है महासागरीय धाराएं। धाराएं क्या होती है? जैसे मान लो गर्म धारा है ना, और ठंडी, ठंडी जल धारा, हम कहते हैं ना निम्न में से कौन सी गर्म जल धारा है, निम्न में से कौन सी जो है वो ठंडी जल धारा है, यानी अदर अलग अलग पानियों की जो धाराएं हैं, महासागरीय पानी, पानी की जो लवणीय पानी है, खारा पानी है, उसकी धाराएं होती है, है ना, तो उन्हें धारा कहते हैं। तो तीन तरह की गति जो है वो महासागरों में होती है। इसके बाद देखिए क्या आता है, महासागर की बात हमने कर ली है, मैं फिर से यहां बता देता हूं। पहला महासागर है आपका, टोटल पांच महासागर है। हिंद महासागर है आपका, हिंद महा, अब क्वेश्चन देखो, हिंद महासागर के बाद आपका जो है वो आर्कटिक महासागर है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, नब्बे डिग्री उत्तर है ना, नब्बे डिग्री उत्तर में कौन सा, ये है जीरो, जीरो है ये, याद रखना, ये आपकी वो रेखा है, कौन सी रेखा है ये बताओ जल्दी से कमेंट करके बताओ। जीरो डिग्री, ठीक है। तो ये नब्बे डिग्री उत्तर में कौन सा महासागर है? तो आर्कटिक महासागर है। कौन सा है ये? आर्कटिक महासागर है। फिर नीचे आएंगे आप तो अंटार्कटिक महासागर ये रहा आपका, ठीक है, तीन नंबर। इसके बाद इधर चलेंगे तो प्रशांत महासागर का आधा भाग यहां है और प्रशांत महासागर का आधा भाग यहां है। तो ये हो गया आपका प्रशांत महासागर, ये हो गया आपका दक्षिण, दक्षिणी महासागर। तो ये पांच महासागर है। बेसिक बेसिक चीजें इनकी पढ़ लेते हैं एक बार। सबसे पहले प्रशांत महासागर सबसे बड़ा है, प्रशांत महासागर सबसे बड़ा है। महासागर आपके सब्जेक्ट का पार्ट है, ठीक है। जो कल टॉपिक पढ़ेंगे ना हम, कल वाला जो टॉपिक है, आप अगर आप, आपके पास अगर सिलेबस है तो सिलेबस निकाल के एक बार देखिएगा। कल का टॉपिक है महासागर, ज्वार भाटा, धाराएं।
यानी महासागर पढ़ना है हमें, ज्वार भाटा उसके बारे में थोड़ी डिटेल जाननी है, प्लस हमें जानना है क्या जो धारा है, गर्म धाराएं कौन सी है, ठंडी धाराएं कौन सी है, कौन सी धारा कहां मिलती है, है ना। तो ये टॉपिक हमें पढ़ना है। इसके बाद हमें जो पढ़ना है वो जल और थल पर इनका वितरण देखना है। तो कल लास्ट टॉपिक है, आज ये टॉपिक होने के बाद एक ही टॉपिक बचेगा आपका SST में। कल आपका टारगेट ये है कि कल वरना परसों तो हंड्रेड परसेंट ही मान के चलो, परसों आपका SST कंप्लीट हो जाएगा, फिर आपकी SST की शिक्षण विधियां बचेगी और वो हम आपको बहुत जल्दी करवा देंगे, ठीक है। वायुमंडल इसके बाद ही तो आएगा, जलमंडल के बाद वायुमंडल ही आएगा शंकर चौधरी जी। बस ये दो पांच महासागर पढ़ लेते हैं। महासागर आपका कल वाला टॉपिक है, कल भी पढ़ेंगे, आज बेसिक जानकारी। सबसे बड़ा महासागर यह पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर फैला हुआ है। पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मेरियाना गर्त प्रशांत महासागर में ही स्थित है। पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मेरियाना गर्त जो है, क्वेश्चन यही पूछा जा सकता है, मेरियाना गर्त किस महासागर में है? प्रशांत में है। विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत है। एशिया, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अमेरिका, इसके चारों ओर जो है वो स्थित है। इसके बाद अटलांटिक महासागर, अटलांटिक महासागर। अब देखिए, अगर कोई बच्चा, अब जैसे हमने टाइटल में लिखा कि वायुमंडल संगठन संरचना पवन पढ़ेंगे, अब बच्चा आया गुरुजी तो रहे अच्छा यार अने कौन मास्टर बना दिया, सिलेबस के अंदर तो दे रखी हुए वायुमंडल और पढ़ा रहे है पृथ्वी की संरचना, महाद्वीप पढ़ा रहे हैं। देखो इस बात से हम पूर्णतः एग्री करते हैं कि महाद्वीप हमारे पार्ट नहीं है, महाद्वीप से आपको क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। लेकिन चूंकि हम एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं, अब आज का टाइटल नहीं था महासागर, लेकिन महासागर चैप्टर पांच में है तो क्या उसको छोड़ दें? कल कल भी पढ़ेंगे हम महासागर के बारे में, यानी टॉपिक से रिलेटेड है, थोड़ा सा क्वेश्चन नहीं आए लेकिन बेसिक तो पता होना चाहिए हमें ना उस टॉपिक का। तो पूरा जो पूरी क्लास देखते हैं बच्चे ना, वही इस क्लास के सार को समझ पाएंगे, इस क्लास की अहमियत को समझ पाएंगे, है ना। जो पांच मिनट क्लास देखे या दस मिनट क्लास देखे चले जाएंगे कि यार ये तो टॉपिक ही नहीं है, ये है वो है, तो फिर वो कोई दिक्कत नहीं है, जाए तो जा सकते हैं, लेकिन फिर वो पूरी चीजों को समझ नहीं पाएंगे वो कि किस उद्देश्य से हम क्या पढ़ रहे हैं और क्यों पढ़ रहे हैं, है ना। ये जरूरी है समझना सारी चीजें। अटलांटिक महासागर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा है, अंग्रेजी के एस अक्षर के समान है। कौन सा महासागर है जो अंग्रेजी के एस अक्षर के समान है? अंग्रेजी के एस अक्षर के समान है, कौन सा वो महासागर है? तो ये है।
ठीक है, इसके पश्चिमी किनारे पर उत्तर और दक्षिण अमेरिका है, देख लिया हमने। पूर्वी किनारे पर यूराल और अफ्रीका, यूरोप और अफ्रीका है। अंटार्कटिक महासागर के तट रेखा, तद्रुत तट रेखा प्राकृतिक पोताश्रय, यानी प्राकृतिक रूप से ये क्या है, जिसे बंदरगाह कहते हैं ना, जहां पर आके शिप ठहर सकते हैं, उस तरीके का है। एवं पतनों के लिए आदर्श है, यानी बंदरगाह बनाने के लिए, शिप यार्ड बनाने के लिए सबसे अच्छी स्थिति है। इसके बाद देखिए क्या आता है आपका, इसके बाद आता है हिंद महासागर। यह एक ऐसा महासागर है जिसके, जिसका नाम किसी देश के नाम पर पड़ा है, यानी भारत के नाम पर। हमारे लिए गौरव की बात है ये। देखो कौन सा महासागर है जिसका नाम हिंद देश के नाम पर पड़ा है, तो हिंद, हिंद महासागर हिंदुस्तान के नाम पर। यह महासागर लगभग त्रिभुजाकार है और इसके उत्तर में एशिया, पश्चिम में अफ्रीका और पूर्व में ऑस्ट्रेलिया है। दक्षिण महासागर ये अंटार्कटिक महाद्वीप के चारों ओर से घिरे हुए हैं और यह अंटार्कटिका महाद्वीप के उत्तर की ओर जो है साठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक जो है वो फैला हुआ है। आर्कटिक महासागर है, उत्तर ध्रुव वर्त में स्थित है ये, और यह उत्तर ध्रुव के चारों ओर फैला हुआ है। प्रशांत महासागर से छिछले जल वाले एक सक्रिय भाग से जुड़ा हुआ है जिसे बेरिंग जल संधि के नाम से जाना जाता है। देखो आप थोड़ी सी रुचि लोगे तो हम और अच्छा पढ़ेंगे, ठीक है। आप रुचि नहीं रखते हैं ना तो फिर मजा नहीं आता। जैसे मैंने कल के सेशन में देखा था, कल का सेशन यानी जो लास्ट सेशन था जिसमें हम पृथ्वी की गति पढ़ रहे थे, पृथ्वी की गति में हमने उस टॉपिक को खूब खींचा, खींचा यानी उसको पूरा डीप से पढ़ा। दो घंटे की क्लास हुई, लेकिन बच्चे कितने बचे, पचास क्लास में बचे, सौ बच्चे थे शुरू में, पचास ही बचे। इसलिए आज टॉपिक ना थोड़ा सीधा सीधा ही पढ़ा रहा हूं मैं आपको REET के लेवल का, तो थोड़ा सा आप धैर्य से सहयोग करेंगे। आपके लिए ये हम आपसे कोई फीस भी नहीं ले रहे हैं, आपसे कोई राशि भी नहीं ले रहे, आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट होगा, ये हम आपको पूर्णतः जिम्मेदारी के साथ कह रहे हैं। और जो बच्चे इस चीज को जानते हैं वो उनको पता है। आपका चहीता टॉपिक जिसका टाइटल हमने लिखा था वायुमंडल, पढ़ना तो हमें वायुमंडल ही है। वायुमंडल हमारी पृथ्वी के चारों ओर से गैस की एक परत से घिरी हुई, हमारी पृथ्वी चारों ओर से गैस की एक परत से घिरी हुई है जिसे वायुमंडल कहते हैं, और यह हमें वायु प्रदान करती है जिसमें हम श्वास लेते हैं। यह वायुमंडल सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणों से हमें बचाता है और वायुमंडल जो है वो 1600 किलोमीटर की ऊंचाई, ऊंचाई तक फैला हुआ है। ये जो पृथ्वी है, इस पृथ्वी से 1600 किलोमीटर की, किलोमीटर है यहां पर याद रखना, 1600 किलोमीटर की ऊंचाई तक क्या है, वायुमंडल फैला हुआ है। इसके बाद आपका अंतरिक्ष शुरू हो गया, अपने को कोई पता नहीं आगे क्या है। वायुमंडल को उसके घटक, तापमान तथा अन्य आधार पर पांच परतों में बांटा जा सकता है। क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल और बहिर्मंडल। ठीक है, बस यही तो वायुमंडल है।
इसी को पढ़ने के लिए आप इतनी बार कह, इतनी देर से कह रहे थे कि गुरुजी वायुमंडल पढ़ाओ, वायुमंडल पढ़ाओ। अलो वायुमंडल हो गया पूरा, हो गया पूरा वायुमंडल, इतना ही है ना गुरुजी, थोड़ा तो और बताओ, कौन सी परत कट है, कौन सी परत में क्या है। चलो इसको जान लेते हैं। बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से चित्र आपके सामने। ये जो है हमारी पृथ्वी है, ये क्या है हमारी पृथ्वी, क्या है ये पृथ्वी है, ये धरती है, ठीक है। दिख रहा है आपको, धरती दिख रही है, अपनी पृथ्वी है यार। और पृथ्वी से आपा देखो, अपनी पृथ्वी है, पृथ्वी से आपा यानी अठ जीरो मान लिया, ये क्या है, जीरो है। यहां से अपन जीरो चलते हैं और यहां तक अपना 1600 किलोमीटर तक अपने को जाना है। लेकिन 1600 किलोमीटर तक अपने को पता नहीं, अपने को पता कहां से है, 400 किलोमीटर तक का ही मामला पता है, 1600 तक का अपने को पता नहीं है, है ना। तो 400 किलोमीटर तक की चर्चा करते हैं। सबसे पहले आपका आता है, आप सब जानते हैं, सबसे पहला आता है आपका क्षोभ मंडल। क्या आता है? क्षोभ मंडल आता है, पहला मंडल है। ये जो मंडल है ये कहां से कहां तक है? यहां से लेकर और यहां तक की जो दूरी है वो कितनी है? तो यहां तो जीरो है, जीरो से शुरू होता है, ठीक है, और जीरो से लेकर कितना किलोमीटर तक है बताओ जल्दी से? 10 किलोमीटर तक। 10 किलोमीटर तक कहां तक है ये? 10 किलोमीटर तक है। 10 किलोमीटर दिख रहा है आपको सही तरीके से? 10 किलोमीटर तक, यानी मैं किलोमीटर की बात कर रहा हूं, आप 10 किलोमीटर तक दूर तक देख नहीं सकते हम। तो आज इस जहां हम खड़े हैं वहां से लेकर और ऊपर आसमान में 10 किलोमीटर तक की जो दूरी है वो क्या है? क्षोभ मंडल की है। क्या है? क्षोभ मंडल की दूरी है ये। जहां हम खड़े हैं वहां से लेकर और 10 किलोमीटर तक की जो दूरी है वो क्षोभ मंडल की है। अब इस में आपको देखो चित्र में बादल दिखाई दे रहे हैं, बादल दिखाई दे रहे हैं, बादल, पक्षी उड़ते दिखाई दे रहे हैं यहां पर आपको। देखो मौसम से संबंधित जितने भी परिवर्तन होने हैं, मौसम, सर्दी, गर, सॉरी बारिश, तूफान, आंधी, बिजली चमकना, है ना, बादल बनना, ये जितनी भी जितनी भी देखो बेसिक यही है, 10 किलोमीटर ही सही है, कोई दिक्कत नहीं आएगा आपको।
ठीक है, देखो हमने यहाँ ध्रुव से गिना है ना, तो ध्रुव से गिना है हमने तो, हमने तो ध्रुव से ही गिना है। तो जितने भी मौसम से संबंधित परिवर्तन होते हैं, जितने भी मौसम से संबंधित परिवर्तन होते हैं, क्षोभ मंडल, मौसम परिवर्तन सारा इसी में होता है। जैसे कि बिजली चमकना, बादल, आंधी, तूफान, ये सारे काम इसी में होते हैं। ठीक है, इसके बाद जो देखो क्या आता है, दूसरा जो आता है आपका आता है ओजोन मंडल। ओजोन मंडल कहते हैं इसको क्या? इसको हम ओजोन मंडल भी कहते हैं, समताप मंडल भी कहते हैं। समताप मंडल क्या कहते हैं? समताप मंडल। अब इसका जो इतना सा भाग है, ये वाला जो भाग है, ये क्या है आपकी ओजोन परत है। क्या है ये? ओजोन परत। समताप मंडल में सारे में ओजोन नहीं है, केवल ये एक परत बनी हुई है ओजोन गैस की, और इसको हम क्या कहते हैं? ओजोन परत। ओजोन परत कहते हैं इसको, या ओजोन मंडल भी कह देते हैं, ओजोन परत भी कह सकते हैं। ठीक है, ओजोन परत, यही लिख दो ओजोन। ओजोन गैस इसमें ज्यादा पाई जाती है, तो ओजोन परत के कारण इसको ओजोन मंडल भी कह दिया जाता है इसी को, और इसे ओजोन। अब ये जो भाग है ना, इसका नाम क्या है? समताप मंडल। समताप यानी तापमान हमेशा इसमें क्या रहता है? समान रहता है, यानी ना कोई आंधी आती है, ना कोई इसमें बादल बनते हैं, ना कोई बिजली चमकती है, ना कुछ नहीं होता। इसमें तापमान हमेशा कैसा रहता है? बिल्कुल एक जैसा रहता है। कैसा रहता है इसमें तापमान? बिल्कुल शांत रहता है। ठीक है, तो समान तापमान रहता है इसमें, समान तापमान। तो इसीलिए इसमें हवाई जहाज उड़ रही है ना, हवाई जहाज देखो, हवाई जहाज जब ऊपर जाती है तब ज्यादा जोर आता है उसको, नीचे आती है तब जोर आता है उसको। लेकिन हवाई जहाज एक बार ऊपर जाके स्टेबल हो जाती है ना, जब आपा ने बादल दिखना बंद हो जाए तो बा समताप मंडल में चल जाए, फिर वह हवाई जहाज नहीं तो ज्यादा जोर को नहीं आवे, टेंशन फ्री हो गए उड्डा बा। तो हवाई जहाज कौन से में उड़ती है? समताप मंडल में उड़ती है। पर सूर्य से आने वाली जो अल्ट्रावायलेट किरणें हैं उनसे हमारी रक्षा कौन करता है? ये ओजोन मंडल ही करता है, है ना। जो डब्ल्यू वी रे, रेज है, है ना, उनसे हमारी रक्षा ओजोन मंडल कहता है। और इसी ओजोन मंडल में कहीं ये जो परत है ना, कहीं कहीं पर ये जो परत है वो क्या होती गई है, कहीं कहीं पर ये जो परत है वो पतली होती गई है, यानी ओजोन गैस की वहां पर कमी हो गई है। और इसी कारण जो है वो, इसी कारण जो है वो क्या हो गया है, इसी कारण जो है वो क्या हो गया, हमारी धरती को खतरा हो गया इस सूर्य की पराबैंगनी किरणों का। और ये जो परत है ये कहां तक है, ये यहां से लेकर यहां तक की जो दूरी है ना, कितना किलोमीटर की है ये, 50 किलोमीटर की, यानी 10 किलोमीटर से लेकर और ऊपर 50 किलोमीटर तक की दूरी पर जो है वो क्या है, समताप मंडल है। क्या है, समताप मंडल है। इसके बाद अगर हम आगे चलते हैं तो यहां से 50 किलोमीटर से लेकर और यहां और यहां कितना किलोमीटर तक, 80 किलोमीटर तक, 80 किलोमीटर तक जो है वो कौन सा मंडल है बताओ, 80 किलोमीटर तक जो है वो है मध्य मंडल। कौन सा है ये, मध्य मंडल। कौन सा है ये, मध्य मंडल है, मध्य मंडल। क्वेश्चन पूछा जाएगा, वायुमंडल की पांचों परतों में सबसे ठंडी परत जो है वो कौन सी है? देखो एक बात याद रखना, जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाएंगे, जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाएंगे वैसे वैसे क्या होगा बताओ, जल्दी से बताओ, तापमान कम होगा, होगा कि नहीं होगा? जैसे जैसे हम ऊंचाई पे जाएंगे, जैसे मान लो आज थे जठे रहो और बठू थे माउंट आबू चल जाओ, तो माउंट आबू में की सर्दी ज्यादा है, हिमालय चल जाओगा तो सर्दी और ज्यादा है। तो जैसे जैसे हम ऊंचाई पे जाएंगे वैसे वैसे जो है वो तापमान कम होता जाएगा। लेकिन ये कंडीशन सारी परतों पे लागू नहीं होगी, याद रखना। जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाते हैं तापमान कम हो जाता है। लेकिन ये कंडीशन जो है वो इसी मंडल तक है, मध्य मंडल तक। ये मध्य मंडल सबसे ठंडा है। क्या है ये? सबसे ठंडा, लगभग मान के चलो माइनस सौ डिग्री सेल्सियस है ये, सबसे ठंडा है ये, सबसे ठंडा। तो ये सबसे ठंडा हो गया, तो फिर सबसे गर्म कौन सा है ये बताओ? सबसे गर्म, सबसे गर्म है, इसके ऊपर एक मंडल आता है, इसके ऊपर एक मंडल आता है जिसका नाम क्या है? मध्य मंडल के बाद जो मंडल आता है उसका क्या नाम है बताओ? आयन मंडल। ये जो मंडल है यहां से लेकर यहां तक का, ये क्या है? आयन मंडल। और ये कितना किलोमीटर तक है? ये है आपका ओजोन मध्य, ये है आपका 400 किलोमीटर तक। कितना किलोमीटर तक है? 400 किलोमीटर है। और 400 से आगे 1600 किलोमीटर तक जो है वो क्या है? बहिर्मंडल है। अब आप एक बात देख रहे होंगे, ये आयन मंडल हो गया और ये कौन सा हो गया आपका? बहिर्मंडल हो गया। कौन सा हो गया? बहिर्मंडल। आप देख रहे होंगे एक चित्र के माध्यम से यहां रॉकेट उड़ता दिख रहा है, यहां एक रॉकेट ये उड़ता लग रहा है, अठे एक सैटेलाइट है जियो आरो, है ना, जियो को सैटेलाइट दिख लाग रहे है अठे, अठे एक वोडाफोन को सैटेलाइट दिख लाग रहे है। एंगो के अर्थ है भाई? एंगो अर्थ वो है कि आयन मंडल जो है इसके अंदर उपग्रह, उपग्रह इसी में होते हैं। जितने भी मोबाइल, रेडियो, टीवी के जो सिग्नल, अपना छत के ऊपर एक आप एंटीना लगा रखा, एंटीना है नहीं अपने छत के ऊपर जिखे से अपनो टीवी चाले है ना। अगर एक बार छतरी अपनी हिल जाती है थोड़ी सी, है ना, बिंग दिशा चेंज होता ही टीवी बंद, खेल खत्म होता है कि नहीं होता ऐसा? तो वो सैटेलाइट से कनेक्ट होती है, उसकी एक फिक्स डायरेक्शन होती है और वहां से वो सैटेलाइट से कनेक्ट होती है। अब गुरुजी इसो के कारण है कि ये जितना भी सैटेलाइट है ये आयन मंडल में ही है। तो आयन मंडल में क्या है, ये सबसे ज्यादा गर्म है, सबसे गर्म है ये, लगभग लगभग 1200 डिग्री सेल्सियस तक वो तापमान है। और गर्मी के कारण क्या हो गया है, यहां पर जो है वो तो देखो हवा जब गर्म होगी ना तो वो हवा जो है वो गर्म होती है तो उसके कण बिखर जाते हैं। कण क्या हो जाते हैं? बिखर जाते हैं। तो इसमें जो आयन है ना, उन आयनों के कण दूर दूर हो गए हैं, ठीक है। और इन्हीं आयनों से टकराकर जो है वो पृथ्वी पर वापस आती है। यहां से मान लो थारे छात पर लग रही डिश, जो सिग्नल जाएंगे और इस यहां से टकराकर वो वापस धरती पर पहुंच जाएंगे। तो जितनी भी रेडियो तरंगे होती है वो सारी की सारी आयन मंडल के माध्यम से ही होती है, क्योंकि यहां पर आयन जो है वो काफी ज्यादा बिखरे हुए होते हैं, है ना, छोटे छोटे कणों के रूप में जो है यहां पर है वो रहते हैं। सबसे गर्म और सबसे ठंडा समताप ये मध्य मंडल सौ माइनस सौ डिग्री सेल्सियस होता है। बहिर्मंडल, बहिर्मंडल जो है उसका आगे का जितना भी मामला है। अब देखो आयन मंडल से जब आप आगे चलेंगे ना, इधर आगे चलेंगे तो अब आगे तापमान जो है वो बढ़ेगा। यहां तक तो तापमान क्या हो रहा था, देखो यहां तक तो तापमान क्या हो रहा था, कम हो रहा था तापमान, तापमान तापमान क्या हो रहा था, कम हो रहा था। और यहां से आगे तापमान जो है वो तापमान बढ़ेगा। आगे आगे जैसे जाएंगे, क्योंकि सूर्य के पास चलने लगेंगे ना हम, भाई सूर्य की ओर चलेंगे तो तापमान क्या होगा, बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा बताओ? तापमान बढ़ेगा कि घटेगा? तापमान बढ़ेगा। तो आगे जैसे जैसे हम चलते जाएंगे वैसे वैसे तापमान जो है वो बढ़ता जाएगा। ये हो गया आपका वायुमंडल और वायुमंडल की संरचना। कुछ बेसिक क्वेश्चन, जैसे वायुमंडल मुख्यतः जो है वो इसमें नाइट्रोजन अठहत्तर प्रतिशत पाई जाती है, इसके अंदर जो है वायुमंडल के अंदर ऑक्सीजन 21 प्रतिशत पाई जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03 प्रतिशत पाई जाती है और आर्गन जो है वो 0.093 प्रतिशत पाया जाता है और अन्य गैसें 0.04 प्रतिशत जो है वो पाई जाती है। ऑक्सीजन श्वास लेने के काम आती है, जबकि नाइट्रोजन प्राणियों की वृद्धि के लिए आवश्यक होती है। इसके बाद कुछ क्वेश्चन है जो इस चैप्टर से पूछे जा सकते हैं। इससे पहले हमने जो भी कराए हैं आपको क्वेश्चन नहीं करवाए, लेकिन आज हमने सोचा कि थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग बनाते हैं और क्वेश्चन भी आपसे चर्चा करते हैं। इस चैप्टर से कौन-कौन से क्वेश्चन बनते हैं, तो देखो, किस महाद्वीप से होकर कर्क रेखा, मकर रेखा, विषुवत रेखा गुजरती है? उत्तर तो वैसे सामने दिए ही हुए हैं, लेकिन आप फिर भी बता दो कमेंट करके, बता दो जल्दी से।
तो इसे पता ही है आपको, अफ्रीका महाद्वीप से गुजरती है। रॉकी पर्वत किस महाद्वीप पर है? रॉकी पर्वत जो है वो कौन से महाद्वीप में है? तो उत्तरी अमेरिका में है। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर है। और मेरियाना घृत किस महाद्वीप में है? ये क्वेश्चन मैंने बार बार बोल बोल के आपको बताया है। वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है? ऑक्सीजन है 21%। विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। और भारत की पहली महिला जो माउंट एवरेस्ट पे पहुंची, बछेंद्री पाल। भारत के शोध केंद्र गंगोत्री किस महाद्वीप पर है? तो अंटार्कटिका पर। और माउंट एवरेस्ट पर जाने वाले पहला व्यक्ति Adam Tenzing. And last question, ozone वायुमंडल की किस परत में पाया जाता है? ओजोन जो गैस है वो आपकी समताप मंडल में पाई जाती है। तो ये टॉपिक आपका पूरा हो गया। अब आपको कोई बाधा है तो आप कमेंट करके बताएं, कोई समस्या है इस टॉपिक में तो कमेंट करके बताएं। कोई बाधा लग रही है आपको, कोई समस्या, कोई दिक्कत? हो गया टॉपिक तो। वायुमंडल मुख्य टॉपिक था वो हमने पढ़ लिया, और महासागर अपना कल का टॉपिक है उसको हमने पढ़ लिया। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और सब्सक्राइब करने के बाद जो है वो इन टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर ले, ताकि इन सारे सेशन की PDF फाइल आपको मिल जाए और आप उन PDF फाइल को और अच्छे तरीके से पढ़ पाएं। इसके लिए सब्सक्राइब करने के बाद इन टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना है। आज हमने कक्षा 6 एनसीईआरटी चैप्टर नंबर 5 पढ़ा है। सर उपग्रह को एक बार देखे बता दीजिए कौन से मंडल में होते हैं। उपग्रह जितने भी होते हैं वो सारे के सारे आयन मंडल में होते हैं। किसमें होते हैं? उपग्रह जो होते हैं वो किस मंडल में होते हैं? आयन मंडल में होते हैं भैया, देखने की जरूरत नहीं है, किसी से भी पूछ लो चाहे आप। उपग्रह का जो मामला होता है, जितने भी उपग्रह होते हैं चाहे वो किसी भी देश के क्यों ना हो, सारे के सारे उपग्रह जो है वो कौन से मंडल में होते हैं? आयन मंडल में ही होते हैं। शंकर जी आप बताओ, आपने कुछ अलग पढ़ा है क्या? आपने कुछ अलग पढ़ा है?
शंकर जी आपने कुछ अलग पढ़ा है क्या? तीन तारीख से कोर्स आएगा नगेंद्र जी। तो आशा करता हूं कि आपके सारे क्वेश्चनों का जवाब मैं दे पाया हूं। फिर भी अगर कोई बातें रह गई हो, बाकी rajasthan जीके का हमने बहुत बड़ा पार्ट कर लिया है। बाकी क्लासेस सुबह दस बजे, कल से सारी क्लासें आपके टाइम पर होगी। अभी के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोग आए इसके लिए। गुड नाइट, शुभ रात्रि, धन्यवाद, थैंक यू। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक और नए लाइव सेशन में। कैसे हैं? एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, जय श्री राम, राधे राधे। दीपावली का पर्व जो है वो हो गया है, भाई दूज आज था, और आज भी हम सेशन नहीं ले पाए दिन वाले, क्योंकि थोड़े से मेहमान आते जाते रहे घर पर और हम भी कुछ रिश्तेदारों के यहाँ पे चले गए, तो इसी चक्कर में जो है आज सेशन हम नहीं कर पाए और कल कल और सेशन नहीं कर पाएंगे। रात वाले सेशन होंगे सारे के सारे, नौ बजे वाला सेशन तो रुकेगा नहीं, ये तो होगा, लेकिन कल कल जो है आपका दिन वाला सेशन जो है दस बजे वाला, बारह बजे वाला और तीन बजे वाला जो है वो शायद कल कल और नहीं हो पाएंगे, फिर आगे कंटिन्यू जो है हम आगे करेंगे ही। तो आइए करते हैं शुरुआत। और SST के अंदर आपका कल हमने चर्चा किया था वायुमंडल की परिसंचरण के बारे में, आज हम चर्चा करेंगे उसी में एक टॉपिक और है आपका पवन। कल वो पवन नामक टॉपिक रह गया था, तो आइए उसको पूरा करते हैं। आज के सेशन में पवनों की चर्चा करेंगे। और इंडियन आर्मी गौतम जय हिंद, कैसे हैं आप? बहुत बहुत स्वागत आपका। इंद्रपाल बिश्नोई जी स्वागत आपका। जुगल किशोर सोनी जी कैसे हैं आप? सुलोचना जी स्वागत आपका। दयाली कुमारी, पूजा जी स्वागत आपका। राजेश चौधरी जी कैसे हैं? और सुनील चौधरी जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। महेंद्र सिंह जी कैसे हैं? और इस परिवार के सभी सदस्यों का हृदय की गहराई से बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। आशा करता हूं कि आप इस पूरी playlist को देख रहे होंगे SST की। इस SST playlist में मात्र दो टॉपिक और बचे हैं, यानी दो ही टॉपिक बचे हैं। ऑलमोस्ट आपके सारे टॉपिक जो है वो पूर्ण हो चुके हैं। तो पूरी playlist आप देख सकते हैं, इक्यावन क्लासेज, इक्यावन यानी इक्यावन वीडियो क्लास इसके अंदर आपको जो है मिलने वाली है। और इसके अलावा आप जो है वो हिस्ट्री का देख सकते हैं, REET level one, REET level second दोनों के। ज्योग्राफी हमने कंप्लीट करवा दिया है, वो देख सकते हैं। और मनोविज्ञान हमने कंप्लीट करवा दिया है, सूचना तकनीकी हमने करवा दिया है, शैक्षिक परिदृश्य अपने चल रहे हैं, तो बाकी चीजें अपनी जो चल रही है, बहुत सारे सब्जेक्ट ऑलमोस्ट हमने सत्तर से पिचहत्तर प्रतिशत जो सिलेबस है उसको कवर कर लिया है। तो आप जाके इन सारी प्लेलिस्टों के माध्यम से जो है वो देख सकते हैं। आप चैनल पे जाके सब्सक्राइब बटन दबाने के बाद जो है वो playlist में जाएंगे तो आपको सारे सेशन वहां पर दिखाई देंगे।
तो चलिए, आज ये बावन नंबर अपना सेशन है और इस सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं। यूनिट आपकी थी ये वायुमंडल वाली और इसमें आज हम पवन के बारे में चर्चा करेंगे। पवन के बारे में चर्चा शुरू करें उससे पहले आप ये बताइए कि वायु क्या है और पवन ये क्या है? वायु और पवन क्या ये दोनों एक हैं या वायु अलग है, पवन अलग है, क्या मामला है? थोड़ा सा सेशन शुरू करें उससे पहले आप अपना पूर्व ज्ञान का थोड़ा सा बता दीजिए, पूर्व ज्ञान का उपयोग करते हुए कि वायु, पवन, इसमें कोई अंतर है क्या? पवन को तो हवा भी कहते हैं। बताएं जय saini जी, बताएं क्या अंतर है वायु और पवन में, बता सकते हैं आप? बताना चाहेंगे आप कोई भी? देखिए, वायु, पवन, तूफान, समीर, चक्रवात, क्या है ये सब? बहुत अच्छा, शंकर चौधरी जी कह रहे हैं कि वायु के गतिशील प्रवाह को पवन कहा जाता है। बहुत अच्छी बात है, यहीं से शुरुआत करते हैं। क्या कहा है देखिएगा कि वायु का गतिशील, यानी अगर वायु किसी एक दिशा में चल रही है, कोई एक दिशा में, चाहे वो कौन सी भी दिशा क्यों ना हो, अगर वायु किसी ना किसी दिशा में चल रही है तो उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम पवन कहते हैं। जैसे मान लीजिए आप अपने रूम में बैठे बैठे पढ़ रहे हैं, अभी तो चलिए थोड़ी थोड़ी सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है, लेकिन हमारे सबके घर में जो है वो इस तरीके से जो है वो पंखे लगे हुए होते हैं और हम यहाँ पर बेड पे बैठे बैठे अपना अध्ययन कर रहे हैं। यहाँ हमारा टेबल है और जब भी हमें मच्छर खाते हैं या जब भी हमें गर्मी लगती है, ऐसा महसूस होता है कि गर्मी लग रही है, तो हम जनरली क्या करते हैं, पंखे का स्विच ऑन करते हैं और पंखा घूमता है और वो पंखा जो हमारे रूम में हवा है, हमारे रूम में जो वायु है, उस वायु को एक दिशा में प्रवाहित करता है। देखिए, अगर पंखा बंद है, अगर पंखा बंद है तो हमारे कमरे में क्या है, वायु है। अगर पंखा बंद है तो हमारे कमरे में क्या है, वायु है। और जैसे ही हम पंखा शुरू करेंगे तो ये पंखा क्या करेगा, इस वायु को एक दिशा में डालना शुरू कर देगा। एक दिशा में क्या करेगा, ये इसको डालेगा, यानी इस रूम की वायु को लेकर ये क्या करेगा, एक दिशा में, एक दिशा में क्या डालेगा, हवा को, वायु को भेजेगा। तो उसे हम क्या कहेंगे, पवन कहेंगे। यानी वायु किसे कहते हैं? वायु कहते हैं स्थिर गैस को।
स्थिर जो गैस है, कोई भी स्थिर गैस है, इसे हम कहते हैं वायु। जैसे ये रूम है तो इस रूम में वायु है, इससे हम श्वसन कर रहे हैं। जैसे कभी कभी हम कहते हैं ना कि यार आज तो बहुत गर्मी है, आज तो पत्तो ही को नहीं आले पेड़ को, आज तो पेड़ को पत्तो ही को नहीं आले। तो क्या वायु है नहीं वहां पर? वायु तो है ही है, लेकिन पवन नहीं है। इसलिए जब हम छोटे बच्चे थे ना तो हम पतंग उड़ाते थे। आप भी पतंग उड़ाते ही होंगे। बचपन में बड़ा शौक होता था पतंग उड़ाने का, और उस टाइम क्या था, पैसे तो थे नहीं। हालांकि उस टाइम एक रुपए की लगभग तीन पतंग मिलती थी, एक रुपए की तीन पतंग मिलती थी। आज जो पतंग दस रुपए में मिल रही है ना, वो पतंग एक रुपए में तीन मिलती थी। और मुझे याद है हम जब छोटे थे तो मैक्सिमम से मैक्सिमम महंगा से महंगा जो पतंग होता था ना हमारे एरिया के अंदर जहां हम रहते हैं, वो कितने रुपए का होता था? पांच रुपए का होता था। और हम वो पांच रुपए का पतंग कभी ला नहीं पाए। हम लाते थे एक रुपए के तीन पतंग वाले, और जो प्लास्टिक की पतंग आती थी वो चार भी आ जाती थी। और जब पैसे नहीं होते थे तो घर पर जो है वो पॉलीथीन को ऐसे काट कर उसका बना लेते थे। तो कभी कभी हम पतंग उड़ाते थे छत पर, तो पतंग उड़ता नहीं था क्योंकि पवन नहीं होती थी वहां पर। क्या नहीं होती थी? पवन नहीं होती थी। तो हम एक ऐसे एक तुकबंदी सी कहते थे कि पून पून आ जा शेर गुड़ खा जा, ऐसे कहा करते थे हम बचपन में, छोटे थे तब। पून पून आ जा, पून यानी मारवाड़ी भाषा में हवा नहीं पून खाए, तो पून पून आ जा शेर गुड़ खा जा, ऐसे ऐसे छत पर खड़े होके चिल्लाते रहते थे सारे बच्चे। और फिर हवा चलती थी, और हवा चलती थी तो क्या होता था, क्या होता था फिर पतंग उड़ाए जाते थे। तो हम क्या कह सकते हैं कि अगर हमारे एनवायरनमेंट में स्थिर अवस्था में है गैसें तो उसे हम वायु कहेंगे। क्या कहेंगे? वायु कहेंगे। और अगर वो किसी एक दिशा में बहने लगती है, एक दिशा में चलने लगती है, तो उसे हम क्या कहेंगे? पवन कहेंगे। अब इसकी गति के आधार पर हम उसको जैसे समीर, पवन, तूफान, चक्रवात आदि अनेकों अनेक नामों से जो है वो हम आगे इनको नाम देते रहेंगे। जैसे बहुत तेज हवा, भयंकर हवा चल रही है तो उसे हम तूफान कह देंगे। तूफान से भी ज्यादा कोई खतरनाक हवा चल रही है तेज गति से तो उसको हम चक्रवात जो है वो कह देते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, ये तो बेसिक हो गया। देखिए, एक स्थान से एक, एक स्थान से एक स्थान से एक निश्चित दिशा की ओर चलती हुई वायु को पवन कहते हैं। एक स्थान से एक निश्चित दिशा की ओर चलती हुई वायु को क्या कहते हैं? वायु को क्या कहते हैं? पवन कहते हैं। एक स्थान से देखिए, जैसे यहाँ से देखोगे आप तो यहाँ से इस दिशा में चल रही है, तो ये पवन हो गई, यहाँ से ये इस दिशा में जा रही है, फिर इस, यानी सीधा सीधा तो ये तो पवन चलती कैसे इसको दर्शाया गया है, लेकिन उससे पहले एक निश्चित दिशा में बहने वाली वायु को क्या कहते हैं? पवन कहते हैं। अब ये हालाँकि आप तो बहुत बड़े बच्चे हो, आप ये सारी चीजें जानते हो, पढ़ चुके हो, आपको पता है कि वायु कैसे चलती है, लेकिन जब छोटे थे ना हम, तो ये बात का पता नहीं होता था कि हवा चलती कैसे, नहीं पता होता था किसी को। छोटे छोटे बच्चे दस दस पांच पांच सात सात साल के बच्चों को नहीं पता होता था कि हवा कैसे चलती है। ठीक है, तो देखिए हवा कैसे चलती है। एक कमेंट कर रहे हैं विशाल कुमार जी की पढ़ाई में इमोशन वगैरह की जरूरत नहीं है। वैसे तो ऊपर भी आपने कमेंट किया कि एक्सप्लेन सही दिया करो, ये बात तो मुझे बहुत अच्छी लगी आपकी। इस बात का तो हम आ, विष्णु जी, सॉरी विशाल नाम बोला मैंने, विष्णु जी, इस बात का तो हम एक्सेप्ट करते हैं कि हम और अच्छे जो है वो एग्जाम्पल लेके आएँगे, इस बात का आपका स्वागत है। लेकिन ये जो बात आपने कही है कि पढ़ाई में इमोशन की जरूरत नहीं है, ये आपकी बात बिल्कुल गलत है। इमोशन के बिना तो कोई पढ़ ही नहीं सकता है, इमोशन के बिना पढ़ नहीं सकते हैं, क्योंकि इमोशन, हाँ, इमोशन यानी संवेग, संवेग ही वो चीज है जो हमें मोटिवेट करती है। इमोशन के बगैर पढ़ाई नहीं हो सकती। हो सकती है क्या इमोशन के बगैर पढ़ाई? कतई नहीं हो सकती है। तो पढ़ाई के लिए इमोशन की तो बड़ी जरूरत होती है। जब आप किसी चीज के साथ भावात्मक रूप से जुड़ेंगे, भाव के साथ जुड़ेंगे, भावनाएँ उस चीज के साथ जुड़ेगी ना, तभी तो जाकर आप उसको प्राप्त करने के लिए कठिन परिश्रम करोगे। देखो, इमोशन या भाव के बिना व्यक्ति उसी तरीके का व्यवहार करता है जैसे एक मशीन करती है। मशीन, आपके रूम में लगा हुआ पंखा, आपके घर में चलने वाली washing machine, cycle, scooty, motorcycle, गाड़ियाँ, जितने भी मशीनें हैं उनमें कोई भाव नहीं होता है और उनका कोई जीवन भी नहीं होता है, है ना। तो इमोशन के बिना हम इंसान काम नहीं कर सकते। मैं आप, आपके साथ जुड़ा हुआ हूँ, अगर मैं मशीनी हो जाऊँगा ना तो आपसे मुझे कोई लेना देना नहीं है और आपको मुझसे कोई लेना देना नहीं है। इस परिवार में जितने भी सदस्य हैं, ऐसे मैं ऐसे मानता हूँ कि भाई मेरे परिवार के सदस्य आपके साथ मेरे भावात्मक संबंध जुड़ गए।
है ना। इस बच-, जैसे अनवर अली जी है, रोज आते हैं क्लास में, राजेश चौधरी जी है, रोज आते हैं, विश्वास है, पूजा है, ये सब बच्चे रोज आते हैं, तो इनके साथ एक भावात्मक संबंध है। और कभी अगर कोई बच्चा नहीं आता है ना, तो ऐसे लगता है यार आज वो बच्चा आया क्यों नहीं, कोई काम हो गया होगा, है ना। तो इमोशन बहुत जरूरी है किसी भी कार्य में सफलता के लिए, इमोशन बहुत जरूरी है। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि इमोशन होना बहुत जरूरी है, भाव होना बहुत जरूरी है। भाव के बिना कभी भी कोई व्यक्ति सफल नहीं हुआ है। मैं जो पढ़ा रहा हूं ना, ये सारी बातें आपकी किताबों में लिखी हुई है। जैसे विश्वास भी यही बात कह रहे हैं कि किताबों में वो सारी बात लिखी हुई है, आप खुद पढ़ सकते हैं, लेकिन वहां पर वो किताबें जो है ना, उनमें भाव उत्पन्न नहीं हो पाते हैं, तो हम उस तरीके से उस चीज को नहीं पढ़ पाते हैं। तो मेरा मानना यह है कि जितना ज्यादा आप अपने लक्ष्य से भावात्मक रूप से कनेक्ट होंगे, कभी-कभी हमारे पिताजी हमें गाली क्यों निकालते हैं, कभी-कभी वो हमें ताना क्यों मारते हैं, आपको पता है? आपको पता भी है, वैसे तो सबको ही पता है। वो हमें भावात्मक रूप से मजबूर करना चाहते हैं, वो हमें मोटिवेशन देना चाहते हैं, लेकिन उनका जो मोटिवेशन है ना, वो उसी तरीके से है जब हम बुखार लगी हो हमें या हमारे पेट में दर्द हो रहा हो तो डॉक्टर जैसे इंजेक्शन देता है ना, वो उसी तरीके का होता है। दर्द तो होता है लेकिन उससे इलाज हो जाता है। दर्द तो होता है, डॉक्टर जब इंजेक्शन लगाता है या खारी दवाई देता है तो दर्द होता है, खारापन तो होता है उसमें, लेकिन उससे आराम मिलता है। तो पिताजी की और माँ तो जनरली ऐसे कभी भी आपके साथ जो है वो आ, माँ कभी भी अपने बच्चे को जो है ना, कभी भी चाहे कैसे भी परिस्थिति हो, वो बच्चे को हमेशा यही कहेगी बेटा कोई बात नहीं है, कोई बात। और पिताजी क्या होते हैं, थोड़े से क्या करते हैं, वो हमें, उनको पता है कि माँ तो कुछ कहेगी नहीं और ये ऐसे तो लापरवाह हो जाएगा, तो वो हमें थोड़ा सा इमोशनली, भावात्मक रूप से ऐसे कुछ करड़ी बातें कह देते हैं, है ना। तो खा गयो मानतो, पहले तने पढ़ायो, स्कूलां की तेरी फीस भरी, कॉलेजां की फीस भरी, तने बीएड करवाई, अब तेरा रोजीना किताबां खर्चा, कदी का मैंने अंगा पैसा देर, कदी का लाइब्रेरी का देर, मैं तो भाई दाप गयो, फिर तेरो ब्याह करो। अब थे बीस बीस बाईस बाईस तीस तीस साल का हो गया, मैं थाना कितना दिन पालूंगा, हैं? कमाओ लड़ी, नौकरी नहीं लागो तो की करो। तो ऐसी जब बातें कहते हैं ना पिताजी, तो हमें थोड़ा सा इसे भावात्मक यहाँ दर्द होता है दिल में, और वो जो दर्द होता है ना, वो दर्द हमें फिर सोने नहीं देता है। और जब सोएंगे नहीं तो फिर क्या करेंगे, पढ़ाई करेंगे, और पढ़ाई करेंगे तो निश्चित तौर पर सफल होंगे। तो बहुत जरूरी होता है।
कोई भी हिसाब हो, चाहे कंपटीशन exam हो, चाहे पढ़ाई हो, कोई भी हिसाब हो, इमोशन की बहुत आवश्यकता होती है। हम पढ़ रहे हैं कि एक स्थान से निश्चित दिशा की ओर चलती हुई वायु, पवन कहते हैं उसको, और पवन किस दिशा से किस दिशा की ओर चलती है, तो पवन हमेशा जो है उच्च वायु दाब से, उच्च वायु दाब से जो है वो निम्न वायु दाब की ओर चलती है। निम्न वायु दाब की ओर जो है पवन हमेशा चलती है। जहां पर उच्च वायु दाब होगा, और उच्च वायु दाब कहां बनेगा? जहां पर मौसम गर्म होगा, गर्म जहां होगा, गर्मी जहां ज्यादा होगी, वहां पर जो है वो क्या होगा, वहां पर दाब जो है वो प्रेशर बनेगा, है ना। देखो उच्च वायु दाब कहां बन रहा है, हाई प्रेशर बन रहा है यहां पर। हाई प्रेशर कहां बन रहा है, हाई गर्म हवा जब गर्म हो जाती है ना तो वो फिर क्या हो जाती है, ठंडी हो जाती है। हवा जब गर्म हो जाएगी तो वो क्या हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी। हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी बताओ? हवा जब गर्म हो जाती है तो वो कैसी हो जाती है, सॉरी हवा जब गर्म हो जाती है तो वो हल्की हो जाती है। अब देखो ये लो प्रेशर यहां क्रिएट कर रही है और ये हवा गर्म होकर ऊपर जा रही है और ऊपर से ये क्या कर रही है, फिर जो है वो ठंडी होकर वापस नीचे आ रही है। तो ये क्या बन रहा है, high pressure to low pressure, high pressure to low pressure, high pressure to low pressure की ओर क्या चल रही है, पवनें आगे गति कर रही है। आगे बढ़ते हैं, देखिएगा एक नियम आता है फेरेल का नियम। इसको वैसे लिखा हुआ तो आप पढ़ लेना। फेरेल का नियम याद करना बहुत ही सरल है, आपको केवल इतना याद करना है, ये ऐसे, ये ये फेरेल का नियम है, ठीक है। ये क्या है, फेरेल का नियम है। और ये आपकी क्या हो गई है, ये आपकी हो गई है पृथ्वी, और ये आपका हो गया है जीरो डिग्री, यानी विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा, ठीक है, ये विषुवत रेखा हो गई। अब फेरेल का नियम भी यही कहता है। क्या कहता है फेरेल का नियम? फेरेल का नियम कहता है कि परिभ्रमण या घूर्णन गति के कारण पवने पवन विक्षेपित हो जाती है और इसे कोरियोलिस कोरियोलिस बल कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? कोरियोलिस बल कहते हैं। किस बल के कारण पवनें विक्षेपित हो जाती है? सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, किस बल के कारण पवन जो है वो विक्षेपित विक्षेपित हो जाती है, अपने रास्ते से हट दिशा दूसरी कर लेती है। तो कोरियो कोरियोलिस बल के कारण जो है पवन जो है वो देखिए यहां इधर जा रही थी पवन, ये पवन जा रही थी इधर, और यहां पर बल लगने के कारण ये वापस इधर आ गई। ये जो पवन थी वो इधर जा रही थी और यहां कोरियो कोरियोलिस बल के कारण ये इधर इस दिशा में।
गति कर गई, मुड़ गई। और इस बल के प्रभाव को कोरियोलिस बल प्रभाव कहते हैं। और इस प्रभाव के कारण पवन उत्तरी गोलार्ध में अपनी दाहिनी ओर, ये उत्तरी गोलार्ध है और ये है दक्षिणी गोलार्ध। आप कल हमें इस पे बहुत चर्चा कर चुके, पिछले तीन दिनों से इसी पे चर्चा कर रहे हैं। तो उत्तरी गोलार्ध में अपनी किस ओर मुड़ जाती है पवनें? उत्तरी गोलार्ध में अपने दाएं मुड़ जाती है और दक्षिणी गोलार्ध में बाएं मुड़ जाती है। बस यही, इसको चाहे आप पढ़ना ना पढ़ना, इतना याद कर लेना आप। आपको पूछा जाएगा पेपर में, कैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे? क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि व्यापारिक पवनें जो है, व्यापारिक पवनें जो है वो उत्तरी गोलार्ध में किस दिशा से किस दिशा की ओर चलती है। क्वेश्चन कैसा पूछा जा सकता है पवन से रिलेटेड आपसे कि व्यापारिक पवनें जो है उत्तरी गोलार्ध में किस दिशा से किस दिशा की ओर चलती है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि व्यापारिक पवनें दक्षिणी गोलार्ध में किस दिशा से किस दिशा में चलती है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि जो पछुआ पवनें हैं उत्तरी गोलार्ध में किस दिशा में चलती है और पछुआ पवनें जो है वो दक्षिणी गोलार्ध में किस दिशा में चलती है। ऐसे जो क्वेश्चन आएंगे वो सारे के सारे इस जो ये एस नामक जो रूल है जिसे फेरल का नियम कहते हैं, इसको अगर आप शॉर्ट में याद कर लेना, बस एस बना लेना ऐसे और बीच में लाइन खींच देना, आपको पता चल जाएगा कि कौन सी पवनें कहां किस दिशा में चलती है। इसके बारे में विस्तार से अपन जो है वो चर्चा करने वाले हैं अभी अभी। तो एक बार सारे बच्चे मिलकर जो इस सेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि थोड़ा सा इमोशनली हम भी मोटिवेट हो सके, क्योंकि मेहनत जितनी हम कर रहे हैं उतने ज्यादा बच्चों तक ये सेशन नहीं पहुंच पा रहे हैं। कारण तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन फिर भी आप सब थोड़ा सा सहयोग करें हमें और थोड़ा सा आप अपना प्यार, आपके भाव हमारे प्रति जाहिर करें। इस सेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे यहाँ किसी प्रकार की कोई फीस नहीं है, आपको सब कुछ यहाँ पर बिना किसी फीस के प्राप्त होता है। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि फीस नहीं है तो अच्छा नहीं है। हम अपनी तरफ से पूरा मेहनत कर रहे हैं, फिर भी आप कमेंट करके समय समय पर हमें बताते रहिएगा कहीं आपको कोई भी कमी लगती हो तो। तो आपको क्या याद रखना है कि फेरेल का नियम क्या कहता है। फेरेल का नियम दो बातें याद करनी है। एक तो ये कोरियोलिस बल, कोरियोलिस बल, कोरियोलिस बल के कारण क्या होता है, पवन जो है वो विक्षेपित होती है, यानी पवन अपनी दिशा बदलती है। तो जब पवन उत्तरी गोलार्ध में होगी तो दिशा किधर बदल देगी, अपने दाईं ओर मुड़ जाएगी, और दक्षिणी गोलार्ध में होगी तो अपनी बाईं ओर मुड़ जाएगी। पेपर में ये याद नहीं आए, जैसे हम पहले एनसीसी में भी थे।
इलेवेंथ और ट्वेल्थ जब थी हमारे पास, सॉरी नाइन्थ और टेंथ जब थी तो हम एनसीसी में थे। और हमें एनसीसी में सबसे बड़ी दिक्कत कहाँ आती थी? दाहिने मुड़ बाएं मुड़। शुरू के दौर में तो बड़ा दिक्कत हुआ कि दायां किधर है बायां किधर है। तो शुरू के दो तीन दिन तो हम हमारा आगे वाला जो कैडेट्स होता था वो जिस दिशा में मुड़ता था हम भी उसी दिशा में मुड़ जाते थे। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता था कि आगे हमारे कोई नहीं होता था और ऐसी परिस्थिति में फिर हम गलत मुड़ जाते थे। और इस चक्कर में बहुत बार एनसीसी में हमने दो एनसीसी जो हमारे सार्जेंट होते थे उससे सजा भुगती है दो बार तीन बार तो हमने ग्राउंड के चक्कर निकाले, है ना, डंडे से भी मार खाई है, क्योंकि दायां बायां भूल जाते थे। फिर हम एक बार इस चीज को ठान लिए कि यार दायां बायां गलत नहीं होना चाहिए। तो हाँ, इसी देखो फेरेल नामक तो मनो भूगोलवेत्ता थे, उन्होंने ये नियम दिया, ठीक है। और इस फेरेल के नियम के अंदर इन्होंने बताया कि इस रूल को ही जो है वो कोरियोस हाँ, कोरियोलिस बल कहते हैं, ठीक है। यही बात, एक ही बात है। तो तो दायां किधर होता है? जिधर दिल होता है अपना, जिधर अपना दिल, दिल किधर होता है? इधर होता है। तो जिधर दिल है ना उधर दायां नहीं है। फिर हमने ऐसे याद किया कि जिधर दिल है उधर क्या नहीं है? दायां नहीं है। दिल दाएं नहीं है, दिल दायां नहीं है, तो दायां किधर होगा? मेरा मुंह जिस दिशा में है उस मुंह के अकॉर्डिंग देखना, क्योंकि आपका दायां दूसरा है, मेरा दायां दूसरा है ना, हम सबका दायां अलग है। मैं आपकी तरफ मुंह करके खड़ा हूं तो मेरा दायां ये हो गया, दिल इधर है, दिल के उल्टा दायां है, जिधर दिल है उधर बायां है, क्योंकि दिल हमेशा क्या होता है बताओ? दिल हमेशा क्या होता है? दिल हमेशा लेफ्ट होता है, याद रखना। दिल हमेशा लेफ्ट होता है, दिल कभी भी राइट नहीं होता। जो आपका दिल कहेगा ना वो कभी सही नहीं होता, जनरली वो गलत ही होता है। तो दिल, आप बस ऐसे याद रखना, दिल हमेशा लेफ्ट होता है, वो राइट नहीं होता। दिल कभी भी राइट नहीं होता, राइट ये होता है, जिधर दिल नहीं है वो राइट है आपका। तो ये दायां और ये बायां, बस इतना सा आपको बेसिक सी चीजें याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं फेरेल के नियम के बाद। पवन जो होती है उसके प्रकार की बात करते हैं तो पवन जो है वो मुख्यतः तीन प्रकार की पवनें जनरली पढ़ते हैं हम हमारे REET के अकॉर्डिंग। एक पवन आती है आपकी भूमंडलीय पवन, या इसे प्रचलित पवन भी कहते हैं, इसे सनातनी पवन भी कहा जाता है। तीन नाम है इसी एक पवन के, भूमंडलीय पवन भी कह सकते हैं, प्रचलित पवन भी कह सकते हैं और सनातनी पवन भी कह सकते हैं इसको। दूसरी जो पवन आती है हमारी वो आती है आपकी मौसमी पवन या अस्थाई पवन। मौसमी पवन या अस्थाई पवन, मौसमी पवन यानी मौसम के अकॉर्डिंग पवन जो है वो होती है, या इसे हम कह सकते हैं।
या फिर इसे कह सकते हैं आप सामयिक पवन या अस्थायी पवन भी कह सकते हैं। और तीसरा जो पवन का प्रकार होता है वो होता है स्थानीय पवन, लोकल पवन। जी हाँ, आप लोकल पवन की बात करा तो मैं राजस्थान के चूरू का माई रवा तो राजस्थान को देखो वो भाग है, पश्चिमी भाग है, अठो चाले लू। राजस्थान का पश्चिमी भाग में लू चाले, लेकिन पूर्वी भाग में लू कौन चाले, याद रखियो हमेशा। तो स्थानीय पवनें वो क्या होगी, वो स्थान विशेष की पवनें होती है। भाई किसी पर्टिकुलर स्थान पर कोई पवन है, जैसे राजस्थान के पश्चिम भाग में लू चलती है, है ना, और भारत में शीतलहर भी चलती है। आपने शीतलहर बहुत चले दिल्ली वाले इलाके में, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, शीतलहर, लू, है ना। इस प्रकार विश्व के अलग अलग क्षेत्रों में जो है वो, विश्व के अलग अलग क्षेत्रों में जो है वो क्या है, अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग प्रकार की पवनें होती है और वो पवनें उसी क्षेत्र विशेष में होती है, इसीलिए उन्हें स्थानीय पवन कहते हैं। आज हम इन तीनों पवनों को विस्तार से समझने का प्रयत्न करेंगे। बने रहिए आप इस सेशन में, अपने दोस्तों के साथ एक बार शेयर कर दीजिए और आगे बढ़ते हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम भूमंडलीय पवनें या प्रचलित पवनें या सनातनी पवनें। इन पवनों को तीन भागों में बांटा जा सकता है। पहली है आपकी व्यापारिक पवन, दूसरी है आपकी पछुआ पवन और तीसरी है आपकी ध्रुवीय पवन। कौन सी है? ध्रुवीय पवन है। ये जैसे आपकी ग्लोब है और इस ग्लोब के बीचों बीच आपका क्या है, जीरो डिग्री है कि नहीं है? जीरो डिग्री विषुवत रेखा है, ठीक है। ये क्या है आपके दो ध्रुव है कि नहीं है, उत्तरी ध्रुव, और ये आपका क्या हो गया, दक्षिणी ध्रुव। ये हो गया उत्तरी और ये हो गया आपका दक्षिणी ध्रुव। तो एक बात तो देखो, ध्रुवीय पवन जो है वो कहां चलेगी, यहां पर चलेगी, ध्रुव पर। ध्रुवीय जो पवन है वो कहां चलेगी, वो चलेगी ध्रुव पर। दोनों ध्रुवों पर कौन सी पवन चलेगी, सीधा सीधा याद हो जाएगा ना आपको कि भाई दोनों ध्रुव जो है वहां पर ध्रुवीय पवनें चलती है। अल्लो जी मार तो याद हो गयो, अब मारे कोई दिक्कत नहीं। ये जो विषुवत रेखा है इसके पास जो है वो कौन सी पवनें चलती है, यहां पर जो पवनें चलती है, देखो ये उत्तरी गोलार्ध है तो इस दिशा से इधर जितनी भी पवन होगी ध्रुवीय, उत्तरी ध्रुवीय पवनें, ठीक है। इसी प्रकार यहां पर जो पवनें चलेगी वो व्यापारिक पवनें होगी, व्यापारिक पवन। देखो यहां पर भी व्यापारिक पवन होगी, लेकिन ये उत्तरी व्यापारिक पवन है, ये दक्षिणी व्यापारिक पवन है, ये उत्तरी ध्रुवीय पवन है, ये दक्षिणी ध्रुवीय पवन है। इसके बाद अगर आप चलोगे तो यहां पर जो पवनें चलती है यहां पर जो पवनें चलती है वो क्या कहलाती है? पछुआ पवनें कहलाती है। ये सारी की सारी क्या है? व्यापारिक पवन है। यहां पर जो पवनें चलती है वो पछुआ पवन जो है वो कहलाती है। ये साउथ की पछुआ पवन होगी, साउथ की ध्रुवीय पवन होगी और साउथ की व्यापारिक पवनें हो गई। ठीक है, तो इधर वाली जो हो गई आपकी नॉर्थ की, ये सारा नॉर्थ वाला पार्ट हो गया और ये हो गया सारा का सारा साउथ वाला पार्ट। अब यहां से कैसे कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे यार, कभी कभी ऐसे बड़े, हालांकि पांचों हमारे हाथ में पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती है, हमारे हाथ की पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती है, फिर भी शर्म तो हमें आनी चाहिए ना थोड़ी बहुत। आप अगर और किसी भी प्रोफेशन में होते चलो कोई बात नहीं है, हम इनोसेंट समझ सकते थे आपको, मासूम समझ सकते थे कि यार चलो मासूम है, लेकिन आप शिक्षक बनने जा रहे हो और शिक्षक वो ही बच्चा बनता है जो मेच्योर हो जाता है। ट्वेल्थ, ट्वेल्थ के बाद ग्रेजुएशन, बीएड, बीएसटीसी, इतने धक्के खाने के बाद आप ऐसे क्वेश्चन करते हो और फिर जब शर्म आती है आपको तो आप कमेंट को डिलीट कर देते हो। किसी को कोई फर्क नहीं पड़ना, आप चाहे कुछ भी बोल लो, कैसा भी आप कमेंट करो, आप पढ़ो ना पढ़ो, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। कर्म आपके हैं, आपको भुगतने पड़ेंगे। और जैसे जैसे समय बीतेगा ना, जीवन कठिन होता जाएगा, सरल नहीं होगा। इस जीवन को सरल करने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। कोई बात नहीं, हमारे तो क्या फर्क पड़ना है, दो मिनट बच्चों का टाइम खराब ही तो हुआ है। लेकिन शर्म, ऐसे मुझे खुद को शर्म आ जाती है यार, यार के पढ़ा के न्याल करेगा ऐसा टाबर। देखो समाज में शिक्षक जो होता है ना, उसका स्थान सबसे ऊपर है, बाकी कोई भी नौकरी हो चाहे एक आरएस, आईएएस, कितनी बड़ी बड़ी नौकरी, आईएएस सबसे बड़ी नौकरी होती है। आईएएस कोई गलती कर देता है, भ्रष्टाचार कर देता है, कुछ भी कर देता है ना, तो उसको लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं जल्दी से कि यार कोई बात नहीं, आईएएस है कर लियो, कलेक्टर ने घपला कर दिया तो कर दिया। लेकिन एक शिक्षक जो होता है ना, शिक्षक वो अगर थोड़ा सा भी गलत कार्य कर देता है ना, तो एक बहुत बड़ा उसका इफेक्ट होता है। क्योंकि शिक्षक के जो वस्त्र होते हैं ना, या शिक्षक का जो चरित्र होता है, तो वो सफेद वस्त्र के जैसे होता है। अगर आपने सफेद कलर की शर्ट पहन रखी है और उस पर छोटा सा दाग लग जाता है ना, तो वो फट से दिख जाता है।
और आपने बाकी किसी कलर के कपड़े पहन रखे ना तो उसका कोई पता नहीं चलता और लोग ध्यान भी नहीं देते हैं। तो यार कम से कम इस प्रोफेशन के अंदर आप आए हो, बच्चे आप हो नहीं, मैच्योर हो, आप भी बीएड करके ही आए होंगे। आपसे हाथ जोड़ के निवेदन, आप पढ़े ना पढ़े कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप चाहे आप बाकी प्यार की बात कर लो, मोहब्बत की बात कर लो, कुछ भी कर लो, मुझे गाली दे लो, ये कह दो कि तू फालतू पढ़ाता है, कोई बात नहीं है, लेकिन कम से कम ऐसी भाषा का प्रयोग मत करो कि तुम्हें खुद को शर्म आए कि यार मैंने कर, कर क्या दिया, मैंने कमेंट क्या करा है, ऐसा क्यों करते हो तुम। कोई दिक्कत नहीं है, आपको नहीं पढ़ना मत पढ़ो, आपको अगर प्यार की बात करनी करो कमेंट में, मैं आजकल मैंने कहना ही छोड़ दिया, लेकिन ऐसी भाषा तो मत करो कि आप खुद उस कमेंट को पढ़ने के बाद आपको शर्म आ जाए। इतना नीचे मत गिरो कि फिर उठ ना पाओ। इतना नीचे अपनी नजरों में गिर रहे हो, किसी दूसरे की नजरों में गिर जाते कोई बात नहीं है। अगर मैं किसी दूसरे की नजर में गिर जाऊं, गिर जाऊं चाहे, लेकिन मैं अपनी नजर में गिर गया ना तो फिर, फिर मैं कुछ भी कर लो चाहे, मैं उठ नहीं पाऊंगा, फिर, फिर उठ नहीं पाऊंगा मैं। ये बात अपने दिमाग में बिठा लो आप। तो ऐसा काम मत करो कि आपको अपने आप पर ऐसे शंका होने लगे कि यार मैं आदमी हूं को नहीं। आओ इन तीनों पवनों को थोड़ा सा और विस्तार से पढ़ते हैं। यहां से कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ध्रुवीय पवनों की दिशा कौन सी है, पछुआ पवनों की दिशा कौन सी है, व्यापारिक पवनों की दिशा कौन सी है, ये किस डिग्री से किस डिग्री के मध्य चलती है। इस तरीके के कई क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं। तो इस चार्ट के जरिए आप थोड़ा सा इसको समझने का प्रयत्न करिएगा। देखिएगा, अगर हम यहां पर देखते हैं तो आपको, मैं इसको थोड़ा आगे लेके चलता हूं। देखो जीरो डिग्री ये है आपका, जीरो डिग्री है, और इस जीरो डिग्री से दस डिग्री इधर और दस डिग्री इधर क्या है, भूमध्य रेखा निम्न वायु दाब की शांत पेटी है। इसको मैं आगे लेके चलता हूं आपको समझाने के लिए। ये आपकी हो गई जीरो डिग्री, ठीक है, ये आपकी क्या हो गई, जीरो डिग्री हो गई, और इस जीरो डिग्री के इस जीरो डिग्री के दस डिग्री तो ऊपर ले लो आप, और दस डिग्री ले लो आप इसको नीचे, यानी दस डिग्री।
दस डिग्री तो आप क्या हो गया तेरे, दस डिग्री तो आपको नॉर्थ में जाना है और दस डिग्री आपको साउथ में जाना है। ये आपका हो गया उत्तर, उत्तरी गोलार्ध, और ये आपका हो गया दक्षिणी गोलार्ध। तो 10 डिग्री उत्तर में और 10 डिग्री चलना है आपको कहां पर, साउथ में चलना। ये जो भाग है ये कैसा भाग है? ये आपका निम्न वायु दाब का भाग है। कैसा भाग है ये? निम्न वायु दाब। अब आपके दिमाग में ये आ गया कि ये जो भाग है ये कैसा भाग है? निम्न वायु दाब का भाग है। और आपको ये भी पता है कि हवा जो चलती है, पवन जो चलती है, वो निम्न वायु दाब से किस दाब की ओर चलती है? उच्च वायु दाब की ओर चलती है। यानी या तो पवन जो होगी वो इस यहां से इधर चलेगी या फिर ये इधर चलेगी, दो ही दिशा में चलेगी ना। या तो ये निम्न वायु दाब के इधर जाएगी उत्तर की ओर, या फिर ये दक्षिण की ओर जाएगी। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है जी। इसके बाद थोड़ा सा ऊपर चलते हैं अपन, साढ़े तेईस डिग्री से लेकर और पैंतीस डिग्री तक। साढ़े तेईस डिग्री पर कर्क रेखा है, आपको याद है? साढ़े तेईस डिग्री पर कौन सी रेखा है? कर्क रेखा है। ये देखिए यहां पर, ये आ गए हम साढ़े तेईस डिग्री से साढ़े तेईस डिग्री एन से लेकर और पैंतीस डिग्री एन तक अपन पहुंचेंगे। और ये जो पट्टी है वो कैसी पट्टी है? ये जो पट्टी है आपकी, यहां पर हवा क्या है? गर्म हवा है। कैसी हवा है? गर्म है। गर्म मान लीजिए या ऐसे कह लीजिए उच्च वायु दाब की पेटी है ये, उच्च वायु दाब। ये क्या है? उच्च वायु दाब की पेटी है। ठीक है, ये देखिए उस उपोष्ण कटिबंधीय उष्ण वायु दाब की पेटी कहां से? साढ़े तेईस डिग्री से साढ़े पैंतीस डिग्री तक। अब हमेशा याद रखना कि पृथ्वी के जितना भाग उत्तरी गोलार्ध में होगा वैसा ही दक्षिणी गोलार्ध में भी होगा। तो यहां पर भी हमें क्या बनानी पड़ेगी? एक पेटी बनानी पड़ेगी साढ़े तेईस डिग्री से पैंतीस डिग्री के बीच में। तो ये हमने बना दी, ठीक है। फिर एक पेटी आ जाएगी आपकी यहां पर, और ये आपका हो गया एक भाग, ये आपका हो गया एक भाग, ठीक है, ये आपकी एक और पेटी आ जाएगी यहाँ पर। अब देखिए दूसरी जो पेटी है आपकी वो आती है आपकी कहां से लेकर 45 डिग्री से लेकर और साढ़े साढ़े छियासठ डिग्री तक। कितना से लेकर? 45 डिग्री से लेकर 45 डिग्री एन से लेकर और साढ़े छियासठ डिग्री एन तक, 45 डिग्री एस से लेकर और साढ़े छियासठ डिग्री एस तक, ठीक है, एस यानी साउथ। इसके बाद देखिए ऊपर जो है 80 से लेकर 90 डिग्री तक, ये एक पेटी है जो कहां तक है, 90 डिग्री तक है। 80 डिग्री से शुरू होती है और 90 डिग्री तक जाती है, 80 डिग्री से शुरू होती है और 90 डिग्री तक जाती है, ठीक है जी, कोई दिक्कत यहां तक आपको नहीं होगी। इसकी यहां पर, यहां पर गलत लिख दिया, यहां पर तो हमें लिखना था साढ़े तेईस डिग्री साउथ से लेकर और 35 डिग्री साउथ, और यहां लिखना था अपने को पैंतालीस डिग्री साउथ से लेकर और साढ़े छियासठ डिग्री साउथ तक। ये आपकी जो है वो पेटियां बन गई, ठीक है। देखो ये ऐसी ही पवन जो है वो, ये भी आपकी क्या है, उच्च वायु दाब है, उच्च वायु दाब, और यहां पर आपका क्या है, निम्न वायु दाब, यहां पर आपका क्या है, निम्न वायु दाब, यहां पर आपका क्या होगा, उच्च होगा, याद रखना, ठीक है। ध्रुवों पर जो है वो क्या है, उच्च वायु दाब है, ठीक है। अब देखो बेसिक बात तो हमने समझ ली थी कि हवा जो चलेगी, पवन जो चलेगी, वो किस दिशा से किस दिशा की ओर चलेगी, वो चलेगी हमेशा उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर। आपके दिमाग में एक बात तो यहां पर क्लियर हो जाती है कि अब जो हवा चलेगी ये पूरी पृथ्वी की हवा है, वो देखो यहां निम्न वायु दाब है तो इस दिशा से तो चलेगी इस दिशा में, और इस दिशा से चलेगी इस दिशा में, यानी निम्न वायु दाब से उच्च वायु दाब की ओर चलेगी। यहां क्या है, निम्न वायु दाब है तो निम्न वायु दाब है और यहां पर उच्च वायु दाब है, तो फिर ये हवा एक तो चलेगी इधर और एक चलेगी इधर।
कोई दिक्कत नहीं है? यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताएं। हवा हमेशा किस से किस ओर चलती है? उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब। तो उच्च वायु दाब यहां है तो निम्न की तरफ चलेगी, उच्च वायु दाब यहां है तो निम्न की ओर चलेगी। उच्च वायु दाब यहां है और इधर निम्न है तो इधर भी चलेगी, और उच्च वायु दाब यहां है तो इधर से फिर निम्न की ओर चलेगी, और इधर से देखो उच्च वायु दाब कहां है, यहां पर है, तो हवा किधर चलेगी? इधर चलेगी। ठीक है, हवा हमेशा किधर चलती है? उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर चलती है। ठीक है, यहां तक किसी को दिक्कत है तो बताओ। अब देखो कि हवा किस दिशा से किस दिशा की ओर चलेगी, यहां पर अपना नियम लगेगा किसका? फेरेल का नियम लगेगा। यहां पर नियम लगेगा फेरेल का, फेरेल का नियम लगेगा। अब अब हम इस फेरेल के नियम से ज्ञात करेंगे कि यहां से उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर जो हवाएं चलेगी उनकी दिशा क्या होगी, उनकी दिशा जो है वो क्या होगी। पहले सर, शंकर चौधरी जी आप एक बार देख ले पूरा सेशन। आपको एक बात पहले क्लियर कर लेनी है कि हवा हमेशा कहां से कहां चलती है? उच्च वायु दाब से और निम्न वायु दाब की ओर चलेगी। इस बात में आपको कोई दिक्कत है तो आप बता सकते हैं। फिर मैं आपको आगे की चीजें भी समझाऊंगा। आप जो कह रहे हैं आ, कि जो हवाएं हैं वो उपोषण उच्च वायु दाब पेटी से भूमध्य रेखा निम्न वायु दाब पेटी की ओर चलते हैं, तो मैं आपको कहा यही तो बता रहा हूं। ये क्या है आपकी, मैंने इसको उच्च वायु दाब लिखा है यहां पर, आप इसको क्या कह रहे हैं? उस उपोषण उच्च वायु दाब कह रहे हैं ना, यही तो है आपका उपोषण उच्च वायु दाब। तो यहां से जो हवा चली है वो इधर ही तो चल रही है ना आपकी, ये है आपकी कौन सी भूमध्य रेखा, यही तो है ना भूमध्य रेखा पेटी। तो हवा किधर चल रही है? इधर ही तो चल रही है आपकी, और ये हवा जो है वो इधर चल रही है, यही तो हमने पढ़ा है ना। तो इस चीज को अभी आप समझिएगा, ठीक है, समझने का प्रयत्न करेंगे तो सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। पहले हम देखो यहां पर जो हवाएं चलती है।
वो हवाएं कैसी है? ये तो आपकी व्यापारिक पवनें हो गई। कौन सी पवनें हो गई? व्यापारिक पवनें हो जाएगी यहां पर जो चलेगी वो, ठीक है। इसके बाद जो है आपकी यहां पर जो चलेगी वो हो जाएगी पछुआ पवनें, और यहां पर जो चलेगी वो हो जाएगी आपकी ध्रुवीय पवनें, ठीक है। इसी प्रकार यहां पर ये व्यापारिक हो ही गई, यहां पर आपकी हो जाएगी पछुआ और यहां पर आपकी हो जाएगी ध्रुवीय। अब एक एक पवन को हम पढ़ते हैं। सबसे पहले फेरेल का नियम आपको याद रखना है। फेरेल का नियम क्या है? बस ये ऐसे याद रखना है आपको, ये फेरेल का नियम है। ये बना दिया अपन ने एस और ये हो गई अपनी जीरो डिग्री, ठीक है। क्या कहा है? इधर होगी तो दाएं मुड़ेगी और इधर जो है वो बाएं मुड़ेगी। बस ये इतना याद रखना है आपको फेरेल के नियम में। सबसे पहली पवन लिखो व्यापारिक पवने। क्या लिखोगे? व्यापारिक पवन। देखो व्यापारिक पवन कौन सी है? ये है निम्न वायु दाब की पेटी। व्यापारिक पवनें जो है यहां पर ही चलेगी, तो ये कहां से कहां की ओर चलेगी? देखिए एक तो व्यापारिक चलेगी, उच्च वायु दाब की पेटी है ये, तो इस दिशा से इस दिशा में चलेगी, ठीक है। देखो व्यापारिक पवनें जो है वो कैसे चलेगी समझ लीजिए इसको। यहां पर जो कंडीशन बन रही है इसको समझ लेते हैं। पहले हम चर्चा करते हैं केवल व्यापारिक पवनों की। तो देखिए व्यापारिक पवनों की चर्चा करते हैं तो ये आपकी क्या है? उच्च वायु दाब पेटी है। एक ये उच्च वायु दाब पेटी है। इस उच्च वायु दाब में सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये जो पवन है ये दो तरीके से चलेगी, ठीक है, दो भागों में चलेगी। एक तो उत्तरी गोलार्ध में, एक तो उत्तरी गोलार्ध में हो गया आपका, और एक हो गया आपका दक्षिणी गोलार्ध में। सबसे पहले बात करते हैं उत्तरी गोलार्ध में। यह है आपकी क्या? उच्च वायु दाब की पेटी, और हवा किस ओर चलेगी? निम्न, यानी ये इधर चलेगी। तो अब ये चिन्ह देखो किधर है, नीचे की ओर है, तो इसका दायां कोण देखो, रूल क्या है कि अगर हवा कहां है, अगर हवा एन यानी उत्तर में है, अगर हवा किधर है, उत्तर में है, तो वो दाएं मुड़ेगी, और अगर वो दक्षिण में है तो वो कहां मुड़ेगी? बाएं मुड़ेगी। कहां मुड़ेगी वो? बाएं मुड़ेगी। तो आपका सिर किधर है? देखो नीचे की तरफ है, तो आपका दायां कौन सा हुआ ये बताएं, आपका दायां कौन सा होगा? कौन सा होगा दायां आपका? व्यापारिक पवने जो होगी, देखो इधर का दायां देखोगे तो ऐसी हवा चलेगी, ऐसी टेढ़ी हो जाएगी, ये ऐसी चलेगी। ये जो हवाएं हैं ये कौन सी हवाएं चल रही है अब? ये व्यापारिक हवाएं चल रही है, और कहां चल रही है ये? उत्तरी गोलार्ध में चल रही है।
क्योंकि यहां से अगर आप देखोगे तो मेरा दायां कौन सा है, यही तो हुआ। तो पवनों की जो दिशाएं हैं वो इधर मुड़ गई है, तो हमने भी पवनों की दिशाओं को क्या कर दिया है, इधर कर दिया है। किसी को कोई दिक्कत? कैसे ये इधर आ रही है, क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, दोनों चीजों को समझ लो। क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि उत्तरी गोलार्ध में व्यापारिक पवनें जो है वो, उत्तरी गोलार्ध में व्यापारिक पवनों की दिशा क्या होगी। दिशा हमने ज्ञात कर ली, कैसे ज्ञात करी हमने दिशा, हमने दिशा कैसे ज्ञात करी, हमने दिशा ज्ञात करी कि भैया उत्तर में है और उत्तर उच्च वायुदाब पेटी से और भूमध्य रेखा की ओर जो है वो हवा चलेगी। और फेरेल का नियम कहता है कि ये पवन जो है जो उत्तर में है वो अपने से दाईं दिशा में मुड़ जाएगी। तो मैं देखो इस, इसका तीर नीचे है मेरी तरह है, तो मेरा दायां कौन सा हो गया, ये हो गया। तो हवाएं किधर मोड़ेंगे हम, इधर दिशा में मोड़ेंगे, तो हमने इनको मोड़ दिया। तो पहली बात लिख दो यहां पर, उत्तरी गोलार्ध में जो पवनें चलेगी, उत्तरी गोलार्ध में जो व्यापारिक पवनें चलेगी उनकी जो दिशा होगी वो क्या होगी। देखो दिशा कैसे ज्ञात करते हैं, ये है आपका, ये उत्तर, ये दक्षिण, ये पूर्व और ये पश्चिम। चिन्ह कैसा है देखो, ऐसा है तो इसको भी ऐसा कर दो, ऐसे चल रही है ना आपकी ये पवन, तो ये कौन सी दिशा हो गई, उत्तर पूर्व। तो लिख दो उत्तर पूर्व से, उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम। एक क्वेश्चन बन गया कि व्यापारिक पवनें उत्तरी गोलार्ध में उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर चलेगी। ठीक है, पहला क्वेश्चन हो गया कि उत्तरी गोलार्ध में उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर व्यापारिक पवन जो है वो चलेगी। इसमें किसी को कोई दिक्कत है? दूसरी देखो दक्षिणी गोलार्ध में, अब ये उच्च वायुदाब की पेटी है, ये क्या है, उच्च वायुदाब की पेटी है, और इस उच्च वायुदाब की पेटी से जो है वो हवाएं किधर जाएगी बताओ, इधर ही तो जाएगी ना, इस दिशा में ही तो जाएगी हवाएं। अब देखो ये है चिन्ह, ये है चिन्ह, तो अब देखो आप इस चिन्ह के अकॉर्डिंग देखो, अब मुझे अपना मुंह इधर करना पड़ेगा और मेरा दायां कौन सा होगा बताओ, यही तो है। देखो चिन्ह ऊपर है, अगर चिन्ह नीचे है तो मेरा मुंह आपकी तरफ हो गया, अगर चिन्ह इधर नीचे है तो मुझे इधर करना पड़ेगा, तो मेरा दायां कौन सा हो रहा है, ये दायां है, ये दायां है, तो अब ये पवने ऐसे चलेगी, कैसे चलेगी ये पवने, सॉरी एक मिनट रुको, दायां, ये ये है दायां, ये हो गया दायां, ठीक है, सही है, ये होगा दायां। तो ये दायां होगा तो ये जो पवने हैं वो किस दिशा में चलेगी? वो इसी दिशा में चलेगी, ठीक है, दाएं दिशा में, यानी इनके ठीक उल्टा होगा, इनके ठीक क्या होगा, ये उल्टी होगी, उत्तरी गोलार्ध से ठीक उल्टा करना है आपको। तो इस दिशा में ये क्या कर रही है, पवनें चल रही है। तो यहां पर देखो इस तीर के निशान को ऐसे कर देते हैं तो किधर से हो गई, पूर्व, दक्षिण पूर्व से लेकर हवाएं किधर चल रही है आपकी, हवाएं चल रही है दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण पूर्व से, दक्षिण पूर्व से, और ये कौन सा हो गया, उत्तर पश्चिम, तो उत्तर पश्चिम की ओर चल रही है, उत्तर पश्चिम की ओर चल रही है। व्यापारिक पवनें उत्तरी गोलार्ध में उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम और दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम, यानी एक दूसरे का ठीक उल्टा होगा। यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ। नहीं, बिल्कुल, ये देखो आपको यही तो ध्यान रखना है पेपर में कि आपकी लेफ्ट साइड कौन सी, हाँ लेफ्ट, देखो ये चिन्ह इधर है ना मेरा, तो मेरा यहां पर किस दिशा में जाएगी ये, यहां पर तो आपकी जाएगी दाएं में और यहां पर बाएं में जाएगी, तो बायां, बायां कौन सा होता है, जिधर दिल होता है वही तो बायां होता है ना। तो ये बायां है तो मैं इधर मुंह करूंगा तो यही तो बायां हुआ मेरा, तो हमने इनकी दिशा इधर कर दी ना, इसीलिए तो, इसीलिए हमने इनकी दिशा इधर कर दी। सीधी सीधी बात है, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं। एक बार फिर से ध्यान से समझ लीजिए, नहीं अभी समझ लो ना, अपन दो दिन में कर लेंगे, आज ही पूरा करना कोई जरूरी थोड़ी है टॉपिक को, कल और इसी क्लास को लेके चलेंगे। दो बातें जो सबसे महत्वपूर्ण है इस पूरे टॉपिक को समझने के लिए, वो ये है, एक तो फेरेल का नियम है। फेरेल का नियम आपसे ये कहता है कि उत्तर दायां और दक्षिण बायां। उत्तर दायां यानी उत्तर में जो हवाएं चलेगी वो दाईं ओर मुड़ेगी और दक्षिण में जो हवाएं चलेगी वो बाईं ओर मुड़ेगी। बस पहली बात ये अगर आपको अच्छे से समझ में आ गई तो फिर आगे की बात में कोई दिक्कत नहीं है। आपको दो चीजों का ज्ञान होना चाहिए। पहला तो कि फेरेल ने यह कहा कि दक्षिण में बाएं मुड़नी है हवाएं और उत्तर में दाएं मुड़नी है। अब आपको यह पता होना चाहिए, अब आपको यह पता होना चाहिए कि आपको दायां बायां पता होना चाहिए ढंग से। देखिए तीर का निशान ऐसा है तो आपको ऐसे ध्यान रखना है, और अगर तीर का निशान ऊंचा है तो आप अपना मुंह बोर्ड की ओर कर लेना, और क्या है, ठीक है। तो ये यहां पर दाएं मुड़ गई, तो आपको समझ में आ गया सीधा सीधा मामला कि उत्तरी गोलार्ध में उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम और दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम। यहां तक किसी को कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत है?
तो लेफ्ट में ही तो है ये, ये लेफ्ट नहीं है क्या, ये बताओ आप। साउथ आप देखो तो सही पहले, ये लेफ्ट में ही चल रही है, ये है राइट में, ये है राइट में और ये लेफ्ट में है। वायुदाब पेटी बता दी ना आपकी, आपकी वायुदाब पेटी जो है वो यही है। आपको देखो बहुत ज्यादा उलझने की ज्यादा जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा शंकर लाल जी उलझने की जरूरत नहीं है। जितना ज्यादा इस टॉपिक में उलझोगे उतने ही उलझे रह जाओगे। आपसे क्वेश्चन यही पूछा जाएगा जनरली कि कौन सी हवा की किस दिशा में वो बहती है। जैसे ये चित्र देख लो आप, इस चित्र में बिल्कुल सीधा सीधा बताया गया है ये, और यही बात मैंने और ज्यादा थोड़ा सरल करने का प्रयत्न किया। यहां पर क्या लिख दिया है, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटी, और यहां पर उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायुदाब पेटी। उपोष्ण कटिबंधीय वायुदाब पेटी कह लीजिए, उपोष्ण कटिबंधीय वायुदाब पेटी कह लीजिए, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटी कह लीजिए। देखो इसको इन शब्दों के चक्कर में क्यों पड़ रहे हो आप, आपको इन शब्दों से ज्यादा लेना देना है नहीं। उपोष्ण कटिबंध, देखो उपोष्ण कटिबंध कहां होता है, कर्क रेखा पर और मकर रेखा पर जो है वो उपोष्ण होता है। तो ये दोनों उपोष्ण कटिबंध हो गए कि नहीं हो गए, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। यहां जो ध्रुव है दोनों, ये ध्रुवीय कटिबंध हो गए कि नहीं हो गए, सीधा सीधा मामला है। और बच गया क्या, ये बच गया, ये ध्रुव और ये उपध्रुवीय हो गया। ध्रुव के बाद उपध्रुवीय वायुदाब पेटी। हमने इसको सीधा करके और ज्यादा सरल करने के लिए क्या लिख दिया, ध्रुवीय वायुदाब पेटी, निम्न वायुदाब की पेटी और उच्च वायुदाब की पेटी और निम्न वायुदाब। आपको तो ये पता होना चाहिए कि हवा किस दिशा से किस दिशा की ओर बहनी है। तो ये उपोष्ण है, ये उपोष्ण है, उपोष्ण से कहां जा रही है, भूमध्य रेखा की ओर जा रही है। उपोष्ण से किधर चल रही है, भूमध्य रेखा की ओर चल रही है, ठीक है। और यहीं से देख लीजिए ध्रुव से किस ओर चल रही है, उपध्रुव की ओर चल रही है। ध्रुव से उपध्रुव की ओर चल रही है, उपोष्ण से भूमध्य की ओर चल रही है। यही तो मेन बात तो यही है ना, मेन मुद्दा तो यही है। इसमें आपको क्या याद रखना है, ध्रुव, उपध्रुव और उपोष्ण। ध्रुव देखो, ध्रुव सबसे ऊपरी ऊपर ध्रुव है, जहां बहुत मोटी बर्फ की चादर जमी हुई है। अब ध्रुव से थोड़ा दूर चले गए तो हम कह देंगे यार ये उपध्रुव आ गया, उपध्रुव आ गया, उपध्रुवीय उपोष निम्न वायुदाब पेटी हो गई। उससे थोड़ा नीचे चलोगे कर्क रेखा है, कर्क रेखा पर क्या पड़ती है, गर्मी पड़ती है ज्यादा, तो गर्मी होगी तो वहां पर क्या कहेंगे, उपोष्ण कहेंगे। क्या कहेंगे, उपोष्ण कहेंगे कि नहीं कहेंगे, उपोष्ण, उपध्रुव और ध्रुव, ध्रुव, उपध्रुव, उपोषण, फिर भूमध्य, भूमध्य के नीचे उपोषण, मकर रेखा, और मकर रेखा के नीचे उपध्रुव और फिर नीचे ध्रुव। इसमें कोई मोटी बात तो याद करनी नहीं है आपको। मोटी बात, बेसिक बात यही है, आपको यह पता होना चाहिए कि अगर उत्तरी गोलार्ध में है तो पवन दाईं ओर मुड़ेगी, दक्षिणी गोलार्ध में है तो बाईं ओर मुड़ेगी, बस। इसको अब बताओ आपके कोई दिक्कत है? शंकर चौधरी, यही तो है वायुदाब पेटी आपकी, यही तो है ना वायुदाबीय पेटी। अब देख लो यहां से जो ये पवने हैं वो किस दिशा में चल रही है। ये पवन जो है, पवन हमेशा कहां चलती है? उच्च से निम्न की ओर चलती है, उच्च से निम्न की ओर। तो ये उच्च वायुदाब की पेटी है और यहां से निम्न वायुदाब की पेटी की ओर चल रही है, लेकिन इनकी दिशा बदल जाएगी क्योंकि फेरेल का नियम कहता है ये कि भैया दिशा बदलनी है। तो यहां से जब ये पवनें इधर चलेगी, देखो पवनें किधर चलनी है, इधर चलनी है भाई। अगर ये रूल नहीं होता तो पवन सीधी आ जाती। अगर मान लो ये रूल नहीं होता तो हवा सीधी आ जाती ना, जैसे अपने को पंखे से आ रही है, सीधी नीचे गिरती रहती है, है ना। लेकिन फेरेल के नियम ने कह दिया कि अगर नीचे हवा आएगी तो वो अपनी दाईं ओर मुड़ेगी। तो दायां इधर ही तो है, मेरा दायां इधर है, आपका दायां इधर भी हो सकता है भाई, सबका दायां आप जिस सिचुएशन में बैठे हो उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग दायां बायां तय होगा, ठीक है। तो मैं यहां पर हूं और देखो यहां पर मेरा दायां इधर है, तो हमने इन हवाओं को इधर मोड़ा और ये कौन सी दिशा है, इसमें देखो आप इस चिन्ह को रख के देखो तो ये यही तो दिशा हुई ना। और यहां पर देखिए, यहां पर हमने इसको बायां मोड़ दिया, तो मेरा बायां किधर है, मेरा बायां किधर है, ये है मेरा बायां। देखो मैं इधर मुंह करके खड़ा हूं क्योंकि ऊपर जाएगी हवा। ये आपकी क्या है, उपोष्ण कटिबंध की पेटी है, उच्च वायु दाब की पेटी, और इससे हवा जाएगी किधर, इधर जाएगी। अब अगर इधर जानी है तो मेरा बायां, देखो ये मेरा बायां हो गया, तो बाईं ओर इसको हमने मोड़ा और ये बाईं ओर हवाएं जा रही है, जा रही है कि नहीं जा रही है। और बायां इसको अगर यहां रखोगे आप इसी लाइन को, तो आपको पता चल गया ना, ये तो कौन सी हो गई आपकी व्यापारिक पवनें, जो कि साउथ, साउथ यानी दक्षिणी गोलार्ध में है, और ये हो गई आपकी उत्तरी गोलार्ध की व्यापारिक पवनें। और यही बात हमने यहां पर लिख दी है कि व्यापारिक पवनें उत्तरी गोलार्ध में उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर चलेगी और दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर चलेगी। इतनी बात अगर आपको समझ में आ गई है तो हम आगे चलें, वरना फिर दोबारा समझने का प्रयत्न करते हैं।
नींद आ रही है तो सो जाओ भाई विनोद, नींद आ रही है तो सो जाओ, किसी ने आपको पकड़ नहीं रखा है, सो जाओ आराम से, चिल करो, बिल्कुल चिल, सो जाओ, चाहे कोई दिक्कत नहीं, सोने वाला सो जाए। एक बार सारे बच्चे यस या नो लिख दो, नो लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, नो लिखने में भी कोई हद, मैं एक पोल दे देता हूं आपको, ये लो पोल दे देता हूं, आप इस पोल में बता दो कि भैया समझ में आया कि नहीं आया। क्वेश्चन यही है कि टॉपिक समझ में आया कि नहीं आया। यस तो यस लिख देना, नो तो नो लिख देना, जल्दी से। सौ परसेंट यस लिख दिया यार। अब देखो ऐसा है विश्वास की आप शायद अलग तरीके से, देखो आप भी टीचर हैं, हर व्यक्ति का बताने का तरीका अलग होता है। अब आप कह रहे हो कि यहां से उत्तर बनाओ, ठीक है ठीक है, ये भी कोई दिक्कत नहीं है, ये भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहां पर आपको चीजें, अब मैं जिस तरीके से आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं, मेरा समझाने का तरीका अलग है, आपका समझने का तरीका अलग है, ठीक है। इसीलिए थोड़ा सा आप, आप भी टीचर हैं तो आप अलग तरीके से समझा सकते हैं इस चीज को, ठीक है। तो अब आगे चलते हैं। देखो व्यापारिक पवनों में किसी को कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करके बताओ। व्यापारिक पवनों के बाद जो दूसरी पवनें आएगी वो आएगी आपकी पछुआ पवनें। ये अब ये उच्च वायु दाब की पेटी है, है कि नहीं है बताओ। और ये जो है वो निम्न वायु दाब की पेटी है, है कि नहीं है बताओ। तो बताओ पवन किधर जाएगी, ये पवन किधर जाएगी, ये पवन उच्च से निम्न की ओर जाएगी कि नहीं जाएगी बताओ। उच्च से निम्न की ओर जाएगी कि नहीं जाएगी बताओ, जाएगी कि नहीं जाएगी, उच्च से निम्न की ओर जाएगी कि नहीं जाएगी। देखो ये ये क्या है, उच्च वायु दाब की पेटी है, ये निम्न वायु दाब की पेटी है, और रूल यही है कि उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर जाएगी। आधी हवा इधर आ गई, व्यापारिक पवनें कहलाई, जो हवाएं ऊपर जाएगी वो क्या कहलाएंगी, पछुआ पवनें कहलाएगी। तो ये जो हवाएं हैं जो ऊपर की ओर जाएगी, ठीक है, अब देखो ऊपर ये है, जाएगी कि नहीं जाएगी बताओ। तो ऊपर यहां आप देखो, ऊपर मेरा कौन सा दायां होगा बताओ, दायां दायां जाएगी हवा कि बाएं जाएगी, जल्दी से कमेंट करके बताओ। ऊपर हवा जानी है तो बताओ किधर मोड़ू, दाएं मोड़ू कि बाएं मोड़ू। सर उत्तर में है तो उत्तर में तो आप दाएं मोड़ो, तो मोड़ दो, ये लो इधर मोड़ो इनको।
ये लो जी, हमने मोड़ दिया इनको इधर। सही मोड़ा है क्या बताओ पछुआ पवनों को? फिर से अपन फिर से समझ लेंगे। अभी मैं आपको 10 बार 20 बार जब तक समझ में नहीं आएगा तब तक आपको हम इसी, देखो जब तक कोई टॉपिक समझ में नहीं आए तो आगे चलने का कोई फायदा नहीं है। तो जहां पर भी आपको लगे कि नहीं समझ में आया आप बोल दीजिएगा। सीधा सीधा मामला है, कोई बेसिक कोई कोई कठिन काम नहीं है। सीधा सीधा मामला है कि भैया ये एक उच्च वायु दाब की पेटी है। ये क्या है? ये जो है एक उच्च वायु दाब की पेटी है, ठीक है। और यहां पर क्या है? हाई प्रेशर बना हुआ है, हाई प्रेशर। और हाई प्रेशर बनता है तो हम कहां जाते हैं? लो प्रेशर में जाते हैं। कई कई बार की जी ओ जो रूम है अपनो स्टूडियो है, हम की जी हवा चारों तरफ से बंद है, अंदर बाहर की ताजा हवा इसमें नहीं आ पाती है, क्योंकि अगर हवा आएगी तो आवाज भी आएगी बाहर की। तो हमने इसको क्या कर रखा है? सील पैक कर रखा है, खिड़कियां वगैरह सब सील है। तो इसमें क्या हो जाता है कि दोपहर के समय अगर एसी नहीं चलता हो तो बहुत ज्यादा हुमस हो जाती है और दिमाग में प्रेशर पड़ने लगता है फिर, है ना। मेरे दिमाग में क्योंकि ऑक्सीजन की कमी हो जाती है मुझे, और फिर मेरे इधर दिमाग में प्रेशर पड़ने लगता है, तो फिर मैं क्या करता हूँ, गेट खोल के और थोड़ा सा खुली हवा में चला जाता हूँ बाहर, खुली हवा में, है ना। जनरली तो इसमें एसी चलता ही है, लेकिन कभी-कभी ऐसी कंडीशन हो जाती है कि लाइट वगैरह नहीं होती है तो एसी बंद हो जाता है। तो यानी प्रेशर जब बढ़ेगा आपके जीवन में, जब प्रेशर बढ़ेगा, आपके पिताजी, आपके घरवाले, आपके ससुर, आपकी गर्लफ्रेंड, आपको, आपके मित्र, आपकी सखा, आपकी सहेली आपको बार बार कहेंगे कि नौकरी नहीं लागोगे तो मेरे पापू मेरे दूसरे साथ ब्याह कर दो। रोज आपकी गर्लफ्रेंड फोन करी करिए मेरे घर आ रहा, ब्याह की ताकत लगा रखी है, ये तो तू जल्दी से जल्दी REET में सिलेक्शन ले ले, नहीं भैया मन ध्यान को नहीं है, घर का का मन तो भट्टी ब्याह करना पड़ा वो, और मेरा घर का आ कह रखे नौकरी लागेड़ा सागी ब्याह करा तेरो। आप भी उससे बहुत प्यार करते हैं, वो भी आपसे बहुत प्यार करती है, लेकिन बीच में नौकरी आ रही है और आपके ऊपर प्रेशर बढ़ेगा, और जब आपके ऊपर प्रेशर बढ़ेगा तो आप क्या करोगे? उस प्रेशर को कम करने का प्रयास करोगे, लो प्रेशर में जाओगे। तो यही तो है, यहां पर हाई प्रेशर है, लो प्रेशर में जाना। बस इसमें रूल यह है कि अगर आप उत्तर दिशा में हैं, अगर आप उत्तर दिशा में हैं तो इसको दाएं मोड़ना है। तो आपका दायां, आपका मुंह इधर है। अब भाई जिस दिशा में जाते हैं मुंह तो उधर ही रखेंगे ना हम, मुंह तो उधर ही रहेंगे ना हमारा। तो अब आपका मुंह ऊपर की ओर है, तो ऊपर की ओर मुंह करो आप, और ऊपर की ओर मैंने मुंह कर लिया और अब मेरा दायां क्या है, ये है। तो मैंने इन हवाओं को भी इस दिशा में मोड़ दिया। क्योंकि क्यों मोड़ दिया भैया? फेरेल महोदय ने कहा हमें कि ये इधर ही मोड़ेगी, तो हमने भी मोड़ दिया इसको। अब इसमें क्या समझना है आपको, ये बात तो समझ में आ गई गुरुजी, उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब चलेगी। इसको आप ऐसे भी कह सकते हो कि उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब से, इसको आप इस लाइन को ऐसे कह दो, क्योंकि आप जनरली बुक पढ़ते हो तो बुक में ऐसा ही लिखा मिलेगा आपको कि उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब से उपध्रुवीय निम्न वायु दाब की ओर पवनें चलेगी। यही तो लिखा है आपकी बुक में कि उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब से उपध्रुवीय निम्न वायु दाब की ओर जो है वो हवाएं चलेगी। यही तो बात लिखी है। ये देख लो आपकी बुक में कि उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब की पेटी से उपध्रुवीय निम्न वायु दाब की पेटी की ओर पवनें चलेगी। अब क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा कि ये उप, उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब की पेटी से उपध्रुवीय निम्न वायु दाब की पेटी की ओर जो हवाएं चलती है उन हवाओं को क्या कहते हैं? पहला क्वेश्चन ये बन गया जी, इन हवाओं को पछुआ पवन कहते हैं। क्या क्या कहते हैं? इन हवाओं को पछुआ पवन कहते हैं। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन बनेगा कि इन हवाओं की दिशा क्या है? दिशा क्या है? तो दिशा क्या है? देखो इस ये दिशा सूचक यंत्र अपना, और चिन्ह कैसा ऐसा है तो ऐसे लगा दो, ये लो। तो किधर चल रही है? दक्षिण, ये क्या है? पश्चिम, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर चल रही है, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर चल रही है। नहीं आ रहा है समझ में तो पूरा बताओ, आ रहा है कि नहीं आ रहा है समझ में? क्योंकि संख्या जो दिख रही है आपकी वो तो ये कह रही है कि समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि बच्चे जाते जा रहे हैं, जाते जा रहे हैं। नहीं समझ में आ रहा है तो कोई बात नहीं है, कल इसको कंटिन्यू रख लेंगे अपन, कोई दिक्कत नहीं है, कल कंटिन्यू रखते हैं, आज इतना ही करते हैं। आपकी भी प्रेशर हाई हो गया लगता है मुझे, प्रेशर हाई हो गया क्या? हाई प्रेशर हो गया क्या? प्रेशर हाई हो गया, लो प्रेशर करो। जब भी प्रेशर हाई हो जाता है ना, दिमाग में किसी ने डांट दिया, आपका मित्र रूस गया आपसे, नाराज हो गया, पैसे की कमी आ गई, या नौकरी लगने नहीं लगने की टेंशन, कभी कभी क्या डीमोटिवेट हो जाते हैं, तब भी प्रेशर बढ़ जाता है, तब भी क्या बढ़ जाता है? प्रेशर बढ़ जाता है। तो जब भी प्रेशर बढ़ जाए ना, तो एक बार किताब छोड़ दिया करो, आराम से पांच मिनट दस मिनट की आराम से चैन की नींद ले लिया करो कि दस मिनट आराम। फोन में अलार्म लिख दिया करो कि okay Google set ten minute timer, तो रुक जा तने को लगानो।
तो ऐसे आप क्या करना कि 10 मिनट की नींद लेना, आपका प्रेशर कम हो जाएगा। या एक अच्छा सा सुंदर सा गाना चला लेना, आरंभ है प्रचंड आज मस्तकों के झुंड, है ना, वो वाला गीत लगा के, कानों में ईयरफोन लगा के, और एक बार गीत सुनना और फिर उसको रिपीट में सुनना, दो बार गीत सुनना। आप दो बार गीत सुनोगे ना तो जितना भी आपका निराशा है, इस गीत को सुनने के बाद आपकी सारी निराशाएं धीरे धीरे खत्म हो जाएगी, दिमाग बिल्कुल हल्का हो जाएगा और आपके अंदर एक जोश आ जाएगा कि यार अब देख वो टॉपिक मेरे समझ में को नहीं आ रही हो नहीं, अब मैं एक आरंभ करूंगा और वो भी प्रचंड करूंगा और टॉपिक ने मैं समझ के रहूंगा। ठीक है, मैं टॉपिक ने समझ के रहूंगा, तो बस कोई टेंशन नहीं है। देखो जो होना है वो होके रहेगा, अपना काम है मेहनत करना और अच्छी मेहनत, सच्ची मेहनत करना, बाकी सब ईश्वर पे छोड़ो, निश्चित तौर पे सफलता मिलेगी। इस टॉपिक को कल आगे कंटिन्यू रखते हैं और पूरा समझते हैं। अपने को ताकड़ को नहीं, अपने को अभी भी 3 महीना को टाइम पड़े हुए, आराम से अच्छी तरीके से समझेगा और समझ गए आपा जो है वो प्रयास हो करांगा, आपा पेपर में जावा तो आपनो ए टॉपिक से कोई क्वेश्चन गलत नहीं हुआ। आपना कोई, आपने कोई कोचिंग थोड़ी है कि सिलेबस करवाना है, ए बेचने घरे भेजना है। कोचिंग में तो जल्दी रहती है कोचिंग वालों को। अब मान लो पहले जनवरी में पेपर था, फरवरी में हो गया, तो कोचिंग वाले बेचारे ये सोचेंगे क्योंकि उनका तो व्यापार है भैया, और देखो व्यापार को व्यापार के अकॉर्डिंग किया जाता है, तो वो सोचते हैं कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे आए तो वो जल्दी से जल्दी कोर्स खत्म करेंगे आपका और आपको घर भेजेंगे, है ना। अपने कोई ऐसा नहीं, अपना काम तो ये है कि चाहे सिलेबस एक बार ही क्यों ना हो, लेकिन एक बार भी ऐसा हो जाए कि समझ में सब कुछ आ जाए। तो इस टॉपिक को अपन कल कंटिन्यू आगे लेके चलेंगे और इस टॉपिक को और बेहतर तरीके से सुनेंगे। ये बात तो मुझे भी पता है कि गाना नहीं पूछेगी, ना तो आरपीएससी पूछेगी, ना अधीनस्थ बोर्ड पूछेगा, और ना ही आपसे जिस लड़की का विवाह होने वाला है उसका पिता पूछेगा। वो भी यही पूछेगा कि बेटा कमावे कि तो गए, गाना तो कोई नहीं पूछेगा आपसे। लेकिन जो गाने होते हैं ना वो हमारी भावनाओं के साथ जुड़े होते हैं। जैसे किसी लड़के का उसकी गर्लफ्रेंड से ब्रेकअप हो गया है ना, उसने उसको ब्लॉक कर दिया, तो आप दुख भरे गीत सुनते हो, और मान लो आप नहीं सुन रहे हो लेकिन फिर भी कहीं कोई गीत बज रहा है दुख भरे, है ना, तो वो आप अपने आप से कनेक्ट कर लोगे, कर लोगे कि नहीं कर लोगे, है ना।
जाने वफा तुमको क्या दे, दिल कह रहा है दुआ दे, है ना। ना महफिल में होगी ना मेले में होगी, ये आपस की बातें अकेले में होगी। गीत है एक बहुत ही प्यारा सा दुख भरा गीत आपने सुना होगा, है ना। सुना है तू बड़ी बेवफा है, है ना। तो जब भी दुख का माहौल होता है तो अगर दुख का गीत सुनते हैं ना तो अपना दुख कम हो जाता है कि यार फिर दुख फील होता है और फील होते होते थोड़ा थोड़ा कम हो जाता है। तो इसी प्रकार जब भी ऐसे प्रेशर ज्यादा बढ़े तो मोटिवेशन वाला गीत सुन लिया करो। कोई ये थोड़ी यार आप छोटे बच्चे थोड़ी हो कि ये सोचोगे कि गाना पूछेगा कोई। चलो ठीक है, इस टॉपिक को कल आगे लेके चलेंगे। अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थोड़ा सा आप शेयर कर देंगे तो थोड़ा सा हमें भी और मोटिवेशन मिल जाएगा, है ना। तो कर सकते हैं अगर आप चाहें तो शेयर, अगर आपको अच्छा लगे तो। बाकी बहुत बहुत धन्यवाद, आप सब लोगों ने अपना कीमती समय दिया इसके लिए thank you. फिर मिलते हैं एक और सेशन। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक और नए लाइव सेशन में। कैसे हैं आप? एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। जय श्री राम, राधे राधे। आइए चर्चा करते हैं SST के अंदर। अब कल जो है वो पवन टॉपिक पर अध्ययन कर रहे थे और उस टॉपिक को आज पूरा करते हैं और इस टॉपिक को आगे लेके चलते हैं। आज भी हम दिन वाली क्लास नहीं कर पाए, जैसे कि हमने आपको कल ही सूचित कर दिया था कि आज आज और जो है क्लासें नहीं होगी, बट कल से सारी क्लासें आपकी जो है वो होगी। सुबह दस बजे अपनी राजस्थान इतिहास की क्लास होगी जिसमें हम आमेर का कछवाहा वंश पढ़ रहे हैं। बारह बजे आपकी क्लास संस्कृति की क्लास होगी, तीन बजे आपका शैक्षिक प्रदर्शन की क्लास होगी और रात को नौ बजे आपकी SST की क्लास होने ही वाली है। तो आइए करते हैं आज के सेशन की शुरुआत। अनवर अली जी, मीनाक्षी यादव जी, पुष्पा saini, महेंद्र सिंह जी, वनराज जी, कैसे हैं आप? रश्मि यादव जी, कुलदीप बिश्नोई, आपका भी बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। सबीना चौधरी जी कैसे हैं आप? और सोनू कुमारी, प्रमोद पूनिया, आप सबका भी बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। सुलोचना जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। चर्चा शुरू करते हैं, आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और पवन जो टॉपिक हमने कल शुरू किया था उसको आज जो है वो पूर्ण करने का प्रयत्न करते हैं। पलक गांधी जी कैसे हैं आप? बहुत बहुत स्वागत। ढोलू जहांगीर जी स्वागत आपका, कैसे हैं? लशीम लशीमा मीना स्वागत आपका। शंकर चौधरी जी स्वागत आपका, कैसे हैं? विकास थोरी, राहुल मीना और सुमन कुमारी, वीरेंद्र सिंह भाटी, आप सबका भी बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। विद्वान साथियों, कल चर्चा कर रहे थे पवन की और आज ये पवन टॉपिक का पार्ट सेकंड है। कल हम समझने का प्रयत्न कर रहे थे और उस टॉपिक को आगे लेके चलते हैं। पवन के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं कि किसी निश्चित दिशा में, किसी एक दिशा में वायु के प्रवाह को पवन कहते थे। कल हमने पढ़ा है, कल वाला अगर आपने सेशन नहीं देखा है तो उसे भी जरूर आप जो है वो देख लीजिएगा ताकि आपको पता चल जाए। और SST के अंदर बस इसके बाद दो ही टॉपिक बचते हैं जिसकी हम कल जो है वो चर्चा करेंगे। देखिए, हमने पढ़ा कि एक स्थान से निश्चित दिशा की ओर चलती हुई वायु को पवन कहते हैं और हवा जो होती है, पवन जो होती है, वो उच्च दाब से निम्न दाब की ओर चलती है, उच्च दाब से निम्न दाब की ओर बहती है, यानी जहां उच्च दाब होगा वहां से हवा जो है वो निम्न दाब की ओर प्रवाहित होती है, जिसे हम क्या कहते हैं, पवन कहते हैं। जी पलक जी, आप हमारे परिवार के बहुत ही बेहतरीन सदस्य हैं और हमेशा जुड़े रहे। हम निरंतर प्रयत्न करते हैं कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक हम उनका सहयोग कर सके। ये क्लास, ये जो सेशन है, ये जो पूरा यूट्यूब परिवार है, केवल ये केवल सहयोग के लिए ही बना है। तो निरंतर हमसे जितना होता है हम आपका सहयोग करने का प्रयत्न कर रहे हैं, ठीक है। और पीडीएफ, हर सेशन की पीडीएफ हम अपलोड कर रहे हैं, टेलीग्राम पे आप जुड़े रहें तो। अब देखिए आगे बढ़ते हैं। कल हमने देखा कि पवन तीन प्रकार की होती है। एक होती है भूमंडलीय पवन या प्रचलित पवन भी कहते हैं इसको, दूसरी होती है आपकी सामयिक या मौसमी पवन, और तीसरी होती है आपकी स्थानीय पवन। और उस क्रम में हम जो है वो भूमंडलीय पवन के बारे में पढ़ रहे थे कि ये तीन प्रकार की होती है, व्यापारिक पवन, पछुआ पवन और ध्रुवीय पवन। और इस बात को समझने के लिए हम इस पूरे सेशन को जो है वो क्रिएट किए थे। और कल हम यहां तक पढ़ लिए थे कि जो व्यापारिक पवनें हैं उनकी क्या दिशा होती है। एक बार यहीं से दोबारा से शुरू कर रहा हूं, कल कुछ बच्चों को समझ में नहीं आ रहा था। देखिए, जो आपकी भूमंडलीय पवनें हैं ये पूरी पृथ्वी के ऊपर चलती है, इसका कोई एक विशेष क्षेत्र नहीं होता है, पूरी पृथ्वी पर ये हवाएं चलती है, ठीक है। इसीलिए इनका नाम भी क्या रखा गया था देखना, इसीलिए इस, इस पवन का जो नाम है वो भी क्या रखा गया है, क्या नाम रखा गया है, भूमंडलीय पवन या प्रचलित पवन या सनातनी पवन रखा गया है। भूमंडल यानी पूरे भूमंडल पे चलती है। कौन सी पवन है जो पूरे पृथ्वी पर चलती है? तो भूमंडलीय पवन है। इनको तीन भागों में बांटा है, व्यापारिक पवन, पछुआ पवन और ध्रुवीय पवन। इन तीनों पवनों को समझने से पहले हमें क्या करना पड़ेगा, हमें सबसे पहले, जैसे कल बच्चे कह रहे कि सर आप पहले वायु दाब की पेटी पढ़ाएं और फिर ये तीनों पवनों की चर्चा आप हमसे करें, तो बिल्कुल जैसा आपको समझ में आता है हम वैसा ही समझने का या समझाने का प्रयत्न आपके साथ करने का प्रयत्न करते हैं। देखिए, हमारी जो पृथ्वी है उसमें अगर बात करते हैं वायु दाब पेटियों की, वायु दाब पेटियां, तो टोटल जो है वो सात प्रकार की वायु दाब पेटियां जो है वो पाई जाती है। ठीक है, सात प्रकार की। अब देखो सात प्रकार कौन कौन से हो गए। देखो सबसे पहले हम देखते हो, आप अगर इसको देखते हो तो आप सब जानते हो कि ये है आपका क्या, यह जो ऊपर है आपका ये है उत्तर यानी नॉर्थ, और ये है आपका नब्बे डिग्री साउथ। और इस बिंदु को हम क्या कहते हैं, ध्रुव कहते हैं कि नहीं कहते? उत्तरी ध्रुव कहते हैं इसको, और इसको कहते हैं हम दक्षिणी ध्रुव कहते हैं कि नहीं कहते हैं? कहते हैं। यहां तक किसी को कोई दिक्कत है? यहां तक किसी को कोई दिक्कत है कि इसे हम क्या कहते हैं, उत्तरी ध्रुव कहते हैं, और इसे हम क्या कहते हैं, दक्षिणी ध्रुव कहते हैं। लिख दो, ऐसे लिख लो उत्तरी ध्रुव, और इसको लिख दो आप दक्षिणी ध्रुव। सात जो वायु दाब की पेटियां हैं उसमें से दो पेटियां आपकी ये हो गई। पहली हो गई आपकी उत्तरी ध्रुवीय वायु दाब पेटी, ये, ठीक है, तो पहली, और ये हो गई आपकी दूसरी। ये तो आसानी से याद रह जाएगी, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है भाई। उत्तरी उत्तर है तो उत्तरी ध्रुवीय वायु दाब पेटी, दक्षिण है तो दक्षिणी ध्रुवीय वायु दाब पेटी। तो लिख दो, दो पेटियां हो गई हमारी। पहली वायु दाब पेटी कौन सी हो गई? पहली हो गई हमारी उत्तरी ध्रुवीय वायु दाब, उत्तरी ध्रुवीय उच्च होगा ये, है ना, उच्च वायु दाब पेटी। और दूसरी कौन सी हो गई? दूसरी हो गई आपकी एक वायु दाब पेटी हो गई आपकी, यहां लिख रहा हूं दक्षिणी ध्रुवीय उच्च वायु दाब पेटी। ठीक है, दो, किसी को कोई यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है, है तो कमेंट करके बताएं, यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताएं। अब देखो यहां आप सब जानते हो कि ये जो है आपकी क्या है, ये जो है आपका ये है जीरो डिग्री, है ना, ये है जीरो डिग्री, और इसे आप क्या कहते हैं, भूमध्य रेखा कहते हैं, भूमध्य रेखा। तो ये एक वायु दाब की पेटी बन गई, भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा निम्न वायु दाब पेटी, ठीक है, भूमध्य रेखा निम्न वायु दाब पेटी। इसके ऊपर आपकी ये क्या है, ये है आपकी कर्क रेखा और ये है आपकी मकर रेखा, ठीक है। यहां पर सूर्य क्या सीधा चमकता है, ठीक है। तो यहां जहां पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती है वहां पर उष्णता ज्यादा होती है। क्या होती है? गर्मी ज्यादा होती है। तो इसीलिए इसका नाम क्या हो गया, इस पेटी का नाम हो गया उपोष्ण कटिबंधीय उच्च दाब, उच्च वायु दाब पेटी, उच्च वायु दाब पेटी। और ये हो गई आपकी, ये भी उपोष्ण ही होगी, उपोष्ण कटिबंधीय, उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब पेटी। तो इसमें अंतर क्या होगा, ये है उत्तर में और ये है दक्षिण में, बस यही अंतर होगा इसमें। देखो ये हो गई आपकी उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब पेटी और ये हो गई आपकी उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब पेटी। अंतर कितना होगा, वो उत्तरी गोलार्ध में है, ये दक्षिणी गोलार्ध में है। तो देखो इसके बाद ये कहां कितनी डिग्री पर थी, ये ये साढ़े तेईस डिग्री से शुरू होती है और यहां पर क्या है साढ़े छियासठ डिग्री है ना। तो यहां पर क्या आती है, ये ध्रुव है, ध्रुव से थोड़ा दूर क्या है, उपध्रुव। तो ये हो गई आपका उपध्रुवीय, उपध्रुवीय निम्न वायु दाब पेटी, ठीक है, उपध्रुवीय निम्न वायु दाब पेटी। और ये भी ध्रुव है तो इससे इधर आ गया आपका उपध्रुवीय निम्न वायु दाब पेटी। क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, यह तीन चार क्वेश्चन ही यहां से बनते हैं। REET जैसे exam में इतने गहरे क्वेश्चन तो नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन फिर भी इन तीन चार क्वेश्चनों का आप ध्यान रख सकते हैं। आप एक तो अपने दिमाग से ये पीडीएफ का भूत निकाल लो।
और खुद थोड़ी सी मेहनत करनी शुरू कर लो। मैं आपको पीडीएफ के लिए मना नहीं कर रहा हूं, पीडीएफ मैं हर सेशन की टेलीग्राम पे डालता जा रहा हूं आपके बिना कहे। लेकिन ये जो हर सेशन में पीडीएफ, प्रिंट वाली पीडीएफ, पीडीएफ प्रिंट वाली पीडीएफ है, यही आपकी सबसे बड़ी कमजोरी है, यही आपकी सबसे बड़ी कमजोरी है। क्योंकि हम सब जो हैं वो बना बनाया पका पकाया खाने का प्रयत्न करते हैं, और जो पका पकाया खाने का प्रयत्न करते हैं ना, तो उनको ठीक है पेट तो भर जाता है उनका, लेकिन वो कुछ बेहतर नहीं कर पाते हैं। पीडीएफ तो आपको मिल रही है, हर सेशन की मिल रही है, लेकिन ये पीडीएफ आपको कमजोर कर रही है, चाहे वो मेरी पीडीएफ ही क्यों ना हो। मैं ये स्पष्ट बात कह रहा हूं, ये जो पीडीएफ का कल्चर है, हालांकि सब लोग देते हैं तो देनी पड़ती है क्योंकि बच्चे नाराज हो जाते हैं, लेकिन ये आपको कमजोर कर रही है, अंदर ही अंदर से खोखला करती जा रही है पीडीएफ वाला। ये जो ये जो कल्चर है ना पीडीएफ वाला, ये पीडीएफ उस दिमक की तरह है जैसे लकड़ी की हमारे घर पे कोई चौखट लगी होती है, कोई लकड़ी का सामान होता है, अलमारी होती है ना, ऊपर से बड़ा सुंदर दिखता है, अंदर ही अंदर दीमक खा जाती है। तो पीडीएफ आपको खा रही है। पीडीएफ आप डाउनलोड करेंगे, प्रिंट निकालेंगे और लाके अलमारी में सजाएंगे और ये सोचेंगे कि परीक्षा के पहले पढ़ूंगा, और वो कभी पढ़ी नहीं जाती है। थोड़ी सी देखो, आप चाहते हो कि सफलता मिले तो थोड़ी मेहनत करो यार, थोड़ी मेहनत करो, सेशन देखो, रजिस्टर लो, रजिस्टर में नोट करो। आपका, आप टारगेट से क्यों भटक जाते हो? आपका टारगेट कोई कलेक्शन करना नहीं है डाटा का, आपका टारगेट कोई पीडीएफ इकट्ठी करना नहीं है, आपका टारगेट है चीजों को समझना, आपका टारगेट है चीजें आपको याद रहे। कब तक याद रहे? कम से कम पेपर तक आपको याद रहे। पीडीएफ निकालना, प्रिंट निकाल के लाके घर पे रख लेना, ये सरल काम है, ये सरल है, और सरलता से कभी भी सफलता नहीं मिलेगी। थोड़ा सा कठिन काम करो यार, कठिन काम करो, कठिन है लेकिन कठिन होगा, लेकिन ये सफलता देखो, पीडीएफ से आपको डबल मेहनत करनी पड़ती है। पहले पीडीएफ प्रिंट, चलो प्रिंट तो वो निकाल देगा, आपके पैसे ही लगेंगे, कोई बात नहीं गुरुजी, मारे के फर्क पड़े पिसांगो, बापू जी पैसा भेजे, कोई टेंशन को नहीं, थे तो पीडीएफ दो माने। लेकिन आप रियल मानो कि उस पीडीएफ को आप कभी याद नहीं कर पाते हो। मैंने आपको 2021 में आरबीएसई की दी थी 6 से 12 तक की, अभी तक किसी बच्चे को याद है तो बता दो गुरुजी आपने तो हमें प्रिंट वाली पीडीएफ दे दी थी, हमने तो रट रखा है उसको, बता दो रट रखा है तो।
बस एक मन की शांति हो जाती है कि मेरे पास सारी पीडीएफ आ गई, मैंने प्रिंट निकाल दिया, अब बस मौज हो जाएगी, अब मौज हो जाएगी। इससे अच्छा आप यकीन मानो, हर सेशन जब भी मैं आपके लिए लेके आता हूं ना, बहुत सारे यूट्यूब मैं खुद देख के आता हूं, है ना। ऐसे नहीं है कि मैं अपने आप में पूर्ण हूं, मैं कभी नहीं कहता कि मैं आपका टीचर हूं, मैं एक छात्र हूं, मैं एक लर्नर हूं। मुझे ज्योग्राफी, मैं हिस्ट्री तो फिर ठीक ठाक पढ़ा लेता हूं, ज्योग्राफी मुझे कम आती है। तो जब भी कोई सेशन मैं करता हूं, ठीक है, देख लो आप, मैं जब भी सेशन करता हूं, मैंने आपको कहा कि हम आपकी सहायता कर रहे हैं, हम बहुत बड़े एक्सपर्ट नहीं है, सारे विषयों का कोई व्यक्ति एक्सपर्ट नहीं हो सकता। मैं आपको साइको भी पढ़ा रहा हूं, मैं आपको ज्योग्राफी भी करवा रहा हूं, पॉलिटी भी करवा रहा हूं, हिस्ट्री भी करवा रहा हूं, एक लर्नर के तौर पे करा रहा हूं। एक सेशन आपका लाने से पहले मैं कम से कम पांच से सात क्लासें देखता हूं अलग-अलग टीचर्स की, और उन सबका कैलकुलेशन निकालता हूं, जितनी भी मेरे पास बुक है उनको देखता हूं, फिर ये सारे सेशन क्रिएट हो पाते हैं। तो अगर मैं ही सोच लूंगा पीडीएफ हो जाए, देखो हर चीज का मैं यहां पर देखो सारा का सारा डाटा लिख लिख के पूरा पैटर्न तैयार करके चीजों को मिक्स करके बेस्ट बना के आपके तक पहुंचाने का प्रयत्न करता हूं। और उद्देश्य यही होता है कि आप भी इन चीजों से थोड़े से इनको आत्मसात करें, और आत्मसात तभी होगा जब पेन आपके हाथ में होगा और दूसरे हाथ में कॉपी होगी और आप चीजों को लिखेंगे। यकीन मानेंगे, एक टॉपिक कोई भी, कोई भी एक टॉपिक, वीडियो चला लीजिए सामने, रजिस्टर हाथ में और पेन हाथ में, आप एक घंटे की क्लास देख रहे हैं ना, तो उस एक घंटे में वो टॉपिक आपका तैयार हो जाएगा। आपका वो टॉपिक जो है वो तैयार हो गया। अब आपको उसको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं, पेपर के टाइम एक बार रिवीजन कर लेना। ये करोगे तो फायदा आपको, बाकी पीडीएफ तो आपको मिल ही रही है टेलीग्राम पे, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए, जो हमारी वायु दाब की पेटी है उसमें दूसरी जो वायु दाब की पेटी है, आपको क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, पृथ्वी पर कितनी वायु दाब की पेटियां हैं, तो सात पेटियां हैं। पहली पेटी आपको उत्तर से चलना है तो उत्तरी ध्रुवीय वायु दाब पेटी। दूसरी जो पेटी है आपकी वो है आपकी उपध्रुवीय, उपध्रुवीय निम्न वायु दाब पेटी। हालांकि कोई जनरली तो नहीं पूछेगा, लेकिन फिर भी एक बार समझ लो। तीसरी जो पेटी है आपकी, ये कौन सी हो गई, कर्क रेखा वाली, उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब पेटी। उपोष्ण, उपोष्ण कटिबंधीय उपोष्ण कट, देखो एक क्रम याद रखना, ऊपर से क्रम याद रख लेना, ऐसे ऊपर से, है ना। अगर बाई चांस क्वेश्चन आ जाए तो ऊपर से क्रम याद रखना। आपको दिक्कत यह आएगी कि उच्च कौन सी है, निम्न कौन सी है, तो ऐसे कर लेना, उच्च निम्न उच्च निम्न उच्च निम्न और उच्च। जैसे पहले वो ऐसे, जैसे मान लो कोई लड़का है और वो अपने प्रेम का इजहार करना चाहता है, तो पुरानी मूवी देखना आप, उनमें कैसे दिखाया गया है कि जैसे लड़की एक या लड़का क्या करता है, एक फूल लेता है और उसकी एक एक पत्तियां तोड़ तोड़ के फेंकता है। पहली पत्ती पर कहता है हाँ वो यस कहेगी, पत्ती फेंक दी। दूसरी पत्ती तोड़ के कहता है वो ना कहेगी, फिर यस कहेगी, फिर ना कहेगी, yes no yes no yes no yes no, और लास्ट में क्या बचता है, उससे अपनी किस्मत आजमाता है। हालांकि इसका कोई संबंध नहीं है, बट याद करने के लिए आप कर सकते हो कि सबसे पहले उच्च होगी और सबसे नीचे वाली उच्च होगी। अब बीच में आप ऐसे कर लेना, उच्च निम्न उच्च निम्न उच्च निम्न और उच्च आ जाएगी, तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सी पेटी उच्च वायु दाब की है, कौन सी पेटी निम्न वायु दाब की है। तो उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब, उच्च वायु दाब पेटी। इसके बाद आ गई आपकी चौथी पेटी आ गई ये। अब देखो यहां पर दो पेटी बनेगी, एक तो ये उत्तर की होगी, देखो एक दो तीन चार पांच छह सात, इसकी दो पेटियां भी बनती है। इसका एक भाग उत्तर का हो गया और एक भाग दक्षिण का हो गया, लेकिन एक नाम से जानी जाती है ये। पांचवी पेटी हो गई आपकी भूमध्य, चौथी पेटी हो गई आपकी भूमध्य रेखा निम्न वायुदाब पेटी। इसके बाद आ गई ये पांचवी पेटी, और ये कौन सी हो गई आपकी पांचवी उपोष्ण, उपध्रुवीय, सॉरी भूमध्य के बाद उपोष्ण आएगी, उपोष्ण, उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब पेटी। ठीक है, ये हो गई उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब पेटी। इसके बाद छठी पेटी हो गई आपकी उपध्रुवीय, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटी, और ये हो गई आपकी लास्ट सातवीं, दक्षिणी ध्रुवीय भी कह सकते हो आप इसको, या ध्रुवीय कह सकते हो, दोनों कह सकते हो, ध्रुवीय उच्च वायु दाब पेटी, ठीक है। ये हो गई आपकी सात पेटियां। अब इन सात पेटियों के अंदर जो है वो तीन प्रकार की जो पवन है वो बनती है। इन सात पेटियों से तीन प्रकार की पवन बनती है। अब कहोगे गुरुजी पेटी तो सात है, पवन तीन ही क्यों बनेगी? देखो ये तो न्यूट्रल हो गई बीच की है, यहां से छह से तीन पेटियां बनेगी। देखो यहां पर, देखो यहां पर क्या है, यहां पर उच्च दाब है, यहां पर उच्च दाब है। इस चित्र को मैं एक बार फिर से बनाता हूं। देखो समझने वाली केवल आपको ये वायु दाब की पेटियां ही है, आगे तो रटने वाली चीज है, तो दस मिनट का चीज है, इनको आराम से समझ लेना। मैं देख रहा हूं कि जब से थोड़ा सा हमने इस टॉपिक का विश्लेषण करना शुरू किया ना, मैंने दो ही टॉपिक आपको जो है ज्योग्राफी के, ये तीन टॉपिक मैंने बचा के रख रखे थे आपके। इससे पहले मैंने आपको हिस्ट्री वाला पार्ट करवाया, क्योंकि ये टॉपिक समझने वाले हैं और समझने वाले टॉपिकों को समझना बहुत जरूरी होता है। तो देखिए आपको इन यहां से क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, मेन तो मुद्दा यही है ना आपका, और इस मुद्दे का हल आप ऐसे कर पाओगे, ठीक है, इस मुद्दे का हल ऐसे कर पाओगे। तो कितना ये सात पेटियों में से पूछा जा सकता है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लेकिन इन पेटियों के अलावा जो क्वेश्चन बनेगा वो पूछा जाएगा इनसे जो पवन बनती है वो कौन कौन सी पवन बनती है। देखिए ये हो गई जीरो डिग्री आपकी, ये हो गई जीरो डिग्री, ठीक है, ये तो सबको ही पता है, भूमध्य रेखा है ये, है ना, भूमध्य रेखा। इस भूमध्य रेखा के ऊपर चले गए हम साढ़े तेईस डिग्री और साढ़े तेईस डिग्री आ गए नीचे, साढ़े तेईस डिग्री साउथ आ गए और साढ़े तेईस डिग्री आ गए अपन नॉर्थ। इसके बाद हम साढ़े छियासठ डिग्री चले गए, ये लो जी साढ़े छियासठ डिग्री चले गए एन, और ये आ गए हम साढ़े छियासठ डिग्री साउथ। ये अपना आ गया उत्तरी ध्रुव और ये आ गया अपना दक्षिणी ध्रुव। अब देखो यहां पर क्या है कि कुछ डिग्रियों पर जो है वो जैसे कि साढ़े तेईस डिग्री से लेकर पैंतीस डिग्री तक, साढ़े तेईस डिग्री से लेकर और ये पैंतीस डिग्री तक, ठीक है, और साढ़े छियासठ डिग्री से लेकर पैंतालीस डिग्री से लेकर साढ़े छियासठ डिग्री तक, पैंतालीस डिग्री से लेकर और साढ़े छियासठ डिग्री तक, पैंतालीस डिग्री से लेकर साढ़े छियासठ डिग्री तक और तेईस डिग्री से लेकर और आपका पैंतीस डिग्री तक। ये क्या है, आपकी पेटियां हैं, इनको अपन अलग-अलग कलर से कर देते हैं। जो उच्च दाब की पेटी होगी, देखो उच्च दाब कोई आपनो प्रेशर बढ़ेगो जापा किसा हो जाओ, लाल गुस्सो आ जाएगा अपन ने, तो जितनी भी पेटियां उच्च दाब की होगी वे हमेशा लाल रंग की है। अब मैप में थोड़ी सी थे यहाँ मान लो एक बार थारे याद करना खातर समझ लो, ठीक है। आप भी लाल रंग की है, उच्च वायु दाब की पेटी हो गई। नाम तो आपको पता ही है इनका, पहले मैंने लिखवा दिया आपको कि नाम क्या है। ये आपकी हो गई उपोष्ण, उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब पेटी दक्षिण ध्रुव की। ये भी आपकी उच्च वायु दाब की पेटी हो गई, उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब की पेटी। और ये हो गई आपकी उच्च वायु दाब की पेटी। ये जो पेटियां हो गई है ये सारी की सारी उच्च वायु दाब की पेटियां हो गई। और जो व्यक्ति ठंडा होता है, ठंडे का अर्थ क्या है, जो अपने नियंत्रण रखता है गुस्से पर, जो बिल्कुल कूल होता है। धोनी को देखा है आपने, धोनी चाहे मैच कितना भी फंसा हुआ हो, अभी आपने मैच देखा था भारत पाकिस्तान का, कि विराट कोहली कितना शांति से खेल रहा था, है ना। अगर वो दिमाग को गर्म कर लेता, टेंशन में आ जाता, दबाव ले लेता, शॉट मारने की कोशिश करता, छक्के छक्के मारने की कोशिश करता, हो सकता है कि वो चार, दो छक्के मार भी देता, तीन छक्के मार देता, लेकिन शायद मैच नहीं जीता पाता, आउट हो जाता, है ना, आउट हो जाता। लेकिन धैर्य रखा, धैर्य, कूल रहा कि मौका आने दो, मौके पे चौका लगाएंगे। तो जो व्यक्ति आराम से चिल करते ना, टेंशन नहीं लेते कि ठीक है भैया मेरा काम पढ़ना है, मैं अपना सौ परसेंट दूंगा, शिद्दत से पढ़ूंगा और हंड्रेड परसेंट मैं अपने लक्ष्य को प्राप्त करूंगा, बाकी मालिक की मर्जी। वैसे अगर करेंगे तो आप भी सफल हो जाएंगे। तो दिमाग को हमेशा कैसा रखना है, ऐसा नीला रखना है आपको, ठंडा ठंडा रखो बिल्कुल, कोई भी परिस्थिति हो कोई दिक्कत नहीं है। हार जीत तो उन्हीं की होती है जो लड़ते हैं, है ना। मुर्दों को दर्द होता है क्या चिता पर? जब व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो हिंदू धर्म हो चाहे मुस्लिम धर्म हो, हिंदू धर्म में उसको जला दिया जाता है। और जलाता कौन है पता है आपको? पता ही है वैसे तो, बेटा जलाता है, है ना। पिता की मृत्यु हो जाती है तो क्या करता है बेटा, उसको जला देता है। और जलाते समय ये और कहता है बापूजी आग आवे, है ना, कहता है कि नहीं कहता बताओ, बापूजी आग आवे। मुस्लिम धर्म में क्या करते हैं, खड्डा खोदते हैं, दफना देते हैं और ऊपर से नमक डाल देते हैं, है ना, ताकि खेल खत्म हो जाए। यानी ज़िंदा रहोगे ना तब तक तो समस्या आती रहेगी यार, मरे व्यक्ति के क्या, जिस दिन समस्या आनी खत्म हो जाए ना, मरा हुआ समझो अपने आप को। खत्म है सेल, खेल ही खत्म है। ये तीन, ये आपके सामने पूरा खेल है। ये है आपकी वायुदाब की पेटियाँ। हमने एक बात पढ़ी है, हमने क्या पढ़ी है? हमने ये ये देखो यहाँ ज़ीरो डिग्री से लेकर दस डिग्री तक इधर, ये जो पेटी है ना, ये दस डिग्री तक इधर चलेगी और दस डिग्री तक इधर चलेगी, ठीक है ना? बाकी सारी वहाँ लिखी हुई है। अब देखो यहीं से चीज़ें क्रिएट होनी शुरू होती है। यहाँ जो हवाएँ चलती है इस पेटी के अंदर, वो कौन सी हवाएँ होती है? इस पेटी के अंदर व्यापारिक पवनें चलती है। कौन सी पवनें चलती है यहाँ पर? व्यापारिक पवनें चलती है, ठीक है? यहाँ पर जो पवनें चलती है वो व्यापारिक पवनें हैं, व्यापारिक पवन। यहाँ पर भी जो पवन चलेगी वो व्यापारिक पवन चलेगी। अब सबसे पहले देखो ये व्यापारिक पवनें हो गई है आपकी, तीन प्रकार की पवनें होती है। ये आपकी हो गई है पछुआ पवन। कौन सी हो गई है? पछुआ। ये पछुआ हो गई है। और तीसरी कौन सी होती है बताओ? ध्रुवीय पवन। कौन सी होती है जी? ध्रुवीय पवन। ये हो गई आपकी ध्रुवीय पवन। तीन प्रकार की पवन होती है, ठीक है? ध्रुवीय पवन, व्यापारिक पछुआ पवन, पछुआ पवन, व्यापारिक पवन पवन। अब देखो क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे। वायुदाब की पेटी से आपसे क्वेश्चन पूछे ना पूछे, यहाँ से ज़रूर क्वेश्चन पूछा जाएगा। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि उत्तरी गोलार्ध में ये जो इधर वाला भाग है, ये सारा का सारा जो इधर वाला भाग है ये उत्तरी गोलार्ध है, ये जो भाग है ये आपका दक्षिणी गोलार्ध है। क्वेश्चन पूछा जाएगा पहला, मैं अब आपसे क्वेश्चन पे ही चर्चा करूँगा सीधा। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, पहली पवन हम लेते हैं कौन सी? व्यापारिक पवन लेते हैं, ठीक है? क्या ऊपर से शुरू करें? कहीं से भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, चाहे यहाँ से शुरू कर लो चाहे वहाँ। चलो ऊपर से शुरू कर लेते हैं पहले। चलो गुरुजी ऊपर ही शुरू करांगा ताकि ध्यान आ जाए मन पूरो। बिल्कुल आप जैसे कहोगे वैसे कर लेंगे। सबसे ऊपर है आपकी कौन सी? ध्रुवीय पवन, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध की, उत्तरी गोलार्ध, ये ज़रूर याद रखना। ध्रुवीय पवन आपको दोनों दोनों तरफ़ है। ध्रुवीय पवन जो है वो दोनों तरफ़ है, यहाँ पर भी ध्रुवीय पवन है और यहाँ पर भी ध्रुवीय पवन है। ये उत्तरी गोलार्ध की ध्रुवीय पवन है और ये जो है वो दक्षिणी गोलार्ध की ध्रुवीय पवन है।
ठीक है, अब देखो ध्रुवीय पवन की चर्चा कर रहे हैं उत्तरी गोलार्ध में। हमने एक रूल पढ़ा है, दो रूल हमने पढ़े हैं। पहला नियम तो क्या है? पहला नियम तो है कि जो वायु है, वायु उच्च दाब से दाब से निम्न दाब की ओर, निम्न दाब की ओर चलती है चलती है। ठीक है, ये बात सीधी है। दूसरा हमने एक रूल पढ़ा था, क्या रूल पढ़ा था कल हमने? फेरेल का नियम। कौन सा नियम है? फेरेल का नियम, फेरेल का नियम। देखो, रटा हुआ भूल सकते हो लेकिन समझा हुआ कभी नहीं भूलोगे। फेरेल ने ये कहा, इसको ऐसे याद रखो, फेरेल ने ये कहा, ये एस कहा फेरेल ने, ये एस कहा और ये आपका हो गया कौन सा? Zero degree. Ferrel ने कहा कि जो उत्तरी गोलार्ध है और जो दक्षिणी गोलार्ध है, इसके अंदर क्या होगा? जो उत्तरी गोलार्ध में हवा चलेगी वो अपने जो है वो, जो उत्तरी गोलार्ध में हवा चलेगी वो अपने राइट में मुड़ जाएगी। राइट यानी राइट का अर्थ क्या होता है हिंदी में, क्या कहेंगे इसको? राइट को क्या कहेंगे? बायां या दायां? दायां। और जो पवन दक्षिण की ओर चलेगी वो अपने बाएं दिशा में मुड़ जाएगी, यानी लेफ्ट हो जाएगी। क्या हो जाएगी? लेफ्ट। ठीक है, ये दो रूल है, दो रूलों का आपको पता है। अब इन दो रूलों के आधार पर हम पहले चर्चा करते हैं दो क्वेश्चनों की, क्योंकि यहां से दो ही क्वेश्चन बनेंगे। क्या क्वेश्चन बनेंगे आपके? क्वेश्चन ये बनेंगे, क्वेश्चन ये बनेंगे कि ये जो ध्रुवीय पवन है, ध्रुवीय पवन जो है ये दो भागों में डिवाइड कर दी हमने, उत्तरी ध्रुव में, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव। अब आपको इनकी दिशा बतानी है कि दिशा कौन सी है, ये बता दो, दिशा बता दो। बस क्वेश्चन यही पूछा जाएगा आपसे कि उत्तरी ध्रुव में ध्रुवीय पवन की दिशा क्या होती है, किस दिशा में ये, किस दिशा में ये चलती है, किस दिशा में ये चलती है। हमारा पहला रूल है कि वायु उच्च दाब से निम्न दाब की ओर चलती है। देखो ये उच्च दाब है और ये निम्न दाब है, तो सीधा सीधा हो गया कि वायु चलेगी आपकी उच्च से निम्न की ओर। ठीक है, ये क्या है? उच्च दाब है, ये निम्न दाब है।
वैसे तो लिखा हुआ है ही है पीछे, फिर भी लिख देता हूं हाई प्रेशर और ये लो प्रेशर, ठीक है। हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलेगी। तो हमें एक बात तो समझ में आ गई कि हवा जो है वो यहां ऊपर से इधर तो जाने के लिए जगह ही नहीं है हवा को, तो इधर से ऊपर से नीचे की ओर आएगी। तो चिन्ह कैसा लगेगा यहां पर? यहां पर जो चिन्ह लगेगा वो लगेगा ऐसे वाला। ऐसा ही लगेगा कि नहीं लगेगा? ऐसा ही तो लगेगा। अब जो चिन्ह नीचे है, ठीक है, तो अब आपको इस हवा को किस दिशा में घुमाना है? उत्तरी गोलार्ध में हवाएं किस दिशा में घूम जाती है या मुड़ जाती है? तो भैया उत्तरी गोलार्ध में फेरेल कहता है कि दायां मुड़ेगी, तो मोड़ दो दायां उसको। तो इसका दायां क्या हो गया? देखो दायां हो गया ये वाली दिशा। ये जो हवाएं हैं वो इस दिशा में जो है वो चलेगी। हवाएं किस दिशा में चलेगी? दाहिनी दिशा में। तो हो गई ना यहां टेढ़ी। यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ, यहां किसी को दिक्कत है तो बताओ आप, यहां पर किसी को कोई दिक्कत है? देखो दायां किधर है मेरा, मेरा दायां देखो नीचे का चिन्ह होगा ना ये, तो मैं इधर मुंह करूंगा, ठीक है। तो मेरा दायां क्या है? यही तो है, यही तो हो गया ना मेरा दायां, यही तो है ना मेरा दायां। देखो जिस तरफ दायां होगा हवाएं मुड़ गई, तो इधर वाली साइड हवाएं मुड़ गई, तो हमने इधर इसको मोड़ दिया, तो यहीं से क्वेश्चन बन गया। तो ये हमारी दिशा सूचक यंत्र हो गया। ये हो गया आपका पूर्व, ये पश्चिम, ये उत्तर और ये हो गया आपका दक्षिण। आपको कुछ नहीं करना, बहुत सरल है। इस चिन्ह को उठाना है ऐसे और इस चिन्ह को यहां पर रख दो। कहां पर रख दो इस चिन्ह को? यहां पर रख दो। ये चिन्ह रख दो आप यहां पर रख दिया। कौन सी दिशा हो गई? उत्तर पूर्व से दक, उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर। तो उत्तरी गोलार्ध में किधर चलेगी हवा ये? जी उत्तरी गोलार्ध में चलेगी उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर। दक्षिण, आज इस टॉपिक को पूरा करेंगे भैया, आप समझना है तो आप समझ लेना। उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर, उत्तरी गोल, उत्तरी ध्रुव में ये जो ध्रुवीय पवन है वो उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर चलेगी। यहां चलते हैं तो यहां पर क्या है देखो, ये नीचे आते हैं, ये हाई प्रेशर है, है ना, ये लो प्रेशर है। तो यहां से जो पवन है वो इस दिशा में चलेगी। यहां से जो पवन है इधर तो इसको जाने के लिए कोई रास्ता है नहीं, तो बेचारी इधर ही जाएगी ना, तो इधर जाएगी। तो अब इसका दायां किधर है देखो, दायां किधर है इसका? दायां है इधर। कहां है दायां? इधर है दायां, है ना, इधर है ना। इधर मुड़ते हैं तो अपन इल्ला हाथ देते हैं, है ना, इल्ला हाथ यानी मारवाड़ी में इल्लो हाथ। तो अब हवाएं इस दिशा में चलेगी, ठीक है। अब जो हवाएं होगी वो इस दिशा में चलेगी।
हवाएं किस दिशा में चलेगी? इस दिशा में। एक बात दिमाग में रख लेना, जो ऊपर है उसका ठीक नीचे होगा, ऊपर जो होगा उसका ठीक उल्टा नीचे होगा, ऊपर जो होगा ठीक उसका उल्टा नीचे होगा। ठीक है, मैंने नीचे वाली सही चलाई है क्या? नीचे वाली मैंने उल्टी चला दी, रुको। हाँ सॉरी, इधर तो दायां है, बाएं चलेगी, ये तो बाएं चलेगी। दक्षिण ध्रुव है ना, ये रूल भूल गया अभी मैं, ये रूल भूल गया अभी, नीचे मैं ये रूल भूल गया था। नीचे दक्षिण में, दक्षिण में तो बाएं मुड़ेगी, और मैंने कहा था कि ये दायां है और मैंने दाएं मोड़ दी। आपने कहा नहीं कि गुरुजी दाएं नहीं, नीचे दक्षिण ध्रुव है तो दक्षिण ध्रुव में तो बाएं लेफ्ट मोड़ो, तो लेफ्ट तो इसका इधर हुआ, लेफ्ट तो इसका किधर हुआ, इधर हुआ, तो ये हवाएं तो इधर जानी चाहिए क्योंकि रूल यही है ना। ये रूल भी भूल जाते हैं, अब मैं आपके सामने भूल गया, भूल गया, देखो देख लो, ये रहा दक्षिण में बाएं, तो दक्षिण में आपने इसको बाएं मोड़ दिया, तो चिन्ह क्या बन गया, ये बन गया। अब इस चिन्ह को यहां पर रख दो, दक्षिण में किस दिशा से किस दिशा की ओर चलेगी लिख दो, उत्तर, दक्षिण पूर्व से, दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम। अब बताओ इसमें कोई दिक्कत है? ध्रुवीय पवनों में दो क्वेश्चन बनेंगे आपके कि जो ध्रुवीय पवन है वो किस दिशा से किस दिशा की ओर चलती है। तो हमने देख लिया, दोनों का ही देख लिया हमने, उत्तरी गोलार्ध का भी हमने देख लिया है, दक्षिणी गोलार्ध का भी हमने देख लिया है। उत्तरी गोलार्ध में उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर चलेगी और दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर चलेगी। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, इसको तो अंधविश्वास कहते हैं सरिता जी। ऐसा नहीं कि मैं बोल दूं वो ही सही है, हम भी तो इंसान है, हमसे गलती हो सकती है। हमें अपना विवेक भी याद रखना है हमेशा, हमें अपने विवेक से भी डिसीजन लेना है। दोस्त ये तो हो गया। अब सेकंड जो पवन है हमारी वो है पछुआ पवन है, तो लिखो सेकंड में लिखो आप पछुआ पवन है। सेकंड जो हवाएं हैं हमारी पछुआ पवन, ये भी दो दिशा में चलेगी आपकी, एक तो उत्तरी गोलार्ध में, गोलार्ध में, और एक हो गई आपकी दक्षिणी गोलार्ध में, दक्षिणी गोलार्ध में। दिशा ज्ञात करनी है हमें, किस दिशा में चलेगी। आइए दिशा की चर्चा करते हैं। यहां पर देखो ये क्या है, हाई प्रेशर एरिया है। ये जो है आपका क्या है, हाई प्रेशर एरिया है, और ये लो प्रेशर एरिया है। अब ये बताओ कि इस हाई प्रेशर से दोनों दिशाओं में हवा चलेगी कि केवल एक दिशा में? हाई प्रेशर है यहां पर, तो इस हाई प्रेशर से दोनों दिशाओं में चलेगी कि एक दिशा में चलेगी? बताओ। दोनों दिशा में चलेगी। यहां से जो हवाएं हैं वो ऊपर भी जाएगी, ठीक है, यहां से जो हवाएं हैं वो ऊपर की ओर भी चलेगी और नीचे की ओर भी चलेगी। जो नीचे की दिशा में चलेगी वो कहलाएगी व्यापारिक पवनें, और जो ऊपर की ओर दिशा में चलेगी वो कहलाएगी पछुआ पवनें। याद रखना, ये बात अपने दिमाग में बिठा लेना कि उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायु दाब से दोनों दिशाओं में हवा जो है वो चलेगी। पहले बात कर रहे हैं पछुआ पवन, ऊपर की ओर दिशा में चलेगी, ऊपर की दिशा में चलेगी तो बताओ तीर का निशान ऊपर है तो रूल तो वही है, रूल तो यही है कि ऊपर की राइट में यानी दाएं मुड़ेगी। तो बताओ इनकी दिशा, इनका दायां कौन सा होगा, दायां कौन सा होगा बताओ? ये हुआ ना दायां, यही तो हुआ। देखो मुंह ऊपर है तो दायां ये होगा। तो ये जो हवाएं हैं वो कैसे चलेगी बताओ? ये जो हवाएं हैं वो ऐसे चलेगी, ऐसे कैसे चलेगी? ये ऐसे चलेगी, है ना, ऐसे ही चलेगी। किसी को कोई डाउट है भाई? देखो उत-, उत्तरी गोलार्ध है और उत्तरी गोलार्ध में दाएं मोड़ना है तो दायां इधर वाला हो गया, तो ये ऊपर की ये दिशा हो गई। अब इसको दिशा सूचक यंत्र में रखते हैं हम, इस चिन्ह को अगर ऐसे रखते हैं हम दिशा सूचक यंत्र में, तो हवाएं किधर से किधर चल रही है? पश्चिम दक-, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर चल रही है, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर चल रही है। लिख दो, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर, उत्तर पूर्व की ओर, ठीक है। यहां किसी को कोई दिक्कत, यहां किसी को कोई दिक्कत? ये पछुआ पवने हैं, नीचे वाली चलते हैं दक्षिणी गोलार्ध में, ये हाई प्रेशर एरिया है, ये जो है वो लो प्रेशर एरिया है। तो यहां पर भी हवाएं दोनों दिशा में ही चलेगी, दोनों दिशा में चलेगी, तो आधी हवा इधर आएगी, आधी जाएगी इधर, ऊपर वाली व्यापारिक और ये वाली पछुआ पवन है। अब देखो चूंकि तीर का निशान नीचे है तो बताओ यहां हम इसको बाईं ओर मोड़ेंगे तो किस दिशा में चलेगी हवा? बाईं ओर मोड़ो, बायां कौन सा है बताओ, कौन सा है मेरा बायां? मेरा जो बायां है वो कौन सा है?
जल्दी से बताओ। यहां पर बायां कौन सा होगा? बाएं की तो बाएं ओर मुड़ेगी, तो बाएं ओर मोड़ेंगे हम तो ये जो हवाएं हैं वो किस दिशा में चलेगी बताओ? ये चलेगी इधर, इसके, इसकी, इसकी, आ, इसकी ओर चलेगी, ऐसे ऐसे चलेगी। और ये इस तीर को इस निशान पे रखो, कलर चेंज करता हुआ रखता हूं, देखो ऐसा ही तो है ये निशान, ये लो मैंने रखा। तो किधर से किधर चली? उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर, उत्तर पश्चिम से, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर। कोई डाउट है आपको इस चीज में? डाउट है तो फटाफट पूछ सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। आप पढ़ा, आप यहां पर कमेंट करके बताएं ना क्या दिक्कत है, आप बताएं, अपने भाव को व्यक्त करें। अब मैं देखो, मेरा जितना ज्ञान है मैं उसके अकॉर्डिंग आपको पढ़ाने का प्रयत्न कर रहा हूं। हो सकता है बिल्कुल है भी कि आप हमसे अच्छा पढ़ा सकते हैं, आप हमसे दूर हैं, लेकिन दूर आप शरीर से हैं। आज डिजिटल टाइम है, आप बताएं हमें, अपनी वॉइस रिकॉर्ड करके भेजें, हम आपकी बात सुनेंगे, हम उस चीज को इंप्लीमेंट करेंगे, ठीक है। इसके बाद तीसरा जो आता है आपका, वो कौन सी पवनें आती है? व्यापारिक पवनें। पहली तो व्यापारिक पवनें को व्यापारिक पवनें क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जो व्यापारिक पवनें हैं ये व्यापार में सहायता करती थी। पुराने जमाने में जो बड़े-बड़े शिप चलते थे ना, पाल वाले, ऐसे पाल बने होते थे, पर्दे लगे होते थे, तो पर्दे लगे होने के कारण व्यापारिक पवनें जो है उन पवनों को, पवन जो है उन पर्दों को धक्का देती थी, जिससे पानी की जहाजों को चलाने में सहायता मिलती थी। बिना इंजन के चलती थी वो, केवल हवाओं से, तो इससे इसका जो है बेनिफिट होता था। अब देखिए यहां से जो ये पवन चलेगी इधर, ये जो पवन चलेगी इसका बायां क्या होगा? इसका जो बायां होगा वो क्या होगा? इसका जो बायां होगा वो क्या होगा? इसका बायां होगा ये वाला भाग। तो ये जो व्यापारिक पवनें हैं ये किस दिशा से किस दिशा की ओर चलेगी? ये जो व्यापारिक पवनें हैं इनकी दिशा जो होगी वो क्या होगी? इधर रखोगे इसको तो कौन सी दिशा होगी? देखो ये वाली दिशा होगी ना, उत्तर पूर्व से, उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम की ओर चलेगी व्यापारिक पवनें। यहां पर लिख देता हूं, तीसरी पवन है व्यापारिक पवन। दो भागों में बांट देना है हमें इनको भी, उत्तरी गोलार्ध वाली और दक्षिणी गोलार्ध वाली, दक्षिणी ये जो दिशा पहली है उत्तरी गोलार्ध में, इसकी जो दिशा हो गई वो ये हो गई उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर, उत्तर पूर्व से उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर। और यहीं पर जो है वो देखो, ये जो व्यापारिक पवनें होगी, अब देखो यहां पर ये हवाएं किस दिशा में मुड़ेगी, यहां पर तो दाएं मुड़ी है, यहां पर बाएं मुड़ेगी, तो बाएं मुड़ेगी तो ये किधर चलेगी, बाएं मुड़ेगी तो हाई प्रेशर से जो ये हवाएं हैं वो इधर मुड़ जाएगी, इधर इधर, क्योंकि बायां इधर ही तो हो गया ना इसका, ये ऐसे चलेगी, ठीक है। तो इसको यहां पर रखेंगे तो किधर से किधर चली, पूर्व, दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर, दक्षिण पूर्व से, है ना, दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर। और यही आपकी तीन पवनें हैं जो आपको याद रखनी है। अब बताओ यहां आपको कोई दिक्कत आई है तो बताएं। सपना शर्मा जी, ये कोई रूल नहीं होता है कि टॉपिक, देखो सिलेक्शन होना या नहीं होना, आप कह रहे हो ना, आप किन को कह रहे हो, आप इनको कह रहे हो शंकर जी को, है ना, कि आपको अगर इतना टॉपिक तैयार है तो आपका क्यों नहीं सिलेक्शन हुआ। तो फिर आप ये भी क्वेश्चन कर सकते हो अपनी कोचिंग में जाकर, जिन कोचिंग में आप जिन टीचरों से पढ़ते हो ना, आर एस I S की जो कोचिंग होती है उसमें जाके हम I S के टीचर से पूछे कि सर आप जब हमें इतना पढ़ा रहे हो तो आप क्यों नहीं I S बने। याद रखना, जो बंदा हारता है या जो सिलेक्ट नहीं होता है, यानी हारा हुआ ज्यादा विद्वान होता है। जितना ज्यादा आप असफल हो उतना ज्यादा आपका ज्ञान बढ़ता है, सफलता से ज्ञान नहीं बढ़ता है। एक बच्चा दस बार exam में फेल हो गया है और एक बच्चा पहली बार में exam क्रैक कर गया है, बताओ दोनों में से ज्ञान किसका ज्यादा है? ज्ञान किसका ज्यादा है?
जीतने वाले को यह पता है कि हम जीते कैसे। जीतने वाले को, सेलेक्ट होने वाले को, सफल होने वाले को यह तो पता है कि हम सफल कैसे हो सकते हैं, लेकिन उसको यह नहीं पता होता कि असफलता के कारण क्या है। वो कभी नहीं बता सकता कि आप क्या ना करें जिससे आप असफल हो सकते हो। तो सिलेक्शन होना नहीं होना ये अलग मैटर है, और ज्ञान होना न होना ये अलग मैटर है। बहुत सारे ऐसे टीचर भी हैं, आप जब टीवी पे देखते हो, सोशल मीडिया में देखते हो, यूपी बिहार में ऐसे ऐसे फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड के टीचर जिनको ये नहीं पता होता, उनको पूछा जाता है कि यूपी का मुख्यमंत्री कौन है, तो वो प्रधानमंत्री जी को नाम बता देते हैं कि मोदी जी हैं। वो टीचर लगे हुए हैं आज, वो टीचर लगे हुए हैं कि नहीं है? rajasthan में भी ऐसे बहुत सारे टीचर आपको देखने को मिल जाएंगे जिनको यह नहीं पता होता है कि सीएम और पीएम में अंतर क्या है, इनके लिए कौन सा अनुच्छेद है। तो इसका अर्थ यह नहीं है कि जो सफल है वो ज्ञानवान है। ज्ञान और सफलता का कोई बहुत ज्यादा गहरा लेना देना नहीं होता। हम बहुत सारे ऐसे हमारे मित्रों को जानते हैं जिनके पास बहुत अच्छा ज्ञान है, लेकिन किन्हीं न किन्हीं परिस्थितियों के कारण सफल नहीं हो पाते हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो सफल हो गए हैं लेकिन उनको पता ही नहीं है कुछ भी। हाँ, ये बात सत्य बात है, ये बात सत्य है कि दुनिया उगते हुए सूरज को सलाम करती है और अस्त होते हुए सूरज को देखकर हंसती है। तो जो सफल हो गया वो सबकी नजर में सफल है, चाहे उसके पास कुछ कुछ भी ना हो। और जो असफल हो जाता है वो सबकी नजर में असफल है, चाहे वो कितना भी ज्यादा विद्वान क्यों ना हो। रामायण में आप देखते हैं कि भगवान श्री राम और रावण, रावण सबसे ज्यादा बड़ा विद्वान, यानी राम और रावण की तुलना करोगे आप तो रावण से बड़ा कोई विद्वान नहीं है, रावण से बड़ा धनवान कोई नहीं है, और रावण से बड़ा योद्धा कोई नहीं है। अगर राम जी और रावण की तुलना करें तो राम जी के सामने रावण बहुत बड़ा योद्धा है। ज्ञान ज्यादा रावण के पास, शक्ति ज्यादा रावण के पास, युद्ध कौशल ज्यादा रावण के पास, धन ज्यादा रावण के पास। और अगर भक्ति की बात करें तो रावण इस सृष्टि में जब भी नाम आता है कि भगवान भगवान शिव के सबसे बड़े भक्त कौन से हैं, तो रावण का नाम आता है सबसे पहले, राम जी का नाम नहीं आता। हालांकि राम जी भी भगवान शिव के भक्त थे, लेकिन जब भी पूछा जाएगा कि रावण के सबसे बड़े भक्त कौन है, सॉरी शंकर जी के सबसे बड़े भक्त कौन है, तो रावण ही आएंगे। लेकिन फिर भी इतना ज्यादा ज्ञान होते हुए, इतना ज्यादा सब कुछ होते हुए, फिर भी राम रावण रावण जो है वो हार गया, है ना। हुआ कि नहीं हुआ? हुआ ना। तो ऐसा कोई मैटर नहीं है कि कोई व्यक्ति अगर कोई अच्छा ज्ञाता है तो वो सफल है तभी ज्ञाता है।
इतनी बड़ी रामायण कैसी पढ़ी जाए तो एक बात याद रखना कि जब महीने का पाँच तारीख आता है ना तो फिर खाते में पचास हज़ार का मैसेज नहीं आएगा, दस हज़ार का मैसेज आएगा। यानी शॉर्टकट जो है ना, वो सफलता तक नहीं पहुँचा सकती है। चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गया टॉपिक, अब इसके बाद कुछ नहीं बचा है। इससे ये तीन ही क्वेश्चन बनते हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। ये तीन ही क्वेश्चन जो है वो बनते हैं। अब यहाँ से थोड़े से क्वेश्चन और बनते हैं, है ना, तो मैं उनको आगे आपसे डिस्कस करता हूं। ये पहली पवने हो गई ना, पछुआ पवने हो गई, इनकी डिटेल पढ़ा दी ना आपको मैंने। ये जो पछुआ पवन है ना, ये जो पछुआ पवन है, इनको कई अन्य नामों से भी जाना जाता है, ठीक है। ये इनको कई अन्य नामों से भी जाना जाता है। ये 45 डिग्री से लेकर और साढ़े छियासठ डिग्री तक है। तो इन पछुआ पवनों को अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग डिग्री पर अलग-अलग, जैसे कि जो पछुआ पवनें 40 डिग्री पर चलती है, जो पछुआ पवनें 40 डिग्री पर चलती है उन्हें क्या कहा जाता है? 40 डिग्री पर चलने वाली पछुआ पवनों को गरजता चालीसा कहा जाता है। गरजता चालीसा, गरजता चालीसा कहा जाता है 40 डिग्री पर। इसी 40 डिग्री पर इनको दहाड़ती चालीसा भी कहा जाता है, दहाड़ती चालीसा। ये सब चीजें आगे लिखी हुई है चालीसा। जब ये पवनें 50 डिग्री पर पहुँचती है तो 50 डिग्री पर इनकी गति और ज्यादा बढ़ जाती है, यानी 50 डिग्री पर पहुँचती है तो इनकी गति जो है वो, तो इनकी जो गति है वो और ज्यादा तेज हो जाती है। तो इन्हें क्या कहा जाता है? भयंकर या डरावनी पचासा कहा जाता है। भयंकर डरावनी पचासा, ठीक है। और जब ये 60 डिग्री पर पहुँच जाती है तो 60 डिग्री पर इनकी गति इतनी तेज हो जाती है कि इन्हें चीखता साठा कहा जाता है। चीखता साठा, चीखता साठा। तो ये आप याद रख सकते हो, पछुआ पवनों के बारे में है ये। इसके बाद देखिए सामयिक पवने या मौसमी पवने की बात करते हैं। मानसून शब्द की उत्पत्ति अरबी भाषा के शब्द से हुई है, मौसम से, जिसका अर्थ क्या होता है? मौसम ही होता है। जो पवन ऋतु परिवर्तन के साथ अपनी दिशा पलट लेती है उन्हें मानसूनी पवन कहते हैं। यानी सर्दी की अलग हवाएँ, गर्मी में अलग हवाएँ, यानी मौसम के अनुसार जो हवाएँ बदलती है जो मौसम के अनुसार हवाएं बदलती है वो क्या कहलाती है? मौसमी पवन कहलाती है या मौसमी हवाएं जो है वो कहलाती है। ग्रीष्म ऋतु में मानसून पवनें समुद्र से स्थल की ओर चलती है। जब ग्रीष्म ऋतु होती है तो जो हवाएं चलती है वो किस दिशा से किस दिशा की ओर चलेगी? समुद्र से और स्थल की ओर चलती है। यहां पर चित्र नहीं आएगा। और शीत ऋतु में ये कहां चलती है? स्थल से समुद्र की ओर चलती है। ये मान लीजिए आपका समुद्री भाग है, ठीक है, और ये आपका जो है वो स्थलीय भाग है, ये है स्थल और ये है जल। तो जब ग्रीष्म ऋतु होगी तो यहां पर क्या बनेगा? हाई प्रेशर बनेगा, उच्च दाब बनेगा। ग्रीष्म ऋतु में क्या बनेगा? यहां पर उच्च दाब बनता है। तो यहां से जो हवाएं हैं वो इधर चलती है, किधर चलती है? इधर। और जब शीत ऋतु होती है तो यहां पर जो है वो क्या बनता है? उच्च दाब बनता है और ये हवाएं इधर की ओर जो है वो चलती है। नेक्स्ट देखिए, स्थानीय पवनें। कुछ पवनें ऐसी भी है जो स्थानीय मौसम को प्रभावित करती है। सामान्यतः स्थानीय पवन छोटे क्षेत्र को प्रभावित करती है, जैसे लू हो गई आपने, शीतलहर हो गई आपने, यानी एक छोटे क्षेत्र में जो पवन चलती है उसे स्थानीय पवन कहते हैं, जो हर स्थान पर अलग अलग होती है। ठीक है, मुख्यतः ये चार प्रकार की होती है, समुद्र समीर एवं स्थल समीर कहते हैं इनको, घाटी समीर एवं पर्वतीय समीर। समीर यानी पवन ही होती है, समीर थोड़ी सी तेज गति से चलती है। फिर गर्म पवन और ठंडी पवन। गर्म और ठंडी पवन से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, याद कर लेना। समुद्री समीर या स्थल समीर किसे कहते हैं, चित्र के जरिए समझ लो। ये देखो, देखो क्या होता है इसमें, समुद्र समीर और स्थल समीर समुद्र तटों और झीलों के आसपास के क्षेत्रों में चला करती है। दिन के समय स्थल भाग समुद्र या झील की अपेक्षा शीघ्र और अधिक गर्म हो जाता है। पानी हमेशा धीरे धीरे गर्म होता है। आपने देखो कि आप अपने जैसे दोपहर के समय पानी रख दो एक थाली में डाल के, बाल्टी में डाल के सूर्य के आगे, तो आप देखोगे कि पानी धीरे गर्म होगा और जो आपका फर्श है वो जल्दी गर्म हो जाता है। तो दिन के समय क्या होता है, ये जो स्थलीय भाग है वो जल्दी गर्म हो जाता है। तो जल्दी गर्म होने के कारण क्या होगा, ये यहां पर उच्च दाब बनेगा और उच्च दाब बनेगा तो हवाएं चलेगी इधर। क्या होता है देखो, ये क्यों आ गया, क्या कहा गया है यहां पर देखो, इस कारण स्थल भाग पर स्थानीय निम्न वायु दाब विकसित होता है और इसके विपरीत समुद्र या झील पर उच्च वायु दाब होता है। और वायु दाब में अंतर होने के कारण समुद्र से स्थल की ओर वायु जो है वो चलती है, इसे समुद्री समीर कहते हैं। ठीक है, सॉरी, आगे चलते हैं।
यहां पर कोई टाइपिंग मिस्टेक हुई है ना। रात के समय स्थल भाग शीघ्र ठंडा हो जाता है और इसके परिणाम स्वरूप स्थल भाग पर उच्च वायु दाब होता है और समुद्री भाग पर अपेक्षाकृत निम्न वायु दाब होता है। अतः पवन स्थल भाग से समुद्र की ओर चलती है और ऐसी पवनों को स्थल समीर कहते हैं। सीधा सीधा याद रखना है। देखो, दिन के समय समुद्र में क्या बनेगा? उच्च दाब बनेगा। क्या बनेगा? उच्च दाब बनेगा। दिन के समय समुद्र या महासागर या झीलों के पास जो होगा वो उच्च दाब होगा, और स्थल भाग जो है जो कि धीरे धीरे गर्म हो रहा है वहां पर निम्न वायु दाब होगा। तो क्या होगा कि सार उच्च दाब से यानी समुद्र से स्थल की ओर चलेगी, समुद्र से स्थल की ओर चलेगी, तो इसे हम क्या कहेंगे? समुद्री समीर, यानी समुद्र की हवा, समीर यानी हवा। और शाम के समय, रात के समय जो है वो जो हमारा स्थलीय भाग है उस पे उच्च दाब बनेगा, दाब बनेगा और समुद्र की ओर जो है वो निम्न वायु दाब बनेगा। तो हवाएं स्थल से समुद्र की ओर चलेगी, तो इसे हम क्या कहेंगे? इसे हम कह देंगे जो है वो स्थलीय समीर। इसके बाद आगे चलते हैं, इस चित्र के जरिए आप समझ सकते हो घाटी समीर और पर्वतीय समीर। इसमें क्या होता है, दिन के समय पर्वतीय ढाल या घाटी की अपेक्षा पर्वतीय ढाल, पर्वतीय जो ढाल है यानी ये एक पर्वत है, ठीक है, ये एक पर्वत है मान लीजिए, ये इसकी ढाल हो गई ना, यही तो है ढाल इसकी, ये जो, और एक पर्वत मान लीजिए ये है और इसकी ढाल ये है, और ये क्या है? घाटी है, ये क्या है? घाटी है। तो क्या कहा गया? पर्वतीय ढाल घाटी की अपेक्षा, ये जो ढाल है इस घाटी की अपेक्षा अधिक गर्म हो जाती है, तो यहां पर क्या बनेगा? उच्च दाब बनेगा। यहां पर क्या बनेगा? अब उच्च दाब बनेगा, और यहां पर क्या बनेगा? निम्न दाब बनेगा। तो हवाएं कैसे चलेगी बताओ, जल्दी से बताओ। तो घाटी तल पर वायु दाब अधिक होता है तथा वायु दाब कम होता है, ढालों पर वायु दाब कम होता है और घाटी तल पर वायु दाब अधिक होता है। अतः दिन के समय घाटी तल से वायु मंद गति से पर्वत ढालों की ओर चलती है। सॉरी, क्या बात लिख दिया मैंने यहां पर, यहां पर तो बनेगा निम्न वायु दाब और यहां पर बनेगा उच्च वायु दाब। तो हवाएं ऐसे चलेगी, ऐसे चलेगी हवाएं, ठीक है। चित्र के जरिए समझेंगे इसको, चित्र है आगे, आप देखो चित्र को समझो। ये देखिए यहां पर जब क्या बनेगा, निम्न वायु दाब बनेगा और यहां पर बनेगा उच्च वायु दाब। तो हवाएं कैसे चल रही है, उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर आएगी।
आई, यहां पर बना आपका उच्च वायु दाब और यहां पर निम्न वायु दाब बना, तो हवाएं कैसे चली? हवाएं चली ऐसे। हवाएं कैसे चली? ऐसे चली, यानी ये हवाएं गोल घूमती रहेगी। जहां निम्न दाब होगा वहीं उसी दिशा में हवाएं जो है वो चली जाएगी। ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, यहां से क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। क्वेश्चन पूछा जाएगा यहां से गर्म पवनें कौन कौन सी है, जैसे लू हो गई राजस्थान में चलती है, 45 से 50 डिग्री टेम्परेचर तक पहुंच जाती है। क्वेश्चन पूछा जाएगा फॉन या फोहन जो गर्म हवा है, या क्वेश्चन पूछा जाएगा निम्न में से कौन सी गर्म हवा है, निम्न में से कौन सी गर्म पवनें हैं, निम्न में से कौन सी ठंडी पवनें हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। या निम्न में से कौन सी गर्म पवन नहीं है। तो देखो लू तो राजस्थान में अपने भारत में चलती है, जून जुलाई मई तथा जून के महीने में चलती है। इसके बाद फोहन या फान, ये अल्प्स पर्वतमाला के अल्प्स पर्वतमाला पर ये चलती है, 15 डिग्री से लेकर और 30 डिग्री तक ये जो है होती है। और ये यहाँ की क्या है, शुष्क गर्म स्थानीय पवन जी आपने गर्म हवा पर लू का, तो ये अल्प्स पर्वत के आसपास के ढालों में जो है इसको क्या कहा जाता है, फहान या फोन कहा जाता है। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि फान किस पर्वत श्रृंखला पर चलती है, अल्प्स पर्वत पर। चिनुक नामक हवा है, चिनुक कहाँ चलती है, संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, रॉकी पर्वतमाला, है ना, ये थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। ये भी गर्म पवन है, याद रखना, बस इतना याद रखना, चिनुक संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, रॉकी पर्वत, ऐसे लिख लेना। गरम, गरम के नीचे लू लिख देना, ठीक है। लू तो अपन पर तो भारत है, भारत में चाला है। फोहन या फान यहां लिख देना आप अल्प्स पर्वत। इसके बाद चिनुक, चिनुक के आगे लिख लेना संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और रॉकी पर्वत, बस ऐसे याद करोगे हो जाएगा। इसके बाद आती है आपका शिरोको। शिरोको ये कहां चलती है आपकी, ये चलती है सहारा के रेगिस्तान में, ठीक है। और इन्हें क्या कहा जाता है, ब्लड रेन भी कहा जाता है, रक्त वर्षा भी कहा जाता है सिरोको को। क्यों, क्यों कहा जाता है सिरोको को, क्योंकि यहां जब ये हवाएं चलती है तो यहां से सहारा क्षेत्र की लाल मिट्टी आती है उड़ उड़ कर, है ना, लाल मिट्टी उड़ उड़ कर आती है, इसीलिए इसको जो है वो रक्त वर्षा भी कहा जाता है। और इसमें वर्षा भी होती है, सिरोको हवाओं के साथ जब लाल मिट्टी उड़ के आती है तो साथ में वर्षा होती है, तो पानी में लाल मिट्टी मिलने के कारण पानी का रंग लाल जैसा हो जाता है। ब्लैक रोलर ये कहां चलती है, उत्तरी अमेरिका के अंदर, ठीक है, याद रखना। योमा, योमा कहां चलती है, जापान में, ठीक है। इसके बाद टेम्पोरल, टेम्पोरल मध्य अमेरिका में।
सिमूम, सिमूम चलती है अरब के रेगिस्तान में। और सामून, सामून चलती है ईरान व इराक में। और सामल, सामल जो है वो ये चलती है इराक, ईरान और अरब के मरुस्थलीय क्षेत्रों में, ठीक है। इसके बाद आती है आपकी सिस्टन, सिस्टन जो है वो पूर्वी ईरान में चलती है। हबूब, हबूब जो है वो सूडान, उत्तरी सूडान, ठीक है, उत्तरी सूडान में चलती है। काराबुरान, काराबुरान जो है वो मध्य एशिया के अंदर तारीम बेसिन की उत्तर पूर्व में जो है वो ये चलती है। और एक होती है आपकी कोइम, कोइम गेंग, कोइम गेंग जो है ये फोहन के समान ही है तथा जावा द्वीप इंडोनेशिया में ये चलती है। इसे तंबाकू की फसल को नुकसान पहुंचता है इंडोनेशिया की। इसके बाद आती है आपकी हरमटन। हरमटन जो पवन है ये कहां पर चलती है? इसी को डॉक्टर हवा भी कहते हैं। डॉक्टर हवा क्यों कहती है कि जब ये हवा चलती है ना तो इससे मौसम बड़ा सुहावना हो जाता है, और जब मौसम सुहावना हो, ठंडी ठंडी हवा चले, तो फिर कैसा लगता है मन को? मन को बड़ा अच्छा लगता है, दिल खुश हो जाता है। और जब दिल खुश हो जाता है तो बीमारियां कम होती है। तो ये जो हरमटन है ये चलती है आपकी उत्तर पूर्व तथा उत्तर पूर्वी दिशा में, और ये जो है वो अफ्रीका के पश्चिम तट पर जो है वो चलती है और आर्द्र हवा में शुष्कता लाती है, जिसमें मौसम सुहावना स्वास्थ्यप्रद हो जाता है। इसी कारण इसे गिनी तट पर, कहां पर? गिनी तट पर जो है डॉक्टर हवा भी कहते हैं। फिर आती है आपकी ब्रिक फील्डर। ब्रिक फील्डर जो है ऑस्ट्रेलिया में चलती है। फिर आती है आपकी नॉर्वेस्टर, ये उत्तरी न्यूजीलैंड में चलती है। और फिर आती है आपकी सेंट सेंटाइना, सेंटाइना जो है वो कैलिफोर्निया में चलती है, ठीक है, गर्म हवा है ये। एंड जोंडा, जोंडा जो है वो आपकी अर्जेंटीना और उरेव, उरेव में चलती है, ठीक है। इसके बाद आती है आपकी ठंडी हवाएं। ठंडी हवाओं में भारत में तो कौन सी चलती है? शीतलहर, याद रखना। इसके बाद आगे चलते हैं तो मिस्टूल, मिस्टूल जो है आपकी ये ध्रुवीय प्रदेशों में चलने वाली हवा है, ठीक है। इसके बाद आती है बोरा, बोरा इटली और युगोस्लाविया में चलती है। ब्रिज, ब्रिजड या हिम झंझावत, ठीक है, ये आपकी चलती है साइबेरियन क्षेत्र में, कनाडा, संयुक्त राज्य अमेरिका में चलती है। इसके बाद इसको क्या कहा जाता है? स्थानीय नाम इसका पुर्गा या बुरान भी है। फिर आती है नार्टे, नार्टे जो है वो दक्षिणी संयुक्त राज्य अमेरिका में चलती है, शीत पवन है ये। और फिर आती है आपकी पेपेरा, पेपेरा जो है वो अर्जेंटीना, चिली के अंदर जो है वो चलती है, ठंडी हवा है ये। इसके बाद ग्रेगो, ग्रेगाले, ग्रेगाले जो है वो दक्षिणी यूरोप में चलती है।
जूरन जो है वो जुर्रा पर्वत पे चलती है स्विट्जरलैंड में। कहा? जूरन, जूरन कहाँ चलती है? जूरा पर्वत है स्विट्जरलैंड में, ठीक है। और जेनेवा झील है इटली की, यहाँ पर रात्रि के समय चलती है ये। मेस्ट्रो, मेस्ट्रो जो है भूमध्य सागरीय क्षेत्र में। पूना, पूना जो है वो एंडीज क्षेत्र में चलती है। पापागायो, पापागायो जो है वो मैक्सिको के तट पर चलने वाली शुष्क और शीतल ठंडी हवा है, याद रखना ये। और पोनंत ये भूमध्य सागरीय क्षेत्र में चलती है। वीरासेन, वीरासेन, वीरासेन जो है पेरू तथा चिली के तट पर चलती है। दक्षिणी ब्रस्टर न्यू साउथ में चलती है। और वाइज फ्रांस में। लेबा, लेबांटर, लेबांटर जो है वो दक्षिणी स्पेन में जो है वो चलने वाली शक्तिशाली ठंडी हवाएं हैं। और ये टॉपिक आपका पूरा हो गया। गर्म और ठंडी हवाएं आपको ऐसे ज्यादा रट्टा मारने की जरूरत तो है नहीं, बस बेसिक सा दोनों का एक ऐसे लिख लो ऊपर आमने सामने, आपको बेसिक पता रहना चाहिए कि कौन सी ठंडी है कौन सी गर्म है। REET के अंदर जो बेसिक लेवल में पूछा जाएगा वो यही पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सी हवा है जो, ये कौन सी पवन है जो ठंडी है और कौन सी जो पवन है वो गर्म है, बस इतना ही पूछा जाएगा। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, टेलीग्राम पे आप जरूर जुड़ जाना। बाकी जो समझने वाली बात है वो है आपकी जो आ, व्यापारिक पवन है, पछुआ पवन है और ध्रुवीय पवन है, उनकी दिशा है, वो मैंने आपको समझाने का प्रयत्न किया है। आशा करता हूं कि मेरे द्वारा जो प्रयत्न किया जा रहा है वो आपको अच्छा लगा, आपको कुछ हद तक समझ में आया। आपको कैसा लगा फीडबैक में जरूर बताइएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। अब आपका कौन सा टॉपिक बचा है, एक बार अगर आपके पास सिलेबस का प्रिंट आउट है, है ना, प्रिंट आउट निकालना है तो सिलेबस का निकाला करो। सिलेबस का प्रिंट आउट हर बच्चे के पास होना चाहिए और जहां पर भी आप पढ़ते हो उस टेबल के पास, उस बेड के पास, उस आ, मेज के पास वो हमेशा चिपका हुआ होना चाहिए और आपको पता होना चाहिए कि सिलेबस की एक एक लाइन कहां पर लिखी हुई है। तो सिलेबस आपका जो भी है वो आपके पास है। तो अब आपका टॉपिक देखो, हमने वायुमंडल पढ़ लिया, संरचना पढ़ ली, अब आपका एक टॉपिक बचा है मात्र एक, वो है महासागर, ज्वार भाटा, धाराएं और जल थल वितरण। इसकी शुरुआत कल करेंगे, दो दिन का टॉपिक है, दो दिन में हो जाएगा। इसके बाद SST की शिक्षण विधियां करेंगे और फिर आपका सिलेबस पूरा हो जाएगा। ये दो तीन दिन हमने थोड़ी सी छुट्टी कर दी, इसीलिए जो है आपका हिस्ट्री का जो पार्ट है रीट लेवल वन और रीट लेवल द्वितीय, वो थोड़ा सा जो है वो बीच में पेंडिंग रह गया है और कला संस्कृति का टॉपिक थोड़ा सा बीच में रह गया है। नहीं नहीं, सारी का आपको याद नहीं करना है। जैसे भारत में लू चलती है, ऐसे चिनुक कहाँ चलती है, ऊपर की तीन तीन याद कर लेना आप, वो ऊपर वाली तीन है ना वो ही ज्यादा मोस्ट है दोनों में ही, गर्म और ठंडी में।
तो एक टॉपिक बचा है आपका SST का और फिर शिक्षण विधियां और दो तीन टॉप पांच सात टॉपिक आपके बचे हुए हैं हिस्ट्री के और कला संस्कृति के, जो कि कॉमन है, उनकी भी हम प्रयास करेंगे कि 10 तारीख तक आपके सारे टॉपिक क्लियर हो जाए। 10 तारीख तक आपका सिलेबस पूरा हो जाएगा। ये दो तीन दिन छुट्टी नहीं करते तो अभी हो जाता। वैसे हमने आपको जितना करवाया है, हमने जितना आपको कहा था उतना पूरा आपका ऑलमोस्ट हो चुका है। तो आशा करता हूं कि आपको ये जो सेशन है वो निश्चित तौर पर आप जब पेपर देने जाओगे तो आपको निश्चित तौर पर यहां से बेनिफिट होगा। और एक बार जैसे सिलेबस पूरा हो जाएगा तो हम आगे क्या करने वाले हैं, इसके बाद हम SST के वन लाइनर क्वेश्चन करेंगे, फिर इसके बाद हम इनके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेंगे। तो अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आप सब लोगों ने अपना कीमती समय दिया इसके लिए। अगर सेशन अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, उनको बताएं, क्योंकि अभी भी हम जितनी मेहनत कर रहे हैं आपके साथ, अभी भी हमारे सेशन में बच्चे बहुत कम है। थोड़ा सा आप प्रयास जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुभ रात्रि। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक और नए लाइव सेशन में। कैसे हैं आप? एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, जय श्री राम, राधे राधे। और आज चर्चा करने वाले हैं SST का अंतिम टॉपिक है, लेकिन क्लास अंतिम नहीं है, है ना। अभी और जब तक सफलता नहीं मिलेगी ना तब तक क्लासें चलती रहेगी और निरंतर आप इस परिवार के साथ जुड़े रहे। हमने आज से ठीक लगभग दो महीने पहले यह तय किया था कि हमें साठ दिन में पूरा सिलेबस करना है और आज हम अंतिम टॉपिक पर पहुंच गए हैं। हमने 54, 54 एक क्लास और करेंगे, 55 क्लास में कंप्लीट SST पूरा कर लेना है। तो ये आपका SST का अंतिम टॉपिक है, महासागर, ज्वार भाटा, धाराएं और जल थल वितरण। इसमें से सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है महासागर, तो हम पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। हमें दो ही टॉपिक पे ज्यादा जो, जो है वो ध्यान देना है, ज्वार भाटा और धाराएं। ये दोनों टॉपिक समझने वाले हैं। और ये तो जल और थल का कितना वितरण है आप सबको पता है, फिर भी हम इस पे चर्चा कर लेंगे। तो कैसे हैं ममता जी, स्वागत आपका। मदन सिंह जी, एस एन वलोग, कैसे हैं आप? एस एन मीना, स्वागत आपका। विजय पाल बन्ना, कैसे हैं आप?
कौशल सिंह कैसे हैं आप? सोनू कुमारी, जितेंद्र, विकास, सुलोचना जी स्वागत आपका, पूजा कंवर जी स्वागत आपका, रेखा बिश्नोई एंड दिव्या मीना, महेंद्र सिंह, आप सबका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। आइए शुरू करते हैं। लेकिन इस सेशन को शुरू करूं उससे पहले, अगर वैसे तो बहुत सारे कॉल आते हैं कि सर हम डीमोटिवेट हो जाते हैं, थोड़े से निराश हो जाते हैं पढ़ते पढ़ते, और अगर आप में थोड़ी सी भी निराशा आती है कभी भी, तो एक बहुत ही बेहतरीन सी जो है वो एक आज मैंने एक एक घंटे की स्टोरी देखी। आपको मैं ये कह रहा हूं कि आप सब बच्चे ना आज जाके उसको देखना। आप सब अमित भड़ाना जी को तो जानते ही हैं, जो कि बहुत अच्छे कॉमेडी के वीडियो बनाते हैं, ठीक है। एक उनका अभी दो तीन दिन पहले एक नया जो है वो वीडियो आया है और उस वीडियो का टाइटल है मेरा जूनियर। मेरा जूनियर उस वीडियो का टाइटल है। आप सर्च करना अमित भड़ाना मेरा जूनियर, या ऐसे लिखना मेरा जूनियर अमित भड़ाना। आज सोते वक्त एक घंटे का वीडियो है, दस बजे ये क्लास खत्म हो जाएगी, चाहे आप कितने भी बजे सोते हो, है ना, लेकिन एक घंटा निकाल कर आप इस पूरे एक घंटे को वीडियो को देखना। और मैं आपसे वादा करता हूं इस बात के लिए कि इस वीडियो को देखने के बाद है ना, आपके अंदर एक आग सी जो है वो लग जाएगी, एक मोटिवेशन जो है इतना आएगा आपके अंदर कि आप कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाओगे। और इस पेपर में क्रैक करने में आपको बहुत ज्यादा सफलता मिलने वाली है इस वीडियो से। कल एक बच्चा एक सेशन में कमेंट कर रहा था कि सर इमोशन, इमोशन का, भावनाओं का पढ़ाई में कोई महत्व नहीं है। और मेरा पर्सनली मानना यह है कि बिना इमोशन तो भैया कुछ है ही नहीं। तो आप सबसे जितने भी ऐसे बच्चे हैं जो REET की तैयारी कर रहे हैं ना, एक बार जाके जरूर देखना आज रात सोते समय। ये वीडियो एक घंटे का है, टाइटल नोट कर लेना, मेरा जूनियर अमित भड़ाना, जरूर देखना, आपको मजा आएगा। और फिर कल इस पे आप बताना कि आपको कैसा लगा। हाँ, देखना जरूर। आज तक पहले कभी मैंने ऐसी आपको बात कही नहीं है, क्योंकि आज आपको पता है कि अब धीरे धीरे दिन जो है वो बड़े होने लगे, छोटे होने लगे, रात बड़ी होने लगी है। तो आज एक आठ से लेकर नौ बजे तक जो है वो समय था, तो मेरे आगे एक वीडियो आया तो मैंने देखा, और देखने के बाद इतना ज्यादा मैं इमोशनली हो गया और फिर इतना ज्यादा जोश आया।
कि ऐसा लगा कि हाँ हम भी कुछ बेहतर कर सकते हैं। तो जब मैं इतना बेहतरीन मोटिवेट हो सकता हूं तो मुझे लगा कि आप सब बच्चों को भी ये देखना चाहिए, क्योंकि ये देखो हमारे जीवन में कुछ ऐसी चीजें होती है जो हमारे जीवन को बदल सकती है, है ना। तो ये जो चीज है आपके लिए बहुत ही बेहतर साबित होगी। अब अपने टॉपिक पे चलते हैं, ठीक है। राम स्वरूप जी कैसे हैं आप? पूजा कंवर शेखावत कैसे हैं? मयंक जी कैसे हैं आप? आइए अब करते हैं शुरुआत आज के सेशन की। आज हम जो चर्चा करेंगे वो दो टॉपिकों पर चर्चा करेंगे। महासागर हमने लास्ट सेशन में पढ़ लिया है और आज जो हम पढ़ रहे हैं वो भी किससे पढ़ रहे हैं? NCERT Class 7 और चैप्टर नंबर 5 से पढ़ रहे हैं। मेरे जितने भी सारे सेशन होते हैं वो एनसीईआरटी पर ही होते हैं। हम प्रयास करते हैं कि सबसे ज्यादा एनसीईआरटी को ही महत्व दें, इसके बाद आरबीएसई और फिर जो है वो आगे बढ़े। तो आज का जो टॉपिक है वो अपना क्या है? आज का अपना टॉपिक है ज्वार भाटा। आज पहले से कुछ भी जो है वो लिखा हुआ नहीं है, तो सारा का सारा यही लिखेंगे, क्योंकि आज जो टॉपिक है ये समझने वाला टॉपिक है, लिखने वाला टॉपिक नहीं है। और मैं ये पूर्ण विश्वास के साथ कहता हूं कि अगले एक घंटे तक ये टॉपिक हम पूरा कवर करेंगे और आपको कुछ लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपके सब कुछ याद हो जाएगा। बस आप अब प्यार से धीरे धीरे, है ना, पढ़ते जाओ, सुनते जाओ, लिखने की भी जरूरत नहीं है। बाद में आपको खुद लिख लोगे आप। ये सेशन खत्म होने के बाद जो है ना आप खुद लिख लोगे, ठीक है। तो ज्वार भाटा क्या होता है, ये तो हमने बचपन में पढ़ा ही है, पांचवी छठी सातवीं आठवीं क्लास में, कि गुरुजी ज्वार भाटो हुआ है कि जब चंद्र ग्रहण या सूर्य ग्रहण हुआ है तो पृथ्वी के ऊपर जो सागर महासागर है, बांगो पानी जो है वो यहाँ लहरा बनाता, ऊंची ऊंची लहरा बनावे, बनावे पानी ऊंची ऊंची लहरा बनावे। बचपन में हम भी ऐसे ही पढ़े हैं, आप भी ऐसे ही पढ़े हो कि पानी जो है वो ऊपर उछलता है तो ज्वार होता है, और जब पानी नीचे आता है तो वो क्या होता है, भाटा होता है। जब पानी ऊपर जाता है तो क्या होता है, ज्वार, और जब पानी नीचे गिरता है तो उसे भाटा कहते हैं। ठीक है, ऐसा ही हमने पढ़ा है और इसी को आगे लेके हम चलेंगे। थोड़ा सा समझने का प्रयत्न करते हैं और फिर इस टॉपिक को बहुत आसान तरीके से आपके सामने रखता हूं। पूर्व ज्ञान के आधार पर ही चलते हैं। हमने इससे पहले पढ़ रखा है, हमने क्या पढ़ रखा है कि चंद्रमा और सूर्य के आकर्षण शक्तियों के कारण, हमने यही तो पढ़ रखा है पहले बचपन में कि भैया चंद्रमा और सूर्य की आकर्षण शक्तियों शक्तियों के कारण कारण आकर्षण शक्तियों के कारण क्या होता है? सागरीय जल के ऊपर उठता है। चंद्रमा और सूर्य की आकर्षण शक्तियों के कारण सागरीय जल ऊपर उठता है, जिसे जिसे ज्वार कहते हैं कहते हैं। और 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 उठता है तो उसे ज्वार कहते हैं और नीचे आने पर भाटा कहते हैं। ये हमारा पूर्व ज्ञान है, बचपन से इस बात को हम जो है वो पढ़ते हुए आए हैं कि जी जब ऐसी स्थिति होती है कि पानी ऊपर जाता है तो वो ज्वार होता है और जब पानी वापस नीचे आता है, नीचे आता है पानी तो उसे हम भाटा जो है वो कहते हैं। तो यहाँ से दो स्थिति बन गई। क्या स्थिति बन गई? ये स्थिति बन गई दो कि पहली स्थिति ये बन गई कि पानी का ऊपर उठना एक स्थिति बन गई, दूसरी स्थिति क्या बन गई? पानी का नीचे आना नीचे आना। भाई सीधा सीधा ये तो प्रकृति का नियम है कि जो व्यक्ति ऊपर जाएगा, ऊपर, वैसे तो जो ऊपर चला गया, वो कभी वापस नहीं आएगा। वैसे तो जो ऊपर चला जाता है, वो वापस नहीं आता है। फिर तो केवल यादें आती है उनकी। लेकिन ऊंचाई का अर्थ है कि हमारे जीवन के अंदर भी ऐसा ही होता है। कभी हम खुशियों की तरफ़ ऊपर जाते हैं, फिर दुखों की तरफ़ नीचे आ जाते हैं। तो पानी है, पानी ऊपर जाएगा तो वो नीचे भी तो आएगा, ऊपर तो रह नहीं पाएगा। तो पानी जब ऊपर जाता है और फिर जब नीचे आता है तो ऊपर जाने की स्थिति एक बनी। उस ऊपर जाने की स्थिति को हम क्या कहते हैं?
ज्वार कहते हैं और नीचे आने की स्थिति को हम जो है वो भाटा कहते हैं। यहां तक तो आपको पता ही है, ये तो आपका पूर्व ज्ञान है, ये आप सब जानते हैं। अब यहां से आगे की स्थिति को समझने का प्रयास करते हैं। ओम जी कैसे हैं आप? बहुत बहुत स्वागत आपका। और मनीष सिंह कह रहे हैं गाइड बताओ भैया। गाइड तो मुझे पता नहीं है, गाइड के बारे में मैं क्या बताऊं आपको। थोड़ा सा आगे चलते हैं, स्थिति को समझने का प्रयत्न करेंगे। ये जो है वो क्या है? अपने सूर्य दादा हैं, ठीक है। और सूर्य दादा के चारों ओर पृथ्वी जो है वो चक्कर लगाती है। एक स्थिति पृथ्वी की ये हो गई, एक स्थिति जो है वो पृथ्वी की ये हो गई। थोड़ी सी हो सकता है कि पृथ्वी गोल ना बनी हो तो आप उस बात को छोड़ देना। एक स्थिति पृथ्वी की ये हो गई और एक स्थिति पृथ्वी की ये हो गई। हम सब जानते हैं कि पृथ्वी जो है वो दो तरीके की गति करती है। एक अपने अक्ष पर घूमती है, लास्ट सेशन में ही हमने पढ़ा था कि एक तो पृथ्वी जो है वो अपने अक्ष पर घूमती है और दूसरा जो है पृथ्वी, मान लीजिए हैं कि ये पृथ्वी का जो है अक्ष है और पृथ्वी जो है वो इस तरीके से पूर्व से पश्चिम की ओर, सॉरी पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है। तो पृथ्वी जो है एक तो अपने अक्ष पर घूमती है और दूसरा ये सूर्य के भी चारों ओर चक्कर लगाती है। सूर्य के चारों ओर क्या करती है ये? चक्कर लगाती है, क्योंकि सूर्य जो है वो पृथ्वी से प्यार करता है या पृथ्वी जो है वो सूर्य से प्यार करती है और अपने प्यार को मनाने के लिए, अपने प्यार को प्राप्त करने के लिए, अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए इसके चारों ओर जो है ये चक्कर लगाती रहती है। लेकिन इसका प्यार भी हम इंसानों के प्यार जैसा ही है कि जिससे हम करते हैं वो मिल पाता नहीं है, ठीक है। तो ये पृथ्वी की स्थिति है। अब यहां एक और चीज आती है, चंद्रमा आता है। कौन आता है? चंद्रमा। पृथ्वी तो प्यार करती थी सूर्य से, लेकिन पृथ्वी को सूर्य जो है वो नहीं मिल पा रहा था और पृथ्वी की शादी तय कर दी घर वालों ने।
ये सूर्य तो कोई काम का नहीं है, ये तो बेरोजगार का बेरोजगार ही रहना है। बेटा मैं तेरो जट्ठे तेरो रिश्तो करा नहीं पठे कर ले, मैं तेरा कोई दुश्मन को नहीं आ, मैं तेरे बल्लगी सोचांगा। तो पृथ्वी ने प्रेम करा किससे? चंद्रमा से। और ये चंद्रमा भी जो है वो, ये चंद्रमा भी जो है वो क्या है? पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है। एक स्थिति ये बनाता है, एक स्थिति ये बनाता है, एक स्थिति ये बनाता है और एक स्थिति ये बनाता है। ये भी पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा था, इसका काम बन गया, इसको मिल गया, सूर्य को पृथ्वी नहीं मिल पाई। ये है अपना मामा, एम लिख दूं यहां पर, चंदा मामा। बचपन में मां से चंदा मामा की सबसे ज्यादा कहानियां आपने सुनी होगी। चंद्रमा। ये तीन स्थितियां हैं, ये तीन ही वो स्थिति है जो कि इस पूरे ज्वार भाटे के प्रकरण को क्रिएट करती है। ये एक प्यार है और प्यार में रस्साकसी हो रही है। प्यार के अंदर जो है वो क्या हो रहा है, कभी-कभी हम किसी से प्रेम करते हैं लेकिन हम उससे नहीं मिल पाते हैं तो खिंचाव उत्पन्न हो जाता है। खिंचाव कैसे वाला? दुख, द्वेष, जिसको हम चाहते हैं नहीं मिल पाएगा तो हम दुखी होंगे कि नहीं होंगे? दुखी होंगे, निश्चित तौर पर होते ही हैं दुख तो। और इसी बीच जो है वो इधर तो सूर्य अपनी तरफ से जोर लगा रहा है पृथ्वी को अपनी तरफ खींचने का, लेकिन सूर्य बेचारा बड़ा दूर है पृथ्वी से, लेकिन इसके पड़ोस में आ गया चंद्रमा, चंद्रमा अपनी ओर इसको खींच रहा है। तो सूर्य और चंद्रमा दोनों जो है वो पृथ्वी को अपनी ओर खींच रहे हैं, अपनी ओर आकर्षित करना चाहते हैं, लेकिन पृथ्वी जो है वो अपनी धुरी पर ही घूम रही है, वो दोनों की ओर भी जो है ध्यान नहीं दे रही। लेकिन चाहे प्रेमिका हमारी तरफ ना देखे, लेकिन प्रेमी का ये दायित्व बनता है कि वो निरंतर जो है वो अपनी प्रेमिका को आ, रिझाने का प्रयत्न करता रहे। आपने बचपन में एक मूवी देखी होगी, 1990 के करीब की ये मूवी है, एक फूल दो माली। एक फूल दो माली। तो यहां पर पृथ्वी एक फूल है और इसके दो माली बन गए हैं, सूर्य और चंद्रमा। याद आ रही है आपको बचपन की कोई यादें ऐसी? ऐसी कोई बचपन की याद आ रही है? आ रही है क्या?
आइए चर्चा करते हैं। यहां से तीन सिचुएशन बनेगी, कंडीशन बनेगी तीन। ये तो आपको स्थिति समझ में आ गई है। हम क्या पढ़ रहे हैं कि ज्वार भाटा उत्पन्न कैसे होता है। ये जो पृथ्वी है वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है और चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है। सूर्य में भी पृथ्वी को अपनी ओर खींचने की शक्ति है, एक बल है जो सूर्य को, सूर्य पृथ्वी को अपनी ओर खींच रहा है और इधर चंद्रमा भी पृथ्वी को अपनी ओर खींच रहा है। अब यहां से क्वेश्चन बनेगा आपके सामने, एक प्यारा सा क्वेश्चन बनता है, बेसिक क्वेश्चन बनता है, लेकिन आपके लिए सरल है वो, औरों के लिए वो कठिन है। क्वेश्चन ये बनेगा कि ज्वार भाटे के समय सूर्य और चंद्रमा में से किसके अंदर गुरुत्वाकर्षण बल अधिक होता है? यानी जो चंद्रमा से ज्वार उत्पन्न होगा वो ज्यादा बड़ा होगा या सूर्य से जो ज्वार उत्पन्न होगा वो ज्यादा बड़ा होगा? ज्वार के, ज्वार भाटे के प्रकार पढ़ेंगे तो हम एक उच्च ज्वार पढ़ेंगे, एक निम्न ज्वार पढ़ेंगे। तो जो उच्च ज्वार की स्थिति है वो किस चंद्रमा के कारण होती है कि पृथ्वी के कारण होती है, सूर्य के कारण होती है? तो ज्वार, ये जो चंद्रमा है इसकी शक्ति ज्यादा होती है। क्यों? हालांकि चंद्रमा पृथ्वी सूर्य से बहुत छोटा है, ये चंद्रमा जो है वो सूर्य से बहुत छोटा है। सूर्य तो बहुत विशाल है, चंद्रमा से कई हजारों गुना बड़ा है, लेकिन इस सूर्य के पास क्या नहीं है? सरकारी नौकरी नहीं है। और सरकारी नौकरी नहीं होने के कारण आप चाहे कितने भी योग्य क्यों ना हो, आप कितने भी योग्य क्यों ना हो, सरकारी नौकरी नहीं है तो आप अयोग्य ही हैं। और ये चंद्रमा जो पृथ्वी सूर्य से काफी छोटा है, लेकिन इसके पास सरकारी नौकरी है, इसीलिए ये पृथ्वी को अपनी ओर ज्यादा आकर्षित कर रहा है, अपनी ओर ज्यादा आकर्षित कर रहा है। कैसे कर रहा है इसकी चर्चा करेंगे। ये तीन स्थिति समझ में आ गई। अब देखो, मानो पहली स्थिति ये बनी, देखो क्या स्थिति बनी पहली, पहली स्थिति बनी ये कि सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी, देखो तीनों एक सीध में आ गए ना, यहां से सूर्य, फिर चंद्रमा बीच में आ गया और फिर पृथ्वी। तो पहली स्थिति तो यह बनेगी कि सूर्य पर चंद्रमा और पृथ्वी, या फिर इसके विपरीत भी बन सकती है, क्योंकि एक बार यहां पर भी तो सूर्य आएगा, चंद्रमा आएगा, तो क्या स्थिति बन सकती है? सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा, सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा। तो एक स्थिति क्या बन गई, इसको मैं आगे लेके चलता हूं। पहली जो स्थिति बनेगी ज्वार उत्पन्न होने की, वो ये बनेगी।
कि ये हो गया आपका भगवान सूर्य देव। कौन हो गए ये? सूर्य देव हो गए। ठीक है, देखो रटना और समझना इसमें थोड़ा सा अंतर है, ज्यादा अंतर नहीं है। समझा हुआ कभी नहीं भूलोगे, रटा हुआ थोड़ी देर बाद भूल जाओगे। ये हो गई आपकी क्या? ये हो गई आपकी पृथ्वी। ठीक है, और इस पृथ्वी के चारों ओर कौन चक्कर लगा रहा है जी? चंद्रमा लगा रहा है। तो एक ना एक बार चंद्रमा कहां पहुंच जाएगा? यहां पहुंच जाएगा। ये चंद्रमा आ गया यहां पर। और जब तीनों सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी तीनों जब एक सीध में आएंगे तो सूर्य तो अपना जोर लगा ही रहा है और चंद्रमा भी अपना जोर लगा रहा है, और सूर्य और चंद्रमा की पावर डबल हो गई ना यहां पर। तो सूर्य भी जोर लगा रहा है, चंद्रमा भी जोर लगा रहा है, और जोर किसको पकड़ने के लिए लगा रहे हैं? पृथ्वी को पकड़ने के लिए लगा रहे हैं। तो यहां पर जो पृथ्वी का पानी है, क्योंकि आप सब जानते हैं इकहत्तर प्रतिशत भाग पर क्या है? पानी है, पानी है ना। तो ये जो पानी है वो क्या करेगा? इसकी ओर आकर्षित हो जाएगा, यानी खींचेगा। तो पृथ्वी तो अपने अक्ष पर ही रहेगी, लेकिन यहां का जो पानी है इस गुरुत्वाकर्षण बल की तरफ जो है वो क्या होगा? आकर्षित होगा और ये थोड़ा सा ऊपर आ जाएगा। पहली कंडीशन बन गई, पहली कंडीशन बन गई है ये। अब ये चंद्रमा जो है वो यहां पर भी हो सकता है और यहां पर भी हो सकता है। अब देखो ये जो है पृथ्वी का क्या है, बीच में सेंट्रल बिंदु है। ये क्या है? पृथ्वी का सेंटर बिंदु है। यानी पृथ्वी अपने अक्ष पर इसीलिए तो है कि उसकी एक जो है वो, जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो कहां है? सेंटर में है, बीच में रहेगी। तो अब क्या हुआ कि जब ये पानी जो है, ये सागरीय पानी है, ये क्या स्थिति बन गई यहां पर? मान लीजिए कि ये एक सागर है, ठीक है, ये सागर है और ये जो है वो पृथ्वी का भाग है, स्थल भाग, ये स्थल है और ये जल है। और कंडीशन क्या बनी हुई है? सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी तीनों, तीनों क्या है? एक सीध में है। तो ये पानी क्या होगा? पहले तो यहां तक था ये पानी, अभी आपको कहां तक दिख रहा है? यहां तक पानी दिख रहा है ना, कि भाई पानी का जो लेवल है वो यहां तक है। लेकिन जब, लेकिन जब पानी किसके आकर्षण में होगा? सूर्य और चंद्रमा के, तो पानी ऊपर उठ जाएगा, पानी का जो लेवल है वो ऊपर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पानी का लेवल ऊपर हो गया। तो ये क्या स्थिति बन गई? ये जो स्थिति है कि पानी का लेवल ऊपर हो गया।
पानी का लेवल ऊपर हो गया, पानी का लेवल ऊपर हो गया, तो इस स्थिति को हम क्या कहेंगे? इस स्थिति को हम ज्वार की स्थिति कहेंगे। क्या कहेंगे? ज्वार की स्थिति कहेंगे। क्या कहेंगे जी? ज्वार की स्थिति कहेंगे इसे हम, कि देखो ये ज्वार आ गया है। अच्छा एक क्वेश्चन बताओ, क्वेश्चन आपके सामने आएगा, क्वेश्चन ये आ गया आपके सामने, एक बहुत सा प्यारा सा क्वेश्चन आ गया कि निम्न में से किसमें ज्वार नहीं आता है? किसमें ज्वार, निम्न में से किसमें ज्वार भाटा नहीं आता है? पहला ऑप्शन नदी, दूसरा ऑप्शन आ, सागर, तीसरा ऑप्शन झील और चौथा ऑप्शन कोई नहीं। कोई नहीं। क्या उत्तर दोगे? फट से कमेंट में उत्तर दे दो। क्वेश्चन यह है कि निम्न में से किसमें ज्वार नहीं आता है? निम्न में से किसमें ज्वार नहीं आता है? ऑप्शन आपके सामने है, कमेंट में उत्तर दे दीजिएगा। अगर आप भी किसी पृथ्वी से प्यार करते हैं तो जल्दी से उत्तर दीजिए, जल्दी से उत्तर दीजिए, इतना टाइम मत लीजिए क्योंकि टॉपिक थोड़ा सा लंबा खींच के चल रहा है। तो बताएं कहां पर आपको ज्वार, किसमें ज्वार नहीं आएगा? जल्दी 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 कमेंट करो फटाफट, जितने बच्चे हैं उतने तो कमेंट कर दो यार। अगर आप किसी से प्रेम करते हो सच्चा तो कर दो फट से कमेंट अच्छा। अगर आप किसी से प्रेम करते हो सच्चा तो कर दो कमेंट एक बहुत ही अच्छा सा। सब बच्चों में से केवल विकास थोरी एक ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने उत्तर दिया है सही। तो विकास थोरी जी बहुत बहुत बधाई हो, इसके आप हो गए हैं विनर। यहां उपरोक्त कोई नहीं सही होगा। देखिए हमने क्या पढ़ा है, यही तो क्वेश्चन, ऐसे ही तो क्वेश्चन कठिन हो जाते हैं। हमने पढ़ा कि इस पृथ्वी पर भाई ऐसा थोड़ी है कि ये जो चंद्रमा और सूर्य का जो गुरुत्वाकर्षण बल है, जो आकर्षण है, केवल ये सागर के पानी को ही अपनी ओर आकर्षित करेगा। पानी तो पानी है, पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मिलाया जाए तू वैसा। अगर पानी नदी में बह रहा है तो नदी का पानी, पानी झील में पड़ा है तो झील का पानी, पानी सागर में है तो सागर का पानी। पानी रे पानी तेरा रंग कैसा। तो पानी तो पानी है, चाहे नदी का हो, सागर का हो, झील का हो, ये तो सब में ही दिखेगा।
ज्वार भाटा सब में आता है। अब कंडीशन क्या है कि छोटी झीलें हैं ना, और जो छोटी नदियाँ हैं उनमें ये दिखता कम है, दिखता कम है। जिसके पास ज्यादा पैसा होगा उसके पास ज्यादा शोहरत होगी, जिसके पास कम पैसा तो वहाँ पर कम शोहरत दिखेगी। तो सागर महासागर बड़े-बड़े होते हैं, पानी ज्यादा होता है तो वो दिखता ज्यादा है। बाकी जो बड़ी झीलें हैं उनमें भी होता है, सब में होता है ये। ये जो है अपना असर हर जगह छोड़ता है। अब ये असर कहीं पर तो होगा, क्या क्या होगा तेरे, कहीं पर तो असर ये जो होगा वो ज्यादा होगा, और कहीं पर जो इसका असर है वो क्या होगा, कम होगा। अपने दोस्तों से पूछ लेना आप ये क्वेश्चन जो किसी बड़ी कोचिंग में पढ़ते हैं और आपके सहयोगी है, आपके रूम पार्टनर है, उनसे पूछना आज ये क्वेश्चन आप कि यार ऐसा अगर कोई क्वेश्चन आया जाए तो हम क्या करेंगे। अब देखो एक दिन में दो बार जो है वो ज्वार आते हैं। एक दिन में, नोट लगा के लिख देना यहां पर, नोट, एक दिन में दो बार ज्वार भाटा आता है। अब कहोगे गुरुजी दो कैसे? अब देखो, अब यहां से एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बनता है। क्या बना यहां से कि पृथ्वी है और पृथ्वी का पानी अचानक जो है वो इधर आ गया, है ना, ये इधर आ गया तो क्या होगा, पृथ्वी इस ओर झुकेगी, झुकेगी कि नहीं झुकेगी? भाई पृथ्वी का तो मामला डावाडोल हो जाएगा, ऐसे होगा कि नहीं होगा? अचानक से पानी इधर खींच रहा है तो पृथ्वी अपने आप को बैलेंस करने का प्रयत्न करेगी। क्या करेगी? अपने आप को बैलेंस करने का प्रयत्न करेगी कि कहीं मामला गड़बड़ ना हो जाए, गिर ना जाए कहीं। अचानक आप खड़े हो और आपको आके पीछे से धक्का दे, कोई आके धक्का दे दे, तो आप क्या करते हो, अपना एक पैर आगे निकल लेते हो। एक पैर क्या कर लेते हो आप, आगे कर लेते हो। क्यों कर लेते हो? ताकि पीछे से जो आपके ऊपर फोर्स लगा है उससे जाके आप आगे गिर ना जाओ, तो अपने आप का बैलेंस बनाते हो। इस बैलेंस को बनाने के लिए यहां पर इसी तरीके का एक ज्वार उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। यानी जिस तरीके से यहां पर पानी इधर आया है वैसे ही पानी इधर भी आ जाता है। और ये किस कारण हुआ है? ये तो हुआ है सूर्य और चंद्रमा के आकर्षण के कारण। और ये जो स्थिति बनी है वो अपकेंद्रीय बल के कारण स्थिति बनी है। अपकेंद्रीय बल के कारण ज्वार उत्पन्न हुआ। इसको आप करके देख सकते हो कि अगर आपने पानी भर रखी है बाल्टी में और आपने ऐसे धक्का दिया एक तर, एक तरफ से, तो पानी की एक बार तो आगे जाएगा, फिर वापस लहर आएगी टकरा के। तो यहां पर देखो ये एक और भी रूल है यहां पर कि ये क्रिया हुई है और ये इस क्रिया की क्या हो रही है, प्रतिक्रिया हो रही है। कोई क्रिया होगी तो उसकी प्रतिक्रिया भी तो होगी ना। तो दिन में कितनी बार ज्वार आते हैं, कमेंट करके बताओ जल्दी से। दिन में कितनी बार ज्वार आते हैं? दो बार ज्वार आते हैं। पहला क्वेश्चन, दिन में कितनी बार ज्वार आते हैं? दो बार ज्वार आते हैं। एक ज्वार और दूसरे ज्वार के बीच में कितने समय का अंतर होता है? मान लो यहां पर ज्वार आ गया तो यहां पर ज्वार आने में कितना समय लगेगा? तो याद रखना हमेशा 12 घंटे और 26 मिनट पे एक ज्वार आता है। 12 घंटे 26 मिनट में ज्वार आता है, ठीक है। यानी यहां, यहां पर ज्वार आने के बाद यहां पर जब ज्वार आएगा तो 12 घंटे, इस टाइम को कितना समय लगेगा? 12 घंटे और 26 मिनट का समय लगेगा, ठीक है। तो हम ये कह दें कि ये कह दें हम ये कह दें कि 24 घंटे और 52 मिनट में, 24 घंटे 52 मिनट में दो बार ज्वार आता है। ये कह सकते हैं कि 24 घंटे 52 मिनट में दो बार ज्वार आता है। गुरुजी के बावड़ा बनाओ, दिन ही 24 घंटा को है, दिन ही 24 घंटा को है लड़ी, या बावड़ा बनाने की कोशिश ना करो। मैंने दिन ही 24 घंटे का होता है तो फिर 24 घंटे 52 मिनट में कैसे ज्वार आएगा? ये 52 मिनट का क्या मामला है? तो देखो यहां पर क्या है, पृथ्वी तो अपने अक्ष पर घूम ही रही है, पृथ्वी तो अपने अक्ष पर घूम रही है भाई। यहां से पृथ्वी यहां पहुंचेगी, ये जो भाग है, मान लो ए बिंदु है, ये क्या है, ए बिंदु है, ये ए बिंदु है और ये बी बिंदु है। ये बी बिंदु घूमता घूमता कहां आएगा, यहां आएगा, और ए बिंदु घूमता घूमता कहां जाएगा, यहां जाएगा। समझ में आया कोई मामला आपको?
समझ में आया कि ये ए बिंदु है, ये घूमता घूमता कहां गया? इधर, और ये बी बिंदु घूमता घूमता इधर आया। तो इसमें तो समय लगेगा गुरुजी चौबीस घंटा ही लगेगा थे तो उल्लू बना दिया मैंने। देखो इसमें तो चौबीस घंटे लगेगा, बात सही है, लेकिन यहां पर एक और भी चीज है जो गति कर रही है। देखो सूर्य तो अपने स्थान पर बैठा है बेचारा, ये तो कह रहा है कि मैं तो सच्चा आशिक हूं, सच्चा प्रेमी हूं और मैं योग्य भी हूं, तो चाहे मुझे हजार वर्ष का इंतजार करना पड़े और चाहे करोड़ों वर्ष का इंतजार करे, मैं तो तुमसे सच्चा प्यार करता हूं पृथ्वी, तुम चाहे बेवफा बन जाओ, लेकिन मैं तेरा जिंदगी भर इंतजार करता रहूंगा। ये तो यहीं पर है, लेकिन चंद्रमा बड़ा चालाक है, चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर निकालता रहता है। अब मान के चलो कि ये 12 घंटे 24 घंटे में पृथ्वी घूमेगी तो चंद्रमा भी तो घूमेगा ना अपने स्थान पे, ये यहीं थोड़ी रहेगा, ये भी तो आगे बढ़ जाएगा ना। तो वापस ये स्थिति क्रिएट होने में बावन मिनट का जो समय लग जाएगा वो एक्स्ट्रा लग जाएगा, ठीक है। बावन मिनट का समय, 24 घंटे बावन मिनट का समय एक्स्ट्रा लगेगा। तो पहला क्वेश्चन 12 घंटे 26 मिनट में ज्वार आता है एक, और 24 घंटे बावन मिनट में ज्वार आते हैं दो। किसी को कोई दिक्कत यहां तक? यहां तक किसी को कोई दिक्कत? अगर किसी को कोई दिक्कत नहीं है तो अगर समझ में आ गया है तो लिख दो दिल तो पागल है, लिख दो। जिस जिसको समझ में आ गया है वो लिख दो दिल तो पागल है। ये जो स्थिति बनेगी कि सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीध में आएंगे, तो ऐसी स्थिति में उच्च ज्वार बनता है। कौन सा ज्वार बनता है? उच्च ज्वार बनता है। उच्च ज्वार की स्थिति है ये। क्वेश्चन पूछा जाएगा उच्च ज्वार कब आता है? पहला ऑप्शन जब सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी एक सीध में आते हैं। दूसरा ऑप्शन जब सूर्य, चंद्रमा, सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा 90 डिग्री का कोण बनाते हैं। और तीसरा ऑप्शन जब पृथ्वी, जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा एक सीध में आते हैं। और चौथा ऑप्शन ए और सी दोनों, तो ए और सी दोनों होगा, चाहे सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी आए, चाहे सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा आए, दोनों ही स्थिति में क्या बनता है? उच्च ज्वार बनता है। और हमारे भारत में ये जो दो स्थिति बनती है वो कब बनती है? अमावस्या और पूर्णिमा के दिन। ये सारी बातें मैं लिखाऊंगा आपको। अमावस्या, अमावस्या व पूर्णिमा के दिन। इन दो दिनों का जो ज्वार होता है वो सबसे उच्च ज्वार होता है। अमावस्या का ज्वार ज्वार जो होता है वो उच्च ज्वार होता है। पूर्णिमा का जो ज्वार होता है वो भी क्या होता है? उच्च ज्वार होता है। किसी को कोई दिक्कत? चलो अब देखो, ये बात तो हो गई क्लियर, कुछ फैक्ट लिख लेते हैं अब। चलो एक स्थिति हमने देख ली उच्च ज्वार की, एक स्थिति और देख लेते हैं, निम्न ज्वार और देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। देखो हमने समझ लिया है कि ज्वार के लिए यह स्थिति जो है वो क्या है, क्रिएट करती है। अब मान लो ये तो स्थिति हो गई आपकी उच्च ज्वार की, क्या हो गई? उच्च ज्वार। अब यहां पर एक स्थिति हम यहां बनाते हैं कि ये जो चंद्रमा है ना, इस बार कहां आ गया है? चंदा मामा दूर के यहां आ गए हैं, एक बार यहां और एक बार यहां। कौन है ये? एम, एम फॉर मामा, चंदा मामा। तो देखो यहां पर एक कोण बना रहा है, ये 90 डिग्री का बना क्या? ये एक 90 डिग्री का कोण बना रहा है। अब यहां पर पृथ्वी फंस गई बेचारी, पृथ्वी फंस गई है। पृथ्वी का चंद्रमा तो कह मेरे का नहीं आ जा, सूर्य का मेरे का नहीं आ जा, दोनों आप आपका नहीं जोड़ लगा रहे हैं। एक हाथ तो चंद्रमा पकड़ रखे, दूसरा हाथ सूर्य पकड़ रखे, दोनों खींचे लग रहे हैं। सूर्य कह रहा है कि मैं तुझसे सच्ची प्यार करता हूं, मैं तेरे लिए कुछ भी कर सकता हूं, तो कहे तो मैं इस सृष्टि को खत्म कर दूं। चंद्रमा कहता है बावली बैगन के पड़ी हुए, बैगन तो आगो गोड़ो है जला मारेगो, मैं बड़ो ठंडो ठंडो कूल हूं, मैं नौकरी भी रखूं, यानी मैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय भी हूं, उपग्रह हूं, मैं उपग्रह हूं, तुम उसको छोड़ो सूर्य को, इधर आओ। तो यहां पर दोनों में कंपटीशन है और ये बना यहां पे 90 डिग्री का कोण। और जब भी 90 डिग्री का कोण बनता है ना, तो क्या स्थिति बनती है? निम्न ज्वार की स्थिति बनती है। निम्न ज्वार, ये स्थिति दोनों तरफ बन सकती है, इधर भी बन सकती है, याद रखना, ऐसे भी 90 डिग्री का कोण बनेगा, ऐसे भी 90 डिग्री का कोण बनेगा। तो यहां पर सूर्य जो है वो जोर तो बहुत लगा रहा है। देखो आप जब तक कॉलेज में होते हो तब तक तो प्यार अच्छा चलता है, मोहब्बत अच्छी चलती है, दोस्ती भी अच्छी चलती है, लेकिन एक बार जब आप दूर हो गए, मुझे याद है हम दोस्त बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे, पांचवी क्लास में, छठी क्लास में, सातवीं में, आठवीं में, लेकिन जैसे जैसे दोस्त दूर होते गए, यानी जब लगभग दसवीं तक तो एक स्कूल में पढ़े, तब तक तो दसवीं वाले स्कूल सारे बच्चे जानकार थे। दसवीं के बाद सब्जेक्ट चेंज हुए तो कुछ दोस्त वहां से बिछड़े, वो दूर हो गए।
नए दोस्त बने, ट्वेल्थ तक वो रहे, फिर ग्रेजुएशन में नए दोस्त बने, पीछे वाले छूटते गए। जैसे जैसे दूरी बढ़ती है वैसे वैसे प्यार भी बढ़ता जाता है। अगर आपकी शादी हो चुकी है, अगर आप किसी से प्यार करते हैं, तो एक छोटी सी टिप्स बीच में दे देता हूं इसी टॉपिक में, दूरी और प्यार के मामले में, कि जब भी ऐसी सिचुएशन हो कि आप किसी से बहुत प्यार करते हैं और मामला आपके परिवार का हो, परिवार में आपका प्यार भी तो आपका परिवार ही है, यानी चाहे आप अपने दोस्तों से प्यार करते हो, भाई कोई महिला मित्र या पुरुष मित्र, चाहे आप अपनी पत्नी से प्यार करते हो, आप अपने छोटे भाई से प्यार करते हो, आप अपने माता पिता से भी प्यार करते हो, और जब मामला परिवार का हो, प्यार का हो, और किसी बात पर आर्ग्यूमेंट शुरू हो जाए, किसी बात पर तर्क शुरू हो जाए, तो ऐसी सिचुएशन में हार जाना आप, यानी थोड़ा सा तर्क करना और फिर ये कह देना कि यार ठीक है, तुम सही हो, शायद मैं गलत हूं, मैं ही गलत हूं, ठीक है, तुम जीती हो और मैं इसमें हार गया हूं। और आप देखना, अगर आप गलत, आप सही भी हो ना, तब भी अपने प्यार के लिए, अपने परिवार के लिए आप ये कह देना कि यार तुम सही हो रहे यार, मैं तो गलत था। और आपका इतना कहना, आप जानबूझ के हारे होंगे लेकिन फिर भी आप जीता हुआ महसूस करेंगे। तो कभी-कभी ये जरूरी नहीं है कि जीवन में हर बार जीते ही हम, हर बार जीते ही, ये जरूरी नहीं है। कई कई बार हार के भी हम जीता हुआ फील करते हैं। यहां पर सूर्य की स्थिति भी ऐसी है, पावर बहुत है, चंद्रमा से हजारों गुना बड़ा भी है, लेकिन पृथ्वी से दूरी है और उस दूरी के कारण ये हार गया। यहां पर जो पृथ्वी है, अब या, आपके हिसाब से किधर बढ़ना चाहिए, ज्वार उत्पन्न किधर होना चाहिए, यहां उत्पन्न होना चाहिए कि यहां उत्पन्न होना चाहिए? कमेंट करके बताओ जल्दी से। अगर ऐसी 90 डिग्री की स्थिति बन रही है तो ज्वार किधर उत्पन्न होगा? ए की तरफ होगा कि बी की तरफ होगा, सूर्य की तरफ होगा कि चंद्रमा की तरफ होगा? जल्दी से कमेंट करके बता दो फटाफट से बताओ। पूनम जहांगीर जी, सुधा चौधरी जी कैसे हैं आप? मंगल राम जी बताएं, बाड़मेर से बहुत बहुत स्वागत। एक बार सारे बच्चे देखो, 102 बच्चे, 100 बच्चे के करीब है यार, जितने बच्चे हो उतना लाइक कर दिया करो, क्योंकि एक एक सेशन को बनाने में घंटों समय बिताना पड़ता है। पढ़ाने को तो मैंने इससे ज्योग्राफी के टॉपिकों को क्यों बचा के रखा था, क्योंकि ये टॉपिक ऐसे हैं कि एक बार आप सीख लोगे ना, जिंदगी भर नहीं भूलोगे। हिस्ट्री में समझाने वाली बात नहीं होती है, हिस्ट्री में तो रट्टे वाली बात होती है, ज्योग्राफी जो है ना वहां पर समझने वाली बात है।
तो थोड़ा सा आप थोड़ा सा अपना प्यार मेरे प्रति भी जाहिर कर दिया करो। एक बार सारे बच्चे लाइक बटन दबा दो, फट से दबा दो एक बार, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करो। इससे थोड़ा सा ऐसे मोटिवेशन मिलता है, है ना, और मेहनत करने को फिर मन करने लगता है। तो याद रखना यहां पर स्थिति देखो अलग होगी। लगता तो ऐसे है कि गुरुजी या तो दोनों तरफ बनेगा, जैसे ऑप्शन पेपर में क्या आ गया, क्वेश्चन क्या पूछ लिया मान लो, हालांकि REET में इतने डीप क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे आपसे, बेसिक क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, लेकिन फिर भी किसी और exam में क्वेश्चन आ गया कि सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा 90 डिग्री का कोण बना रहे हैं, ऐसी स्थिति में ज्वार कहां उत्पन्न होगा, और चित्र बना के दे देंगे बी बिंदु पर या ए बिंदु पर। पहला ऑप्शन ए पर, दूसरा ऑप्शन बी पर, तीसरा ऑप्शन ए और बी दोनों पर, और चौथा ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखना अगर स्थिति 90 डिग्री की है तो याद रखना ये जो सूर्य है ये पृथ्वी से बहुत ज्यादा दूर है, बहुत ज्यादा दूर है। तो इसके जो मन की फीलिंग है ना, इसके मन की फीलिंग यहां तक नहीं पहुंच पा रही है, और इस चीज का फायदा कौन उठाएगा, ये उठाएगा चंद्रमा। तो चंद्रमा का पावर यहां पर ज्यादा होगा और यहां पर एक ज्वार उत्पन्न होगा। क्या उत्पन्न होगा? ज्वार उत्पन्न होगा यहां पर, यहां पर नहीं होगा, चंद्रमा की तरफ ज्वार उत्पन्न होगा। एक ज्वार फिर इसके प्रतिक्रिया के रूप में यहां पर भी उत्पन्न होगा। तो ये जो दोनों ज्वार उत्पन्न होंगे ये निम्न ज्वार कहलाएंगे, निम्न ज्वार कहलाएंगे। क्योंकि कारण क्या हुआ कि सूर्य दूर ज्यादा है पृथ्वी से। सूर्य जो है वो ताकतवर तो है लेकिन वो दूर ज्यादा है, चंद्रमा पास है, तो शक्ति पास वाले की ज्यादा इफेक्टिव होती है। इसीलिए यहां पर जो है वो जो ज्वार उत्पन्न होगा वो होगा इस दो बिंदुओं पर, और इसे निम्न ज्वार कहते हैं। निम्न ज्वार कब आता है आपको पता है? शुक्ल और कृष्ण पक्ष की सप्तमी अष्टमी को। शुक्ल, आगे लिखवाऊंगा मैं सारा, शुक्ल और शुक्ल, शुक्ल, शुक्ल या शुक्ला, शुक्ल या कृष्ण पक्ष की सप्तमी या अष्टमी, ये जो दिन होते हैं यहां पर निम्न ज्वार आता है। अब आपके दिमाग में इन तीन कंडीशनों से एक बात क्लियर हो गई है, और मुझे ये विश्वास है कि आपको अब कोई भी आपसे पूछे कि भैया ज्वार भाटे का मामला क्या है, ये उच्च ज्वार निम्न ज्वार है क्या ये, उत्पन्न कैसे होते हैं, तो आप बहुत अच्छे तरीके से किसी को भी समझा सकते हो। अगर ये बात सत्य है, अगर आप इस टॉपिक को समझ चुके हो तो एक बार कमेंट में बता दो, कमेंट में लिख दो दिल क्या करे जब किसी से प्यार हो जाए। अगर आपके समझ में आ गया है तो कमेंट में लिख दो दिल क्या करे जब किसी से प्यार हो जाए। गीत सुना होगा ना, दिल क्या करे जब किसी से किसी को प्यार हो जाए, है ना। तो लिख दो फटाफट, लिख दो। अगर समझ में आ गया तो लिख देना, नहीं समझ में आया तो फिर मत लिखना। अब थोड़ा सा लिखने वाला काम कर लो। सिचुएशन तीनों समझ में आ गई आपको। अब लिखो आप ज्वार भाटे की उत्पत्ति लिखो। ये जो जितनी बातें हमने समझी है उनको लिख लो आप। ज्वार भाटा की उत्पत्ति लिखो, उत्पत्ति में लिखो। अब लिखने वाली बात है, समझने वाली बात हो गई, अब लिख लो, रजिस्टर निकाल लो। पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य की पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण शक्ति की क्रियाशीलता ही ज्वार भाटा उत्पन्न, ज्वार भाटा उत्पत्ति का मुख्य कारण है। यानी ज्वार भाटा उत्पत्ति के कारण लिख दो, ऐसे लिख दो, के कारण, के कारण। और कारण में क्या लिख दोगे आप, लिख दो पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य की पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण शक्ति, पारस्परिक, यदि छोटा करो इसमें, पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण शक्ति, पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण शक्ति की क्रियाशीलता, की क्रियाशीलता ही ज्वार भाटा उत्पत्ति का कारण है। ठीक है, यहां तक किसी को दिक्कत नहीं है, समझ ली। दूसरी बात लिखो, चंद्रमा का ज्वार उत्पादक बल सूर्य की अपेक्षा दो गुना होता है। ये बात हमने पढ़ी है ना अभी अभी। लिखो, चंद्रमा का, चंद्रमा का ज्वार उत्पादक बल, बल सूर्य से, सूर्य से दो गुना, दो गुना अधिक होता है। अगर कोई आपसे पूछ लिया जाए, पूछ ले कि भाई बताओ सूर्य का ज्यादा है कि चंद्रमा का, तो चंद्रमा का डबल है। इनका जो अनुपात है वो लिख लो आप। जैसे मान लो ऐसे लिखोगे आप कि चंद्रमा अनुपात सूर्य, तो इनका जो रेशियो है वो क्या है, चंद्रमा 11 बल लगाता है तो सूर्य जो है वो 6 ही बल लगाता है, यानी ये इनका अनुपात है। जब भी कोई ज्वार आता है तो उसमें जैसे मान लो सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी तीनों एक सीध में है या फिर 90 डिग्री का कोण बना रहे हैं, दोनों ही स्थिति में इनके जो बल का रेशियो होता है वो कितना होता है, इलेवन अनुपात सिक्स यानी ग्यारह अनुपात छह होता है। ठीक है, ग्यारह अनुपात छह होता है। देखो जीवन बदलाव का नाम है। एक बार एक बच्चे ने कमेंट किया था अभी तीन चार पांच दिन पहले, दीपावली से पहले, कि गुरुजी मजा नहीं आ रहा है, और ये बात मुझे बहुत ज्यादा जो है वो लगी और मैं उसका बहुत बहुत धन्यवाद भी करता हूं। और ऐसे बच्चे जो सत्य बोलते हैं, जनरली क्या होता है कि आप चाहे ऑफलाइन क्लास में पढ़ रहे हो, ऑनलाइन क्लास में पढ़ रहे हो, बच्चे चाहे समझ में आए ना आए, वो यही कहते हैं हाँ यार गुरुजी समझ में आ गया होगा, गुरुजी समझ में आ, बच्चे गुरुजी पूछे बच्चों समझ में आया कि हाँ आ गए हो। वास्तव में सच्चा छात्र वही है जो अपने मन की बात कहे। और उस बच्चे ने जब ये बात कही कि नहीं समझ में आ रहा है, क्लास बोरिंग लग रही है, तो मुझे ऐसे अंदर ही अंदर फील हुआ कि यार वास्तव, फिर मैंने देख, मैं वैसे तो देखता ही रहता हूं, लेकिन फिर मैंने ओ दोबारा उस वीडियो को पांच छह बार देखा, मैं यार इस वीडियो को एक घंटा अगर मुझे देखना है तो यार ऐसे तो मैं पढ़ाई से तो बोर होऊंगा, मैं भी बोर हो जाऊंगा। तो इसमें थोड़ा इंटरेस्ट पैदा करना पड़ेगा, थोड़ा सा मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी। और इसी मेहनत को लेकर हम फिर से हमने अपने पूरे सेशनों का आंकलन किया और फिर हमने तय किया कि अब कुछ इंटरेस्ट बनाना पड़ेगा, तभी तो मजा आएगा कोई चीज पढ़ने में।
हाँ, दीपावली के दूसरे दिन ही जो है वो चंद्र सूर्य ग्रहण था। तो ये याद रखना, चंद्रमा और सूर्य का जो रेशियो है वो ग्यारह अनुपात छह का रेशियो रहता है। ज्वार भाटा उत्पत्ति के कारण समझ में आ गए। पहला कारण है, कारण एक ही है कि सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा जब तीनों एक सीध में आते हैं या इन तीनों के जो पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण शक्ति है वो ज्वार भाटा उत्पन्न करती है और चंद्रमा का ज्वार उत्पन्न करने का बल सूर्य से दो गुना से दो गुना अधिक होता है और इनका रेशियो समझ में आ गया। अब चर्चा करते हैं हम कि ये जो ज्वार उत्पन्न होता है, कहां गई रे स्लाइड, ये क्या हो गया, लिखा था ना अभी हमने, अच्छा पीछे लिखा है हमने, तो यहां वाली फिर स्लाइड कहाँ गई, एक स्लाइड ये थी, एक ही स्लाइड थी, ये ऊपर नीचे हो गई है ना, कोई बात नहीं है, सही कर लेंगे इसको। अब लिखो आप इसमें, अब लिखो आप इसमें, मैं सेव कर देता हूं इसको पहले। अब लिखो नेक्स्ट बात लिखो, समय, किस समय ज्वार आता है, लिखो समय, लिखो समय, ज्वार भाटा का समय लिखिए, समय में लिखें आप, समय में लिखिए आप, समय में लिखिए आप। पृथ्वी पर प्रत्येक स्थान पर प्रतिदिन 12 घंटे 26 मिनट के बाद ज्वार और 6 घंटे 13 मिनट के बाद भाटा आता है। पृथ्वी पर, पृथ्वी पर प्रत्येक स्थान, प्रत्येक स्थान पर 12 घंटे 26 मिनट, 12 घंटे, यही लिखा था ना हमने अभी, 12 घंटे 26 मिनट के बाद, 26 मिनट के बाद ज्वार आता है। ठीक है, पहली बात लिख ली, दूसरी बात लिखो, इसके बाद इसके 6 घंटे यानी ज्वार आने के 6 घंटे 13 मिनट, 13 मिनट के बाद, बाद भाटा आता है। यानी पृथ्वी पर जो भी इस सिचुएशन में आएंगे गुरुत्वाकर्षण बल के, वहां पर 12 घंटे 26 मिनट के बाद ज्वार आएगा और 6 घंटे 13 मिनट के बाद आएगा भाटा। क्या आएगा? भाटा आएगा। ठीक है। कभी कभी आंखों से ओझल हो जाता हूं, ये कैमरे को मैंने छूट दे रखी है। जैसे आपको कहा था आज सुबह कि बच्चों आप चाहे जो करें, पढ़े, कमेंट करें, प्यार की बातें करें, इजहार की बातें करें, तो कैमरे ने मुझसे कहा क्यों मन्ने फिर क्यों कौन छूट दियो, मैंने भी ऑटो फोकस करने की छूट दियो, नाराज हो गयो, मुंह फुला के बैठ गयो कैमरो। तो फिर मैंने कहा ले भाई कोई बात नहीं, जब सबको छूट मिल रही है तो तू भी छूट ले ले। तो इसको अब ऑटो फोकस कह दिया। तो कल इसको वापस करेंगे फिक्स फोकस पर। तो ऑटो फोकस में क्या करता है, जब भी अब ये कैमरा मुझसे बड़ा प्यार करता है, तो जब भी मैं इससे पीठ फेरता हूं ना इधर, तो ये कैमरा मुझसे नाराज हो जाता है और ये कहता है अच्छा मेरे की तरफ मुंह नहीं करते हो तुम, मेरी तरफ मुंह नहीं करते हो ना तुम, मैं तुम्हें आउट ऑफ फोकस करूंगा, और ये मुझे आउट ऑफ फोकस कर देता है, ये मुझे आउट ऑफ फोकस कर देता है। तो ये प्यार का सारा खेल ही प्यार का है। तो कैमरा मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं, मेरे फोकस में रख यार ऐसे, है ना। तो इसको समझाएंगे कल और समझाएंगे इसको। लिखो समय लिखो, दूसरा समय लिखो। ये जो 26 मिनट का अंतर है ये पृथ्वी के परिभ्रमण गति के कारण होता है। नोट लगा के लिखो, नोट लगा के लिखो, 26 मिनट का कर रखा है फोकस, देखते ही कर लेता है, इतना सियाना है ये। 26 मिनट का अंतर पृथ्वी के परिभ्रमण के कारण, कारण होता है। ये जो 26 मिनट का अंतर होता है ये पृथ्वी के परिभ्रमण के कारण जो है वो होता है। एक बात और लिखो नोट लगा के इसी में कि दो ज्वार या दो भाटे के मध्य का अंतराल 12 घंटे 26 मिनट होता है। एग्जामिनर क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकता है। क्वेश्चन पूछ लिया इसने, एग्जामिनर ने क्वेश्चन पूछ लिया, क्या पूछ लिया इसी में लिखो नोट लगा के कि दो ज्वार, दो ज्वार ऐसे लिखो, दो ज्वार और, हालांकि बात वही है, यही बात है जो ऊपर लिखी है, लेकिन पूछने का तरीका देखो कि दो ज्वार और दो भाटों के मध्य मध्य कितना अंतर होता है? तो दो ज्वार दो भाटों के मध्य 12 घंटे और 26 मिनट का, ठीक है, अंतर होता है, अंतर होता है। बात तो वही है जो ऊपर लिखी है, बस तरीका दूसरा हो गया। एक ज्वार और एक भाटे के मध्य कितना अंतर हो जाएगा? एक ज्वार, एक ज्वार और एक भाटे के मध्य, अच्छा मध्य के ऊपर भी मात्रा लगा देते हो। एक ज्वार और एक भाटे के मध्य छह घंटे और तेरह मिनट का अंतर होता है, तेरह मिनट का अंतर। बस ये लिख लो, हो गया। एक बात और लिख दो, ज्वार प्रतिदिन कितनी बार आता है? वैसे तो पीछे लिखी हुई है दो बार आता है, लिखा हुआ है ना यहां पर, देखो मैंने यहां पर लिखा दिया वैसे तो। आ, दिन में दो बार ज्वार आता है, ठीक है। एक तो किसके कारण आता है? चंद्रमा के कारण आता है, और दूसरा किसके कारण आता है? अपकेंद्रीय बल के कारण आता है। एक बार फिर से लिख लो, एक बार फिर से लिख लो, लिखो दिन में, दिन में दो बार, जो मैंने आपको समझाया है वो लिखवा रहा हूं, दिन में दो बार ज्वार आता है, ठीक है। और भाटा भी दो बार ही आएगा। पहला जो आता है वो आता है चंद्रमा के, चंद्रमा के आकर्षण के कारण। चंद्रमा, हालांकि सूर्य का भी आकर्षण होता है, लेकिन लिखा चंद्रमा है क्योंकि चंद्रमा का ज्यादा होता है आकर्षण के कारण। और दूसरा, दूसरा पृथ्वी के कौन से बल के कारण? पृथ्वी के कौन से बल के कारण? नहीं, बोर्ड बेवफा नहीं है, बोर्ड तो बहुत ही शाना है ये, है ना। ये कैमरा थोड़ा सा क्या है कि जब प्यार ज्यादा होता है ना तो यही होता है। जैसे मान लो कि आप कॉलेज में पढ़ते हो और आपके साथ में ही, जैसे आप लड़के हो और आपके साथ में एक लड़की पढ़ती थी, पढ़ती है, आपके मन में उसके प्रति, जैसे मान लो पहला दूसरा दिन ही आपके मन में उसके प्रति कोई प्यार अभी है नहीं, तो वो चाहे किसी से बोले।
चाहे वो तीन चार लड़कों से बातें कर रही है या कुछ भी कर रही है, आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन कुछ दिनों के बाद आपको उससे प्यार हो गया। ओहो, क्या हो गया? प्यार हो गया। और आपने उससे कह दिया कि हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, हम आपके बिना मर जाएंगे, जी नहीं पाएंगे हम। और उसने भी कह दिया कि हाँ बिल्कुल, मैं भी, मैं भी करती हूं तुमसे प्यार। अब देखो मजा, खेल तो यहां से शुरू होगा। जो कैमरा मेरे साथ कर रहा है वही आप उसके साथ करोगे। अच्छा तू बता, कल तेरा फोन बिजी किया हो रहा था? अच्छा तू उस लड़के के साथ क्या बात कर रही थी? यानी जैसे ही प्यार होगा, प्यार में अधिकार शुरू हो जाता है। अधिकार आपको, आपका उस पे ऐसे लगेगा कि ये मेरे से बात करे, ये मेरे से ही फोन पर बात करे, मेरे से ही सीधे बात करे, कोई भी काम हो, बाजार से रजिस्टर लेके आना है, मुझे कहे कि जाओ बाजार से रजिस्टर ला के दो। चाउमीन खाने का मन कर रहा है तो मुझसे कहे कि चाउमीन खानी है। पेट दर्द हो रहा तो भी मुझसे कहे, सर दर्द हो रहा तो ही मुझसे कहे, किसी और से क्यों? तुम तो मेरी हो, तुम मुझसे ही कहो। तो यही दिक्कत इस कैमरे को हो रही है। ये कह रहा कि तुम मेरी तरफ ही देखो, इस बोर्ड के साथ, ये बोर्ड के कैमरे की दोनों के आपस में बनती नहीं, तुम बोर्ड की तरफ क्यों देख रहे हो? तो प्यार में अधिकार है ना, अपनापन आता है और फिर यहीं से झगड़े शुरू हो जाते हैं, है ना। वो कहता है क्यों तेरा गुलाम हो गया, मैं तेरी तरफ देखूं, मेरी मर्जी आएगी मुझसे बात करूंगा, प्यार करते हैं ठीक है यार, कोई गुलामी थोड़ी है तुम्हारी, है ना, कोई गुलामी थोड़ी है। आगे बढ़ते हैं। आ, दूसरा कौन सा बल है? पृथ्वी के अपकेंद्रीय बल के कारण। पृथ्वी के, पृथ्वी के कितनी बातें मिट गई रे, बहुत बातें मिट गई इस चक्कर में तो। पृथ्वी के अपकेंद्रीय केंद्रीय बल के कारण, ये दो कारण हैं। पहला चंद्रमा का आकर्षण है और दूसरा पृथ्वी का अपकेंद्रीय बल है, जिसके कारण क्या आता है, जिसके कारण क्या आता है, ज्वार आता है। ठीक है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो पूछो, कोई समस्या, कोई प्रॉब्लम, कोई और कोई दिक्कत जो भी है आप कमेंट करके पूछ सकते हो अभी। इसके बाद एक और बात लिखो आप, एक क्वेश्चन आपसे REET में इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे, नोट लगा के लिखना। जनरली तो पृथ्वी पर दो ही प्रकार, एक दिन में दो ही क्या आते हैं, जनरल कंडीशन में तो दो ही ज्वार आते हैं एक दिन में। एक दिन में कितने ज्वार आते हैं? दो आते हैं। लेकिन इंग्लैंड के अंदर एक साउथ साउथहेम्पटन साउथहेम्पटन नामक स्थान है, इंग्लैंड में एक साउथहेम्पटन नामक स्थान है जहां एक दिन में चार ज्वार आते हैं। तो नोट लगा के लिखो, नोट लगा के लिखो कि इंग्लैंड के इंग्लैंड के साउथ साउथहेम्पटन हेप्टन में दिन में चार बार चार बार ज्वार आते हैं। इसकी भौगोलिक स्थिति ऐसी बन जाती है कि यहां दिन में चार बार ज्वार आते हैं। आप इतनी बात याद कर लो कि इंग्लैंड के साउथहेम्पटन के अंदर जो है दिन में चार बार ज्वार आते हैं। बस इसके क्यों आते हैं ये थोड़ा सा बहुत ज्यादा डीप हो जाएगा, जो अपने लेवल से ऊपर चला जाएगा और फिर आपको नींद आने लगेगी। तो बस इतना याद कर लो, इंग्लैंड के साउथहेम्पटन में दिन में चार बार ज्वार आते हैं। अगर एग्जामिनर कोई गहरा क्वेश्चन पूछेगा तो बस इतना ही पूछेगा आपसे, कहां पर जनरली तो पृथ्वी पर दो ही बार ज्वार आते हैं, लेकिन कौन सा स्थान है जहां चार बार दिन में ज्वार आते हैं, एक दिन में चार बार ज्वार आते हैं। बिल्कुल इसकी भी चर्चा करेंगे। दूसरा क्वेश्चन यह भी पूछा जा सकता है आपसे, बिल्कुल सही कमेंट में लिखा है एक बच्चे ने कि सबसे ज्यादा ज्वार या या जो है वो सबसे ऊंचा ज्वार कहां आता है। बिल्कुल सही कहा है आपने, फंडी की खाड़ी उत्तरी अमेरिका में जो है वो सबसे ज्यादा ज्वार आते हैं। ये बात आपकी बिल्कुल करेक्ट बात है, बिल्कुल सत्य बात है। ये भी मैं आपको आगे लिखाऊंगा, यहीं लिख लो चाहे लिखना चाहो तो आप ये लो लिख लो। विश्व में सबसे ऊंचा ज्वार कहां आता है? सबसे ऊंचा जो ज्वार आता है वो आता है आपका फंडी की खाड़ी। फंडी की खाड़ी कहां है ये फंडी की खाड़ी? उत्तरी अमेरिका में है, उत्तरी अमेरिका में फंडी की खाड़ी में सबसे ज्यादा सबसे ऊंचा ज्वार आता है फंडी की खाड़ी में। विश्व में सबसे ऊंचा ज्वार फंडी की खाड़ी में आता है। लिख लिया, लिख लिया। अब ज्वार के प्रकार लिख लो, नेक्स्ट हेडिंग डाल दो, ज्वार के प्रकार। देखो टॉपिक तो छोटा सा ही है, चाहते तो 10 मिनट में भी ये टॉपिक हो सकता था, है ना, 10 मिनट का ही टॉपिक है वैसे देखा जाए, लेकिन समझाना है अगर तो फिर थोड़ा समय लगता है। पहला है दीर्घ ज्वार, दीर्घ या उच्च ज्वार। दीर्घ या उच्च ज्वार किसे कहते हैं आप सब जानते हैं। कौन सी स्थिति में आता है दीर्घ या उच्च ज्वार? जब सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी तीनों एक कंडीशन में हो। जब सूर्य, चंद्रमा, ज्वार के प्रकार लिखा रहा हूं, और पृथ्वी, और पृथ्वी एक सिद्ध में हो। आप चाहें तो इसके आगे जैसे आपको याद रहे इसके लिए आप ऐसे कर सकते हो, सूर्य बना सकते हो आप, चंद्रमा बना सकते हो एम लिख के, और पृथ्वी बना सकते हो, और ऐसे इसके ऊपर लाइन खींच दो। ये जो स्थिति है शॉर्ट में, यानी कोई बच्चा चाहता है कि मैं इतनी लाइन ना लिखूं तो वो केवल ये छोटा सा चित्र बना सकता है। क्या बना सकता है? छोटा सा चित्र बना सकता है। ये कंडीशन कब बनती है? अमावस्या, अमावस्या व पूर्णिमा को। अमावस्या व पूर्णिमा को जो है वो कौन सा ज्वार आता है? दीर्घ ज्वार आता है। और ये जो दीर्घ ज्वार होता है यह 20% ज्यादा ऊंचा होता है। यानी मान लो कि ये एक सागर है, ठीक है, ये इसका तल मापने के लिए एक यंत्र लगा रखा है हमने, ठीक है। तो अगर कोई यहां पर अब तो इतना है, सामान्य ज्वार जो आता है उसमें मान लो ये इतना जाता था, कलर चेंज करने दो, सामान्य ज्वार में तो ये इतना जाता था, लेकिन जब दीर्घ ज्वार आता है तो ये इतना ऊंचा चला जाता है, है ना। तो इसे क्या कहेंगे? दीर्घ ज्वार कहेंगे। 20% ज्यादा ऊंचा पानी जाता है। दूसरा लिखो आप लघु ज्वार, लघु, लघु भी कह सकते हैं, निम्न भी कह सकते हैं, निम्न ज्वार। ये कौन सी स्थिति में बनता है? ये ऐसी स्थिति में बनता है जब चंद्रमा, पृथ्वी और सूर्य, ऐसे लिख दो, देखो शॉर्ट में लिख लेते हैं, चंद्रमा और पृथ्वी, इन तीनों के मध्य 90 डिग्री बनता है। ये लो, ये होते हैं नोट्स। लिखने की जरूरत ही कहां पड़ी बताओ? लिखने की जरूरत पड़ी?
<laughs> गोपाल कह रहा है कि गुरुजी तो बिगाड़ो, लुच्चा हो गया। अरे लुच्चा ही पड़े हो यार ते सागरा है ना। ऐसा नहीं है, कोई बिगड़ने बिगाड़ने वाले मैटर नहीं है, है ना, कोई भी बिगड़ने और बिगाड़ने वाला मैटर ही नहीं। क्या है कि पढ़ाई का काम ना सबसे कठिन है। अगर मन ना लगे तो पढ़ाई में, पढ़ाई में मन ना लगे तो पढ़ाई का काम जो है वो सबसे ज्यादा कठिन है। तो मन लगाने के लिए कुछ ना कुछ ऐसी चीजें चाहिए जिससे कि मन लग जाए, थोड़ा इंटरेस्ट पैदा हो, रोबोट ना बने हम, है ना, है ना, रोबोट ना बन जाए। क्या दुख है, क्या दुख है, क्या दुख है समंदर को बता भी नहीं सकता। क्या दुख है समंदर को, समंदर को क्या दुख है बता भी नहीं सकता। आंसू की तरह, आंसू की तरह आंख तक आ भी नहीं सकता। क्या दुख है समंदर को बता भी नहीं सकता, आंसू की तरह आंख तक आ भी नहीं सकता। वो छोड़ रहा है तो इसमें कथा क्या उसकी, वो छोड़ रहा है तो उसमें खता क्या उसकी। हर शख्स मेरा साथ निभा भी नहीं सकता, हर शख्स जो है वो मेरा साथ निभा नहीं सकता। और ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, ये बात हर एक बेरोजगार कहता है, क्योंकि बेरोजगारी में पैसे नहीं है और पैसे में कौन कितना साथ निभाता है। मैंने कई बार कहा है कि जब बंदे की परिस्थितियां खराब होना तो वस्त्र भी बाहर लगने लगते हैं। तो हम सब तो समंदर हैं, आप सब समंदर हैं, तो आप रो नहीं सकते हैं।
अपना दुख किसी को बता नहीं सकते हैं। आप अगर पेपर में फेल हो गए, पेपर रद्द हो गया, सीटें कम हो गई ना, तो अंदर ही अंदर तो दुखी हो सकते हैं, लेकिन किसी के सामने आंसू नहीं टपका सकते। आपके दर्द को जिस प्रकार समंदर के दर्द को समंदर ही जानता है, वैसे एक बेरोजगार का दर्द वो बेरोजगार ही जानता है कि वो कितना कर रहा है, क्या कर रहा है, कितनी मेहनत कर रहा है। लेकिन हलवा तो नहीं है ना ये कि बनाया और खा लिया, हलवा तो नहीं है ना ये। हम जिस लक्ष्य की ओर बढ़ रहे हैं, ये डायलॉग मैंने वहीं से लिया था, आज वो मैंने आपको बताया ना, मेरा जूनियर, देखना अभी अमित भड़ाना की एक छोटी सी एक घंटे की मूवी है मेरा जूनियर, उसको जरूर देखना। ये हलवा तो नहीं है ना ये कि बनाया और खा लिया। हम जिस राह पे चल रहे हैं ना, वहां पर समय लगता है भैया। आप और मैं जिस राह पे चल रहे हैं नौकरी की तलाश में, उसमें समय लगता है। खेत में काम करना हो ना तो छह महीने में फसल पक के तैयार हो जाती है। आप कड़बी काटबी काटी सिट्टी का तोड़ी सिट्टी काट के बाजरी मशीन में कटा के और घरे लिया वहां। यानी हाथ का काम है, मेहनत का काम है तो कर भी लें, लेकिन यहां पर हम मेहनत तो करते हैं, लेकिन हम ये नहीं बता सकते कि कितना समय लगेगा। तो हलवा नहीं है, टाइम लगेगा। हम जिस राह पे चल रहे हैं ना, वहां पे टाइम लगता है। देखो थोड़ा सा ही टॉपिक बचा है। लघु ज्वार या निम्न ज्वार कब आता है? जब चंद्रमा, पृथ्वी, सूर्य तीनों क्या हो, 90 डिग्री पर हो। चंद्रमा, पृथ्वी और सूर्य क्या हो, 90 डिग्री पर हो, तो क्या आता है? लघु ज्वार आता है। और शुक्ल या कृष्ण पक्ष की सप्तमी या अष्टमी को कब आता है ये? शुक्ल या कृष्ण पक्ष की सप्तमी या अष्टमी, अष्टमी को आता है। और ये जो ज्वार होता है ये 20% कम होता है, 20% कम ऊंचा होता है। वो 20% ज्यादा ऊंचा होता था और ये 20% कम ऊंचा होता है। तीसरा जो ज्वार का प्रकार है वो कौन सा है? तीसरा देखो, तीसरा ये हमारी पृथ्वी है, ये जो हो गई वो भूमध्य रेखा हो गई या विषुवत रेखा हो गई, ये आपकी कर्क रेखा हो गई, ये मकर रेखा हो गई। ये कौन सी रेखा है? कर्क रेखा है।
ये मकर रेखा है। तो जिस तरीके से पृथ्वी गति करती है उसके साथ चंद्रमा भी गति करता है, करता है ना। तो एक बार तो चंद्रमा जो है कर्क रेखा की ओर आएगा, ठीक है, एक बार तो चंद्रमा जो आएगा वो कर्क रेखा की ओर आएगा और एक बार चंद्रमा जो है वो मकर रेखा की ओर अपना बल जो है वो डालेगा। तो ऐसी स्थिति में जो है वो कौन सा ज्वार बनता है? उष्ण कटिबंधीय ज्वार बनता है। क्या बनता है? तीसरा उष्ण कटिबंधीय ज्वार, उष्ण कटिबंधीय ज्वार। समझ में जहां नहीं आए, हालांकि हमने प्रयत्न तो पूरा किया, फिर भी आप पूछ लेना। जिस तरह सूर्य उत्तरायण और दक्षिणायन होता है, जिस तरह हम कहां से पढ़ रहे हैं पहले ये जान लीजिएगा, हम एनसीईआरटी कक्षा सात चैप्टर नंबर पांच, एनसीईआरटी कक्षा सात चैप्टर नंबर पांच, जिस तरह सूर्य सूर्य उत्तरायण और दक्षिण दक्षिणा दक्षिणायन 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 होता है, उसी तरह चंद्रमा भी उत्तरायण और दक्षिणायन दक्षिणायन होता है। और ऐसी स्थिति में जो है वो क्या बनता है, एक बार तो यहां पर ज्वार उत्पन्न होता है, एक बार इधर उत्पन्न होता है। तो कर्क रेखा पर ऊंचे ज्वार एक माह में दो बार आते हैं और इसके विपरीत मकर रेखा पर जो है वो इसके अपकेंद्रीय बल पर, जैसे मान लो कि चंद्रमा अगर इधर है तो इधर तो क्या हो जाएगा, ज्वार उत्पन्न होगा, और इधर इसके अपकर्षण के कारण जो है वो ज्वार उत्पन्न होगा। ठीक है, तो दिन में दो बार ज्वार आते हैं, एक बार जैसे दो बार कर्क रेखा पर ऊंचे ज्वार आते हैं एक महीने में दो बार, और मकर रेखा पर जो है इसके अपकेंद्रीय बल के कारण आते हैं। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत? मैंने कहा ना विक्रम जाने, ये सारी समस्याओं का हल मैंने बता दिया आपको। आप जो है वो एक नई छोटी सी मूवी आई है एक घंटा की, आज सोने से पहले उसको देखना, टाइटल लिख लो उसका, मेरा जूनियर अमित भड़ाना। अमित ऐसे सर्च करना गूगल पर, मेरा जूनियर अमित भड़ाना, और फिर वो मूवी आएगी, एक घंटा की है, आप उसको देख लेना। और उस मूवी को देखने के बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम रहे तो फिर कल आप मुझे 10 बजे वाली क्लास में बताना, सुबह वाली में। मुझे नहीं लगता कि आपकी कोई भी समस्या रहेगी। कोई भी समस्या हो आपके जीवन की, पारिवारिक हो, सामाजिक हो, घर वालों की हो, बाहर वाली की हो, घरवाली की हो, पढ़ाई की हो, लिखाई की हो, इन सारी समस्याओं का एक हल मैं आज आपको बता रहा हूं कि आप जाके एक मूवी देखना, छोटी सी एक घंटे की मूवी है, टाइटल है मेरा जूनियर और अमित भड़ाना की ये मूवी है, इसको देख लेना एक घंटे का समय निकालकर। फिर कोई समस्या हो तो मुझे कॉल कर लेना, आपको कोई समस्या नहीं रहेगी। जो भी आपका मोटिवेशन है, जो भी आपकी समस्या है, सबका हल हो जाएगा। चौथा चौथा प्रकार लिखो, अंतिम है बस ये, दो ही मिनट का सेशन और बचा है। चौथा प्रकार लिखो, चौथा जो प्रकार है आपके ज्वार भाटे का वो है विषुवत रेखीय ज्वार। विषुवत रेखीय ज्वार। जैसे हमने यहां पर पढ़ा था कि एक बार तो चंद्रमा जो है वो यहां की ओर बल लगाता है, एक बार यहां, तो फिर यहां ऐसे ही तो आएगा, तो यहां पर भी एक ज्वार उत्पन्न होता है और ये रेखा कौन सी है, विषुवत रेखा है, तो इसीलिए इसे विषुवत रेखीय ज्वार जो है वो कहा जाता है। और प्रत्येक माह में चंद्रमा विषुवत रेखा पर लंबवत होता है तो ये ज्वार जो है वो आता है। जब जब लिखो, प्रत्येक माह में चंद्रमा जब चंद्रमा प्रत्येक माह में चंद्रमा जब विषुवत रेखा पर लंबवत होता है, वत होता है, होता है तो विषुवत रेखीय ज्वार उत्पन्न होता है। ये लो जी आपका टॉपिक हो गया पूरा। आज थोड़ा सा लंबा टॉपिक हो गया। धाराएं जो हैं, जो गर्म और ठंडी धाराएं हैं, उनको हम क्या पढ़ेंगे, कल पढ़ेंगे, ठीक है, कल पढ़ेंगे। नोट लगा के एक बात और लिख दो, खुले सागर में कम ऊंचा ज्वार आता है। नोट लगा के लिखो, खुले सागर में, सागर में कम ऊंचा, आ, कम ऊंचा ज्वार आता है और स्थल, स्थल के पास या स्थल के साथ ज्यादा ऊंचा ज्यादा ऊंचा, स्थल के साथ ज्यादा ऊंचा ज्वार आता है। ये वही बात होगी, सागर के अंदर कौन देखेगा ज्वार को, ये बताओ, है ना। तो अब मान लो अकेले रूम में बैठ के आप अगर मैच देख रहे हो, चाहे हारे जीते, खुशी होती है लेकिन जाहिर नहीं कर पाते हो। वही मैच जब दस दोस्तों के साथ देखो तो और ज्यादा मजा आता है, और ज्यादा खुशी चार गुना बढ़ जाती है। टॉपिक आपका पूरा हो गया, आशा करता हूं कि समझ में आया है। कमेंट करके बताओ जल्दी से, जल्दी से बताओ। अगर पूरा टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया है तो लिख दो, क्या लिख दो, क्या लिख दो बताओ। दिल तो बच्चा है जी, है ना, दिल तो बच्चा है जी, लिख दो फटाफट। अगर टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया है तो लिख दो दिल तो बच्चा है जी, जल्दी से लिखो, फिर सेशन के एंड करें। और कोई क्वेश्चन है तो पूछ लो जल्दी से फट से। अगर टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया तो लिख दो दिल तो बच्चा है जी, है ना, थोड़ा कच्चा है जी, है ना, बातों में आ जाता है किसी की, दिल तो बच्चा है जी। सर पूजा मुझसे शादी करना चाहती है, अरे शादी करना चाहती है तो फिर नेकी और पूछ पूछ है, नेकी और पूछ पूछ। पूजा अगर आपसे शादी करना चाहती है तो आप भी पूजा से शादी कर लो, कर लो शादी पूजा से। यार तुमसे कोई शादी करना चाहती है और तुम पूछ रहे हो, ये पूछने वाली बात ही नहीं है। अगर तुम्हारी जगह और कोई होता तो अब तक तो बता देता कि सर मैंने तो शादी कर ली है, है ना, दिल तो बच्चा है जी। ओके, बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोग आए इसके लिए। आशा करता हूं कि टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आया है और ज्वार भाटे से संबंधित कोई भी क्वेश्चन इसके बाहर नहीं होगा। NCERT class six, class seven chapter number पांच डिटेल में जाके और ज्यादा वहां पढ़ सकते हो, लेकिन यहां पर हमने इसका बहुत अच्छे से विश्लेषण किया है और आपको बेहतरीन लगा हो, आपको अच्छा लगा हो, अगर आपको मेहनत अच्छी लगी हो तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, क्योंकि ये आपका ही परिवार है। इसीलिए आप इस परिवार को बड़ा कर सकते हैं, आप इस परिवार के ब्रांड एम्बेसडर हैं। आपको अच्छा लगेगा तो सबको अच्छा लगेगा। तो अगर आपको लगे कि ये मेहनत अच्छी है, सच्ची है और इस मेहनत का हर उस बच्चे को अधिकार है जो REET की तैयारी कर रहा है घर बैठ के अपनी आर्थिक परिस्थितियों के कारण या अपनी पारिवारिक समस्याओं के कारण, तो इस सेशन को जरूर लाइक करें, शेयर करें। अगर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें। अभी के लिए शुभ।
नमस्कार विद्वान साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक और नए लाइव सेशन में। एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, जय श्री राम, राधे राधे। आइए शुरुआत करते हैं एक और बेहतरीन सेशन की, और ये SST का अंतिम टॉपिक है। 55 क्लास में हमने जो है वो कंप्लीट SST जो है वो कर लिया है, यानी आज आपका SST का पूरा सिलेबस हो जाएगा और कल से SST की शिक्षण विधियां शुरू करेंगे। ठीक है, तो कैसा लग रहा है आपको, कैसा लग रहा है बताएं। सुनील जाट, साहिल जाट कैसे हैं आप? कुलदीप बिश्नोई कैसे हैं? जिंदगी में कभी शॉर्टकट नहीं लेना चाहिए, अगर दिल में कोई काम करने की लगन हो तो कोई भी काम मुमकिन नहीं है। क्या बात है, छा गए यार आप तो। गुड इवनिंग, कैसे हैं जितेंद्र जी, स्वागत आपका। ममता स्वामी एंड राजेंद्र जी स्वागत आपका, कैसे हैं आप? गौरव जी, अलका, राजेश, रीना, आप सबका भी बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। इंद्रपाल जी, पूजा जी, लाभूराम जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है। जो बच्चे इस सेशन को पहली बार देख रहे हैं उनको बता देना चाहता हूं कि playlist बनी हुई है, पूरा का पूरा SST आपका इन 55 वीडियो में कवर हो रहा है। NCERT को बेस मानते हुए हमने पूरा SST करवाया है आपको, और यहां से बहुत सारे बेहतरीन क्वेश्चन आपको पेपर में मिलेंगे। तो अगर आप नए हैं, पहली बार आए हैं, अभी-अभी जुड़े हैं, तो आप playlist पे जाके जो है वो सारे के सारे SST के क्लास को बिना किसी शुल्क के घर बैठे देख सकते हैं और इनसे अध्ययन कर सकते हैं और अपने लक्ष्य में आप जो है वो सहायता प्राप्त जो है वो कर सकते हैं। तो आइए करते हैं इस क्लास को। कंफर्ट जोन में आप हैं, जितेंद्र जी कह रहे हैं, लेकिन जितेंद्र जी मेरा पर्सनल मानना यह है कि जीवन में हमें कंफर्ट जोन से हमेशा बाहर निकलकर और ज्यादा जो है वो अलग कार्य करने का प्रयत्न करना चाहिए, क्योंकि जहां पर हम कंफर्ट समझते हैं, जहां पर हमें ऐसा लगता है कि ये तो मेरे लिए सहज है, आसान है, तो फिर मजा नहीं आता है। आप हमारे साथ पढ़े हैं, अगर कोचिंग से तुलना करोगे तो हमने कुछ अलग, हालांकि टॉपिक वैसे के वैसे हैं, लेकिन हमने आपको एनसीईआरटी को बेस बनाते हुए सारे टॉपिक करवाए हैं, ठीक है, साधारण भाषा सिंपल तरीके से करवाए हैं। इनको पढ़ने के बाद अब हम वन लाइनर क्वेश्चन भी शुरू करेंगे। कल संडे है तो कल की क्लास में हम चर्चा करेंगे, ठीक है। मैं जिंदगी के बारे में कह रहा हूं कि जीवन में हमेशा हमें अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर और बेहतर करने का प्रयत्न करना चाहिए, ठीक है। तो करें शुरुआत आज के सेशन की। रश्मि जी कैसे हैं आप, वीरेंद्र कैसे हैं, सुरेश कैसे हैं, एसन मीना आपका भी बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। बिल्कुल प्रश्न भी करवाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी करवाएंगे, सब कुछ करवाएंगे। तो आज हम देखो, इससे पहले हम महासागर पढ़ चुके हैं, इससे पहले हम जो है वो महासागर पढ़ चुके हैं, हमने लास्ट सेशन में ज्वार भाटा पढ़ा है। आज हम धाराएं पढ़ेंगे और जल थल वितरण की चर्चा करेंगे। छोटा सा टॉपिक है और अब से ये जो क्लास है वो साढ़े आठ बजे ही होगी डेली, ठीक है। समय चेंज कर रहे हैं क्योंकि अब आपको पता है रातें बड़ी हो गई है, तो नौ बजे तक वेट करने की जरूरत नहीं, अब डेली क्लास आठ बज के तीस मिनट पर ही होगी और REET तक होगी, कंटिन्यू होगी। सबसे पहले बात करेंगे महासागरीय धाराओं की। तो देखिए, इस चीज को समझने से पहले कि धारा होती क्या है, क्या हमें यह पता होना चाहिए कि धाराएं कैसे बनती है, ये मामला क्या है धाराओं का। थोड़ा सा आपको पीछे जाना पड़ेगा। हमने पृथ्वी की गतियां पढ़ी थी, है ना, पृथ्वी की गति, जिसमें हमने देखा कि ये जो हमारी पृथ्वी है, एक बार थोड़ा सा पीछे चल के समझने का प्रयत्न करना, और अगर समझ में आए आपको, अगर आपको बात समझ में आए, लो इसको तो लाल ही रहने, हाँ, अगर आपको बात समझ में आए तो फिर आप बताना कि आपको बात समझ में आई है। ये हमारी क्या है, पृथ्वी है, और इस पृथ्वी के जो है वो यहां पर क्या है, जीरो डिग्री है। क्या है, जीरो डिग्री। और जीरो डिग्री से कौन सी रेखा गुजरती है, विषुवत रेखा गुजरती है, ठीक है।
भूमध्य रेखा भी आप इसे कहते हैं। इसमें तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है। टेढ़ी हो गई क्या थोड़ी? थोड़ी तो टेढ़ी हो गई है ना। किसी को कोई दिक्कत है इतनी बात समझने में तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है, कोई बात नहीं, टेढ़ी मेढ़ी जैसी भी है। इसके बाद थोड़ा ऊपर चलते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर आपकी आती है कर्क रेखा और यहाँ पर आपकी आती है, यहाँ पर आपकी आती है मकर रेखा। साढ़े तेईस डिग्री एन और साढ़े तेईस डिग्री आर, और ये आपके हैं ध्रुवीय प्रदेश। क्या है ये? ध्रुवीय प्रदेश है। ये है आपका नॉर्थ ध्रुव है और ये आपका है साउथ ध्रुव। ये बात आप सबको पता है, ये आपका पूर्व ज्ञान है, इस पे हम पहले चर्चा कर चुके हैं। ठीक है, इस पे हम पहले चर्चा कर चुके हैं। आज सिलेबस SST के अंदर SST सबसे बड़ा सिलेबस है। SST हो जाएगा, हिस्ट्री आपका कंप्लीट होने वाला है, ज्योग्राफी कंप्लीट हो चुका है और कला संस्कृति की डेली क्लासेस चल रही है वो पूर्ण होने वाली है, मनोविज्ञान पूर्ण हो गया, सूचना तकनीकी पूर्ण हो गया, शैक्षिक प्रदर्शन की क्लास चल रही है। आज तो नेटवर्क प्रॉब्लम थी, क्लास नहीं हो पाई। लगभग लगभग मान के चलो कि 80% तो सिलेबस हो ही चुका है और 10 दिन में पूरा हो जाएगा 100%। बचा क्या है आपका? एक तो आरटी वाला पार्ट बचा है, एक करंट अफेयर करंट अफेयर का पार्ट बचा है, ठीक है, और थोड़े से दो तीन टॉपिक हिस्ट्री के और दो तीन टॉपिक कला संस्कृति के बचे हैं जो जल्द ही हम आपको पूरा करवा देंगे, ठीक है। तो देखो, हम सब जानते हैं कि ये जो पृथ्वी है इसका ये जो भाग है, ये जो पृथ्वी है इसका ये जो पार्ट है, यहां पर जो सूर्य की किरणें हैं वो क्या पड़ती है, यहां यहां पर जो है इस पार्ट में जो सूर्य की किरणें हैं, यानी यहां से लेकर और ये जो भाग है इस पृथ्वी का, यहां पर क्या पड़ती है, सूरज की जो किरणें हैं वो कैसी पड़ती है, सीधी पड़ती है। और जब सूरज की किरणें क्या पड़ेगी, सीधी पड़ेगी, तो क्या होगा बताओ जल्दी से कमेंट करके। जिस स्थान पर सूरज की किरणें सीधी पड़ती है वहां पर क्या होता है? एक तो बताओ कि आज ब्लर हो रहा है क्या? कल जैसे धुंधला हो रहा था, कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे कि गुरुजी धुंधला हो जाओ, फिर मैंने कहा कि कैमरा बदमाश हो गया है, है ना, फिर हमने कैमरे को आज मना लिया है।
तो ये जो पार्ट है, यहां पर जो सूर्य है उसकी किरणें क्या पड़ती है? लंबवत पड़ती है। सूर्य की जो किरणें हैं वो सीधी पड़ती है और सूर्य की किरणें सीधी पड़ने के कारण जो है वो यहां पर कैसा माहौल रहता है? जल्दी से बताओ कमेंट करके, कैसा माहौल रहता है यहां पर, कैसा माहौल रहता है? गरम, गरम माहौल रहता है। यानी जिस स्थान पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ेगी वहां पर गर्मी ज्यादा होगी कि नहीं होगी बताओ? टेम्परेचर हाई रहेगा, यहां पर हाई टेम्परेचर रहेगा कि नहीं रहेगा? इस क्षेत्र के अंदर जो है वो, इस क्षेत्र के अंदर जो है वो टेम्परेचर कैसा रहेगा? गर्म रहेगा। क्या रहेगा? गर्म रहेगा। यानी कर्क रेखा से लेकर विषुवत रेखा और मकर रेखा, इन दोनों रेखा, कर्क रेखा मकर रेखा के बीच का जो पार्ट है, यहां पर सूर्य की किरणें जो है वो लंबवत पड़ेगी और यहां टेम्परेचर हाई रहेगा। जद आपने दोपहरी के मायने जोरगी जून के महीने में चिलचिलाती हुई धूप पड़े है तो अपनी छत भी गर्म हो जाए है, अपनो फर्श भी गर्म हो जाए, बाहर जावा तो धोरा भी गर्म हो जाए, टिबड़ा धोरा टिब्बा मिट्टी आंगन फर्श सब कुछ गर्म हो जाता है। होता है कि नहीं होता? अगर आपकी टंकियों में पानी भरा हुआ है छत की पे तो पानी गर्म हो जाता है, ऐसे नीचे हाथ भी नहीं धो सकते, इतना ज्यादा पानी गर्म आता है। तो कहने का अर्थ क्या है कि यहां पर सब कुछ गर्म हो जाता है। तो यहां पर बहुत सारे सागर महासागर है, उनका पानी भी क्या हो जाएगा? गर्म हो जाएगा। इस कर्क यानी साढ़े तेईस डिग्री उत्तर से लेकर और साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ के बीच में जो भी सागर होगा, जो भी महासागर होगा, उसका पानी जो है वो कैसा हो जाएगा? गर्म हो जाएगा, पानी गर्म होगा। इस बात में तो कोई दिक्कत नहीं है। कोई दिक्कत है क्या इस बात में किसी को? इस बात में किसी को कोई दिक्कत है? किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो, अब देखो, लेकिन अगर हम चलते हैं ध्रुव की ओर, अगर हम यहां आते हैं, अगर हम ध्रुव की ओर आते हैं, अगर हम ध्रुव की ओर आते हैं तो ध्रुव की ओर क्या है? सूर्य की किरणें पहुंच नहीं पाती है, सूर्य की किरणें जो है वो पहुंच ही नहीं पाती है। तो यहां पर तो बर्फ जमी हुई होती है। क्या होती है? बर्फ जमी हुई है, ठीक है, यहां पर बर्फ जमी होती है। फिर थोड़ा आगे चलेंगे तो यानी कर्क रेखा के बाद आगे, मकर रेखा के बाद आगे क्या होता है? ठंडा एरिया आ जाता है। यहां पर क्या जमी हुई है? बर्फ जमी हुई है।
यहां पर तो बर्फ जमी हुई है, बहुत ही ज्यादा सर्दी है। थोड़ा सा आगे चलोगे तो थोड़ी कम सर्दी है। यानी ये वाला जो क्षेत्र है यहां पर पूरा जो मामला है वो कैसा है, ठंडा है। कैसा मामला है ये? ठंडा मामला है। क्यों है ठंडा मामला? क्योंकि सूर्य की किरणें यहां पर जो है वो तिरछी पड़ती है और यहां पर गर्मी नहीं हो पाती है। यहां का जो मामला है वो बहुत ठंडा ठंडा कूल कूल है, है ना। तो यहां पर क्या होगा, जो भी क्षेत्र होगा, है ना, जो भी क्षेत्र होगा, जो भी यहाँ पर सागर महासागर होंगे, उनका पानी क्या हो जाएगा? इस क्षेत्र का जो पानी है यहाँ का, यहाँ पर जो कोई सागर महासागर है, यहाँ पर अगर कोई सागर महासागर है तो उस सागर महासागर का पानी ठंडा या फिर बर्फ, बर्फ के रूप में होगा। इन दोनों क्षेत्रों में, इन दोनों क्षेत्रों के अंदर ये कंडीशन होगी। यहां पर पानी बहुत ज्यादा गर्म है, यहां पर पानी बहुत ज्यादा ठंडा है। अब यहां पर एक बात तो समझ में आ गई कि पृथ्वी का एक पार्ट ऐसा है जहां पर बहुत ज्यादा गर्मी होती है, पानी बहुत ज्यादा ठंडा होता है, एक क्षेत्र ऐसा होता है। यानी एक क्षेत्र जहां पर पानी बहुत ज्यादा गर्म है, एक क्षेत्र जहां पर पानी बहुत ज्यादा ठंडा है। अब सर्दियां आ चुकी है और हम सुबह सुबह गर्म पानी से स्नान करने का प्रयत्न करते हैं क्योंकि हमें ठंड ठंड लगती है, है ना, ठंडी ठंडी ठंड लगती है, है ना, लगती है कि नहीं लगती है? तो हम क्या करते हैं, गर्म पानी करने का प्रयत्न करते हैं। और अगर आपकी बाल्टी में गर्म पानी है और उसमें अगर धीरे धीरे आप ठंडा पानी मिलाओगे तो गर्म पानी हमेशा क्या होता है, ऊपर जाता है। गर्म पानी जो है वो ऊपर की ओर जाता है, है ना, और ठंडा पानी हमेशा नीचे की ओर रहता है। लेकिन यहां पर क्या होता है, ये जो गर्म पानी है यहां का, ये जो गर्म पानी है वो तो इधर जाता है, ये जो गर्म पानी है वो इधर आता है, ये जो ठंडा पानी है वो इधर जाता है और ये जो ठंडा पानी है ये इधर आता है। और ये क्यों होता है ऐसा? यानी ये पानी, गर्म पानी ठंडे की ओर जा रहा है, ठंडा पानी फिर गर्म की ओर आ रहा है, फिर ठंड ठंड गर्म पानी ठंडे की ओर जा रहा है, ठंडा पानी फिर गर्म की ओर जा रहा है। इस प्रकार से पानी क्रिया करता है। ये क्यों पानी क्यों बह रहा है? पानी, गर्म पानी, एक झरना है जो गर्म पानी का बह रहा है, एक झरना है जो ठंडे पानी का बह रहा है, क्यों? अब सागर महासागर में इस तरीके की अनेकों धाराएं बन जाती है। एक धारा है वो गर्म क्षेत्र से आ रही है तो वो गर्म धारा हो जाएगी, गर्म जल धारा। एक धारा जो कि ठंडे क्षेत्र से आ रही है वो ठंडी जल धारा हो जाएगी, ठीक है।
ठीक है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत है? अब होता क्या है कि पृथ्वी, आप सबको पता है कि जो पृथ्वी होती है वो अपने अक्ष पर घूमती है। क्या करती है? पृथ्वी घूमती है। तो पृथ्वी कैसे घूमती है? पृथ्वी घूमती है पश्चिम से, पश्चिम से पूर्व की ओर, पूर्व की ओर पृथ्वी घूमती है। यानी पृथ्वी ऐसे घूमती रहती है, ऐसे ऐसे घूमती रहती है। ठीक है, अब यहां पर पानी है। आप इस प्रयोग को, वैसे तो छोटे बच्चे होते तो मैं आपको प्रयोग करवाता, लेकिन आप तो सब मैच्योर हैं, प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन फिर भी आपने अपने जीवन में देखा होगा कि मान लीजिए आपने बाल्टी को पानी से भर रखा है, ठीक है, और आपने क्या किया, भरी हुई बाल्टी को उसके नीचे पैंदे से पकड़कर, बाल्टी को नीचे से पकड़कर, मान लीजिए ये एक स्थल है और ये आपका स्नान घर है और ये पानी की बाल्टी है या टप है, आपने इसको पूरा लबालब भर लिया, ठीक है। अब आपने क्या किया, यहां से एक बल डाला और बल डाल के इस बाल्टी को आपने आगे खिसकाया। तो बाल्टी आगे खिसकाओगे तो क्या पानी आगे जाएगा? बताओ जल्दी से। क्या बाल्टी को आप नीचे से धक्का दोगे तो पानी भी आगे जाएगा क्या? नहीं जाएगा। पानी क्या करेगा, अगर आप यहां से धक्का दोगे इस टब को तो पानी यहां गिरेगा। कहां गिरेगा? यहां गिरेगा, यानी पानी पीछे आएगा, क्योंकि पानी तो वही है। बाल्टी आगे गई तो पानी क्या होगा, पीछे आएगा। तो पृथ्वी जब इस दिशा में घूमती है, ये जो पृथ्वी ऐसे घूमती है इस दिशा में, तो क्या करता है, पानी इसकी ठीक उल्टी दिशा में घूमता है। जो पानी होगा वो इस दिशा में आएगा, है ना। पानी जो होगा, क्वेश्चन पूछा जाएगा जनरली जो पृथ्वी है वो किस दिशा से किस दिशा में घूमती है, ये तो पहले पढ़ा था पश्चिम से पूर्व है। तो जल धाराएं जो होती है वो किस दिशा में बहती है, जनरली जो है वो अगर ऐसी कंडीशन बनेगी तो क्या होगा, जल जो होगा, जल धाराएं जो होगी वो पूर्व से पश्चिम की ओर जो है वो बढ़ती है। ये बात समझ में आई क्या आपको? पृथ्वी जो है वो पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है तो उसका विपरीत बल लगता है पानी पर, और इससे क्या होता है, पानी पूर्व से पश्चिम की ओर जो है वो घूमता है। पानी जो है वो पश्चिम, पूर्व से पश्चिम की ओर आगे बढ़ता है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बताएं कमेंट करके। बात समझ में आई यहां तक? अगर बात जिन जिन को समझ में आ गई तो वो लिख दो।
मेरे सपनों की रानी कब आओगी तुम? जिन जिनको मामला समझ में आ गया है वो लिख दो, मेरे सपनों की रानी कब आओगी तुम? और सपनों की रानी है नौकरी, तो मेरे सपनों की रानी कब आओगी तुम? बताओ, समझ में आया तो लिख दो फटा से। अब आपको दो बातें समझ में आ गई कि गर्म और ठंडी जल धाराएं क्या है। जो पानी दोनों ध्रुवों से आता है, उत्तरी और दक्षिणी ध्रुवों से जो पानी की धाराएं आती है वो ठंडी होती है, और जो कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य के क्षेत्र से जो जल धाराएं बहती है वो गर्म पानी की धाराएं होती है। इतना मामला सबको समझ में आ चुका है, ठीक है, इतना मामला जो है वो सबको समझ में आ चुका है, लेकिन लिख नहीं पा रहे हो, शर्म आ रही है क्या ऐसे लिखते हुए कि मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, ऐसे लिखते हुए शर्म आ रही है जी। लिख दो, फटाफट लिख दो, आगे बढ़ते हैं। इसको एक और तरीके से भी समझ सकते हैं कि पानी जो है वो क्यों पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। आपने कभी गाड़ी चलाई है या आप अपने दोस्त के साथ गाड़ी में बैठे हो, मोटरसाइकिल तो लगभग सब बैठे ही हो मोटरसाइकिल पर तो, या स्कूटी पर बैठे हो, आप स्कूटी को अचानक से रेस दो ऐसे घुर, जैसे घुर करोगे स्कूटी आगे भागेगी, आप पीछे, आपके पीछे धक्का लगेगा। स्कूटी को आप एक तो धीरे धीरे ऐसे धीरे धीरे टुड़काओगा मेली तो, तो कोई दिक्कत को नहीं आओगी, लेकिन अचानक से आप ऐसे रेस दो घुर, तो स्कूटी आगे भागेगी और आपको पीछे की तरफ झटका लगेगा। इसी तरीके, इसी सिद्धांत पर जो है वो पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है और उसके विपरीत पानी जो है वो पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। समझ लो, ये जो बात हमने लिखी है उसको समझ लो। हम कहां से पढ़ रहे हैं ये बात आज मैंने आपको बताई नहीं है ना, नहीं लिखा ना यहां पर, लिख लो। हम पढ़ रहे हैं NCERT Class 7 और चैप्टर नंबर 5, ठीक है, यहां से पढ़ रहे हैं हम। लिखो क्या लिखा हुआ है, आज लिखने की जरूरत नहीं है, सब कुछ लिखा हुआ है। क्या कहा गया है देखो, महासागरीय धाराएं, महासागरीय धाराएं निश्चित दिशा में महासागरीय सतह पर नियमित रूप से बहने वाली जल धाराएं होती है। नियमित रूप से डेली, रोजाना, कंटिन्यू पृथ्वी की सतह पर जो जल बहता है, महासागरों का जो जल बहता है वो महासागरीय धाराएं कहलाती है। महासागरीय धाराएं गर्म या ठंडी हो सकती है। भाई जो जो धारा कर्क रेखा और मकर रेखा के पास से गुजरे, पास से आएगी, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच के क्षेत्र से आएगी, वो जलधारा गर्म होगी, और जो जलधारा उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव से आएगी वो जलधारा जो है वो कैसी होगी, ठंडी होगी।
ठीक है, ठंडी होगी। इसके बाद सामान्यतः गर्म महासागरीय धाराएं भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न होती है एवं ध्रुवों की ओर प्रवाहित होती है। यह बात लिखी है, हाईलाइट करके देखना कि गर्म जो जल धाराएं हैं वो भूमध्य रेखा से, भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न होती है एवं ध्रुव की ओर प्रवाहित होती है। यही तो हमने पढ़ा ना, यही तो हमने पढ़ा कि गर्म जल धारा जो है वो इस क्षेत्र में उत्पन्न होती है। ये ध्रुव रेखा से कर्क रेखा और मकर रेखा तक का भाग है। यहां पर क्या होता है, टेम्परेचर हाई होता है, तो यहां पर ये जल धाराएं उत्पन्न होगी और कहां जाएगी, ये ध्रुव की ओर जाएगी। ठीक है, कोई दिक्कत इसमें? फिर से देख लो, ठंडी जो जल धाराएं होती है वो ध्रुव या उच्च अक्षांशों से उष्ण कटिबंधीय या निम्न अक्षांशों की ओर प्रवाहित तो होती है। यानी जो ठंडी जल धाराएं हैं वो तो ध्रुवों से भूमध्य रेखा की ओर आएगी और जो भूमध्य रेखा की गर्म जल धाराएं हैं, इसको ऐसे समझ लो कि गर्म और ठंडा दोनों क्या है, विपरीत लिंगी है। गर्म होता है और ठंडा भी ठंडी होती है, ऐसे कर लो, ठंडी होती है, गर्म होता है। मेल फीमेल हो गए और मेल फीमेल हमेशा एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। गर्म चाहेगा ठंड की ओर जाना और ठंडा चाहेगा गर्म की ओर जाना, चाहेगा कि नहीं चाहेगा? तो ध्रुव पर ठंड है तो वहां से जो जल धाराएं होगी वो गर्म की ओर जाएगी, गर्म जल धाराओं की तरफ जो है वो बढ़ेगी और एक स्थान पर वो आपस में मिल भी जाएगी। ठीक है, और जो गर्म जल धाराएं हैं वो ठंडी क्षेत्रों की ओर या ध्रुवों की ओर जो है वो बढ़ती जाएगी। अब तो समझ में आ गया होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अनवर अली जी स्वागत आपका। हमने दो बातें पढ़ ली है, हमने ये समझ लिया है कि धाराएं उत्पन्न कैसी होती है, गर्म धारा कैसी होती है, ठंडी धाराएं कैसी होती है। हमने ये पढ़ लिया है कि जो भूमध्य रेखा के निकट है वो गर्म जल धारा उत्पन्न होती है और ध्रुव पर ठंडी जल धारा उत्पन्न होती है। इसके बाद देखो लेब्राडोर, लेब्राडोर, लेब्राडोर जो है वो कैसी धारा है, ये ठंडी धारा है। आपने अगर जैसे हमारे यहाँ एक हिटलर नाम का हमारा पेट है, जर्मन शेफर्ड है वो, ठीक है, लेकिन एक लेब्रा नाम का भी एक डॉग आता है, लेब्रा। लेब्रा नाम सुना है आपने डॉग का? लेब्रा, ये लेब्राडॉग जो होता है ना, थोड़ा आलसी होता है, ठंडा होता है ये। बस आप याद कर लो कि लेब्राडॉग क्या करेगा, ठंडा होता है ये। थोड़ा सा मुझे जो है वो डॉग से बहुत प्यार है, तो थोड़ा सा आपको मैं इसको कनेक्ट करके बताता हूं कि लेब्राडॉग है ना, वो रोटी खाएगा, अपना खाना खाएगा और चिल करेगा, सोता रहेगा बस। आहा, उसको ज्यादा टेंशन नहीं है कि घर में कौन आ रहा है, घर में कौन जा रहा है, उसको कोई लेना देना नहीं है। कोई आए तो आए, चोर आए तो आ जाए, वो अपना मस्त खा के रोटी सो जाएगा, क्योंकि वो ठंडे स्वभाव का है। कैसे स्वभाव का है? ठंडे स्वभाव का है। और एक हमारे वाला जर्मन शेफर्ड है, वो गली से भी कोई जाता है ना, घर के आगे से कोई जाता है तब भी तब भी चाहता है, वो कहता है कि तू यहां से क्यों जा रहा है। तो उसका स्वभाव क्या है? गर्म है। तो लेब्राडोर क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, निम्न में से कौन सी ठंडी जलधारा है? तो आप याद रख लेना, लेब्रा, लेब्रा ठंडा होता है तो ये ठंडी जलधारा है। तो लेब्राडोर कैसी जलधारा है? ठंडी जलधारा है। और गल्फ स्ट्रीम, गल्फ स्ट्रीम, इसमें स्ट्रीम शब्द को पकड़ लो, स्ट्रीम, स्ट्रीम कब उत्पन्न होती है? जब पानी भाप बनता है तभी तो स्ट्रीम बनती है। तो आपको याद हो गया, याद हो गया आपको, हो गया। जो स्ट्रीम होगी वो गर्म जलधारा से उत्पन्न होगी। तो यहां पर हो गया आपका लेब्राडोर ठंडी और गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधारा है। जिस स्थान पर गर्म और शीत जल धाराएं मिलती है वह स्थान विश्व भर में सर्वोत्तम मत्स्य क्षेत्र माना जाता है। देखो यहां से एक ठंडी जलधारा आ रही है, यहां से एक गर्म जलधारा आ रही है और इस क्षेत्र पर ठंडा और गर्म पानी मिल जाएगा, ठीक है। और यहां पर एक अच्छा सा जो है वो ना ठंडा ना गर्म ऐसा नहाने जैसा पानी बन जाएगा। और यहां पर इससे घास उत्पन्न भी होती है, यहां पर समुद्री घास उत्पन्न होती है एक तरीके की, और उस घास को खाने के लिए मछलियां आती है और यहां पर जो है वो अच्छा खासा मछली पालन जो है वो किया जा सकता है। जापान के आसपास और उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट इसके कुछ जो है वो उदाहरण हैं जहां पर गर्म और ठंडी धाराएं मिलती है। इसके बाद देखो जलधाराओं की चर्चा करते हैं। ये चित्र मैं यहां बनाने वाला था, लेकिन वो मैंने आपको पीछे चित्र बना के जो है बात को समझा दिया है। इसके बाद देखिए जलधाराओं के बनने के तीन प्रमुख कारण होते हैं। जलधाराएं क्यों बनती है? तो जलधाराएं बनने का पहला कारण तो क्या है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर क्या करती है? घूमती है। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, घूमती है ना, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है इस दिशा में, पश्चिम से पूर्व की ओर। तो ये भी क्या है? अक्ष पर घूमना, अक्ष पर अक्ष पर घूमना, अक्ष पर घूमना, ये भी क्या है? जल धारा उत्पन्न होने का कारण है। मैंने बता दिया है कि पृथ्वी जब पश्चिम से पूर्व की ओर घूमेगी तो एक बल लगेगा जो कि किस तरीके का होगा? उल्टा, विपरीत बल होगा, तो जल धाराएं जो है वो इस दिशा की ओर बहेगी, पूर्व से पश्चिम की ओर। ठीक है, ये हमने बात समझी। यहां पर देखो यही लिखा हुआ है कि पृथ्वी का घूर्णन, पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर गति करती है, जिससे महासागरीय जल इसके विपरीत दिशा में यानी पूर्व से पश्चिम में बल महसूस करता है और इस बल के कारण विषुवत धाराओं का, विषुवतीय, विषुवतीय यानी भूमध्य रेखीय धाराओं का, कौन सी धाराओं का? भूमध्य या विषुवतीय धाराओं का जो है वो जन्म होता है। और ये जल धाराएं क्या है, किस बल के कारण उत्पन्न होती है? कोरियोलिस बल के कारण। जब पृथ्वी पूर्व, पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है तो एक बल बन लगता है। कौन सा बल उत्पन्न होता है इसे? कोरियोलिस बल, कोरियोलिस बल। और इसी कोरियोलिस बल के कारण जो है वो क्या होता है? उत्तरी गोलार्ध में अपने दाएं और दक्षिणी गोलार्ध में अपने बाएं ओर मुड़ जाती है। क्या ये जल धाराएं? हमने वो रूल पढ़ा था ना, इससे फेरेल का रूल कि अगर उत्तरी गोलार्ध में कोई जल धारा होगी या कोई पवन होगी तो वो किधर मुड़ेगी? बाएं मुड़ेगी। और अगर दक्षिणी गोलार्ध में कोई जलधारा या पवन होगी, कोरियो, कोरियोलिस बल के कारण वो अपने, वो जो है अपने बाएं ओर मुड़ जाती है। ठीक है, जहां समझ में नहीं आए कमेंट कर देना। इसके बाद आता है दूसरा कारण। पहला कारण तो क्या है? पृथ्वी का घूर्णन। दूसरा कारण क्या है? समुद्री हवाओं के कारण। आपको पता है कि सागर में हमने बहुत सारी हवाएं पढ़ी थी, है ना। हवाएं, पवन चलती है, पवन चलती है, आंधी तूफान आते हैं, है ना। तो इससे क्या होता है कि आप सब जानते हैं कि पृथ्वी का लगभग 71% भाग जो है पानी से ढका हुआ है, यानी पूरी पृथ्वी का 71% भाग क्या है? पानी है। और जब वो पानी के ऊपर हवाएं स्पर्श करके चलती है तो उस पानी के साथ जो है वो धाराएं उत्पन्न होती है। क्या उत्पन्न होती है? पानी को गति मिलती है। पानी को क्या मिलती है? गति मिलती है। और उससे भी जो है वो पानी में धाराएं उत्पन्न होती है। समुद्र की सतह पर चलने वाली हवाएं अपने साथ ऊपरी सतह के जल को भी गति देते हुए चलती है। तीसरा कारण जो है वो है तापमान में भिन्नता। विषुवत रेखा पर वर्ष भर सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है, जिस कारण यहां पर महासागरीय जल गर्म होकर ध्रुवों की तरफ बहने लगता है और इसकी जगह लेने के लिए ध्रुवों से ठंडा महासागरीय जल आता जाता है।
मैंने आपको सबसे पहले यही बात समझाई थी, है ना, समझाई थी, समझ में आ गई कि जब हम स्नान करने जाते हैं तो सबसे पहले हमारी माता जी क्या करती है, बाल्टी में गर्म पानी डालती है, डालती है ना, और फिर हम नलका चला के उसमें ठंडा पानी डालते हैं, लेकिन फिर भी गर्म पानी ऊपर आ जाता है, गर्म पानी ऊपर आ जाता है, ठंडा पानी हमेशा। आपने गीजर देखा, आपके घर पे गीजर लगा है, अगर गीजर लगा है तो आप देखना, या फिर या फिर आप ऐसे देखना कि आप टोपी, जो घर में बर्तन होता है उसमें पानी गर्म करना, वहां पर भी पानी जैसे जैसे गर्म होगा वो ऊपर आएगा, पानी हल्का हो जाता है, उसके कण थोड़े से जो है वो टूट जाते हैं और पानी ऊपर की ओर आता है। तो हमेशा इसी कारण क्या होता है, तापमान में अंतर है। तो मान लीजिए हमने चित्र में पढ़ा था, उसी को समझिए कि यहां पर अगर यहां पर अगर गर्म पानी है तो ये गर्म पानी यहां जाएगा, ठीक है। मान लो 100 लीटर पानी कहां चला गया, यहां चला गया, तो यहां 100 लीटर पानी कम हो गया। तो इस पानी की पूर्ति कौन करेगा, ये पानी की पूर्ति ठंडा पानी करेगा। यहां से 100 लीटर पानी यहां आ जाएगा, यहां से 100 लीटर गर्म पानी इधर आ गया, तो यहां से 100 लीटर पानी ठंडा इधर चला जाएगा। 100 लीटर का एक बेसिक कोई ऐसा नहीं है कि 100 लीटर जाता है, 100 लीटर तो अपन डेली जो है वो ऐसे ही बहा देते हैं हमारे घरों में पानी साफ सफाई में, है ना। मैं उदाहरण के तौर पे बता रहा हूं कि इस तरीके से एक सर्किल बन जाता है गर्म जलधारा का और ठंडी जलधारा का, क्योंकि पानी तो जाएगा, अगर धारा बहेगी तो पानी जो जा रहा है उसकी पूर्ति कोई ना कोई तो करेगा, तो ठंडा पानी करेगा। तो इस तरीके से जो है वो क्या बन जाती है, गीजर को नहीं पानी तातारी बाल्टी है, तो पानी तातारी बाल्टी में भी थी वो चीज देख सको, है ना। वो तो रूल है, पानी को रूल है कि गर्म पानी हमेशा ऊपर रहेगा, ठंडा पानी हमेशा नीचे रहेगा। इसको आप कहीं पर भी प्रयोग करके देख सकते हो, है ना, और देखना भी क्यों है आपको। इसके बाद देखो तीन बातें समझ में आ गई कि जल धारा क्यों बनती है, इसके तीन कारण हैं, पृथ्वी की घूर्णन, समुद्र की हवाएं और तापमान में भिन्नता। अब ये देखिए, ये आपका एक वर्ल्ड मैप है और इसमें आप सबको जो है वो पांच महासागर दिख रहे हैं। पहला है आपका, देखिए पांच महासागर है, लेकिन जल देखो ये तो किसमें आ गया, यहां पर जो एक महासागर है, क्या नाम है जल्दी से बताओ। यहां पर एक महासागर है, जल्दी से उसका नाम बताओ। ये जो दोनों महासागर है, यहां से कोई धाराएं नहीं बनती है, धाराएं जो बनती है वो तीन ही महासागरों में बनती है, ठीक है, क्योंकि वो तो उसका पानी उधर जाने के लिए तो कोई जगह नहीं है, तो तीन महासागरों में धाराएं बनती है। प्रशांत महासागर की धाराएं हम पढ़ेंगे, ठीक है।
और हिंद महासागर की हम धाराएं पढ़ेंगे और दक्षिण अंटार्कटिक, अंटार्कटिक महासागर की हम जो है वो धाराएं पढ़ेंगे। इन तीन महासागरों की धाराएं इस सेशन में हम पढ़ने वाले हैं और इन तीन महासागरों से ही जो है धाराएं बनती है। एक बार सारे बच्चे शेयर कर दो यार, बिना बताए ही, बिना कहे शेयर कर दिया करो थोड़ा सा। हमने आपको सबसे पहले, किसी ने करवा दिया क्या? कोई बच्चा ऐसा है जिसने ऑनलाइन कोई कोर्स खरीद रखा है या कोई कोचिंग में जाता है जिनका SST का सिलेबस पूरा आ गया हो गया हो? कोई कमेंट करके बताओ, ऐसा कोई बच्चा है जिनका सिलेबस पूरा हो ज, हो चुका हो? है तो कोई बताओ, है कोई ऐसा बच्चा? तो आइए इन तीनों महासागरों में जो धाराएं बनती है, इस मैप को आप देख लेना, इसमें सारी की सारी जो है वो धाराएं हैं, लेकिन आप ज्यादा इसमें फंसना मत, दो तीन धाराएं याद रख लेना, बाकी आपको सारी धाराएं याद नहीं रखनी है, बीस बाईस धाराएं हैं। मैं आपको तीनों धाराओं, तीनों महासागरों की धाराओं को अलग-अलग बता देता हूं। धाराएं दो प्रकार की होती है, गर्म जल धारा और ठंडी जल धारा, ठीक है। इसके बाद सबसे पहले प्रशांत महासागर की धाराएं, कौन सी धाराएं हैं? प्रशांत महासागर। प्रशांत महासागर की आपको कौन-कौन सी धारा याद रखनी है? एक तो आप एल नीनो धारा याद रख सकते हो, अलास्का जल धारा याद रख सकते हो, क्यूरिसियो जल धारा याद रख सकते हो, ये तीन तो याद रखना आप। इसके अलावा क्यूराइल जल धारा एंड कैलिफोर्निया जल धारा एंड हम्बोल्ट जल धारा, ये तीन ठंडी जलधारा है। तो तीन गर्म और तीन ठंडी जलधारा आप याद रखना। क्वेश्चन पूछा जाएगा, जनरली ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सी गर्म जलधारा है, निम्न में से कौन सी ठंडी जलधारा है, या फिर क्वेश्चन ऐसा पूछ लिया जाएगा कि जैसे कि कैलिफोर्निया जलधारा कैसी है। तो इसको याद रखने का सीधा सीधा क्या तरीका है, देखो जो गर्म जलधाराएं हैं ना, जैसे अल नीनो, अलास्का और क्यूरो, अ, क्यूरेसिया, इन नाम को अपने दिमाग में थोड़ा सा एक बार समझ लो या बिठा लो कि ये क्या है, गर्म है। और ठंडे को देखना कितना ठंडा ठंडा नाम है, जैसे कैलिफोर्निया है ना, क्यूराइल और हम्बोल्ट है ना। तो एक बार ज्यादा रट्टा मारने की ये कर, मत सोचना कि बस मुन्ना तो ये सारी की सारी रटनी है, बस थोड़ा सा देख लेना, पेपर के टाइम एक बार देख के चले जाना। यहां से एक क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, ये कितनी धारा होगी? उत्ती-, उत्तरी विषुवत जल धारा प्रशांत महासागर में एक गर्म है, क्यूरेसिया जल धारा ये भी गर्म जल धारा है प्रशांत महासागर के। मैंने आपको ये बना दी है, आप इसको दो बार पढ़ोगे आपको जो है वो बेसिक पता चल जाएगा।
ठीक है, ज्यादा रट्टा नहीं मारना है आपको, कोई ज्यादा रट्टा नहीं मारना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इनको रट के ही जाना है, कोई रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट जलधारा है वो है आपकी अंटार्कटिक महासागर की जलधारा, जिसमें आपकी गर्म, देखो गर्म जलधाराएं ज्यादा है, ठंडी जलधाराएं कम है, क्योंकि इधर जो है वो गर्म जो जलधाराएं हैं वो दोनों तरफ बहती है, उत्तर में भी जाती है और दक्षिण में भी जाती है, इसीलिए इनकी संख्या ज्यादा है, ठीक है। उत्तरी विषुवतीय जलधारा अंटार्कटिक महासागर में है। एंटीलीज जलधारा, एंटीलीज, लीज यानी किराए पे लेना और एंटीलीज यानी खुद का, है ना, खुद का। लीज का अर्थ क्या होता है? लीज ले, लीज पे लेना, किराए पे लेना। तो किराए पे लेवा, आप मान लो मकान किराए पे लिया तो महीना का पांच हजार रुपया ही तो किराया लागे, ज्यादा जोर को नहीं आवनी। लेकिन आप मकान बनावा तो अपना लाखों रुपया लागे, और लाखों रुपया कमाना खातर बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़े, और मेहनत करा तो शरीर गर्म हो जाए, पसीनो आवे, हो है नहीं। तो एंटीलीज यानी एंटीलीज मीन गर्म जलधारा है। ऐसे याद कर लो, कोई ट्रिक वगैरह के चक्कर में तो पड़ो मत। गल्फ स्ट्रीम, इसको तो याद रखना ही रखना, ये तो मोस्ट है गल्फ स्ट्रीम, ये तो अपने आप ही याद रह जाएगी कि ये, बस याद क्या रखना है, ये तो याद रह ही जाएगा कि गल्फ स्ट्रीम गर्म है, ये याद रखना है कि ये अटलांटिक महासागर की है। फिर फ्लोरिडा, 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 ऐसे याद कर लेना, फ्लोरिडा गर्मा गर्म लेके आओ, है ना। तो फ्लोरिडा जलधारा भी अटलांटिक महासागर की है। दक्षिणी विषुवत जलधारा, तो विषुवत चाहे उत्तरी हो या दक्षिणी हो, यहां पर तो गर्म ही होगी, तो याद करने की जरूरत नहीं है। ब्राजील दल जलधारा गर्म है, और इरमिजर, इरमिंजर जलधारा ये भी क्या है, गर्म है। फिर एक आता है आपका लेब्राडोर, अभी मैंने बताया लेब्रा जो है वो शांत होता है, मोस्ट है, इसको याद रखना। ये एनसीईआरटी में नहीं लिखी हुई है, एनसीईआरटी में केवल दो ही जलधारा लिखी हुई है, इसीलिए मैंने आपको लेब्राडोर और गल्फ स्ट्रीम को महत्वपूर्ण माना है, क्योंकि एनसीईआरटी में लिखी है, बाकी मैंने आपको एक्स्ट्रा बताई है। वेनेजुएला जलधारा, वेनु वेगुज वेग, बेंगुएला जलधारा, सॉरी बेंगुएला जलधारा एंड कनारी जलधारा एंड कोफलैंड जलधारा, ये क्या है, ठंडी जलधारा है। इसके बाद आती है आपकी हिंद महासागर की जलधारा, तो इसमें आप दक्षिण, देखो दक्षिण या उत्तर विश्वत, सॉरी विषुवतवर्तीय जो विषुवत वर्त पे होगी वो हमेशा क्या होती है, गर्म ही होती है, याद रखना। तो आपको दो ही नाम याद रखना है इसमें, मोजाम्बिका जलधारा हिंद महासागर की है, मोस्ट है, गर्म है, याद रखना। और अंगुलहास जलधारा, ये भी मोस्ट है, गर्म है, याद रख लेना। ये आपकी कुल मिला के सारी की सारी जल धाराएं होगी, इससे ज्यादा डीप में कोई पढ़ने की जरूरत नहीं है। REET में अगर क्वेश्चन आएगा तो यहां से आ जाएगा, और यहां से नहीं आया ना, क्योंकि आपसे इतना ही पूछा जाएगा कि ये जलधारा गर्म है कि ठंडी है। फिर अगर नहीं आए तो इस क्वेश्चन को छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है, नेगेटिव मार्किंग है, ज्यादा टेंशन लेने की या पंगा लेने की जरूरत नहीं है। मैप, मैप तो ये दे ही रखा है ना आपको, मैंने मैप पर क्यों नहीं बताया है इस, देखो मैंने सारी चीजें आपको ज्योग्राफी के टॉपिक करवाए हैं, वो सारे लिखा, लिखा के ही करवाए हैं। अब यहां पर मैं इनको करवाऊंगा ना आपको तो थोड़ा मैटर लंबा हो जाएगा और ये इतनी ज्यादा जो है वो बात महत्व की है नहीं हमारे लिए। तो आपको क्या करना है कि इन चार पांच धाराओं को आप याद कर लो बस, सीधा सीधा मैप माप के चक्कर को छोड़ दो, ठीक है। हालांकि अगर आप चाहो तो ये मैप यहां पर है, इसमें जो लाल एरो की जलधारा है वो सारी की सारी कैसी है, गर्म जलधारा है, और जो नीले रंग की जो एरो की धाराएं हैं वो कैसी है, ठंडी धाराएं हैं। तो ये इतना ज्यादा फर्स्ट ग्रेड की तैयारी अगर कर रहे थे तो हम इनको और ज्यादा विस्तार से पढ़ते, लेकिन फिर लंबा खींचने का कोई अर्थ नहीं। खींचने को तो इस टॉपिक को दो दिन और खींचा जा सकता है, लेकिन फिर हमारे लेवल की बात नहीं रहेगी, फिर परेशान करने से आपको कोई फायदा नहीं है। मुझे यह नहीं दिखाना है कि मैं अलग पढ़ाऊं आपको। कई बार क्या होते हैं यूट्यूब पर कई ऐसे भी जो है वो चैनल है जिनमें क्या होता है कि कठिन चीजें पढ़ाई जाती है, यानी टॉपिक को कठिन करके बताया जाता है, यानी REET में पढ़ा तो REET में रहे वो, लेकिन ऐसी चीज पढ़ाते हैं जो बहुत ज्यादा कठिन है और टॉपिक वहां तक नहीं होता है हमारा, और फिर वो ये दिखाने का प्रयत्न करते हैं। बच्चों को भी ये लगता है कि यार ये चीजें तो हमें आती नहीं है, तो ये चीजें हमें सीखनी चाहिए, और पेपर में फिर वो चीजें आती नहीं है। बच्चों का टाइम खराब हो गया, इधर ज्यादा प्रेशर बढ़ गया। तो आपका प्रेशर नहीं बढ़ाना है, आपको सीधा सीधा बता दिया। इस टॉपिक से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, धारा का नाम पूछा जाएगा। सबसे ज्यादा मोस्ट धाराएं दो ही है आपकी जो एनसीईआरटी में दी हुई है, गल्फ स्ट्रीम और लेब्राडोर। बाकी आप जल धाराएं दो दो ठंडी और दो दो गर्म जल धाराएं याद कर लेना। ऐसी उत्तरी विषुवत जल धारा है, इनको याद मत कर लेना। नाम वाली में से जो है वो जैसे गल्फ स्ट्रीम हो गई, एंटीलीज हो गई, इस तरीके की याद कर लो, ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत है नहीं। इसके बाद देखो, सभी महासागर में महासागरीय जल धाराओं की दिशा कौन से बल के कारण निर्धारित होती है? कौन से बल के कारण? कोरियो, कोरियोशील बल के कारण, कोरियोलिस बल के कारण, ठीक है, कोरियोलिस बल के कारण इन महासागर की धाराओं की दिशा निर्धारित होती है कि कौन सी जलधारा किस दिशा में बहेगी, है ना। इसके अपवाद स्वरूप हिंद महासागर के उत्तरी भाग में जल धाराओं की दिशा मौसमी हवाओं द्वारा निर्धारित होती है। क्वेश्चन अगर एग्जामिनर डीप क्वेश्चन पूछेगा तो ऐसे पूछ सकता है।
कि हिंद महासागर में, हिंद महासागर में कौन सी जलधारा है, क्योंकि भारत के पास तो यही है। अब आपको क्लियर नहीं दिखेगा तो फिर तो क्लियर दिखेगा ही नहीं भैया। अब तो हमने सारी समस्या ही खत्म कर दी, पहले थोड़ा सा जूम हो, वो हो जाता था, ब्लर हो जाता था, फिर भी नहीं दिख रहा है तो फिर PDF से दिख जाएगा। हिंद महासागर के पास कौन सी जलधारा है, तो हिंद महासागर अपना ये है, और इस हिंद महासागर में जो जलधारा है वो कौन सी है? विषुवत विषुवतवर्तीय विपरीत धारा और दक्षिणी विषुवतीय धारा, ये दो धाराएं यहां पर है, गर्म धाराएं। लेकिन इन धाराओं की विशेषता क्या है कि इनकी दिशा जो है वो ये आपका कोरियोशील बल जो है निर्धारित नहीं करता है। इन धाराओं की जो दिशा है वो मौसमी हवाएं निर्धारित करती है। जहां पर दो जल धाराएं मिलती है उस स्थान पर, जहां पर जो, जहां पर दो जल धाराएं मिलती है, जहां पर दो जल धाराएं मिलती है वहां पर प्लैंकटन नामक घास उग जाती है। कौन सी घास उग जाती है? प्लैंकटन नामक घास उग जाती है, और यह घास खाने के लिए मछली आती है, जहां मछली उद्योग का जो है वो विकास होने में सहायता बनती है। इसके अलावा अगर ठंडा और गर्म धाराएं मिलेगी तो यहां पर क्या बन जाएगी? भाप बन जाएगी। क्या बन जाएगी? भाप बन जाएगी और कोहरा आ जाएगा, और कोहरे के कारण जो है वो समुद्री यातायात प्रभावित होता है। गल्फ स्ट्रीम जलधारा विश्व की सबसे तेज जलधारा है। गल्फ स्ट्रीम जो जलधारा है वो विश्व की सबसे तेज जलधारा है, जो कि फ्लोरिडा जलधारा एवं एंटिली जलधारा के मिलने से बनती है। क्यूरेशिया जलधारा को जापान में काली धारा भी कहा जाता है। ठीक है, ये बातें आप ध्यान रख सकते हैं। इसके बाद अंतिम टॉपिक आपका आता है जल का वितरण क्या है। इस पृथ्वी पर जल का जो वितरण है वो क्या है? देखिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का जब टाइम आएगा तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पढ़ लेना, अभी टाइम है डिटेल पढ़ने का। जब तक डिटेल नहीं पढ़ोगे तब तक ऑब्जेक्टिव किसी काम का नहीं है। जब तक बान नहीं बैठेगा जब तक ब्याह नहीं हो पाएगा। पहले बान बिठाना पड़ेगा, रिश्तो करना पड़ेगा, जदी तो ब्याह होगा नहीं। तो पहले डिटेल पढ़ो। ऑब्जेक्टिव की मैंने बुक बताई हुई है, दिशा 2020 आती है, वो बुक आप ऑब्जेक्टिव के लिए देख सकते हैं। ठीक है, ढोल ड्रम क्या है भैया, ये मुझे पता नहीं है, क्या होता है ढोल ड्रम। ढोल ड्रम क्या होता है मुझे तो कोई आइडिया नहीं है, देखो है ना, आइडिया नहीं है मुझे तो क्या होता है ढोल ड्रम।
ऐसे पूछ पूछो क्वेश्चन, ऐसे पूछो कि गुरुजी ढोल ड्रम, अब गुरुजी ढोल ड्रम के बारे में पूछा तो गुरुजी तो आज सोचा कर ओके ढोल ड्रम पूछा है। ढोल ड्रम ऐसे मत पूछो, ऐसे पूछो कि गुरुजी जो ये जल धाराएं हैं इनमें कोई ढोल ड्रम का मामला है क्या? <laughs> तो ढोल ड्रम क्या होता है बच्चों, सीधा सीधा यह है कि ये जो हमारी पृथ्वी है ना, ये इसका क्या हो गया, जीरो डिग्री हो गया। इस जीरो डिग्री से दस डिग्री इधर, दस डिग्री इधर, ये जो पार्ट बनता है, ठीक है, ये जो पार्ट बनता है दस भूमध्य रेखा से दोनों ओर जो दस दस डिग्री, दस डिग्री नॉर्थ और दस डिग्री साउथ में है ना, जो आ, एक निम्न वायु दाब की पेटी बनती है। क्या बनती है? निम्न वायु दाब की पेटी बनती है। और आपको मैंने ये टॉपिक आपको उस टाइम पढ़ा पूछना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं, जब पूछो तभी सवेरा है। तो निम्न वायु दाब जो होता है वो वहां पर जो शांत होता है वातावरण, कैसा होता है? शांत, पवन शांत होती है, इसीलिए इसे शांत पेटी कहते हैं। इसीलिए इस भाग को क्या कहते हैं? शांत पेटी कहते हैं, शांत पेटी, ठीक है। और इसी को क्या कहा जाता है? ढोल, ढोल ड्रम कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है? ढोल ड्रम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शांत पेटी या ढोल ड्रम भी इसको जो है वो कहा जाता है, ठीक है। आया समझ में? हाँ बिल्कुल, शांत बैठी हुई हवाएं होती है ये, यानी क्योंकि निम्न वायु दाब होगा, निम्न वायु दाब होगा तो बिल्कुल शांत रहेगा यहाँ का वातावरण, और शांत रहेगा तो इसीलिए इसे शांत पेटी भी कहते हैं, ढोल ड्रम पेटी भी कहते हैं, ठीक है। वाह भाई, राम स्वरूप जी ने बहुत अच्छी बात की है कि REET के पेपर के बाद सबसे पहले मिठाई मैं लेके आऊंगा। बहुत बहुत अभिनंदन मेरे भाई। ऐसे ही जो कल मैंने आपको एक मूवी बताई थी, आप में से किस किस ने देखी वो, और देखी तो बताओ क्या आपको उससे कुछ सीखने को मिला क्या? महासागर का जो पानी है, यानी जो जल का वितरण है, आप सब जानते हैं कि इस पूरी पृथ्वी का जो है वो, इस पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत जो भाग है वो क्या है? जल है, और उनतीस प्रतिशत जो भाग है वो क्या है? थल है। और इस इकहत्तर प्रतिशत का जो, इस इकहत्तर प्रतिशत पर जो पानी है उसका, इस इकहत्तर प्रतिशत का 97.3 प्रतिशत जो है वो क्या है? महासागरीय जल है। इसका जो जीरो टू पॉइंट जीरो प्रतिशत भाग है वो बर्फ के रूप में है, जिसका जो जीरो पॉइंट सिक्स एट प्रतिशत भाग जो है वो भूमिगत जल के रूप में है, और झीलों के अंदर जो पानी है वो जीरो पॉइंट जीरो नाइन यानी पॉइंट जीरो जीरो नाइन प्रतिशत है, जो कि क्या है?
झीलों के अंदर स्थित है। और स्थलीय जल की बात करते हैं, नमकीन समुद्र एवं नमकीन जल की बात करते हैं तो पॉइंट जीरो जीरो नाइन प्रतिशत है। और वायुमंडल में जो पानी है वो है कितना? Point zero zero one nine प्रतिशत। और नदियों में जो पानी है वो कितना है? Point zero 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 one प्रतिशत। टोटल मिला के सौ प्रतिशत। ये जल का वितरण है। ये क्या है? जल और थल का वितरण है। इकहत्तर प्रतिशत जल, उनतीस प्रतिशत थल, और इस इकहत्तर प्रतिशत जल का वितरण यह है जो आपकी एनसीईआरटी कहती है। क्या कह रहे हैं पता नहीं है। डोल ड्रम शांत पेटी, भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखीय वायुदाब पेटी, जहां पर समय निर-, समय निर्धारण चलती है, इस कारण शाम को वर्षा होती है रोजाना। गरजता चालीसा, प्रचंड पचासा और चीखता साठा के बारे में मैं बता चुका हूं इससे पहले वाले सेशन में। आप शायद पहली बार सेशन में आए हैं जगदीश जी, लेकिन मुझे याद आ रहा है आप इससे पहले भी आए हैं। तो पवन वाला जो टॉपिक मैंने करवाया था आपका, पवने अभी दो क्लास पहले ही करवाया था, तो उसमें मैंने आपको बताया है कि यहां पर जो 50 डिग्री है, यहां पर पचासा, फिर 60 डिग्री पर साठा, ठीक है, 60 डिग्री पर क्या चलती है? साठा चलती है, और 40 डिग्री पर गरजता चालीसा चलती है। 40 डिग्री पर गरजता चालीसा, 50 डिग्री पर पचासा और 60 डिग्री पर चीखता साठा। इसी प्रकार यहां पर भी है। ये सारी बातें मैं बता चुका हूं आपको भाई, ये सारी बातें मैं आपको बता चुका हूं। आप देखोगे सेशन तो ये सब बातें मेरी बताई हुई है आपको, सब बातें बताई हुई है, ठीक है, सब बातें बताई हुई है। इकहत्तर प्रतिशत तो क्या है? जल है, और उनतीस प्रतिशत जो है थल है। ये लो जी, REET का SST का पूरा सिलेबस पूरा हो गया है। अब बची है शिक्षण विधियां, जिनकी चर्चा हम करेंगे सोमवार से शुरू। कब से करेंगे? सोमवार से शुरू करेंगे। और जिसको ये देखो, आप देखोगे तो सेशन में बच्चे बहुत कम होते हैं। कारण क्या है कि अलग काम करने का, एक बच्चा कह रहा था ना कि सर कंफर्ट जोन से, ये कंफर्ट जोन से बाहर आके पढ़ना है। जनरली क्या होता है कि हम जो लर्नर होते हैं वो गाइड उठाते हैं, पढ़ते हैं, और हम ये सोचते हैं कि हमारी तैयारी पूर्ण हो चुकी है, क्योंकि वो सबसे सरल काम होता है। कोचिंग, आप rajasthan में कोई एक कोचिंग का नाम बताइए जो आपको एनसीईआरटी से REET का पूरा सिलेबस कर, करवाएगी या करवा रही है। कोई एक कोचिंग का नाम बता दीजिए, ऑनलाइन कोर्स का नाम बता दीजिए, पेड कोर्स की बात कर रहा हूं जो एनसीईआरटी से आपको कोर्स करवाए REET का, एनसीईआरटी से।
देखो जो लाइन चल रही है ना, रोड, ये रोड है और इस रोड पे चलना आसान है, सब चल सकते हैं यहाँ पर। तो पहले से पुस्तकें छपी हुई है और इस पुस्तकों के आधार पर क्या है, रोड रोड चलना तो आसान है, लेकिन रोड से नीचे उतर के कच्चे में चलना, ये कच्चे में चलना बड़ा कठिन होता है, कच्चे में चलना कठिन होता है ना। तो जिन बच्चों को एनसीईआरटी से पढ़ना है, जिनको ऐसा लगता है कि हम एनसीईआरटी से REET की तैयारी कर रहे हैं, वो ये सारे सेशन देखें, निश्चित तौर पर आपको बेहतर रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, बेहतर रिजल्ट मिलेगा आपको। बाकी आपकी मर्जी है, जहां से पढ़ना चाहो वहां से पढ़ो, ठीक है, किसी पे भी डिपेंड मत रहो, अपने डिसीजन खुद लो। टारगेट आपका एक ही होना चाहिए, सफलता मिले। हमने आपको पूरा कोर्स करवा दिया है, आपको आपके मन में कोई भी शंका है तो अब मुझसे पूछ लो आप। ये SST का लास्ट सेशन है, इसके बाद हम SST की प्रैक्टिस शुरू करेंगे अगले महीने से। प्रयास करेंगे कि इनके ज्यादा से ज्यादा वन लाइनर क्वेश्चन हम आपको करवाएं, फिर इनकी जो है वो एक एक टॉपिक वाइज, जिस प्रकार हमने डिटेल में टॉपिक पढ़े हैं उसी तरीके से टॉपिक वाइज हम जो है वो इनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी जो है वो करें। अब आपके मन में अगर कोई शंका है, कोई क्वेश्चन है, कोई आप पूछना चाहते हैं SST से संबंधित, तो आप पूछिए और कल हम चर्चा करेंगे कि आगे क्या करें। SST का सिलेबस हो चुका है, अब आगे तीन महीने का समय अपने पास है। आज उनतीस तारीख हुई है, तो तीन महीने यानी नब्बे दिन का समय हमारे पास है और इस नब्बे दिन में हम कम से कम चार बार अगर सिलेबस का रिवीजन करेंगे तब मजा आएगा। किसी को नहीं पूछना है कुछ। पीडीएफ के चक्कर में दिमाग में बस एक ही सबसे बड़ी समस्या बैठी हुई है, PDF, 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 PDF. PDF Telegram पे है और जितने पचपन के पचपन सेशन की पीडीएफ टेलीग्राम पे है, ठीक है।
और कल मैं ये सारी की सारी पीडीएफ फिर से डाल दूंगा, ठीक है। और बोलो, मैं कल सारी की सारी लगभग 90 पीडीएफ है टोटल मिला के, आ, सारे सब्जेक्टों की मिला के, SST की एंड हिस्ट्री की, मनोविज्ञान की और सारे विषयों की मिला के, तो कल ये 90 की 90 पीडीएफ फिर से डाल दूंगा। लेकिन मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि पीडीएफ के चक्कर में ना पड़े, नोट्स बनाएं हाथ से लिखकर, क्लास को चला लें। देखो 55 घंटे की तो क्लास है ये, 55 घंटे की तो क्लास है, डेली दो क्लास देखोगे, डेली दो क्लास देखोगे तो ऐसे नोट्स बन जाएंगे कि जिंदगी में आपको इन टॉपिकों में कभी दिक्कत नहीं आएगी। जो बच्चा मेहनत करने के लिए तैयार है वो हाथ से नोट्स बनाए, जो मेहनत ज्यादा नहीं कर सकता है वो पीडीएफ डाउनलोड कर ले। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, कल सारी की सारी पीडीएफ फिर से वहां पर अपलोड कर दी जाएगी। अभी के लिए बस इतना ही। आपके कोई क्वेश्चन है तो बताएं। करंट अफेयर कब करवाएंगे? करंट अफेयर आपको पूरे वर्ष 2022 का करंट अफेयर के 500 क्वेश्चन, पूरे 2022 के करंट अफेयर के 500 क्वेश्चन करवाऊंगा जनवरी में, ठीक है। जनवरी में 500 क्वेश्चन करवाऊंगा आपको, ठीक है, 1 जनवरी से लेकर और 15 जनवरी तक। और ये 500 क्वेश्चन पढ़ लेंगे आप तो आपके जो 10 के करीब करंट अफेयर के क्वेश्चन आएंगे वो वहां से कवर हो जाएंगे, ठीक है। पूरे साल का करंट अफेयर जनवरी में करवाएंगे। 6 से 10 आरबीएसई की पीडीएफ डालना डाल चुके हैं, ऊपर ही ऊपर पिन की हुई है टेलीग्राम पे, डाउनलोड करो आप, कोई दिक्कत नहीं है। हिंदी नहीं करवाएंगे, इतनी ज्यादा हमें क्षमता नहीं है कि सारे सब्जेक्ट करा पाए, बस ठीक है, अभी के लिए इतना ही। क्वेश्चन करवाएंगे, बिल्कुल करवाएंगे, क्यों नहीं करवाएंगे, ठीक है, ओके, धन्यवाद, शुभ रात्रि। आशा करता हूं कि ये जो 55 सेशनों का एक जो कलेक्शन हुआ है क्लास का, आप इनको देखें और आप सबसे निवेदन है कि थोड़ा सा अपने दोस्तों को भी बताएं, आप उनके साथ शेयर करें। इस परिवार के आप सदस्य हैं तो थोड़ा सा हमारे प्रति प्यार यार जाहिर कर दो ना, थोड़ा सा शेयर कर दो। अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. फिर मिलते हैं एक और बेहतरीन क्लास में कल सुबह। आज दिन की क्लासों में थोड़ी सी बाधा आई और दो सेशन जो है हमारे नहीं हो पाए। नोट्स बना रहे हो, बहुत अच्छी बात है भैया, बहुत अच्छी बात है। नोट्स बनाओगे तो सफलता बहुत अच्छी प्राप्त करोगे। जितनी ज्यादा मेहनत करोगे उतनी ही ज्यादा।